तो इस वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं e-commerce completely man stack में और ये e-commerce fully functional e-commerce होगा जिसमें admin panel होगा, payment gateway होगा सारे features होगे और इसको एक real e-commerce site की तरह भी आप यूज ले सकते हो तो इस project में आप बहुत सारी technologies देखने वाले हो जिसमें react है, node.js है, redux toolkit है, mongodb है, stripe है, emailing system है versell पे हम इसको deploy करेंगे, इसके लावा tailwind भी हम इसमें देखेंगे तो यहां मैं आपको एक demo दे रहा हूँ तो शुरू में मैं आपको दिखाता हूँ कि जैसे यहां पे एक login system है जो हम बनाएंगे, एक sign up भी होगा इसके साथ में यहां पे आपको main panel दिख रहा है, जहां products आपको दिखाई देंगे sorting वगरे भी होगी, यहां पे उसके अलावा category से आप इनको filter out भी कर सकते हो brand से इन चीजों को filter out कर सकते हो जादा product आने के case में यहां पे pagination भी होगा, अलग-अलग pages पे देख सकते हो उसके अलावा product की detail एक page होगी, यहां से आप cart में भी चीजों को add कर सकते हो cart का भी system होगा जहां edit, delete आप कर सकते हो checkout का एक page होगा जहां अपनी full information आप दे सकते हो पुरानी information को check out कर सकते हो checkout एक page है जिसमें की आप order कर सकते हैं order के अलावा payment gateway वगरे भी होगा, cash delivery भी होगी तो payment system पूरा इसमें embedded है इन सब के अलावा आपको यहां पे एक profile भी दिखाई देगी और साथ में अपने orders भी previous आप देख सकते हो इसके अलावा admin panel है admin panel में आप previous orders की पूरी detail कब वो आए थी उनका address वगरे देख सकते हो यहां पे आप उनको edit भी कर सकते हो जैसे उनके dispatch हुए या फिर उनके payment इन सब की situation भी change कर सकते हो इसके अलावा product नए यहां पे edit भी कर सकते हैं आप नए product add भी कर सकते हैं तो वो पूरा admin panel का भी इसमें आपके पास में flow होगा इसके अलावा email है email में आपको पूरा invoice आजाएगा कि क्या आपने products खरीदें उनकी receipt वगरे reset password का भी link वगरे आएगा उससे reset कर सकते हो stripe का पूरा panel हम इसमें explore करेंगे जिसमें की payments आप कैसे manage कर सकते हो कि real e-commerce में उसके लावा Vercel cloud पे कैसे चीजों को deploy किया जाता है ये भी हम इसमें अच्छे से explore करेंगे तो ये e-commerce का demo आपने देखा उसके बाद में इसके कुछ pre-requisite है इस project को बनाने के लिए आपको पहले react.js के basic concepts आने चाहिए Redux with Redux toolkit आना चाहिए तो इसके लिए हमारी master classes है वो आप जाके देख सकते हो तो first part of the project जो है जिसमें की हम केवल react से e-commerce बनाने वाले हो उसके लिए दो चीज़ें आपको चाहिए होगी इसके अलावा आपको node and express का भी knowledge चाहिए basic और वो हमारी तीसरी master class में आप देख सकते हो तो ये तीन master classes के link description में और comments में है already आगर आप ये कर चुके हो तो आप आगे बढ़ सकते हैं इसके अलावा क्या audience है जो इसको देख सकती है तो basically beginner full stack developers जो भी full stack का beginning कर चुके हैं month stack के बारे में जानते हैं और एक बड़ा project करने के लिए सोच रहे हैं तो उनके लिए best है आपको लग सकता है इसमें एक महीना या उससे भी जादा गर आप इसको seriously कर रहे हैं तो बट ये एक बहुत बड़ा experience आपके लिए होगा उसके अलावा एक दो साल experience developers भी इसको कर सकते हैं क्योंकि इसमें complete stack पूरा बनाया जा रहा है और हो सकता है आपने अपने experience में ये सब अभी तक नहीं किया हुआ हो इसके अलावा college project और इन सब में तो आप इसको use करी सकते हैं technical features जो इसमें हैं वो है Redux Toolkit with Async Thunk हम majorly use करेंगे Authentication Passport JS Library से हम use करने वाले हैं REST API हम मनाएंगे जिसकी Authentication हम JWT से करेंगे using passport again फिर payments हम करेंगे Stripe System से email हम send करेंगे NodeMailer से जिसमें हम Gmail का ही email system use करेंगे Mongoose Models और उसके Advanced Populate Queries भी हम इसमें use करने वाले हैं Model View Controller Troller बैकेंड में हम use करेंगे पूरा उसी तरह का structure हम use करेंगे और Lastly हम deploy करेंगे इसको Vercel पे और Database को deploy करेंगे हम MongoDB और Atlas Cloud पे तो इस project को बनाने का एक particular तरीका मैंने use किया है उसका मैं आपको Road में बताता हूँ तो शुरू में केवल जो front end part है application का वो बनाया गया है Generally मैं अपने live projects और real world projects भी इसी तरह से करता हूँ जिसमें कि हम UI को base बना के शुरू में सारे features देखते हैं कि पहले project दिखेगा कैसे तो react में complete front end app बनेगी और वो functional भी होगी mostly और वो आप एक as a react project भी यूज़ कर सकते हो without any particular backend या फिर backend आप node के अलावा भी उसमें कुछ यूज़ कर सकते है तो पूरा more than half of the things will go in this direction उसके बाद में हम backend create करेंगे based on की हमारी क्या requirement है APIs authentication और उसको integrate करेंगे हमारे react project से तो ये पूरा separately last में ये part आएगा और इन सब के होने के बाद हम इसको deploy कर देंगे Vercel पे जो कि एक cloud है और उस पे हम दिखाएंगे कि cloud में क्या-क्या differences आते हैं deploy करने पे और life site आपकी कैसी दिखाई देगी इस पूरे project को follow करने के लिए आपको दो घिठब repos देखनी पड़ेंगी बहुत important है उनका code आप use करें क्योंकि कहीं न कहीं हो सकता है कि आप stuck हो जाएंगे और आपको code का reference जी है तो मैंने point to point बहुत सारी जगहों पे ऐसे commits रखे हैं और almost I think 30 से ज़्यादा commit points है आपको दिखा रहा हूं वो दोनों repositories जो आपको काफी काम आएंगी तो एक frontend की repositories है तो द्यान से इसका नाम देखे कि और भी repositories इस तरह की हो सकती है हमारे projects में तो मर्न e-commerce frontend नाम से एक repository है इसमें अगर आप जाओगे तो इसमें बहुत सारे commits हैं तो यहाँ पर आप commits देख भी सकते हो यह 33 commits इस वक्त आ रहे हैं तो इस commits पर जब आप जाओगे तो नीचे से आप start कर सकते हो यहाँ पर तो यहाँ पर part 1, part 2, part 3 इस नाम से बहुत सारे commits होंगे और विडियो में जगे जगे पर यह आ जाएगा कि कहां से अब आप code डाउनलोड कर सकते हो तो जैसे part 1 के end में आएगा कि अब part 1 का code आप डाउनलोड कर सकते हो तो ऐसे बहुत सारे checkpoints हैं तो ऐसे आप देख सकते हो कि यहाँ पर बहुत सारे checkpoints हैं 10 है फिर I think almost 20 तक हम final करेंगे front end का part उसके बाद भी कुछ commits हैं पर यह जो commits हैं वो तब आने लगेंगे जब आप back end के साथ में integrate करना चालू करेंगे तो react से related जो project है उसके सारे commits आपको इसमें मिलेंगे और वीडियो में आपको guidance मिल जाएगी कि कौन सा point आया जहां से download करना आपको तो आपको ज़्यादा वरी करने की ज़रूत नहीं है वीडियो में आप देखेंगे तो आपको मिल जाएगा कि कहां से इस commit को pick करना है अब इसके अलावा अगर आप देखते हो तो यहां पे back end का भी एक repository है back end की repository में कम commits आपको दिखाई देंगे पर यहां पे भी proper commits हैं तो जैसे back end part 1 है part 2 है इस तरह से generally इसके आगे back end part लिखा होगा तो वो सारी commits भी आप कर सकते हैं वीडियो में जगे जगे पे आएगा कि back end part अब कहां से आप commit उठाएं यहां पे कुछ test commits हैं जो आप देखोगी कि हम deployment करते वक्त कर सकते हैं तो इनका कोई जादा use नहीं है उसके अलावा last में यहां back end part 9, 10, 11 और 12 इसके बाद में आपका project फिनिश हो जाएगा तो इस तरह से आप देखोगे तो यह time to time आपको वीडियो में भी आएगा कि कहां से आपको code उठाना है तो इसको काफी अच्छे से समझें अगर आपको github से कोई particular commit उठाना आता है तो आप देख सकते हो अगर वो नहीं आता है तो आप जाके check कर सकते हो कि कोई particular commit को कैसे check out किया जाए project में इसके अलावा इस video में एक खास बात यह है कि यह video actually में 30 घंटे में बना हुआ था तो इसको हमने कुछ edit करके 15 घंटे में कर दिया है थोड़ा fast pace भी है जगे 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 पे तो आपको वहां पे slow कर सकते हैं आप उसको तो main video 12 घंटे का है जिसमें पूरा flow आपको समझ में आएगा लेकिन इसके अलावा दो extra videos भी है एक video है जो बीच में आएगा जहां मैं आपको redirect कर दूँगा कि आप react का एक final part देख सकते हैं उसमें कुछ खास functionality नहीं है लेकिन वो completion के लिए ठीक रहेगा इसके अलावा पूरा जो बारा गंटे का video खतम हो जाता है उसके बाद में एक bonus पार्ट है ढाई गंटे का जिसमें extra features जैसे की invoice, receipt वगरा भेजना और UI से related काफी सारी चीज़े हमने fix की है तो वो ढाई गंटे का video भी अलग से है तो यह दोनो वीडियो के link आपको description में मिल ज जहता है उसके लिए वो दो वीडियो भी देखने काफी ज़रूरी है और वो इसी flow का part है पर YouTube के restriction की वज़े से हमने उनको अलग कर दिया है तो यह पूरा video 12 hours का है इसके अलावा जिसे मैंने आपको बताया कि 2 extra videos है तो पहला extra video आएगा 7 hour 15 minutes के आसपास जिसका नाम हमने react last part 30 minutes का अलग से video है यह 7 hour 15 minutes के आसपास एक point आएगा video के अंदर ही जहां आपको clearly mention होगा कि अब जाके आप वो video देख सकते हो अगर आपको दिखना है तो और ऐसे video के end के बाद में node last part नाम से second video है जो link आपको provide किया जाएगा वो आप देख सकते हो तो वो इस पूरे video के end में ह तो ऐसा कोई confusion नहीं होना चाहिए आपको कि किस sequence में videos देखने हैं इससे आपको काफी clear हो जाएगा तो react project हम initiate करने के लिए Redux toolkit के page पे जा रहे हैं तो Redux toolkit में ऐसा क्या है तो Redux toolkit का अगर आपने हमारे वाला course किया हो तो वहाँ पे एक special template available है जिसमें react यानि CRA app को आप Redux के साथ initialize कर सकते हो तो वही template में यहाँ पे initialize कर रहा हूँ तो इसका बस फायदा यह है कि हमको pattern पहले से बना हुआ मिला आएगा तो क्यूंकि हमारे इस course में हम previous Redux की knowledge चाहते हैं तो हम expect करते हैं कि वह चीज़ आपको आती होगी तो उसी को मैंने यहाँ पे initialize किया है और फिर मैं अब उसको run कर रहा हूँ तो यह पूरा template install हो रहा है और साथ में यहाँ पे Tailwind CSS के कुछ component यूज करूँगा अगर आपको Tailwind CSS नहीं पता है तो भी कोई बात नहीं मैं किवल इसके components उठाऊंगा और उनको e-commerce में यूज करूँगा तो यहाँ पे इनकी site पे आप जाते हो तो browse component करोगे फ को मिल जाएगा इनका documentation यहाँ दिया हुआ है तो यहाँ पे कैसे Tailwind install करते हैं तो same तरीका है npm install Tailwind latest इस तरह से इनका जो latest version है वो आप install कर सकते हो अपने react project या किसी भी project में आप install कर सकते हो तो मैं यह terminal open कर लेता हूँ तो यह वही project है जो मैंने initialize किया था Redux template वाला उसमें म Tailwind CSS भी install कर रहा हूँ तो यह install हो गई होगी इसके अलावा भी react की कुछ dependency हो सकती है वो हम install करेंगे फिर npx init Tailwind CSS इस तरह से मैंने command डाला है I think यह command npx Tailwind CSS है तो init बाद में लगेगा तो इससे Tailwind CSS initialize हो जाएगी यानि इसकी कुछ configuration file create होगी तो यहाँ config.js मिल जाएगी आपको इसमें आप कुछ चीजें put करते हो कि कौन-कौन सी चीजों पर Tailwind लगाना है तो इसकी settings हम इसी के documentation से देख रहे हैं तो वैसे देखना चाहिए आपको कि react में क्या होनी चाहिए यह मैंने सीधी खोल रखे तो create react app इसमें शायद directly नहीं है तो आप यहाँ पर react type करके देख ल इसके बाद यह कहेगा कि index CSS जो आपकी है उसमें जाके यह कुछ decorator जैसे दिख रहे हैं तो यह आप पुट कर दो तो यह चीजें यहाँ पर आपने पुट कर दी इससे यह जो directives कहे जाते हैं CSS के वो आपने पुट कर दी है तो अब Tailwind वर्क करेगी बाकी सब मैं clean कर रहा पुरानी CSS हमको नहीं चाहिए जो default app.js आती है वो भी मैं clean कर रहा हूँ साथ में एक feature आता है feature एक जैसे अलग-अलग features हम बनाते तो counter नाम का एक component पहले से बना आया इस template में जो हमने Redux का template यूज किया था तो यह मैं counter आपको दिखा देता हूँ कैसा है यह तो कभी आपने Red Redux का toolkit का sample page देखा होगा तो यह already आप देख चुके होगा अधर्वाइस यहाँ पे अब मैं NPM start से इस application को start करूँगा तो यहाँ पे localhost 3000 पे यह counter application है तो इसमें आप देख रहे हो इसमें सारे Redux के जितने भी patterns होते हैं वो इस sample में दिये हुए है increment, decrement, increment by some amount और हमने यहाँ React के dev tools install किये हुए है तो यह भी आपको चाहिए होंगे इस application में हम काफी इनको use करने वाले हैं इस से जादा हम Redux के dev tools use करेंगे तो यहाँ पे आपको counter application सब कुछ यहां Redux dev tools भी जिसे मैं कहीं पे open कर सकता हूँ same screen पे या अलग जगे से भी तो मैं इसको maybe right में open कर लेता हू तो यह काफी काम आने वाला है पूरे project में हम देखेंगे कि Redux के यह सारे actions हम भेजेंगे उनकी क्या states होंगी और उससे यह मैं chart काफी use करने वाला हूँ तो इस chart में आपकी state कैसे change होंगी e-commerce में पूरे में बहुत सारा data आने वाला है तो Redux की knowledge बहुत essential है इस project के लिए और CSS की file delete कर रहा हूँ क्योंकि CSS में खास use करूंगा ही नहीं Tailwind में सब उसकी CSS पहले से ही होती है इसके अलावा जैसे यहां पे इनों ने दिया है कि API call mimic किया है तो हम भी कुछ एक API call का मैं एक sample बना लेता हूँ मैं यहां mimic नहीं करूंगा मैं actually मैं fetch से हमारा जो server बनेगा उससे कोई API को call किया करूंगा तो जैसे localhost 8080 हमारा server होगा उसमें मैं fetch से कुछ लाओंगा तो मैं अब यहां dummy call लिख रहा हूँ बाद में मैं कोई API बनाओंगा पर मैं यह पहले से लिख के जा रहा हूँ क्योंकि यह feature folder को हम बार बार copy करेंगे हर e-commerce feature के लिए तो इसलिए मैंने यहां पर just इस API को थोड़ा सा change किया है तो आप fetch समझते होगे कि fetch कैसे लिखा जाता है उसका response हम वेट कर रहे हैं और response को फिर JSON में convert करते हैं और मैंने पूरा चीज़ एक promise के अंदर लिखा है तो promise का funda भी यहां मैंने use किया है आप promise हमारा देख सकते हैं पुराने chapters में तो koca.js एक plugin है live जिसमें output देख सकते हो यह बीच में एक बार यूज करूंगा फिर tailwind तो intelligence में ने use किया था कि tailwind आप आराम से लिख सकें यह भी आप use कर सकते हो plugin उसके अलावा कोई खास ऐसा plugin नहीं है जो हम use करने वाले react snippet से लिटेड एक plugin आप use कर सकते हो extra तो यह slice वाला page है redux में आप जानते होगे कि slice से easily आप reducer action बना सकते हो तो इसमें भी मैं चीजें कुछ delete कर देता हूँ क्योंकि बार-बार हम हर बार इसी slice को copy करके नए-nए slices बनाएंगे तो मैं इसमें reducer में simple reducer छोड़ देता हूँ जिसमें increment function मैं के ओल छोड़ रहा हूँ जो state को सीधे manipulate करता है और extra reducers हम काफी use करेंगे तो उसको छोड़ देता हूँ नीचे actions की एक line है वो मैं छोड़ देता हूँ यहाँ selector एक दिया हुआ है selector हम काफी use करेंगे क्या होता है selector मतलब state में से एक part निकालने के लिए यह last वाला part मैं delete कर देता हूँ और यहाँ पर reducer export किया हू तो मैं जो भी useful नहीं है जैसे मैंने अब सब कुछ तो delete करी दिया कि इंक्रीमेंट रखा है तो I think increment और async increment वो मैंने रखा था extra reducer में वो चीज बस मैं रख लेता हूँ इस main component के अंदर selector मैंने एक रखा है यह use state का कोई खास use नहीं है तो इससे specific कोई चीज मैं नहीं रख रहा हूँ counter से related मैं एक empty template बना रहा हूँ एक तरह से ठीक है तो इसमें भी मैं सब कुछ delete कर देता हूँ class name बगरे भी नहीं चीज़िए यह tailwind में सब कुछ एक तरह से class name वहीं बने हुए होते हैं आप extra CSS लिखोगे ही नहीं तो यह पूरा मैंने clean कर दिया है counter नाम का एक feature औ हम अपने जितने भी components हैं वो बनाएंगे तो हर component में component होगा slice होगा और उसका API feature होगा तो मैंने इसको paste कर लिया है और पहला feature जो हम बनाने वाले हैं real में वो है product list का तो जैसे भी कोई e-commerce में आप जाते हो तो product की list देखते हो आप जिसमें से आप product select बगरे करते हो या sort करते हो तो वो ही main feature है सबसे और उससे start करते हैं तो वो component में create करता हूँ तो component का rename कर रहा हूँ है क्योंकि counter नाम के sample से बनाया है और इसको मैं export default जननी करना पसंद करता हूँ क्योंकि एक ही export है इस particular file में तो मैं sample में भी कर देता हूँ ताकि आगे हम copy करें तो बार बार ना करना पड़े इसके बाद मैं counter slice में जा रहा हूँ यहां पर product list slice.js मैंने इसका नाम change कर दिया है ऐसे ही API का नाम भी मैंने product list API इस तरह से कर दिया है तो इस सब renaming वगरे मैं कर रहा हूँ ताकि आपको अलग-अलग file में confusion ना हो बाकि अबीन में code तो सारा dummy लिखा हुआ है तो सब से पहले template लेके आते हैं तो मैंने जो आपको component दिखाए थे उसमें एक आपको component मिल जाएगा product list से related तो यहां product list नाम से सर्च करोगे तो नीचे यहां मिल जाएगा इसका code है code में बस ध्यान यह रखना कि आपको react वाला code यूज करना है तो मैंने react वाला select कर रखा है पर उप पुट करना पड़ेगा एक नहीं दिया है कि यह आप पुट कर दीजेगा और इसको install भी करना पड़ेगा तो npm install जो भी इसका नाम है tailwind css slash aspect ratio यह आप install कर लो तो यह dependency है कुछ-कुछ components tailwind के कुछ JavaScript libraries यूज करते हैं यहां पे फिर यह नीचे जितना भी लिखा हुआ यह HTML यह पूरा आप as it is copy कर सकते हो तो यह मैंने जिसे आपको बताया था कि यहां पर आपको react select करना है और यह react वाला template है तो इसमें आप देख रहे हो clearly उपर कुछ constant है जो basically product की list है एक dummy और अंदर एक component structure बनाया हुआ है तो component वाला structure मैं यहां directly पुट कर दूँगा तो यहां div के अंदर जितना भी वो part है वो बने पुट कर दिया तो hopefully सारी चीज इसमें self-contained होंगी तो यहां पे वो product array जो पर paste किया है उसका ही map बना हुआ है और अब मैं app chase जो हमारी main file थी उसमें product list को import करके एक बढ़ ट्राइ करता हूं कि यह जो component हमने बनाया यह वैसा ही दिख रहाया नहीं जैसा की tailwind ने दिखा रखा है तो यहां product list यहां पे मैं लोड करके देखी तो इसमें कुछ error आ रहा है कि counter API resolve नहीं हुई है तो कहीं हो सकता है पुराना कुछ name अगरे हो नहीं यह reload होने के बाद सही हो गया तो आपको अब एक t-shirt जैसा कुछ यहां पे दिखाई दे रहा है मैं थोड़ी सी renaming करूँगा यहां पे हम इसको products लिख देंगे और इस product की मैं कुछ copy बना के देख लेता हूं कि यह layout में कैसा दिखाई देता है तो मैंने 2-3 बार इनको ही copy कर लिया है बस ID मैंने different कर दिये क्योंकि generally वो key में use होती है तो आपको दिख रही है चार t-shirts आने वाली है एक row में large screen पे at least तो इस तरह का format है जो satisfying है कि इसको थोड़ा सा modify करूँगा मैं अपने इसाब से बट एक basic छोटा layout बन गया है लेकिन मेरे को चाहिए कि इसके साथ में कुछ menu bars वगरे भी हो और ऐसा इसमें already layout है तो यहां पर आप नीचे कहीं जाओगे तो यह एक section है category filters नाम से template आपको मिलेगा जिसमें side में filters भी बने हुए और ऐसे e-commerce में हम जैने देखते हैं उपर sorting वगरे का भी बना हुआ है तो यह काफी अच्छा template है तो इसका code भी आप copy कर सकते हो तो again react वाला select करके उसी में ही आपको यह करना है तो उपर कुछ dependencies है क्या-क्या import करना है वो सब आप सबसे पहले तो उनी चीजों को रखो यहां पे भी एक plugin में भी dependency है तो यहां पे आप plugin में वो dependency paste कर दो और यह dependency install भी होगी npm से तो आप npm install tailwind css slash forms नाम से यह dependency है अब इसके आगे आप देख section है और नीचे पूरा template का section है तो पहले मैं import वाला उपर से copy कर लेता हूं और उसको as it is यहां पे हम जो product list में ही मैं इसको paste कर रहा हूं actually मैं दोनों को merge कर दूँगा पुराना जो template था वो भी मैं रखने वाला हूं और इसको भी मैं उसके अंदर भी merge करूंगा तो मैंने यह नहां पर थोड़ा सा repetition है दो बार fragment import रखा है तो उसको ठीक कर दिया है मैंने उसके अलावा यह एक कुछ state variable है जो open close यह कुछ filters को open close करेगा तो यह पेस्ट कर दो इसके अलावा यह सारा पूरा return के अंदर template वाला part है तो यह as it is पूरा आप copy कर लो और इसको paste कर लो अब ध् पेस्ट कर देता हूं एक comment यह पूट कर देते हैं कि यह जितना part था यह part था product का वो page जो अभी हमने just product list का वो page जो हमने भी बनाया था जिसमें वो t-shirts दिखाई दे रही थी तो इस part को मैं cut करके अभी वापस इस नए filters के अंदर पूट करूँगा क्योंकि आप देखोगे अभी मैंने filters वाला जैसे suggest ऊपर paste कर दिया है तो अब इसमें क्या है यहाँ पे एक your content नामसे space अल्रेडी दे रखा है उस template में तो उसमें जाके आप यह product list वाला part paste कर दो तो यह मैंने नहीं बनाया वो your content उन्होंने space दे रखा था तो उसमें जाके मैंने अब यह product list अब मैं headless UI नाम की dependency है जो शायद मैंने setup में miss out कर दी यहाँ components जब आप देखते हो tailwind के तो इसमें नीचे दिया हुआ है कि अगर आप react react के section में जाओगे तो यहाँ पे आपको यह दो चीजें और install करने पड़ेंगी तो headless UI है और एक hero icons है तो कुछ special icons भी template में है तो यह दो library उसको use कर रही है तो यहाँ पे वो install होने के बाद अब यह proper आपको दिखाई देगा तो अभी वो install होई रही है तो आप इसको reload करो तो अब आपको यह proper दिखाई दे रहा है तो इस तरह से पूरा आपका यह दिख रही है टी शिर्ट्स वगरे और ऐसा कुछ proper यहाँ पे चीज को paste करना है तो मैंने यहाँ पे आपको बता दिया है फिर भी जब आप रियली में copy करेंगे यहाँ पे पूरा data है इन menus का यह अलग-अलग arrays बनी हुई है sub category, filters, sub category में को नहीं चाहिए I guess क्योंकि sub category शायद उपर वाला जो menu है वो है तो इसको मैं हटा देता हूं यह UL list थी तो हर चीज को थोड़ा ध्यान से हमको हटाना है यह एक और यह UL list यहाँ पे भी है actually मैं हर चीज दो-दो बार है क्योंकि एक mobile layout में है और यहाँ mobile से भी वो हट गया और एक desktop layout में है तो यह दो-दो बार आपको मिलेगी इसलिए मैं उसको दो बार delete करना पड़ा तो य एक nav bar भी इसमें freely available है बट I think उसका नाम nav नहीं है कुछ और नाम से वो मिलेगा I think stack layout में वो आपको मिलेगा इस stack layout नाम से है तो यहाँ पे आपको यह उपर menu bar मिल रहा है तो यह menu bar भी आप इस page में put कर सकते हो तो अब मैं क्या करूंगा कि इसी product list में इसको put नहीं करूंगा क्योंकि यह menu bar तो मैं कई जगे यूज़ करने वाला हूँ तो मैं एक नया feature ही बना रहा हूँ जिसका नाम है nav bar ठीक है तो मैं एक अलग component बना रहा हूँ जिसमें केवल navigation bar होगा तो again वैसा ही आप यूज़ कर सकते हो पर nav bar में कोई API और slice की ज़रुत नहीं है तो मैं इसको क केवल एक simple js file से ffc एक shortcut मैं यूज़ कर रहा हूँ जिससे functional component आप declare कर सकते हो यह react snippet नाम के plugin से आता है तो यहां पे nav bar नाम से मैंने इसका default पुट कर दिया इसमें जो template के imports थे वो आप top पे पुट कर दो तो यहां पे मैं जाता हूँ उपर और यहां पे यह template पे top पुट कर देता हूँ कोई खास dependency नहीं है HTML में कह रहा है कि आपको दो classes पुट करनी पड़ेंगी ताकि यह full layout में आ सके तो मैं index html जो page होता है उसमें जाकि एक class add कर दूँगा और इसने शायद body में भी एक class बोली है तो वो भी मैं पुट कर दूँगा ताकि इसकी height और width इस template के आज है menu एकदम top पे आपको सही दिखाई दे उसके अलावा यह पूरा जितना part है यह है menu का part तो यह आप इस navbar component में paste कर दो तो यह navbar मैंने paste कर दिया है काफी बड़ा सा यह code है यह comment वाला part अठा देता हूँ अब यह save हो गया होगा तो ऐसा इसके नीचे यहाँ पे content हमको दिखाई देता है तो navbar के वल टॉप section में है उसके नीचे एक छोटा सा white space है और यहाँ पे your content इन्होंने लिखा हुआ है तो your content की जगे मैं यहाँ पे children prop पास कर दूँगा तो children prop का आपको concept पता होगा कि कैसे हम composition से एक और component पास कर द तो यहाँ मैं children उपर prop लिख देता हूँ तो अब इस navbar में आप children prop की तरह कुछ भी pass कर सकते हो उस component के उपर navbar लग जाएगा तो यह भी react का हमने पहले concept देखा था children component का तो यहाँ पे pages में मैं अब एक page बनाऊँगा तो page मैं उन चीजों को कह रहा हूँ जो एक complete page है मतलब एक page web page की तरह जैसे home page है तो home page है तो product list page मेरे हिसाब से लेकिन home page में product की list भी है उपर navbar भी है और फिर footer भी हो सकता है तो इसलिए मैं page एक full view को मान रहा हूँ components मैं अपने feature wise बना रहा हूँ तो मैं यह home component मैंने वापस declare किया है इसमें मैं navbar use करूंगा तो मैं div में navbar component put कर करूंगा क्योंकि अभी हमने children prop उसमें बना दिया था तो यहाँ पर product list मैं put करूंगा उसके बाद अभी बाद में future में footer वगरे भी put कर देंगे तो ऐसे ही यह home page को मैं import कर रहा हूँ और product list को हटा के अब यहाँ पर app.js में home page put कर देता हूँ तो अब आप देगो home page में लग से आ रहा है और सारी चीज़ें आ गई है तो जो new arrivals वाला पूरा section दिख रहा है यह तो product list है और उसके उपर navbar है दोनों compose properly हो गए है तो कुछ page हमारा अब ठीक दिखाई दे रहा है ने अब बार में भी कुछ changes मैं करना चाहता हूँ जैसे यहाँ यह काफी सारे menus हैं जो हमको नहीं required तो यह आप देखोगे यहाँ उपर navigation नाम से एक array है इसमें से आप चाहो तो कुछ delete कर सकते हो नए add कर सकते हो अपनी site के साब से तो मैंने 2-3 delete कर दिया है प्लस में को यह bell icon जैसा नहीं चाहिए और हमारे case में हम एक shopping cart का icon तो shopping cart आप type करोगे तो अपने जहाँ पे उसको हमको bell icon सर्च करने पड़ेंगे जहाँ जहाँ है उसको आप replace कर दो दो जगे आपको मिलेंगे क्योंकि एक जगे mobile menu है एक जगे desktop menu है तो यह इस view में आपको जैसे shopping cart दिख रहा है और mobile view में भी वह आप चेक करते रही है साथ की साथ फिर मैं एक badge ढूंड र दिखा सकें कि कितने items आपने ले लिये हैं तो मैं badge वाला section इसके just नीचे paste किया है मैंने देखते हैं अभी इसका proper वो दिखाई देता है यानी उस पे तो यहाँ पे इसको थोड़ा refresh आप करके देखो यहाँ पे इसमें दिख गया है यह mobile वाले पे चला गया है तो हर चीज दो दो बार है तो यहाँ यह shopping cart mobile वाले पे मैंने पुट कर दिया है और यहाँ मैं डेस्टॉप वाले पे भी पुट कर देता हूँ तो वो आपको सर्च करना पड़ेगा इसमें clearly लिखा हुआ है mobile menu कौन सा है और वो तो हम उसको थोड़ी दिर में अलग-अलग भी कर देंगे तो यहाँ पे मैंने पेस्ट किया तो अभी भी बैज थोड़ा इसके सामने आ रहा है तो ऐसा मैं नहीं चाहता हूँ मैं चाहता हूँ कि एकदम उसके उपर आए shopping cart के तो मैंने जैसे 3 items ऐसा लिख दिया है और मैं यहाँ पे MB कुछ ऐसा 5 लिख रहा हूँ तो इसका मतलब ह चीजें हैं आपको याद करने की ज़रुत नहीं है बस इस template के लिए हम कर रहे है और minus L यानि margin to left minus 3 तो इस तरह से मैंने कर दिया और 7 ऐसे मैं adjust कर रहा हूँ इसको यह basic CSS ही है बस tailwind में उसको classes की तरह लिखते हैं तो आपको जादा सोचने की ज़रुत नहीं है क्योंकि आप का कुछ था जो यहां पर तो कहीं पर नहीं दिखाई दे रहा है तो आप इसको safely delete कर सकते हो अब मैं mobile icon को भी set करने कोशिश करता हूं यहां पर इसको 3 कर देता हूं और इसमें भी कुछ margin bottom से 7 और minus margin bottom से 3 ऐसा कुछ करता हूं तो I think यह गलत paste कर दिया हूं इस button के बाद में paste करके देखता हूं margin left से था शायद वो वाला तो इसमें भी यह काफी ठीक सा ही दिख रहा है तो इस तरह से अब थोड़ा बहुत adjustment कर सकते हो अपने layout के हिसाब से अब यह जो उपर dashboard लिखा हूआ है यह dashboard नहीं है हमारा तो हम इसमें e-commerce हमा ऐसे लिख देते हैं आप अपना कोई brand name हो वो put कर सकते हो तो यहाँ e-commerce लिखा आगया इसके अलावा यह new arrivals भी यहाँ पे लिखा हुआ है तो new arrivals को change कर देते हैं यहाँ पे product list में जाते हैं यह product list component के अंदर था तो यहाँ पे आप इसको यह तो completely हटा दो यह फिर जैसे products हैं तो मैं all products लिख देता हूँ इसकी जगे तो यह भी अब proper दिखना चाहिए और useful नहीं है यह पूरा space थोड़ा सा ले भी रहा है यह पूरा reason तो इसको मैं हटा देता हूँ product को यहाँ से I think यह भी दो बार है कहीं पे तो कुछ और ही product मैंने हटाया यह जो product है वो कहीं और पे है यह वाला product I think यह जो 2XL size का दिया हूँ है यह पूरा आप हटा सकते हो शायद मैंने ज्यादा हटा दिया केवल H2 आपको हटाना है तो यहाँ पे इसको आप save करके देखते हैं और यहाँ पे जो PY यानि पैडिंग Y direction में दी हुई है तो उसको मैं कम करनी कुछ कर रहा SM, MD अलग-अलग responsive width में वो दी गई है तो PY 0 मैं सब में कर रहा हूँ तो देखते हैं यह Y direction में उपर चला गया तो यह पूरा space जो खराब हो रहा था वो भी सही हो गया तो tailwind काफी easy अगर आप CSS जानते हो तो थोड़ा बहुत उससे आप समझ सकते हो लेकिन आप भी इस template मे just follow कर सकते हो जो भी मैं कर रहा हूँ इसके लावा एक pagination नाम से component है इसमें तो यह pagination component आपने देखा होगा 1,2,3,4 ऐसे नीचे आते हैं कई pages अगर कोई search result में तो उसको use करता है तो मैं इसका template as it is जैसे अभी तक करते हैं वो पूरा copy कर लेता हूँ और हम एकदम last में यह प product list के end में कर रहा हूँ मैं नया component नहीं बना रहा अभी pagination के लिए हम थोड़े देर में उसको अलग component में put कर देंगे पर अभी just मैं यह product grid का end है जहांपे वो आपको grid दिख रही थी t-shirts की और यह पूरा section है I think यह section यह अलग-अलग sections बने हुए है और last में मैं pagination put करना चाहता हूँ तो यह section के end में एक बार paste करके देखता हूँ जो भी मेरा code था तो यह section of product and filters end here इस section के बाद में तो उसके बाद में जो भी code था हमारे पास इसमें कुछ खास नहीं है कि एक simple html दिया हुआ है यह पूरा मैं put करूँगा यहाँ पर static code है जो बाद में हम dynamic कर देंगे यह एक दो तीन चार ऐसे कोई page हम नहीं देंगे यह page अपने आप create होंगे जितने search result हमारे पास होंगे उस particular किसी product के तो मैं इसमें से कुछ delete कर रह right icon यह भी आप उपर import कर दो तो यह नीचे दिख रहे हैं आपको दो icon और इस तरह से इतने result of यह पूरा pagination है सबसे last में जो आपको दिखाई दे रहा है तो यह properly अब set हो गया है तो I think product list की ज़्यादा तर चीज़े हमने set कर दी है template wise अभी यह template बहुत बढ़ा और confusing सा है तो मैंने यह call से किया है call span होता है यहां पर तो call 3 करने पर यह 3 दिखाई देंगी तो मेरे इसाब से 3 ठीक हैं large screen पर उसको भी इन सब चीज़ों को आप अपने इसाब से थोड़ा बहुत vary कर सकते हो tailwind easiest लगती है कई बार change करने के लिए क्योंकि css सारी वहीं लिखी हुई है तो आप मैं एक नया page बना रहा हूं और यह page होगा login page तो login.js नाम से एक page बना रहा हूं तो ffc shortcut से मैंने एक function component बनाया और उसके बाद में मैं यहां पर एक div बनाता हूं और इसके अंदर मैं login का पूरा source code पूट करूँगा तो login के component और sign up के component यह सब भी आपको मिल तो ऐसी sign up का भी मैं एक page बना रहा हूं तो यहां पर sign up का भी मैंने लिख दिया और इसमें भी एक div लिखके हम छोड़ देते हैं तो यह मैंने pages में add की हैं तो pages में हम generally components add कर रहे हैं इस तरह का हम architecture बना रहे हैं जरूर नहीं है हर कोई ऐसा बनाए बड़े projects में करते हैं तो auth में कई चीज़ें हो सकते हैं इसलिए मैंने तो जैसे login है login नाम का एक component मैं उसमें बनाऊंगा sign up एक component मैं उसमें बनाऊंगा और API और slice में एक ही बनाऊंगा auth API और ऐसे ही auth slice ठीक है तो एक feature में कई सारे components भी हो सकते हैं तो इस तरह से भी आप कर सकते हो तो मैं generally auth बोलता या तो components folder put कर देता हूं ताकि confusing ना रहे तो केवल components इस auth के अंदर components में है और बाकी तो API और slice की files है ऐसे sign up.js बना देता हूं तो अब सारे components हैं ठीकि component generally smallest unit है और उसको हम page में भी copy कर सकते हैं तो यहां पे counter से मैंने बनाए तो हर में counter वाला वापस लिखा होगा तो उनको change क कर लीजिए हर बार यह process हम repeat करने वाले तो इसमें कुछ भी ध्यान नहीं देना है सेम चीज़ बस यह है कि counter नाम ना रह जाए अब यहां पे वो template ढूंडते हैं I think login नाम से तो नहीं है top पे यहां पे दिया हो है sign in your account तो यह वाला template काफी अच्छा है simple सा template है तो मैं as it is इसक high नहीं देगा तो आपको वापस से home की जगे login component को put करना पड़ेगा तो यहां पे login पहले मैं इस component को page में तो put कर दूं तो मैं यहां पे इसको अभी यह properly आ नहीं रहा है import करने पे I think यह तो मैंने name नहीं दिया हो गडंसे तो यह login page है basically थोड़ा सा confusion हटाने के लिए मैं इनक sign up page कर देता हूँ तो page full view है जो web page है उसके अंदर उसके component होंगे generally पर header footer भी हो सकते हैं सब कुछ हो सकता है तो अब यहां पर login component import किया और उसको यहां पर put कर दिया तो import इसलिए भी नहीं हो रहा था कि same ही नाम थे दोनों component के ऐसे sign up में तो मैंने अभी कुछ put किया ही नहीं तो login जैसा ही sign up भी होता है generally same जैसा form है तो उसको आप copy कर सकते हो तो एक बाद login को try करते हैं तो app.js में login page put कर देता हूँ home की जगे और देखते हैं कि जो template हमने put किया है वो satisfactory है या नहीं I think इसमे clean up कर देता हूँ थोड़ा सा तो इस तरह का दिख रहा है ऐसा ही कुछ होना चाहिए email address, password हो गएरे नीचे थोड़ा सा change कर देता हूँ not a member की जगे और ये कोई trial हो गएरे नहीं है हम कह सकते है create an account ठीक है तो ये basically उसको sign up पे भीज़ेगा ये login page है तो अगर उसका account नहीं है तो वो sign up पे जा सकता है तो यहां sign up का बना देते हैं वो भी मैं as it is paste कर रहा हूँ और बस नाम आप इसको change कर लो login की जगे sign up कर दो और यहां पे भी आप लिख दो create account तो create करेगा नया account तो वो चीज sign up कहलाएगी बस यहां पे मैं password का field एक और बार copy कर रहा हूँ क्योंकि password में confirm password भी होता है जब आप sign up करते हो तो वो दिखाए देता है तो उसके साब से मैं id change कर रहा हूँ क्योंकि id सेम हो जाएगी वर्ना और name भी मैं वही रख देता हूँ auto complete हो कर रहें नहीं चाहिए हम delete कर सकते है कुछ और form की चीज़ हो सकते है यहां sign up कहलाएगा और not a member का question नहीं होगा यहां यह पुछेगा कि already आप एक member हो क्या तो आप जाके सीधे sign in form या login form पे चले जाओ तो अभी हम सारी चीज़ें देख नहीं सकते है यहां पे यहां पर मैं इसको login लिख देता हूँ क्योंकि है जहां भी मैं sign in लिक रहा हूँ कई जैगे login तो और अचनल लोग इन ही कर देता हूँ जहां भी sign in है तो यह login page हो गया login से आप sign up पे भी जा सकते हो तो sign up page देख लेते हैं एक बार और यहाँ पे sign up page हमने try किया तो अभी सारे page मैं एक एक करके ही देख पा रहा हूँ क्योंकि अभी इन में routing नहीं है अभी मैं routing भी set करूँगा और आप सारे pages पे एक के थूर दूसरे पे जा पाऊँगे तो create an account का हो गया इससे क्लिक करोगे तो login पे चले जाओगे नीचे जो एक link दिया है तो अब इनको interlink करने के लिए routing करनी ज़रूरी हो गई है ठीक है तो यहाँ तक मैंने बिना router के काम चला लिया तो हम react router यूज करने वाले है तो react router 6 अभी latest है तो react router हम जादा explain नहीं करेंगे काफी simple है और इसमें हम use करने वाले है इसमें आपको simple एक library यूज करनी है react router dome नाम से यह आप npm से install करोगे तो npm install react router dome इस तरह से होगी उसके बाद में कुछ dependencies हैं यह use लेंगे हम components हैं वो हम import करते हैं तो पूरा मैं इसका जो यह quick start का template है यह copy करता हूँ और मैं इसको यहाँ पर explain भी कर दूँगा आपको कि यह किस तरह से काम करता है तो generally कहीं पर भी आप वो setting put कर सकते हो पर मैं यहाँ पर app के level पर put कर रहा हूँ तो यहाँ पर दिहान रखना मैं कहां पर router put कर रहा हूँ तो यहाँ पर create browser router नाम से कुछ मैंने use किया है और यह last में एक line है यह बहुत important है यह वहाँ पर put करोगे जहाँ पर आपको routing चाहिए मतलब अलग-अलग page कहां पर अभी मैं app.js में load कर रहा हूँ ना हर page तो वहीं पर ही यह provider put करो जहाँ पर आपको change of page चाहिए तो मेरे इसाब से वो app.js था अब यह जो section है इसमें आप देखो तो एक simple एक area of JSON objects है और उसमें path होगा किस path पर आपको जाना है और element होगा कौन सा component या page आपको load करना है तो इतना ही इस router में आपको set करना होता है तो जैसे path है slash तो home page आजाए ठीक है तो इसका format देख लो काफी simple सा है और element में आप यहाँ पर login page और path अगर login है slash login है तो वो login page आजाए और sign up में यह import में उपर अपने आप करता जा रहा हूँ वो आप थ्यान रखना अगर आप यह auto import हो रहे है मेरे VS code में नहीं हो तो आप manually कर सकते हो तो login किया तो login पर आगए slash sign up पर किया तो sign up पर आगए तो यह routing तो properly set हो गई है ठीक है तो यह चीज़ अब आप इनको interlink भी कर सकते हो मतलब एक page से click करके दूसरे पर वो कैसे करोगे ahref से वो नहीं होगा ठीक है ahref तो आपको web page में काम आता है react routing में आपको link नाम से काम आएगा तो link आप import कर लो जैसे मैंने उपर किया है और यहाँ a की जगे लिंक लिख दो और href की जगे to लिख दो और उसमें वो path दे दो जो path अब हमने बनाय कर दिया यहाँ पे भी link को import कर लो तो यह link हो गया तो अब देखो login पे click करो login पे create an account पे तो आपस में change हो रहे है route उपर भी आप देख सकते हो और slash पे जाते हो तो आप सीधे अपने home page पे चले जाते हो तो एक तरह की बहुत ही अच्छी routing set है और भी link हम बनाएंगे आगे जैसे जैसे हम बढ़ते हैं इस project में तो यहाँ पे मैं पहला commit करने वाला हूँ तो ऐसे बहुत सारे कम से कम 20-30 commit आपको मिलेंगे तो part 2 नाम से मैंने added routing की है तो हर step पे जाके आप code check कर सकते हो क्योंकि बहुत सारा code change होगा हर part में तो हर आदे गंटे के आसपास आपको एक एक commit मिल ही जाएगा अब next हम एक और component देखने जा रहे हैं और वो है card component तो shopping cart जो होता है एक तरह से अभी तक हम नहीं नहीं बनाया तो इसमें card का भी एक free template है बट वो side में आता है तो उसको हम थोड़ा सा change करेंगे बाद में लेकिन इसका code यहाँ पे available है तो आप card search करोगे तो यह पूरा code आप copy कर सकते हो जैसे अभी तक हम template बनाते आ रहे थे तो मैं feature में जाऊंगा counter वाले को copy करूंगा उस counter की copy को मैं rename करके card बनाऊंगा और उसमें 3 files होंगी component file उसको rename कर देते हैं फिर API file उसको rename कर देते हैं और फिर slice file उनको rename कर देते हैं अभी मैं API slice में कभी change नहीं कर रहा हूं पर मैं अभी आगे जाके उनको करूंगा तो आप उसको ध्यान रखें अभी जैसे card js page पर आ जाते हैं तो यहां पर इसका नाम सबसे पहले मैंने change किया card कर दिया और यहां पर मैं वो template paste करूंगा जो हमको tailwind बता रहा है तो इस पूरे code को हटा के यहां पर आप यह as it is यह code पुट कर सकते हो कुछ dependencies होंगी इसकी जो आपको import करनी पड़ेंगी और यहां पर route भी मैं set कर रहा हूं पहले route भी लिख देते हैं slash card पर यह card नाम से component अभी मैं load कर रहा हूं generally हम page करते हैं तो मैं अभी बाद में थोड़े दिर में page भी add कर दूंगा ल ने पूरी उपर import नहीं की हैं तो यहां पर यह import और कुछ product की एक list भी है जो एक sample आपको card दिखाएगा कि अभी सारा data तो dummy है तो वो दिखाने के list template में आपको चाहिएगा और एक state variable भी है तो यहां open variable आप copy कर लो यहां यह दो बार हो गया है वापस import तो fragment हटाओ अब transition child में उपर top पे जो था वो delete कर रहा हूँ वो transitioning के लिए है और जो main यहां पर area है वो यह है जो आपको नीचे दिखेगा mt8 करके एक पूरा section है उसमें यह div है यह आपका main cart वाला list है और उसके नीचे एक subtotal वाला है यह दो ही components में को चाहिए जो में को format के लिए उपर वाले सब pop-ups मतलब side में उस related है तो यह दो div की बात है बीच में बस एक end वाला div है तो इसको मैं हटा देता हूँ इसको मैं cut कर लेता हूँ तो थोड़ा ध्यान से ही cut कीजेगा कितना area में ले रहा हूँ और इसको transition बाकी सब में हटाता हूँ और इसको paste कर देता हूँ तो अब भी शायद यह दोनों div top level हो गए है तो इनको भी कोई parent चाहिए थोड़ा तो I think एक fragment put कर देते हैं यहाँ पे इसको cut करते है और वापस paste करते हैं तो I think अब ordering सही है तो इसको मैंने format कर दिया and then अब थोड़ा सा layout बिगड़ गया है side में चलीगे इस चीजें पर उसको हम ठीक कर सकते हैं previous एक template product list पे मैं जा रहा हूँ वहाँ पे एक proper margin दिया गया था I think उस पे था या navbar पे था शायद तो navbar पे एक class जो जिसमें mx auto max width 7xl हर margin के साथ दी गई थी तो यह same class आप top level पे यहाँ पे put कर सकते हो तो यह भी पूरा हर page इसी तरह से design होगा सब में उतनी ही width होगी maximum page की तो वो मैंने put किया तो यह भी इसकी width भी आ गई पस थोड़ा सा background color में यह सारा merge हो गया है तो मैं इसको थोड़ आसा कुछ problem है थोड़ा या तो padding जादा या कुछ है तो इसमें भी मैं उसको हटा के उपर वाले और दोनों में same classes पुट कर देता हूँ अब यह उपर वाला section भी same padding अगरे में आ गया है बीजी white करके देखते हैं जैसे top level पे तो यह इस तरह से इसका background white हो गया है top level पे जो एक h2 heading put करके देखते हैं कि काफी चोटी आ रही है क्योंकि शायद h2 tailwind में proper नहीं होगा तो यहाँ पे tailwind में कुछ text की classes होती है text excel, 2xl, 3xl ऐसे करके 5xl try करके देखते हैं तो यह कुछ जादा ही बड़ा आ रहा है 2xl आप देख सकते हो इसमें यह थोड़ा चोटा आ रह चा रहा हूं तो mt24 तो यह top से थोड़ा सा अलग काफी ऊपर चिपका दिख रहा था तो mt12 ठीक रहेगा शायद तो heading कहीं और से copy कर लेता हूं क्योंकि इतनी अच्छी heading वह अभी भी नहीं लग रही है तो यहां पे जैसे h1 heading दिवी थी all products की में भी यह try कर लेते हैं यहां पे उसको put करते हैं और इसको cart लिख देते हैं format में ने कर दिया तो यह अब थोड़ा ठीक दिख रहा है इसको थोड़ा यहां अंदर div में put कर देता हूं तो यह इसके close दिखेगा तो I think यह सब आपके हिसाब से आप change कर सकते हो इसमें आप normal CSS भी mix कर सकते हो बड़ tailwind से करोगे तो थोड़ा सा clean दिखाई देगा code तो यहां पे cart में मैंने my right margins अलब top and bottom margins भी दे दिया है तो इस तरह से यह चीज हो गई है I think बाकी सब तो ठीक है quantity में यहां पे product quantity ऐसे दिया गया है बड़ यहां पे मैं चाहूंगा कि product quantity मैं change कर पाऊं तो यहां पे मैं select box जो select input आपने देखा होगा वो use करूंगा क्योंकि cart में मैं चाहता हूं कि cart में आने के बाद भी option हो कि वहां से वह quantity अपनी change कर पाए product की तो मैं इस तरह से option value to select जिस तरह से काम करता है तो मैं कुछ put कर देता हूं तो आपको दिख रहा है इस तरह से quantity यहां पे दिखाई भी देगी कि कितनी quantity already selected है पर आप change भी उसको कर पाऊगे तो इस तरह से select मैं ने दिया है और यहां पी के अंदर है तो इसको मैं div कर देता हूं paragraph के अंदर generally चीज पास में दिखाई दे रहा है तो मैं लेबल कॉपी कर लेता हूं पासवर्ड में भी यहां पे पहले से पुराने फॉर्मस में एक लेबल था उस लेबल में मैं प्रॉपर मार्जिन भी दे पाऊंगा तो वह लेबल में इस quantity के लिए भी put कर रहा हूं और यहां HTML for quantity लिख दे लिखते हैं और सीम चीज आप सेलेक्ट में ID वगरे भी बाद में दे सकते हैं तो अभी जैसे यह लेबल एक block element की तरह आ गया है तो इसको जब भी आप कोई चीज नई line में आ रही हो इसको inline करना हो तो block की जगे आप inline भी लिख सकते हो तो यहां पर block की जगे आपने inline कर दिया यहां margin right 5 दे रहा हूं मैं तो थोड़ा सा margin भी आ गया है इसमें तो अब यह थोड़ा proper दिख रहा है पूरा section next हम एक और cart page create करते हैं अभी तक क्योंकि मैंने वो cart component बनाया था तो इसका नाम मैं cart page लिख देता हूं वापस वोई confusion ना हो और functional component हम create करेंगे और इसका नाम होगा cart page और इसमें हम import करने वाले हैं cart जो अभी हमने ऊपर component बनाया था तो यहां पर div में आप cart पूट कर दो और फिर routing में भी change करना पड़ेगा क्यों हमने cart page नहीं पूट किया था तो मैं अब उस जगह यह cart page पूट कर देता हूं तो अभी तो cart और cart page एकदम बिल्कुल सेम ही दिखाई देने वाले हैं क्योंकि I think cart page में मैं नेव बार भी नहीं जोड़ा है तो यहाँ पर इस icon से जनरली आप cart page पर जाने चाहिए और रियल लाइफ में वो cart जैसा कुछ होगा icon तो वहाँ से आप जापाऊगे तो मैं नेव बार में जाता हूं और वहाँ पर cart icon पर वो link लगा देता हूं तो नेव बार.js में मैं गया यहाँ पर सर्च करते हूं shopping cart का icon हमने थोड़े देर पहले ही लगाया था दो जगे तो यह वो button है जो जिसके अंदर वो icon दिखाई देता है पूरा button है वो उसके उपर मैं यहाँ पर link पुट कर देता हूं तो यह ending tag हो गया और two में मैं पुट कर देता हूं slash cart जो उसकी location है तो अब दोनों जगे आप पुट कर दो क्यूंकि दो जगे एक mobile menu में भी यह था तो दोनों पे वो same होना चाहिए यह थोड़ा सा confusion होगा इसमें template में यह चीज़ें double bar है एक बार mobile के लिए और यह सा तो आप इस पे click करके आप देखोगे तो यहाँ पे वापस यहाँ पे आ रहा है और continue shopping नाम से उससे में भी आप वापस से home page पे आ जाने चाहिए तो एक continue shopping नाम से यह link है तो यह भी एक button लिखा हुआ है इस button को आप कहां से link करोगे आप इसको वापस home page पे लाना चाहते हो तो यहाँ पे मैं link पुट करता हूँ और two में मैं slash यह पुट कर रहा हूँ और यहाँ पे link end कर देता हूँ तो अब continue shopping पे click करो और यह यहाँ पे home page पे आ रहा है और card पे click करो तो अब आप यह चीज़ें interlink हो गई है तो यहाँ पे मैं part 3 का आपका commit कर रहा हूँ हर part को आप जाके download कर सकते हो आगे के कई part की commits मैं शायद नहीं दिखाऊंगा पर आप जाके check out कर सकते हो हर एक major section के बाद हम कुछ commit कर देंगे अब checkout page हम बनाने वाले हैं तो checkout नाम से मैं component सर्च कर रहा हूँ तो actually मैं checkout नाम से कोई भी component यहाँ है नहीं तो एक form यहाँ पे available है freely और उस form को use करते हुए ही मैं checkout page बनाने वाला हूँ तो top पे मैं scroll करता हूँ तो मुझे यह form दिखाई देगा इसमें से मैं form layout नाम से stack form layout तो यहाँ पे कुछ यह personal information वाला section है यह मैं कुछ हैएगा address के capture करने के लिए और इस तरह का मैं format यूज कर सकता हूँ तो यह सारा template as it is मैं use नहीं करने वाला काफी sections मैं इसके delete कर दूँगा तो यहाँ नीचे personal information वाला है यह section मैं copy कर रहा हूँ इतना part मैंने copy कर लिया है और I think इससे उपर एक बस form tag रहेगा वो जो मैं अलग से बाद में लगा लूँगा तो इसके लिए भी एक page create करते हैं यहाँ मैं component नहीं बनाने वाला हूँ check out का just मैं एक अभी page बना के देखता हूँ तो ffc और यहाँ पर check out नाम से page बनाया मैंने और इसमें यह पूरा code मैंने copy कर दिया है और form बस एक tag था जो top पे missing था I think उसके बाद यह balance हो जाने चाहिए I think यह balance हो गए है या फिर इसमें भी एक div है जो शायद extra है कहीं पर I think यह जो space y12 वाला एक div था वो नीचे वाले को balance करता है तो वह मैं put कर देता हूँ अब यह balance out हो गए है इसको format कर लीजिए अब इसके बाद मैं यह चीज दिखनी चाहिए इसको मैं routing में add कर लेता हूँ तो यह तो हमने ठीक कर दिया यह comment अडा दता हूँ मैं और path में मैंने checkout path लिख दिया और checkout element मैं यहाँ पर put कर दिता हूँ तो यहाँ पर मैंने page ही बनाया है कोई खास reason इसका नहीं है बस मैं को लग रहा है कि page काफी simple सा है checkout का और वो उस page में उस component के लावा कुछ नहीं होगा तो मैं यहाँ से grid copy कर रहा हूँ product list से यह grid मैं क्यों copy कर रहा हूँ क्योंकि मैं को अभी इस checkout के side में एक order की summary भी बनानी है तो मैंने top पे grid layout अगर आप CSS में समझते हैं तो काफी असान है वरना यह समझ लिजए कि चीजों को divide करने के लिए है तो यहाँ पे मैं grid में large screen के साब से call span 3 set कर रहा हूँ यानि यह 3 parts of the screen ले लेगा total कितने parts होंगे screen के वो basically call span उपर declared होता है तो यहाँ पे मैं call span नीचे भी 3 लिखा है उसको मैं कम कर देता हूँ 2 तो इस 2 वाले में मैं क्या put करना चाहता हूँ ठीक है इसमें मैं put करना चाहता हूँ वो cart की summary तो अभी cart की summary में मान लेता हूँ almost cart जैसी ही put करूँगा तो मैं cart वाला पूरा template ही copy कर लेता हूँ ठीक है तो अभी उसको बाद में change कर लेंगे अगर आपको उसके अलावा कुछ चाहिए तो पर अभी के लिए मैं यह मान लेता हूँ यहां checkout में पूरा यह cart वाला मैंने paste कर दिया as it is ठीक है तो side में आपको cart जैसा भी दिखाई देता रहेगा अब इस cart को अभी के लिए वो dummy data चाहिए अभी हमने देखा था कि उसको क्या-क्या चाहिए वो सारे imports भी चाहिए top पे तो अभी तो आप पूरा as it is copy कर लो यहां पे मैं इसको paste कर देता हूँ checkout में यह dependencies भी चाहिए होंगी बाद में हम दीरे दीरे जब data हमारा original आएगा तो इनको हटाते जाएगे बस अभी हम template set करना चाहिए यह set open नाम से use state variable भी था जो cart में था हमने थोड़े देर पहले ही उसको put किया है तो यह क्या मेरे को चाहिएगा I think में को cart यहां open close तो करना नहीं है तो उसको मैं हटा भी सकता हूँ तो अब checkout पे click करते हैं तो इस checkout पे पहले मैं कोई link करना पड़ेगा page अभी तक मैंने इसको link नहीं किया है तो checkout का यहां पे इस चेगे पे यह section दिया हुआ है और इसको मैं checkout पे कर देता हूँ ठीक है ओके मैंने शायद गलती से जो अभी हमने checkout में cart की copy बनाई है उस पे ही वापस checkout का link रख दिया है जो कि ऐसा नहीं करना है तो हमको cart page पे जाके यह link बनाना था और checkout पे आप जाओगे तो यह checkout page पे आ गया है तो अभी यह call span अगरे शायद सही से काम नहीं किया मैंने set नहीं किया उनको तो call span 3 और call span 2 है तो top पे 5 होना चाहिए इसका wait तो यह calls 5 मैं कर दूँगा तो अब यह properly 5 जो columns हैं एक तरह से उस grid में वो 3 और 2 के ratio में divide हो जाएंगे पर यह पूरा भी काफी अजीब लग रहा है तो हम जो हमेशा nav bar का वो एक margin दिया करते थे उस margin को top पे put कर देते ताकि उतना part 5 sections में divide हो तो वो थोड़ा ठीक लगेगा यह अब divide हो गया है तो side में margins आगे हैं और फिर 3 और 2 के ratio में यह screen divide होगे तो grid का वो ही मैंने use लिया है यह कोई खास use नहीं है उसका तो यह span आप से change कर सकते हो अब मैं एक और class put कर रहा हूँ ताकि यह form थोड़ा सा अलग दिखाई दे background से तो bg white background white नाम से एक है तो यहाँ यह white background है पर यह काफी corner में लग रहा है तो padding भी आप put कर दो तो padding x direction में आप थोड़ी सी put करते हो और आप y direction में भी put कर सकते होगी y में अभी वो एकदम top से link दिखाई दे रहा है यह notification वगएरे मैं नहीं दिखाना चाहता ऐसा यह बस मैंने copy किया था यह section इसकी जगे हम कुछ और put कर देंगे वैसे तो यह जो section है यहाँ पर कुछ check box वगएरे दिए गए होंगे तो यह पूरा मैं हटा दता हूँ तो देखते हैं यहाँ पर क्या दिखाई देगा सारा मैं को नहीं हटाना है क्योंकि कुछ चीजे मैं यहाँ पर address वगएरे पिक करना चाहूँगा card, payment वगएरे यहाँ पर मैं put करना चाहूँगा तो उस हिसाब से मैं कुछ केवल यह by email यह वाला section हटाना चाहता हूँ तो by email सर्च कर लेते हैं और यहाँ पर यह जो div दिखाई दे रहा है I think यही मैं को हटाना है तो यह यहाँ से पुरा field set नाम से है तो यह पुरा field set मैंने हटा दिया यहाँ पर तो अब देखें यहाँ पर result में दिखाई देगा तो हाँ यह ठीक है push notification नहीं है यहाँ पर मैं एक तरह से इसको बोलूँगा payment methods और मेरे दो payment methods होंगे एक होगा cash और दूसरा होगा जो हम online करेंगे तो mostly उसको मैं card payment बोलूँगा तो cash and card payments यह दो check boxes radio buttons मैं यूज लूँगा और push notification नहीं नाम होगा इसका payments नाम होगा तो मैं हर जग है ID वगएरे जो top के input में है उसको payments कर देता हूँ और इसको card कर देता हूँ तो cash and card इस तरह से दोनों अब change कर लो तो यहाँ पर यह अब updated अब यह दोनों select हो रहे है शायद मैंने इनके name प्रॉपर नहीं change किया शायद मैंने एक को ही replace कर दिया तो इसका name actually मैं payments दोनों का name radio buttons का payments होगा तभी वो radio group बनेगा एक तरह से तो इसका push notification नहीं रह गया था पिछली बार तो payments कर देते हैं इसका भी html भी change नहीं हुआ फौर इसका फौर भी change नहीं हुआ तो अब यह cash card यह सही हो गए है दोनों में से एक select हो रहा है और इसको मैं उपर वाले section जो notification का मैंन छोड़ा था उसको बोलूँगा address और choose from existing address ऐसे नाम से मैं बोलूँगा तो यहाँ पर address का section अभी हम बनाएंगे तो अभी जो उपर मैंने personal information का form है वहाँ पर मैं address ही लूँगा और वो add होते जाएंगे तो यह stack list नाम से एक और component है यह आप search करके देखना तो काफी simple सी एक list जैसी दिखाई दे रही है तो इस stack list में मैं किसी भी person का address रखना चाहता हूँ तो इसको मैं paste कर देता हूँ यह मेरा एक address होगा जो save होगा तो यहाँ पे तो people नाम से कुछ है उसके जगे मैं addresses dot map और यहाँ पे address कर देता हूँ और यह सब चीजें जो भी इन्होंने लिखी है उसको मैं address नाम के array से बनाने वाला हूँ यहाँ इन्होंने person नाम से कुछ बनाया होगा पर मैं address बनाऊँगा जिसमें मैं क्या-क्या चीजें रखना चाहता हूँ name of the person, कौन सी street पे उसने order किया है city वगेरे, pin code इसके अलावा state क्या है और भी चीजें हो सकते है phone number वगेरे भी हो सकता है तो इस तरह से मैंने 2 sample बना लिए address, जिस्ट मैं sample बना रहा हूँ बाद में तो real data इसमें आएगा तोड़ा सा उसको vary कर देता हूँ दोनों city के नाम अलग लिख देता हूँ कुछ pin code वगेरे vary कर देता हूँ finally यहाँ पे यह सब address से निकल के आएगा तो address और इसमें एक तरह से email लिख सकते हूँ email सबका unique होता है इसमेंने email दिया ही नहीं है शायद address में अभी हूँ और person last scene ऐसी कोई चीज हम नहीं देना चाहते हैं div ही मैं हटा रहा हूँ उसके नीचे वाला तो एक बार देखते हैं किस तरह का अभी कुछ missing है तो यहाँ पे दिख रहा है पर केवल नाम ही आपा है कुछ और तो दिख नहीं रहा है वो stack list जैसा कुछ नहीं दिखाई दे रहा है तो यहाँ पे फोन इस साइड में दिखाई दे रहा है लेफ्ट साइड में पर राइट साइड वाला पूरा section शायद मैं डिलीट कर दिया था तो वो नहीं करते हैं वापस इसको पुट करते हैं आइ तिंग यह पर्सन रोल वाला section था तो यहाँ पर मैं यह पर्सन रोल वाला section पुट कर देता हूं तो यहाँ थोड़ा सा ध्यान से आप यूज करें अब यहाँ पर स्ट्रीट लिख देता हूं यहाँ पर फोन लिख देता हूं अब ट्राय करके देखते कि राइट साइड में वो दिखाई दे रहे हैं क्या और पिन कोड भी पुट कर देते हैं तो हाँ आप प्रॉपर दोनों तरफ एड्रेस स्प्रेड आउट होके दिख रहे हैं एड्रेस में कुछ और भी चीजे थी वो भी आप चेक कर सकते हूं मैं थोड़ा text color इसका हलका shade कर रहा हूं तो यह 900 500 यह सा weights होते हैं किस तरह से और यहाँ पर मैं पिन कोड पुट कर द सिटी मैंने पुट कर दी तो इस तरह से एक एड्रेस का एक सेंपल जैसा सा आपके पास आ गया कि यह एड्रेस ऑल्रेडी एडेड है यूजर के तो किसी इन में से किसी को आप select कर लो e-commerce order के लिए तो select करने के लिए भी आपको एक check box चाहिएगा तो जैसे अभी check box या radio बटन से exactly आप उसका code copy कर सकते हो तो यहां पर मैंने वो input copy किया अभी ध्यान यह देना होगा यह कहां paste करना है तो यहां li list item के अंदर एक div है उसके अंदर मैं put करता हूँ इसको और इसका name payments नहीं रहेगा इसका name कुछ और होना चाहिए address वगर है तो अभी यहां radio बटन तो ठीक है काफी ठीक position पे put हो गया आपर इसका name same होना चाहिए तब यह इन में से एक ही select होगा तो मैं थोड़ा border इसको देना चाहता हूँ border solid और border की width border 2 और border का color border grey 200 तो अब आपक यह थोड़े section अलग देख रहे है address के दोनों बट अभी भी इतना कोई satisfactory तो नहीं है कुछ और class name put करते तो input पे एक तो name आपको देना पड़ेगा तो जैसे address देता हूँ तो इन में से एक ही group select होगा तो अब दोनों में से एक ही select होगा तो name same होता है तो उन में से एक ही radio button select ह तो यहाँ पर अब यह थोड़ा सा ठीक है और padding x direction में मैंने थोड़ी सी दिये ताकि एकदम corner में नहीं दिखाई दे तो template kind of satisfactory है बाद में थोड़ा बहुत हम change कर देंगे यहाँ पर वो side में मैंने card कि as it is copy कर ली थी only thing जो में को लग रही है इस में padding बहुत जादा है एक तो area इसके पास इतना कम है और उसमें padding काफी जादा दिखाई दे तो padding कम करने की मैं कोशिश करता हूं तो एक तो top पे margin हम पहले personal information को मैं देना चाह रहा हूं तो personal information को मैंने 12 margin दिया है थोड़ा सा उपर से ठीक है अब card पे जाते हैं इनका थोड़ा सा padding वगरे ठीक करत है है तो अब actually मैं check out नहीं होगा यहां पे जो इसमें है यहां पे तो बस अब payment कर देना है तो pay now या order now इस तरह का कुछ इस बटन को मैं नाम देता हूं क्यूंकि last stages के बाद आपको सीधे payment पे जाना है तो इसमें यहां slash pay या इस तरह का link होना चाहिए तो जो हम बाद में बनाए है अब that's it I think हमारे पास यह template ready है तो मैंने बस personal information का थोड़ा सा size increase किया है तो इसको मैंने भी 2xl कर दिया है उस कहला उसको padding आप y direction में थोड़ा से दे दो तो अब यह दोनों थोड़ा सा और जादा दे सकते हैं तो आप card और personal information parallel बराबर level पे लग रहे हैं page थोड़ा ठीक दिख रहा है यहाँ यह save button है यह cancel save button का कोई sense नहीं है यह actually मैं save आपको करना होगा तो address उपर जो बन रहे हैं वो save करने होगा जब भी आप एक नया address save करते हो तो यह जो दो button है इनको मैं cut करूँगा यहाँ पे बने हुएं तो यह cancel save वाला पूरा div मैं cut करता हूँ और इसको मैं put करूँगा addresses वाले के just नीचे form के तो यहाँ पे अब address save करने के काम आएगा तो इसका नाम भी आप change कर सकते हो save की जगे save address कर दो या add address कर दो तो आपके पास option होगा कि आप उसी वक्त order कर रहे हो तो एक नया address add कर सकते हो ठीक है तो शुरू में क्योंकि कोई भी address नहीं होगा और यहाँ पे मैं इसको reset लिख देता हूँ कि अगर form को खाली करना है तो उस तरह का कोई button होगा और यहाँ पे इनका नाम existing addresses कर देते हैं addresses ही रखते क्योंकि choose existing तो नीचे लिखा हुआ है यह page भी ready है हमारे लिए और इससे भी linked है home page पे आप अभी भी वापस जा सकते हो अब इनको in product पे click करने पे कहा जाएं तो यहाँ next page हम जो बनाएंगे वो है product details page तो यह product details page भी आपको मिल जाएगा तो इस तरह काफी सारे details page है इन में से एक मैंने choose किया यह वाला तो यह product overview नाम से है इसमें चार photo भी दिखाई देती है जो हमारे आगे data के साथ भी match होंगी थोड़ी और इसमें काफी कुछ information extra एक information आपको मिल जाती है तो इसमें भी कुछ आपको extend करना पड़ेगा तो यहाँ पे theme के अंदर यह पूरा part है copy कर सकते हो और यह आपको वही tail environment हो पूरी हो जाएंगी template as it is चाहिए हमको तो पूरा मैं जो component के अंदर का section है यहां से पूरा भी मैं copy कर लेता हूं इस पार मैं कोई अलग से नहीं कर रहा है पूरा component ही मैं खुद से create करूंगा यह भी easy तरीका है अगर आप मेरा counter वाला formula यूज ना करें तो सीधे component को ही copy क करके और बाद में चीजें rename कर सकते हैं वह ज्यादा आसान हो सकता है अच्छा मैं इनकी नाम थोड़े से वापस change कर रहा हूं क्यूंकि मैं product list के लिए नहीं इनको हर page के लिए API और slice को use करने वाला हूं तो यहां पर मैं components बनाऊंगा इसमें list को move कर देता हूं अब मैं क्या है product detail वाला component बनाना चाह रहा हूं तो उसको भी मैं product के feature में ही रखना चाह रहा हूं इसलिए मैंने यह पूरा rearrangement किया है तो अब product details और product list दो component होंगे product feature के अंदर product detail में आप as it is यह पूरा template पुट करना चाहते हो यहां से मैंने इसको copy किया यह paste कर दिया आप यहां से पूरा यह लिख सकते हो तो कुछ भी आपको dependency नहीं चाहिए होगी तो यहां पे नीचे ध्यान रखें यहां example लिखा हुआ है इसकी जगे आप product detail या जो भी आपका पे component नाम है वह as it is put कर दो बाकी सारी dependency इसमें हो जाएंगी तो यह पूरा हो गया है और अब जैसा हम करते हैं कि हर बार एक page भी बनाते हैं इसके लिए तो product detail section है तो ऐसे product detail page भी बनाएंगे तो उससे पहले इसको test out कर लेते हैं तो product detail नाम से link बनाता हूं मैं और उसको product detail component पे put कर देता हूं I think इसके अलावा तो कुछ ऐसी खास requirement है नहीं अभी बस मैं को link करना है तो हर product के उपर वो link होना चाहिए तो इस product map में मैं यहां top पे link पुट कर दूँगा और two में product detail पुट कर दूँगा तो ध्यान रखना कहां मैं कर रहा हूं map में just start होते ही map के उसमें link कर रहा हूं तो यह पूरे product के उपर एक link आ जाएगा यहां पे import कर लो आप link react router dome का तो यहां पे अभी तो यह गायब है शायद वो load हुआ नहीं है I think कुछ save करने में mistake होगी तो हम वापस से try करते हैं इसको पूरे को तो अभी reload करने पे यह properly चल गया है और यहां पे आपको दिख रहा है किसी भी element पे आप click करो तो यह proper यही अभी तो यह dummy pages में static data सारा दिखाई दे रहा है पर हां हर पे वो link हो गया है तो हर product का बाद में अलग-अलग data इसमें load होना चाहिए तो इस तरह से यह भी काम कर रहा है तो यहां add to bag की जगे मैं add to cart कर रहा हूँ यहां पे इसका जो button नहीं में थोड़ा बहुत आप अपने हिसाब से जो भी आपको change करना हो वो इस layout में कर सकते हो बाद में हम functionality के साथ-साथ में गाफी change कर लेंगे इसमें तो अब मैं page बना रहा हूँ जैसा कि हर बार हम करते हैं कि जो भी component बनाया था उसका एक page बना लेते हैं तो product detail page.js और इसमें वैसा ही format में तो मैंने दूसरे का एक copy कर लिया है तो हर बार इसमें भी नैव बार हम दिखाना चाहते हैं तो बस product की जगे product detail ठीक है तो मैंने home page को copy किया था उसी को ही बस change करके मैं product detail नाम दे देता हूँ और इसका component में बदल लूँगा तो आप यहां product detail आपक किया है तो अब किसी भी product पे click करोगे तो product detail page पे आजाओगे यहां top पे आपको menu bar वगरे दिख रहा है जिसमें cart वगरे भी है तो सब कुछ यहां पे proper दिखाई दे रहा है तो I think इस point पे हमने सारे pages बना लिये हैं जो initial pages ने कुछ extra pages हो सकते हैं जो हम आगे बनाएंगे बड और एक दरे से पूरा आपका यहां पे यह click करने पे home page पे नहीं जा रहा है जैसे top पे तो यह मैं part 4 अब commit कर रहा हूं तो यहां पे आपने checkout product detail page वगरे भी add कर लिये हैं तो इस point पे जाके आप यह पूरा code वापस से get कर सकते हो तो यह product list को मैंने rename नहीं किया था तो यह ध्यान रगना product कर दिया है मैंने उस feature को और उस product में उसकी list भी है detail भी है feature में भी अगयर products related कोई component हुआ तो वहीं पे एक जगे ही group हो जाएगा तो यहाँ पे थोड़ा सा अपने आप वैसे तो vs code काफी जगे रीनेम कर देता है लेकिन कई बार यहाँ पे रीनेम नहीं होती है path की तो आप manually उनको जाके fix कर सकते हो तो अभी यह proper चल रहा है तो अभी console में कुछ errors आ रहे हैं और यह errors generally warnings है basically यह आपको key की warning दे रहे हैं तो वह हम बाद में भी fix कर सकते हैं अभी मैं dummy json नाम से site पे जा रहा हूं इस json में क्या है यहाँ पे आपको कुछ product के data मिल जाएंगे तो अभी तो मैं जैसे dummy data ले रहा हूं लेकिन अब मैं एक API बनाने वाला हूं और यह API अभी भी dummy API होगी मैं node.js का use नहीं लेंगा लेकिन यह जितने भी products आपको जिस तरह से दिखाई दे रहे थे जो यह basic t-shirt वगए उसकी जगह में तो इसका नाम मैं अभी old products कर देता हूं जो मैंने अभी product list में बनाया हूँ था और उसकी जगह में replace करके यह वाला data आपको put करके दिखाता हूं तो यह data मैंने copy किया है व आपको delete करनी पड़ेगी कि इसको expand कर लेते हैं और इसके बाद में आप देखो कि हाँ limits के यह सब हटा के जो बस array तक है उतना ही part आप लो और इसको format कर लो आप जिस तरह से आप control alt f से करते हो तो format होके काफी बड़ा सा आपको दिखाई देगा यहाँ पर यह देखो काफी बड़ा एक array है और उसमें बहुत सारे products हैं I think 30 products एक बार में आये होंगे तो old product में यह नाम थे जैसे image src था लेकिन new product में नाम कुछ और हैं जैसे यहाँ पे नाम है thumbnail तो मैं replace कर रहा हूं जितने भी image src है उसको thumbnail से replace कर दो ताकि पूरे template में ही replace हो जाएं ठीक है तो यह पे जैसे यह image src है और इस तरह से जितनी भी चीज़े उनको आपने replace कर दिया और भी कुछ changes इसमें करने पड़ेंगे जैसे template में image alt है I think image alt हमारे पास नहीं है और जगे तो इसको आप title कर लो मैं अभी title कोई alt मान लेता हूं और इसके अलावा जैसे product का href है template में तो हमार thumbnail ही मान लो की href से thumbnail ही कुलता है और यहां पर title मैंने put किया है h3 heading में उसके अलावा color वगरे price वगरे दिये हूए है color price भी अभी हमारे पस नहीं है इसमें तो है जो पुराने data है इस नए वाले data में color और price अभी नहीं है बाद में मैं जाके जोड सकता हूं अभी मैं बस match करन चाहरा हूं तो देखो क्या क्या आ गया photo आ गई photo यह dummy json से आ रही है जो हमने अभी किये तो almost 30 products की कुछ photo आ गई है और नाम आ गया है product का नीचे और एक price आ गया है यह कुछ चीज़ें उसको match हो गई होंगी तो वो सारी तो आ गई है तो old products का मैं हटा रहा हूं अब जो मै यह पूरा sections लोड हुआ है और भी information लाते हैं क्यूंकि उसमें और भी है actually में तो color नहीं है लेकिन color की जगे आप rating वगए है तो rating दिखा सकते हो तो जिसे आप यहां पे rating आ गई 4.69 और इस तरह से rating है और rating से पहले generally एक star का icon लोग देते हैं तो star icon हम download कर लेते हैं तो star icon आप उस section में जाके वापस product.rating से पहले यह put कर दो तो अब एक star जैसा सा आपको icon दिखेगा उसके आगे उसकी rating लिखी हुई दिखेगी तो यह width height 6 यह सब मैंने इनी के ही code से देखा है और भी icons पे यही सब height width दी गई है inline कर दो इसको ताकि वो next line में ना आए अभी भी rating थोड़ा सा उपर दिखाई दे रहा है तो मैं इसको expand में put कर देता हूँ और इस पे हम margin वगएरे top से कुछ put कर देंगे तो शायद यह ठीक हो जाएगा तो class name में put करता हूँ और इसमें align bottom भी try करके देख सकते हैं तो align bottom से सही हो गया है तो काफी straight उसके आगी ही लग रहा है और यहाँ पे dollar put कर देते हैं ताकि यह price जैसा सा दिखे price में भी हमारे पास जो dummy data है उसमें आप देखोगे तो discount percentage भी है तो एक price है फिर discount लगाने के बाद एक और price हो जाएगा जो की actual price हो जाएगा जो इसमें data में नहीं है पर आप calculate कर सकते हो यह तो काफी simple सा formula है तो actual price को multiply करना होगा आपको जो difference है one minus two discount percent तो discount का जो simple mathematical formula होता है basically तो one minus product dot discount percentage और discount percentage को आप 100 से divide करोगे तो यह जो भी ratio आएगा उसको आप multiply कर रहे हो price से तो आपके पास आएगा बट यह dot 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 काफी लंबा सा price आ सकता है इसलिए आपको इसको round कर लो mad dot round से तो यह अभी मैं इसमें as it is template में पुट कर रहा हूं बाद में इन फार्मॉलाज को हम अलग पुट कर सकते हैं तो यहां पर थोड़ा सा गड़बर हो गया है कि price उसके सामने दिखाई दे रहा है तो मैं इसके जस्ट नीचे लिखके देखता हूं तो यह भी सही नहीं दिख इसमें कुछ खास फरक नहीं दिखाई दे रहा है तो मैं वापस से इसको और इसको दोनों को block कर रहा हूं लेकिन उससे कोई खास फरक नहीं है वो अभी भी एक बीच में आ रहा है मैं चाहरा हूं कि जो एक price है वो दूसरे के ऊपर आए तो एकदम वो align दिखें राइट मे तो अब यह देखो तो यह flex है तो आपको पहला div है उसी के बराबर में ही दूसरा div देना पड़ेगा तो इसलिए यह हो रहे थे कि अपने आप यह तीन चीजों में divide हो रहा है तो flex layout अगर आप समझते होंगे तो otherwise आपको बस div put करना है तो एक के नीचे अब यह proper आ रहे हैं तो अब इस तरह से मैंने उनका layout भी उपर नीचे कर दिया है एक line through नाम से class होती है उससे वो cut करने वाला सा भी sign आ जाएगा तो यहां पे आप देख रहे हो यह price cut हो गया और अब जो latest price है वो top पे लिखा हुआ है तो इस तरह से आपका एक sample बन गया है यह थोड़ा सा इस border की width वोई जो CSS में करते हो बस यहां classes बनी हुई होती है उसकी border 0 I don't know 0 में वो दिखाई देगा क्या border gray 200 तो 0 में तो उसकी width बिलकुल ही नहीं दिखाई दी तो border I think 1 या 2 आप put कर सकते हो 2 put करके देखें तो यहां पे आपको दिख रहा है लेकिन एकदम किनारे पे है border बिलक इसे दिखी नहीं रहा है तो 2 ही minimum काम कर रहा है इसमें तो थोड़ी सी padding दे सकते हो आप तो यहां पे padding हर direction में आप 2 padding दे सकते हो तो अब यह proper दिख रहा है तो एक अलगी card जैसा सा दिखाई दे रहा है और भी effect आप put कर सकते हो मैं CSS पे बहुत ज़्यान नहीं देने वाला ह minimum height यहां पे मैं aspect ratio थोड़ा change कर रहा हूं 80 की जगे मैं 60 कर रहा हूं क्योंकि हमारी images थोड़ी दोनों type की है थोड़ी broad और proper image नहीं है इस dummy data में इसले थोड़ा जीब दिख सकता है लेकिन almost okay है अपने e-commerce में आप generally एक ही तरह की image put करें अब यहां पे यह जो product detail page है इसमें भ data base में store करने वाले हैं जैसा dummy JSON में और उसको यह जगे पूट करेंगे तो धीर धीर हम सारी जगे ही वह change करने वाले हैं तो यहां मैं एक link बना रहा हूँ जो missing एक link था बार-बार homepage पर मैं जा नहीं पा रहा था इस page से तो यहां पर इस पर उपर मैंने slash navbar पर पूट कर दिया तो अब मैं इस पर आ गया हूँ तो अब किसी भी page से आप homepage पर वापस आ सकते हो top के icon को click करके अब next हम redux start करने वाले हैं तो यहां एक data json नाम से मैंने एक file बनाई है और यह जो product मैंने अभी put किया था यह product तो मैंने as it is यहां put कर दिया था as a dummy data पर वो नहीं चाहता हूँ यह API के थुरू आए और API अभी तो हम बनाने वाले नहीं हैं तो मैं एक dummy API यूज़ करूँगा एक API server जो local host पे ही काम करता है तो मैं यह पूरा जितना में product था वो as it is मैंने data json में copy कर दिया है तो data json और फिर मैं json server नाम का एक tool यूज़ करने वाला हूँ तो json server dummy API बनाने के काम आता है इसका documentation आप npm पे देख सकते हो आपको इसको install करना है npm install –g globally json server तो मेरे already installed है पर मैं एक बार वापस से इसको install करके put कर देता हूँ तो जब यह install हो जाएगा तो यह data.json file को ढूंडेगा आपको बताना पड़ेगा वो file का है और उसके हिसाब से यह अपने आप API बना देगा तो यह काफी अच्छा तरीका है front ends को test करने का तो json server इसके documentation में clearly दिया होगा json server फिर watch लिखना है hyphen hyphen और फिर file की location देनी है तो जैसे मेरे file है src app के अंदर data json इतनी अंदर आप देना नहीं चाहेंगे शायद file क्योंकि यह वैसे भी project से related नहीं है एक dummy server है एक तरह से तो मैं बाहरी data json put करता हूँ तो इसको हटा के और सीधे watch data json ऐसा put कर देता हूँ तो एकदम बाहरी है file main folder में ही उससे भी बाहर put कर देता हूँ अब एकदम बाहर है तो अब यहाँ पर आप देगो क्या आ रहा है resources में localhost 3000 पर 3000 port तो react का है तो यहाँ प position आ गए हैं पर एक API की तरह आपने call किया तो API अगर आप समझते ही होंगे node में हमने discuss किया तो एक dummy API बन गए slash products पर सारे आप fetch कर पा रहे हूँ तो वो fetch अब पहली बार में यह fetch products करूंगा तो fetch all products कर देता हूँ मैं API का नाम यहाँ उपर कुछ dependency नहीं है फिर fetch में slash products ऐसा हम मैं कर देता हूँ ठीक है तो यहाँ पर एक चीज आप यह ध्यान रखें कि यह अभी हम hard code भी नहीं करेंगे कि localhost 8000 ऐसा कुछ नहीं करेंगे हम रखेंगे ऐसा option कि कहीं से भी चीजने download हो सके तो यह मैं to do लिख रहा हूँ बाद में यह सारे to do task हम complete करेंगे अब next आते हैं कि वो वीडियो चेक कर सकते हूँ रिडक्स का तो counter slice में मैं इसका नाम चेंज कर रहा हूँ और हर चीज को product slice कर रहा हूँ क्योंकि मैंने counter वाले से copy किया था तो fetch all products async नाम से एक action बनाया है उससे वो fetch all products यहाँ पी product कर दो action का नाम तो और fetch all products कर दो उसके आगे तो that's it अब यहाँ extra reducer में change होगा तो जो भी यह हैं async वाले इनकी अलग-अलग stage होती थी pending, fulfilled, reject, reject अभी मैं ध्यान नहीं दे रहा पर pending, fulfilled पे क्या action होगा वो हम देख सकते हैं और response में .data हमेशा आता था इसलिए मैंने यहाँ पे data नाम से एक object हमेशा भेजा है तो यह data आपका action payload बन और वो ही आपकी यहाँ पे state की values को change करेगा तो मैं यह products नाम से initial state एकदम खाली एक array पुट कर देता हूँ और हम expect करेंगे कि यह products array में ही जो पूरा array अभी आपको दिखाया था API में वो पूरा इस action payload में आ जाएगा क्योंकि हम वही तो call कर रहे हैं तो एक तरह से वही काम ह जो मैंने statically copy कर दिया था बस अब API के थ्रू होगा तो यहां मैं store.js में आ गया हूँ top में और store.js file पहले से बनी हुई है इसमें क्योंकि यह template में थी तो यह product reducer में उस file को slice को call कर रहा हूँ और अब reducer में product reducer इस तरह से put कर देता हूँ तो यह सारे redux के fund ने हैं जो हम पह वो नहीं होगा क्योंकि अब products तो आएगा API call के बाद तो इसलिए वो उसको missing लग रहा होगा तो यहां पर मैंको products को लाना है constant products equal to कहां से यह आएगा आपका use selector से use selector hook आपको याद होगा जिससे हम state का कुछ part select कर सकते हैं redux में तो इसमें आप लिख सकते हो state.product जो की reducer का नाम है फिर products जो reducer के अंदर state है इस तरह से ही हम पुरा call के करते थे तो अभी यह रिलोड हो रहा है इसको अभी भी दिक्कत आ रही है I think शुरू में data जब तक नहीं होता है तब तक इसको दिक्कत होगी यह select count नाम से है इसको मैं select all product कर देता हूं तो selector मैं यहीं put कर देता हूं selector का यही काम होता है कि वो state को selection easy कर देता है तो state product products इस तरह से state.product.products जो मैंने वहां लिखाता उसको मैं simply यहां select all products और उसको export करता हूं तो वहां पे वो सब वापस वापस नहीं लिखना पड़ेगा और आप सीधे वो ही selector use करते हैं select all products बस उसको आप import कर लीजेगा सही से top पे आपको उसको import करना पड़ेगा जहां आपकी reducer file है उसमें से slice file है तो यहां select all products यह slice आ गया increment async यह सब पुराने function थे उनकी जगे fetch all async यह आ गया यह उपर select count भी नहीं है कुछ इसकी जगे select all products बट वो तो शायद मैं नीचे use कर चुका हूं तो यह हटा सकते हैं तो I think अब पूरा setup हो चुका है अभी यह data नहीं आया तो ठीक है कोई चीज मिसिंग है बट हाँ कोई error नहीं है अभी code में logical तो यहां आप देख सकते हो अभी state में product products है और product अभी empty है तो इसके अंदर कुछ होता तो अपने आप यह सारी चीजे map से बननी चीए थी तो काम यह हुआ है कि आप देखोगे redux में तो init जो की redux store को initialize करने का है उसके अलाव कुछ action ही नहीं लिया गया तो action हमने लिया भी नहीं हर चीज को initiate करने के लिए क्या करना होता है action dispatch करना होता है तो यहां हमने कुछ dispatch ही नहीं किया तो call कैसे होगा तो use effect में product list जैसे ही load होती है तो मैं एक use effect लिखता हूँ dispatch लिखता हूँ dispatch को मैंने use dispatch होग से लाया हूँ और fetch all products async जो हमने async action बनाया था उसको मैं यहां करूँगा dispatch को मैंने अब आप देखिए यह अपने आप call हुआ फिर यह fulfill हुआ होगा तो यहां दो-दो बार वो call हो रहा है वो react का अपने आप dev mode में एक behavior है तो वो worry आप मत करो पर मैं इसको expand करके दिखाता हूँ कि पहले pending था फिर fulfilled हो गया जैसे ही fulfill हुआ तो उसके अंदर यह products का पूरा data आया जिसमें की 30 products आपके पास में आ गए तो यह आप chart में भी देख सकते हो कि products पूरा भर गया है और उसमें वो 30 products आ गए है पर अब यह पूरा process मैंने कैसे कि API है यह पूरा process मैंने किया API से और यही proper तरीका है क्योंकि बाद में हम जब इसको actual API node.js से connect करेंगे तो यह काम आएगा तो यहां पर यह color, category, size इस तरह से कुछ filters भी है पर यहां पर हमारे पास filter में केवल category है और brand है में भी तो यह दो ऐसी चीज़े हैं जिनको मैं category filter की तर तो यहां products नाम से मैंने यह JSON बनाई थी data JSON में अब यहां पर मैं test.js file बना रहा हूं यहां मैं क्यों कर रहा हूं यहां मैं क्या करूंगा कि थोड़ा सा JavaScript code से चीज़ें extract करूंगा तो मैंने वही products वाली जो पूरी array है उसको test.js file में पूट कर रहा है तो यह project का part नहीं है मै आपको बस दिखा रहा हूं कि मैं को एक shortcut script लिखनी है तो मैं products की पूरी array को यहां पे cut करके ले आया हूं अब मैं इसे चाहता हूं कि मैं इससे सारे brands निकाल लूँ तो मैं यहां पे coca.js plugin initiate कर रहा हूं इस फाइल पे और live मैं इस पे कुछ code करूंगा या ब्राउजर में भ केवल categories निकालनी है तो dot categories इस तरह से मैंने किया तो अब यह list में आप देखोगे तो यहां पे आपको यहां पे भी drop down में नीचे भी दिखाई दे रहा है terminal में तो आपको पूरी list मिल गई लेकिन problem में है कि list repeated है तो मैं इसको set में put कर देता हूं set से चीज़े unique हो जाती है ठी एको यहां पे अब आपके पास में केवल यह 6 categories आई तो यही 6 categories आपको side में उस category filter में put करनी है क्योंकि वो तो अभी static data था ना filters वाला यह categories यहां पे जो है तो अब बाइचांस यहां पे भी category already एक नाम है हमारे dummy data में भी एक नाम है पर ऐसा जरूरी नहीं था कि वो सेम category को मैं यहां पे put कर देता हूँ अब मैं चाहता हूँ कि उसको format में भी लाओं वहां पे format में पूरा json object जैसा है तो मैं map करूंगा और map में मैं वैसा object लाओंगा तो उस object में क्या-क्या था उसमें I think है value आप एक पर देख लो value है, label है, checked है, तीन चीज़े हैं तो value तो मैं c मतलब same ही value रखने वाला हूँ और label भी same ही रखने वाला हूँ, कुछ change लगेगा तो हम कर देंगे, I think categories में ऐसा कुछ खास है नहीं, तो मैं same ही रख दूँगा, c में मैं split कर सकता हूँ कि कुछ categories में वहां पे space है, space शायद सहीं नहीं रहे, तो उसको space को हटा के मैं वहां या फिर उनमें hyphen है, तो hyphen को हटा के मैं space put कर दूँगा, तो label में थोड़ा सा hyphen अच्छा नहीं लगेगा as a end user, तो label वो पार्ट है जो हमको दिखाई देगा, value वो पार्ट है जो select करेगा user, तो वो system के पास में जाएगी, इस तरह से कुछ इनके template designed है, तो जैसे check box वोगर इसे copy कर लेता हूँ, तो यह मैंने just एक manual काम को थोड़ा script किया, ऐसा कुछ logic नहीं लिखा है मैंने, यह आप manually भी type करके कर सकते थे, जो मैंने यहाँ पे किया है, तो उस part को आप भूल जाएं कि वो मैंने क्यों किया, लेकिन बस मैंने, जो existing data है, उससे यह सारी categories code से easily निका ली, तो मैंने एक script लिखी है test चे, ऐसा लग से, ऐसी मैं brand के साथ में करना चाहता हूँ, जितने भी brand निकल के आते हैं, इन these product के, उनको भी मैं रखना चाहता हूँ, उसको भी, तो बस यह category वाले code में, बस हर जगे brand लिख दो, क्योंकि वो भी एक property है, same ही तरह का logic उस पे लगेगा, I think brand में कुछ split वगेरा की जरूत है या नहीं, I don't know, तो यहाँ पर नीचे देखते हैं, तो यहाँ पर भी code में पास आ गया है, तो यह सीधे सीधे मैं copy कर सकता हूँ, I think brand तो बहुत सारे आए हैं, I think हर product एक brand, मदब 30 product है, तो 30 brand लग रहे हैं मुझे, एक बार try क करके देखते हैं यहाँ पर, तो मैं यहाँ फिल्टर में इसका नाम भी चेंज कर रहा हूँ, ID brands कर रहा हूँ, वो कुछ और ही था यहाँ पर, और उसमें यह मैं पूरा array पुट कर रहा हूँ, तो अब यहाँ पर आप देखोगे, तो brands भी आ गया, और इसमें Apple Samsung से लेके ब बहुत बड़ी list है, और category की भी list है, तो यह दोनों मैंने वहाँ से extract कर लिया, एक size नाम से है, अभी मैं इसको use नहीं करने वाला हटा देता हूँ, इसको filter section से, तो यहाँ से size वाला पूरा ही हट चाहेगा, यह जो brand और category वाला section है, I think यह mobile layout में भी same है, तो आपको यहाँ प पार JSON server पे वापस आ गया हूँ, और JSON server के वल slash आपको API नहीं देता है, उसके अलावा आपको बहुत सारे और option देता है, जैसे कि आप search कर सकते हो, आप greater than, less than के साब से query भी कर सकते हो, किसी particular चीज को queue से search भी कर सकते हो, और even pagination भी कर सकते हो, तो जैसे slash में मैं लिखता यहाँ पे limit is 100, तो अब यह underscore limit 100 में यहाँ आपको 100 result दे रहा है, ठीक है, और यह मैं actually dummy JSON पे try कर रहा हूँ, dummy JSON में actually इसका नाम limit है, ठीक है, JSON server अलग है, dummy JSON तो site है, तो यहाँ पे, अब मैं यहाँ पे यह सारे paste कर रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ मैं, basically मैंने वो 100 यूज कर ल अब मैं पूरा process आपको वापस से नहीं दिखाऊंगा, मैं बस उसका आपको दिखा रहा हूँ कि उसमें, क्यूंकि 100 data कर लिया, तो category और brands थोड़े से बढ़ गए, ठीक है, तो dummy JSON में actually में, API से के वहल 30 आ रहे थे, लेकिन अगर उसके आगे, आप question mark के आगे, limit 100 लिखते है तो उसमें 100 products थे, तो मैंने सारे put कर दिए, थोड़ा सा हमारा site अच्छी दिखेगी 100 products होने की वज़े से, category को मैंने उपर कर दिया है, brands को नीचे कर दिया है, थोड़ा बहुत ये adjustment भी मैं अब कर रहा हूँ, अब next हम इसमें ये देखना चाहेंगे कि ये filters पे हम click कर पाएं और उस हिसाब से हम select कर पाएं कोई products, उसमें हम वो API लेंगे JSON server की use, जहां से हम कुछ चीजन select वगेरे कर सकते हैं, तो filters.map करके ये section है, जहां पे ये अलग-अलग filters बने होंगे, उसके अंदर भी जाके थोड़ा होगा section, section में options नाम से होगा, और यहां इस option वाले में inputs हैं, जिसमें checkbox बना हुआ है, तो यहां तक आपको जाना पड़ेगा template में, और यहां पर यह जो checkbox है, इस पर click या कुछ functionality लगानी होगी, तो मैं on click लगाता हूँ, या on change भी एक अच्छा event है, जिससे handle कर पाएंगे, event कैसे handle करते हैं, तो हम एक arrow function मनाएंगे, e और console log e, तो synthetic event हम properly, तो वो capture हो रहा है हम से, अब उसको अंदर generally dot target dot value में चीज़ें होती है, तो देख लो कि वो सई से आ रही है, तो laptops इस तरह से value आ रही है, smartphone इस तरह से जो भी click करते हैं, वो value आ रही है, अब यह value को use करेंगे और उस API में put कर देंगे, तो यह localhost slash यहां पर category equal to laptops, ऐसा put करे तो आप देखो क्यों उतने ही result आए, जो क्यों laptops थे, तो यह वो JSON server API support करती है, already इस तरह का selection, बाद में हम अपना node server पे जो API बनाएंगे, उसको भी ऐसा बना लेंगे, तो अभी तो उसको टेस्ट करने के लिए हम, और यहां पर मैं handle filter नाम से, एक on change पे फंक्शन बना लेता हूँ, तो उसके अलावा e pass कर रहा हूँ, तो section क्यों pass कर रहा हूँ, section में वो लिखा हुआ है, कि यह category है, कि brand है, उससे पता लगेगा ना, कि क्या भेजना है, question mark है, और option में वो value है, जो आपने select की है, तो यहां मैं top पे इस चीज़ को लिखता हूँ, तो constant handle filter नाम से हमने एक function बनाया था, और उसके अंदर हम, पहले तो उस चीज़ को लाएंगे, तो event के अंदर वो चीज़ है, section में यह बताएगा वो, कि category है, कि brand है, और last में एक option है, I think option की ज़रुत हम कोगी वो देखेंगे console.log में section.id, option.value, option के अंदर वो value है, section के अंदर वो id है, ठीक है, e में मैं prevent default यूज़ करना चाहता हूँ, वैसे e से आप उस value को भी ला सकते थे, बर option में भी वो value properly हमने दी हुई है, तो अब category और इस पर click किया, तो category smartphone आया, पता नहीं, दो बार क्यों click हुआ, एक बार default नहीं करना है, इस case में, क्योंकि यह वैसे भी कुछ reload कर नहीं रहा, तो यहां click किया, तो category और smartphone सबसे नीचे आप देखो, फिर यहां पर click किया, category laptops, तो आपके पास में वो particular चीज भी आ रही है, query के लिए, तो question mark या, के दो ही चीज़ें तो देनी थी, कि कौन सा field है, जिस और इसमें question mark के आगे, आपको दोने चीज़ें देनी है, तो मैं filter नाम का कोई object में वो values लेके आऊंगा, तो अब उससे हो सकता है, एक से जादा भी values हों, तो वो हम बाद में handle करेंगे, अभी तो क्योंकि एक बार में एक ही value हम handle कर पा रहे हैं, तो यहां पर पहले मैं filter object ब के आगे नाम होगा, जिसे smart phones या laptop इस तरह से वो होगा, तो उस हिसाब से मैं for in loop चलाता हूँ, let key in filter, तो for in loop जिसे object पे भी काम कर जाती है, तो उसमें let query string, query string मैं लगता हूँ, एक दम blank string, query string उसको बोलते हैं, जो question mark के आगे हम लगा रहे हैं, तो query string को मैं बनाता हूँ, query string plus equal to, जो भी key होगी, तो यहाँ पे मैं template router use करता हूँ, dollar key equal to, और dollar filter key, मतलब वो filter array का नाम, object का नाम है, तो उसमें जो value वो आ जाएगी, और last मैं an ampersand put करूँगा, ताकि एक से ज़ादा भी चीजों को यह handle कर सकें, आगे query string, तो plus मैंने इसमें query string कर दिया है, तो जो भी object आ format में convert हो जाएगा, तो query string हम node में भी पहले discuss कर चुके है, तो यहाँ तक आएगा कैसे, तो अभी वापस होई, पुरा process repeat करेंगे, एक action बनाएंगे, जिसके call से पुरा process शुरू हो, तो यहाँ पे मैंने fetch all product async पहले से बनाया हुआ था, तो यहाँ उसका थोड़ा fetch products by filter async कर लेता हूँ नाम, और वैसे ही उस तरह से import, और दो add case और कर देता हूँ builder में, और name वही होगा, fetch products by filter async, तो यहाँ थोड़ा सा आप ध्यान रखो कि यहाँ पे actions का नाम लिखना है, ना कि API वाले functions का, API वाले functions के अंदर call हो रहे हैं, और यहाँ पे आपको dispatch करके वो use करने है तो dispatch में कौन सा use करोगे आप, fetch products by filter async, ऐसे नाम से अभी हमने जो बनाया तो उसको import करना होगा, तो यहाँ पे उपर हम उसको import भी कर लेते हैं, अब इसमें pass क्या करना है, इसमें यहाँ पे आपको filter pass करना है, वो important है, अभी तक हमने पिछले में तो कुछ भी pass नहीं किया तो filter object बनाते हैं यहाँ पे, जैसा हमने वहाँ पे expect किया है, कि API में वैसा हमको भीजना है, तो उसके लिए मैं set जो state है, use state को use करता हूँ, तो filter और set filter use state ऐसा बना रहता हूँ, तो शुरू में वो filter एकदम खाली होगा, उसके बाद में dispatch में हम उस filter को भीज देंगे, तो set filter में क्या करना है, कि जो पुराना filter है, already existing अगर हमने कुछ check box select कर रखें वो सारे, और अब जो आया है, section id और colon, option की value, तो इस तरह से object बन जाता है, section id पे मैंने square bracket क्यों लगाएं, क्योंकि वो key की तरफ है, तो key की तरफ कोई variable देना होता है, इसको थोड़ा पहले लिखना हो चीज हम जानते हैं कि तुरंट state को बदल के ऐसे नहीं बेचा जा सकता, तो पहले हम उपर एक variable ही बना लेते हैं, new filter, उसमें मैं पूरी value पूट कर देता हूँ, इस new filter को ही मैं set filter में पूट करूँगा, और इस new filter को ही मैं dispatch में बिच दूँगा, तो दोनों में same value ही जाएग वरना वो गड़बड हो जाती कि state तुरंट चेंज नहीं होती है, next line तक वो थोड़ी asynchronously update होती है, तो अब आपका set filter, save भी हो जाएगा state में अगर आप उसको आगे कहीं use करना चाहो, यहां मैंने filter use कर लिया है, ठीक है, पास कर दिया है आगे, तो अब API तक भी चला जाना च तो मैं देखता हूँ, अब यह चलता है, तो अब देखो, smartphone क्लिक करते हैं, यह केवल 5 ही बचे, ठीक है, तो API सब कुछ successfully चल गई, यहां पे, आप देखो तो यह 5 ही चीज state में बची है, पहली बार में हर चीज चलना यह कोई जरूर नहीं है, अब एरर भी आ सकते हैं, इसमें product list नाम से यह section है, और यहां आप देख सकते हैं, state में category में smart phones है, अब यहां पे click करतो, category में laptops हो गया, और brand में जिसे apple हो गया, पर एक चीज दिया दखो, उसमें अभी selected तो smart phones भी है, ठीक है, लेकिन इसमें अभी हमारा code इस तरह का है, कि बस हम एक ही category एक बार में put क कर पाएं, तो हम future में जब हम server पे इसको implement करने वाले होंगे, तो हम support करेंगे multiple values को, जिसा एक real site में होता है, कि smart phone, laptops वगरे में, तो आगे जाके code में हम वो change कर देंगे, तो अभी के लिए तो बस जो last category या brand आप select करोगे, वो ही माना जाएगा, तो जिसे smart phone किये, तो smart phone अग हम बना सकते हैं easily, क्या कि sorting already इस, जो dummy API हम use कर रहे हैं, जेसन server से, उसमें वो काम करती है, तो हम sorting के लिए भी, पहले तो यह देखते हैं, sort option नाम से, जो array बनी हुए, इसमें क्या है, तो मैं कुछ चीज़े तो हटा रहा हूँ, मैं कि प्राइस low to high और best rating यह सब रखना चाह किस तरह से code होना चाहिए, तो API के आगया, underscore sort होना चाहिए, तो जिसे यहाँ पे underscore sort, और किस field से sort करना है, जिसे price से करना है, तो अब आप देखो, सबसे छोटा price, 10 डॉलर आ गया, फिर 12 आ गया, इस तरह से चीज़ें चल रही है, इसमें आप यह भी दे सकते हो कि ascending या descending, तो इसमें underscore order, m% के बाद underscore order, equal to asc, या dsc, तो descending, तो यहाँ top price वाला सबसे उपर है, और उसके नीचे और नीचे ऐसे सब आ रहा है, तो यह HRF अगर है हमको नहीं चाहिए, इसकी जगे हम कुछ relevant field लेते हैं, जो हमारी API को काम आए, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ sort, और sort मे मैं देता हूँ, rating, तो यह sort वाला field में को basically बताएगा कि कौन से field से sort करना है, तो field के नाम मैं लिख सकता हूँ, जो मेरे database में, basically database अभी वो ही है, जो API, dummy API से आ रहा है, और फिर order मैं दे सकता हूँ, तो ascending होगा low to है, और descending होगा high to low, और rating में तो कुछ है नहीं, हमने best rating मेंशा descending ही होती है, top पे highest वालिंग, तो उस तरह से वो order मैंने pass कर दिया, अब इन values को use करके हमको, जब वहाँ पे click करेंगे drop bound पे, तो यह चीज़े हमको select करके भेजनी है, इसी API को, जिसको अभी हमने new filter भेजा था न, उसको हमको एक तरह से sort options भी भेजने होंगे, तो एक बार जाते है, sort options यहाँ पे हैं, पूरे template में मैं सर्च कर लिया है, और फिर यहाँ पे, आप देखो तो HRF लिखा है, HRF की ज़रुत नहीं है, यहाँ पे on click मैं बना देता हूँ, तो यह HRF तो चाहिए आप हटा भी सकते हैं, और यह A है, तो A को भी आप change करके P बना सकते है paragraph हम कोई link वगरे नहीं यूज करना चाहरे है, तो HRF अटा दो, on click पे आप क्या चाहते हैं, कि जिस भी drop down पे मैं click करूँ, उसका event capture हो जाए, तो वापस एक बार event चेक कर लेते हैं, console log में option चेक कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे भी हमने option नाम से दिया है, तो high to low पे click किया, तो यहाँ पे कुछ error आगई, ease not defined, तो यह reload नहीं हुआ होगा, save, अब करो, तो देखो, पूरा वो object आगया, जो आप आपने बनाए, तो यही information तो हमको चाहिए, sorting के लिए API से, order मिल गया, और sort में वो particular field मिल गया, यह दोनों चीजों से ही तो आप API से वो काम करवा सकते हो, तो बस इतना ही requirement है, तो इसका भी एक handler बना लेंगे, जिससे handle sort या इस तरह का कुछ हम कर सकते हैं, तो यहाँ पे console log को हटा के मैं handle sort इस तरह से लिख लेता हूँ, और e event अगर कहीं use लेना होगा तो और option option में सारी चीज़ें यहाँ पे हैं, तो अब हम जाते हैं, और जैसा handle filter बनाया था, वैसा ही एक handle sort भी बना लेते हैं, और इसमें मैं क्यों option से में को मतलब है, कोई sections वगेरे नहीं है, तो यहाँ पे एक sort object बनाना पड़ेगा, तो filter के आगे new filter में मैं sort पुट करता हूँ, तो filter में ही मैं sort वाला पार्ट भी पुट कराँ, क्योंकि filter क्या करता थ फिल्टर में, वो query string बनता था, और यहाँ भी query string यह बनाना है, तो underscore sort में option.sort, और underscore order में option.order, क्योंकि sort और order नाम से ही तो इस object के अंदर थे, तो यह option क्या है, option उपर से जो object आ रहे है, उसका नाम है, जो हमने select किया था, तो set filter, new filter, dispatch, new filter, अब इसमें बार बार हम यह dispatch को repeat क कर रहे है, I think, यह code optimize किया जा सकता है, तो एक बार चला के देखते है, low to high काम कर रहा है, lowest price वाली चीज़े आ रही है, high to low भी काम कर रहा है, I think, बसमें अभी discounted price के साब से नहीं है, वो feature में देखेंगे, और अभी साथ में filter भी चल रहे है, तो ऐसा, दोनों sorting और filtering दोनों सा इस्टिंग है, तो actually कहीं हमने link के अंदर यह दिया हूँ है, तो इसको मैं div कर देता हूँ, तो card के अंदर ही कहीं पर है, तो उससे वो error खतम हो जाएगा, तो यह चोटे-मोटे error warning आते रहेंगे, जिस तरह से हमने template जल्दी edit किया है, तो वो कोई खास issue नहीं है, अब हमको अब हमको ऊपर वाला जो code है, यहां पर काफी एक तो template काफी बड़ा हो गया है, तो पहले इसको मैं काफी time से divide करना चाह रहा हूँ, तो यहां पर filters है, फिर product की एक grid है, और उसके निचे I think मैंने एक पर pagination भी put किया था, तो काफी सारे section है, mobile filter, desktop filter, product grid, pagination, I think यह 4 sections है जो इ इतना बड़ा नहीं होना चाहिए, तो मैं यहां पर इसी file में ही, क्योंकि इसी file selected है, कहीं और use हो नहीं रहे, तो एक mobile filter नाम से component बना लेता हूँ, तो इसमें, जितना भी mobile filter वाला था, यहां default export नहीं करते हैं, हमको तो वैसे भी export करना ही नहीं है, इसको बस use लेना है, तो mobile filter होगा, एक, I think desktop filter है, desktop filter और mobile filter अलग से बने हुए है, इसमें, code और pagination है, filter मैं उस section को बोल रहा हूँ, जो side में आ रहा है, और pagination है, और product grid है, यह चार section जैसे उपर दिखाई देने, तो यह पूरे HTML को, JSX को मैं cut करके, इन में paste कर दूँगा, तो जैसे यह पूरा part है, यह पर pagination put करके देखते हैं, कुछ dependencies भी हो सकते हैं, क्योंकि हो सकता है, कोई variable इसको चाहिए हो, तो यहाँ पर pagination put करके देखता हूँ, क्या exact same result आ रहे हैं, तो अभी तो कुछ गरबढ हो गई, I think कि अभी यह खाली है, components खाली नहीं होने चाहिए, तो इसको यह थोड़ा अज आ देता हूँ, sections तो शाहिए कुछ नहीं करें, अब ठीक है, और pagination देखें तो, I think ठीक है, तो mobile filter भी हम अटा देते हैं, यह mobile filter पूरा यहां transition route से शुरू हो के, शुरू के top में ही लिखा हुआ है, mobile filter, यह पूरा आपका cut कर सकते हो, यह section, तो यहां पे पूरा cut कर लो, और इसकी जगे आप mobile filter, ऐसे यह वो component लिखता हो, और यहां पे वो पूरा paste कर सकते हो, I think that's it, इसके अला वज़े से, इसमें कुछ चीजें missing हो सकती है, अभी तो कुछ missing नहीं, I think वो जो comment हमने उपर लिखा है, उसकी वज़े से, इसकी formatting गड़बड हुई है, तो इसमें आप देखे हो, mobile filter open और set mobile filter open, दो state variable जैसे कुछ है, जिससे यह open close होता है, react में, तो यह यहां isolated है, तो यह cut कर सकते हो, आप product list में उपर top पे लिखे हुए, इनको यहां नहीं होना चाहिए, तो आप इनको cut करके और उस particular section में आप put कर सकते हो, तो यह component भी अपने आप में I think पूरा हो गया, इसमें कोई और कहीं पे भी red line जैसा कुछ नहीं दिख रहा है, sections, filters, यह सब चीज़ें हैं, I think filters और यह सब चीज़ें हमको इसमें pass करनी पड़ेंगी, अभी वो error नहीं दे रहा है, पर वो error देगा, क्योंकि यह filters वगएरे भी product list में ही डिक्लेर हैं, top level पे, ऐसी desktop filter है, तो पूरा desktop filter वाला section में cut कर लेता हूँ, I think इसमें भी कुछ extra चीज़ required नहीं है, तो यहां मैंने desktop filter कर लिया, यह जो section है, यहां call span 3 के नीचे, यह पूरा cut कर लेते हैं, यह product grid का section था, तो इसको मैं product grid में paste कर रहा हूँ, यहां पर एक यह error जैसा कुछ दिखा रहा है, set mobile filters open option, तो I think इनको यहां put नहीं करके, वापस वहां top पे मैं put कर देता हूँ, और उनको बस मैं pass कर दूँगा as a prop, क्योंकि हमने यह top level पे भी set mobile open close का button कहीं पे use किया हुआ है, तो अब मैं यहां पे product grid पास कर देता हूँ, product grid जो मैंने भी बनाई थी उससे नीचे, तो handle filter और products यह दो चीज़ें भी भी missing हैं कहीं पे, तो handle filter यह जो function है, यह उनको भी चाहिए, जो filters हमने अलग section में कर दिये हैं, उनको क्योंकि call में वो काम हा रहा होगा, तो इसको भी हम props की तरह पास कर सकते हैं, तो यहां मैं handle filter पास कर दूँगा, desktop में और I think mobile में भी चाहिए होगा यह, कि दोनों तो almost same ही copy हैं, तो यहां पे भी मैं यह पास कर देता हूँ, तो जहां पे भी declare होंगी चीजें, उनमें भी आपको यह सारी props पास करनी होंगी, तो यहां पे जैसे handle filter में, from parent to child इस तरह से पास कर रहा हूँ, तो handle filter है, इसमें और mobile filter में, और mobile में तो और वो दोनों भी थे, set mobile filter open, और mobile filter open, जो state का नाम है और एक उसके setter का नाम है, तो यह दो props अभी हमने थोड़े देर पहले पास भी किये थे, तो यहां पे भी उनको देना जरूरी है, क्योंकि parents से उनकी value otherwise कैसे पास होगी, तो अब ठीक है, एक products missing है, products I think product grid को चाहिए, क्योंकि product grid, product पर ही तो मैं आप बनाती है, और products तो top level पे API से आते हैं, तो यहां पे आपको products पास करने पड़ेंगे, तो जहां पे product grid आपने यूज़ की है, यहां पे, तो यहां पे आप products पास कर दो, तो एक तरह से मैंने, जो top level template है, उसको चार sections में divide कर दिया है, तो अब थोड़ा सा code आसान हो जाएगा, जब भी आप वापस से edit करने जाओगे, क्योंकि अभी तो यह बहुत ही बड़ा layout था, जो product list वाला था, तो अब हमको धीरे धीरे, हर section अलग दिखाई दिगा, और भी भी आप check कर लीजिए, कि सारी वो functionality वर्क तो कर रही है, क्योंकि यह हो सकता है, कोई variable आपने धर-धर कर दिया हो, तो इस point पे अब सब कुछ वर्क कर रहा है, और हमने यह divide कर दिये हैं, अलग-अलग sections में, और थोड़ा सा यह template complicated लगेगा, क्योंकि दूसरे का बनाया हुआ एक template हमने यूज किया है, जब हम scratch से खुद का बनाते हैं, तो एक अलग बात होती है, लेकिन real world में generally हम template से बनाते हैं, rather than हम scratch से कोई चीज़ को बनाएंगे, तो मैं अब mobile में भी इनको check कर रहा हूँ, तो mobile layout में भी यह सब चीज़ें काम कर रही है, तो mobile में भी वो filters काम कर रही है, तो mobile में अगर मैं test नहीं भी करता हूँ, आगे वाले sections में, तो आप हमेशा ध्यान रखें कि mobile में हो सकता है, वो चीज़ वापस से आपको कोई copy में करनी पड़े, या फिर वो हो सकता है, साथ में set हो रही हो, तो मैं desktop site पे ज़्यादा ध्यान दूँगा mostly, यह pagination वाला आप देखो तो यह नीचे थोड़ा किसक गया है, शुरू में शायद वो सही से reload नहीं हुआ होगा, का section देखते हैं, तो यहाँ पे हमने एक extra div put किया हुआ है, और यह div flex का था, जो शायद वहाँ पे होना चाहिए था, उसके अंदर होना चाहिए था, और हमने उसको उसके बाहर put कर दिया, तो उससे flex में एक div level से काफी फरक पड़ जा था, अब यह side में आ गया है, तो वो div के ओपर classes थी, वो miss नहीं करनी थी, अब यह proper काम कर रहा है, बहुत सारी category हैं, और brands हैं, और उसे साब से filtering भी हो रही है, एक ही, जो last हम select कर पारे हैं, उसी से filter हो रहा है, अब यह इसकी limitation है, जो हम बाद में fix कर देंगे, तो fragrance है, अब जिस पे भी मैं click करता हूँ, वो uncheck होने पे भी काम करता है, यह भी अब ध्यान दोगी, कि मैंने on click पे लिखा है function, तो जिसे man choose मैं कर रहा हूँ, तो man choose, लेकिन अब furniture, फिर उसके बाद में, जिसको भी मैं uncheck करता हूँ, वो भी एक तरह से select ही मान रहा है, तो यह भी इसमें एक problem है, अगर आप ध्यान से test करोगे, तो जिससे man laptop को अभी uncheck किया है, तो uncheck करने पे laptop दिखने थोड़ना चाहिए थे, पर अभी मैंने वहाँ पे click लिखा हुआ है, ठीक है, वहाँ पे आपको याद होगा, मैंने click event लिखा है, मैंने यह नहीं लिखा कि, उस click के बाद वो check है या uncheck है, तो यह एक छोटा सा आप यहाँ पे check लगा सकते हो, console log में, कि, पहले तो console log में मैं देखूंगा, कि checked की value proper आ रही है, true or false, उससे ही आप यह if-else condition लगा पाऊगे, कि वो चीज यूज़ करने है, तो सही आ रहा है, जिसे false, skin care, हर में false आ रहा है, लेकिन, because I think checked हमें नहीं, पहले से ही हमने false लिखा हुआ था, option में कोई फरक ही नहीं है, तो हम e.target.checked यूज़ करते हैं, तो इसमें देखो, true or false आ रहा है, जब आप किसी को uncheck करते हो, तो false आता है, check करते हो, तो true आता है, तो इस हिसाब से अब हम, यह set करेंगे, कि filter को set करना है, या filter को ignore करते हैं, ना एक तरह से, अगर कोई चीज को uncheck कर रहे हो, तो उसको add ही मत करो filter में, क्यों तो uncheck हो गया एक तरह से, ठीक है, तो if target.checked true, मतलब इसको इतना लिखने का मतलब है, कि वो true value में ही यह करेगा, तो क्या करना है, जो काम अभी तक हमने किया था, वो as it is आपको करना है, तो new filter में मैं, dot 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 filter, इतना तो पहले से ही लिख देता हूँ, और फिर उसके अंदर मैं, यहाँ पे update कर दूँगा, कि new filter में, section id equal to option value हो जाए, ठीक है, तो यह उस case में होगा, जब checked होगा, जब आप check कर रहे हो, else, else का मतलब, आप uncheck कर रहे हो, एक तरह से उसको हटा रहे हूँ, तो वो filter को हटा लिया जाए, ठीक है, तो delete, delete keyword आप समझते होंगे, कि object की वो particular property हटा दी जाए, तो new filter section id, वो particular property हटा दी जाए, तो यह मेरे इसाब से, अब सही से काम करेगा, अब मैं थोड़ा सा और भी एक चेंज कर रहा हूँ, कि बार-बार हम dispatch कर रहे थे, तो मैं यह dispatch को common कर देता हूँ, एक use effect बनाके, उसमें हम filter async ही put कर देते हैं, तो all वाला कोई जंजट ही नहीं है, हम हमेशा async वाला ही call करेंगे, क्योंकि वो भी filtered है, कोई filter नहीं होगा, तो वो भी same ही all ही लेके आएगा, तो अब यह proper काम कर रहा है, और जिसे आप uncheck करते हो, तो उससे वो आता नहीं है, लैपटाप्स वाला, तो server पे हम multiple categories support करेंगे, यह to-do task मैंने पहले भी लिखा था, तो यहाँ पे भी मैं वो put कर देता हूँ, क्योंकि यहाँ पे भी change आएगा, उसके साब से, तो हर बार जो check आप करोगे, तो एक नई value एक तरह से push होगी, अभी तो क्या रहा है, मैं equal कर रहा हूँ, new filter में कोई category equal to, but actually मैं वो push होगी, और इस तरह का कुछ array जैसा format आएगा, तो category, smartphone, laptop, इस तरह का एक array का format हमको बनाना होगा, और sort में तो ऐसा नहीं होगा, sort तो हमेशा एक ही बार में एक ही चीज़ से हम कर सकते हैं, तो sort का object तो ऐसा ही simple sort रहेगा, तो underscore sort, जिसमें कि हमने price यूज किया था, यह तो यह comments काफी important हैं, क्योंकि उस तरह की API हमको real में बनानी पड़ेगा, अभी तो यह हम एक dummy API यूज ले रहे हैं, JSON server की help से, जो यह support करता है, पर हमको भी बनाना पड़ेगा, वैसा कुछ, तो अगर वैसा filter, वैसा object आता है, जिसमें category में array है, अभी मैं वैसा object, front end पे भी बनाने का try करूंगा, हम जिस्ट वहाँ पे push कर देंगे, उसकी जगह पे, तो उससे आप कैसे अभी काम चला होगे, तो मैं क्या करता हूँ, कि अभी यहाँ पे हम क्यों last value को consider करते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे अभी एक ही, हम last, अभी अगर array होगी, तो मैं क्यों उससे एक last या first value निकाल लेता हूँ, last better रहेगा, क्योंकि push, जैसे जैसे हम करते हैं, तो last वाले के लिए, तो last filter, कह सकते हैं आप उसको, और उसमें आपकी यह, इस तरह से यह जो array है, उससे आपको select करना है, तो filter key, ठीक है, तो filter, और उसमें जो particular key है, इसको थोड़ा easy कर लेते हैं, यहाँ पे हम लिखते हैं, categories values, तो filter key के अंदर पूरी array आ गई, तो category की पूरी values आ गई, तो last category value क्या होगी, इसका जो final है, final कैसे पता लगता है, category values, जो length है, उसमें minus one कर दो, तो last index आपको मिल जाएगी, तो last category value मिल गई, तो यहाँ filter की क्या है, वो array है, smartphone और laptops वाली, उसमें से last value आपको निकालनी है, एक और चीज़ चेक कर लीज़े, कि length greater than one तो है, यहाँ बना यह कई बार logic खराब भी हो सकता है, इसके विज़े से error आएगा, तो उससे last category value आप उठा लो, और वो ही last category value यहाँ पर हम key में put कर देंगे, तो यह जो logic है, वो अभी के लिए है, जब हम के वो last category value उठा पा रहे हैं, एक ही से हम select कर पा रहे हैं, future में हम सारी भेज़ दिया करेंगे, वो पूरा array ही भेज़ देंगे, जब backend हम खुद से बनाएंगे, और यहाँ पर मैंने sort वाला पास किया है, तो यह sort वाला भी यहाँ पास कर देता हूँ मैं, तो अभी मैं sort को अलग करना चाह रहा हूँ, पहले मैंने उसमें filter में ही भेज़ दिया था, पर अभी में को लग रहा है कि वो थोड़ा optimum code नहीं है, तो मैं filter और sort दो अलग-अलग, यहाँ पर ध्यान देना कि मैंने object के अंदर ही एक रखा है, ऐसा करना पड़ता है Redux में इस तरह से, तो अब आप यहाँ new filter इस तरह से ना करके, क्या करेंगे, filter अलग होगा, sort अलग होगा, तो दोनों अलग-अलग पास कर रहे हो आप, तो यहाँ पर जो set filter था, यह केवल उन से मतलब रखेगा, तो थोड़ा सा confusion हटाते हैं, और यहाँ पर इस handle sort को filter नहीं बोलते हैं, इसको हम sort ही बोलेंगे, और इसको filter से कुछ लेना देना नहीं है, यह केवल अपना sort और option sort बनाएगा, और यहाँ पर set sort यह करेगा, अब क्या है कि हम इनको dependencies की तरह बनाते जा रहे हैं, use effect में, तो आपको fetch async API एक ही जगे लिखनी पड़ेगी, और वो जब भी इन में से sort में कुछ change होता है, filter में कुछ change होता है, उन values के साथ में वो call हो जाएगी, और यहाँ पर मैंने push करना भूल गया था, पुश करके वो value आगे, वैसे push के equal आप नहीं कर सकते इस चीज़ को, तो maybe conditional यूज करें, या I think यह काफी complex हो जाएगा, जो मैं लिख रहा हूँ, इसको आप इता से reject कर दीजे, हम इसको if else से कर लेते हैं, वो जादा easy पड़ेगा, तो new filter section id.push, उसके अंदर if section id पहले से बना हुआ है, या आप कह सकते हैं कि उसकी length greater than zero है तो, वो दुनों बात almost same है, कि अगर section कोई पहले से है, तो उसमें value push हो जाए, और नहीं है तो array create हो जाए, कई बार ऐसा भी होगा कि brand कोई भी selected नहीं था, तो पहली बार में आप push किस चीज में करोगे, तो वो पहली बार में वो array भी बनाना पड़ेगा, और उपर ये else किसका है, ये checked false का है, तो false के case में, आपको push की जगे एक तरह से वो चीज को हटाना पड़ेगा, उस filter से, तो ये उसी का logic है, कि find करो उस index को अगर वो है तो क्या, तो constant index, new filter, section id, ये वो वाली array है, उसमें से आप index find कर रहे हो कि, option.value वाला element मिल जाए, फिर new filter.splice, ये simply delete करने का logic है, गर आप slowly देखना चाहते हो, तो समझ सकते हो इसको, कि आपने वहाँ से वो element हटा दिया, यहाँ पर है new filter, आपको एक बार console log करके दिखाऊंगा, इसको मैं object की तरह प्रिंट कर रहा हूँ, और यहाँ पर sort को प्रिंट करके दिखाऊंगा, अब हम try करके दिखते हैं, तो अब यहाँ पर आप जाओ smartphone, तो यह देखो new filters में, वो category आनी चाहिए, इसको खोल के देखते हैं, new filter, और उसके अंदर आप देख रहे हो, category और category में array, लेकिन array खाली आ रहा है, इसी वज़े से इसमें कुछ हुआ भी नहीं, अभी filtering, खाली क्यूं आया, I think मैंने, जब पहली बार कहा है कि array create करो, तो उढंग से initialize नहीं किया, हमने एक पर यहाँ पर भी check कर लेते हैं, तो product list में आप देखोगे, तो state में category, एक दम blank आई है, तो blank नहीं आनी चाहिए थी, इस area में at least वो पहला element आना चाहिए था smartphone, तो यहाँ पर वो element हमने put ही नहीं किया, वो put भी करना पड़ेगा, तो option.value इस तरह से काम करेगा, तो reload कर लेते हैं इसको, और इसके बाद में अब करते हैं, smartphone, इसको check किया, तो यहाँ पर category में smartphone आगया है, ठीक है, तो जिससा जो push किया था, first or array भी बन गई और वो push भी हो गया, इसके आगे से हमिशा कुछ न कुछ पुछ होता रहेगा, और last value को उठा के, यहाँ आप देखो API call के इस तरह से, आपके network tab में काम कर रहा है, तो वो भी चीज आपकी proper चल रही है, पर यह filtering इसमें अभी हुई नहीं, तो क्या reason है, रिड़क्स में जाके देखते हैं, तो fulfilled भी आ रहा है, कि filter हो गया है, तो fulfilled आ रहा है, तो फिर लेकिन अभी payload में आप देखो, सारे ही product आ रहे हैं, filter होके तो नहीं आ रहे, तो कुछ ना कुछ reason तो है कि, अभी आपका यह code धंक से चला नहीं है, तो फिल्टर में हमने फिल्टर पास किया था, वो as it is, यहां हमने पास कर दिया था, तो क्या problem थी, यहां पे हमने last category value ली थी, तो greater than 1 लिया था हमने length, greater than 1 नहीं होगा, greater than 0 होगा, I think, जिसका मतलब यह इस तरह से, अब देखो यह select होगा, तो greater than 1 नहीं होगा, वनना तो array में एक element होगा, तब तक तो filtering होगी नहीं, तो यहां थोड़ लॉजिकल मिस्टेक थी, अब जैसे smartphone, laptops, तो जो भी last आप, अब unchecked पे वो splice में गड़बड हो गई, तो unchecked में उसने error दे दिया, कि splice exist नहीं करता, तो कुछ वहां पे भी हमने check नहीं किया, गडंग से, तो section ID पहले से exist करता है या नहीं, actually मैं section ID array था पूरा, तो उस पे splice करना था, मैंने सीधे ही उस पे कर दिया, तो I think अब यह चीज़ work करें, कि reload कर लेते हैं, अब स्मार्टफोन और इस तरह से दो चीज़ें एड़ की, और laptop एड़ की, और laptop को अंचेक है, तो laptop हट गया state में, और smartphone दिखाई दे रहे हैं, तो इस तरह से अब थोड़ा वेटर तो code हुआ, कि पुरानी जो value अंचेक होने के बाद, उससे previous value तो at least दिखाई दे रही है, वरना तो previous value भी नहीं, कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा था, multiple तो ये अभी भी support नहीं कर रहा है, पर at least uncheck के बाद, आपको पुराने सही results दिखाई दे रहे हैं, तो थोड़ा सा हमने इस code को improve किया, ये part अगर आपको logically थोड़ा सा complex लगे, तो एक बार आप वापस देखिए, सीधे मैंने दो ही चीज़ की हैं, एक चीज़ को object को बस एक API के query string में पास किया है, अब next section जो हम बनाने वाले हैं, वो है pagination का, तो pagination हमने layout तो बना लिया था पहले भी, अब हम उसमें कुछ values पुट करेंगे, तो यहाँ पर pagination में जैसे आभी dummy, कुछ values 1 और 2 ऐसे पुट की गई है, तो यहाँ पर हमको चाहिएगा कि ये dynamically change हो, जितने आपको search result दिख रहे हैं, उसे साब सही pages आएं, तो pages मतलब, जैसे मालो 10, जैसे यहाँ पर ये API का पहले आप देखो, जैसे localhost में मैं page 1 और limit 10 पुट कर रहा हूँ, तो यहाँ पर पहला page आया है, उसमें कि ये 10 result आएं, यानि 10 size है page की, और ये first page है, तो उसमें 0 या फिर 1 to 10 elements आया है, उसके बाद second page में 11 to 20 इस तरह से आएंगे, 1 और underscore limit में हम यहाँ पर जैसे 10 है, fixed हम रख सकते हैं number, जो हम हर page में कितने result दिखाना चाहते हैं, और वो इस तरह से query string में बाद में convert हो जाएंगे, वो तो हम हर किसी को ही कर रहे हैं, तो pagination भी एक element आएगा, तो यहाँ पर हम key in pagination वैसा ही कर देते हैं, और यहाँ पर pagination एक और चीज़ है, जो हमको लानी पड़ेंगी, तो यह front end में जहाँ पर होगा हमारा code, वहाँ से यह pass हो रहा है, तो हमें हर step पर slice में भी square करता जा रहा हूँ, यहाँ पर object पास किया गया, 30 structured उसको भी यहाँ पास कर रहा हूँ, उपर हमको pagination set करने के लिए भी variables बनाने पड़ेंगे, अभी तक हमने filter और sort के state variables बना लिये हैं, तो वैसे ही similar pattern पे हम एक page pagination का भी बना सकते हैं, तो page भी बना सकते हैं, set page, कि पेज नंबर ही एक important चीज़ है इसमें, तो शुरू में use state में मैं one value रखता हूँ, first page ही हमेशा by default open होता है, और limit हम fix कर सकते हैं, अभी के लिए मैं limit equal to 10 लिख देता हूँ, पर यह constant है, तो मैं अभी app में जाता हूँ, एक constants file बनाता हूँ, क्योंकि constant बहुत सारे होंगे feature में, जो हम use कर सकते हैं, बाद में तो एक constant file बनाना अच्छा है, तो export const और const को generally हम capitals में लिखते हैं, तो items per page, अभी इसको कहीं भी आप use ले सकते हो, तो मैं अभी यहां पे const लिखता हूँ, या फिर आप कहीं पे सीधे उस variable को भी import कर सकते हो, तो सरुर नहीं है कि कोई variable और declare करना पड़े, तो import items per page, इस तरह से मैंने वो app constant से लिखाया है, और कहां पे उसको आपको use करना पड़ेगा, वो page की size determine करने के लिए basically, तो अब handle page नाम से मैं बना लेता हूँ, जैसे sort के लिए बनाया था, तो page कहीं से हमको मिलेगा handle page में, और pagination object जो API expect कर रही है, तो उसमें क्या-क्या चीज़े थी, page number था और limit था, तो वैसा एक pagination object बनाना पड़ेगा, तो बहुत I think simply हम बना सकते हैं, तो यहाँ पे set sort नहीं होगा, यहाँ set page होगा, तो बस handle page में तो page इतना ही हम pass कर सकते हैं, और यहाँ पे page इसमें pass करेंगा, और यहाँ पे pagination object हमको चाहिए होगा, तो pagination object तो काफी simple होता है, इसमें किवल page number ही एक चीज़ है, बाकि सब तो constant ही है, तो underscore page में आप page लिख दो, जो की state से आएगा, क्योंकि उपर set page से हो चुका होगा, और फिर limit में items पर page जो constant आपने डिकलेर किया, तो pagination तो यहाँ से हम हमीशा fix करके भेज सकते हैं, तो इस तरह से आपका page nation object पास हो जाएगा, अब बात आती है नीचे UI में actually उसको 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 करने की, क्योंकि आपको page number भेजना है, एक variable जो इसमें क्या है, page number, जो यहाँ पर आप click करो, तो वो particular page पास हो जाएगा, तो page को भी मैं पास कर देता हूँ, top से जो page और set page दो variables हैं, top level पे, उनको भी मैं यहाँ पास कर देता हूँ, तो page से तो यह पता लगेगा, किस particular page current value क्या है, page की, जिसे कि अभी आप page 1 पे हो, तो नीचे यहाँ पे दिखा भी रखा है, कि showing result from this to this, तो showing from which to which, page का जो पहला element है, page का पहला element, इस formula से आप निकाल सकते हो, page minus 1, items per page यह आप, और plus 1, क्योंकि 0 से वरना वो शुरू करेगा, तो यह आप चेक करके देख लो, यह formula से यह क्या, दूसरे में page into items per page, क्यों यह आप खुद भी mathematics से निकाल सकते हो, काफी easy है, और last में यहाँ पे total items आपको बताने पढ़ेंगे, कि total कितने items हैं, उसमें से कितने items इस page पे आप दिखा रहे हो, जैसे 1 to 10 of 20 results इस तरह से, तो टोटल items अभी मैंने ऐसे लिख दिया है, यह actually मैं आपको कहीं निकालना पड़ेगा, कि total items कितने हैं, तो मैं अभी इसको ऐसे prop पास कर रहा हूँ, बट prop उपर से भी कहीं से आनी चाहिए उसकी value, अभी जैसे मान लो मैं default इसको 55 ऐसे डाल देता हूँ, just for running this example, यह आपको हटा लेना होगा, ऐसे कोई default value नहीं put करनी चाहिए, और यहाँ पे मैं जैसे 1, 2 ऐसा page यह हटा देता हूँ, और हमको क्यों एक page चाहिए, जिसको हम loop में put करेंगे, और उतनी बार put करेंगे, जितने page बन रहे हैं, तो कितने page बन रहे हैं, तो मैं एक simple सा formula लिखता हूँ, array from, array from एक method है, जिससे आप किसी भी length की array बना सकते हो, और इसमें object में आप देखे, length total items divided by items per page, यह formula और इसमें आपको ceiling use करना होगा, ceiling मतलब जो lower level है, upper level है, क्योंकि इसमें formula कैसे है, जैसे कि अगर आपने 55 को 10 से divide करा, तो इसमें answer 6 आएगा, तो 6 page ही तो बनेंगे, तो शुरू के में 10-10 page दिखेंगे, और last 5 वाला 6 page में दिखेगा, तो उस तरह से formula create किया गया, तो यह भी थोड़ा सा mathematics से आप सोच सकते हो, और इसको try करो, तो इस तरह से, यह कुछ brackets वगरे मैंने भी set की हैं इसमें, तो इतनी बार यह चीज चलेगी, ठीक है, तो यह array मैंने उतनी length का बना लिया है, array की value से हमको कोई मतलब नहीं है, तो आप यह मत सुचो कि इस array में क्या है, कुछ भी हो चाहे, उससे मतलब नहीं है, हमको map में तो क्यों उतने page create करने हैं, जो नीचे links दिए गए हैं, तो उनको मैं map में उतनी बार बस loop करना चाहता हूँ, ताकि उतने ही elements बन जाएं, और page की value क्या होगी, page की value हमेशा 1 से शुरू होती है, और 1 by 1 increase होती है, तो आप वो index से निकाल सकते हो, किसी चीज से भी निकाल सकते हो, तो यहाँ पे आप सीधे-सीधे element के आगे, दूसरी चीज index आती है map में generally, तो index plus 1 लिख दो, क्योंकि index generally 0 से शुरू होती है, तो index plus 1, तो यहाँ पे 1, 2, 3, 4, जितनी लंबी array होगी, अगर 6 length है array की, तो 6 page दिखाई देंगे, तो simple सी बात है, इसको मैंने div कर दिया है, और फिर on click पे, अब यहाँ पे handle page का काम आएगा, handle page पे हमको क्या भेजना है, index plus 1, यह याद रखना, क्योंकि handle page जो नीचे दिखा रहा है, वही उसको वहाँ पे भेजना है, तो इतना काम हमने कर दिया, अब इसको थोड़ा सा हम टेस्ट कर सकते हैं, कि handle page सही से उस value को भेज रहा है क्या, अगर सही से भेज रहा होगा, तो वही value यहाँ पे set हो रही होगी, set हो रही होगी, तो pagination object में जा रही होगी, तो पूरा process एक तरह से, इस तरह से work करना चाहिए, तो I think बागी सब हमने set किया हुआ है, और CSS वगर हम बाद में एक बार चेक कर लें इस पूरे को, उसके बाद में CSS भी हम चेक करेंगे, कि कैसे वो page सेलेक्ट, अभी सारे अजीबों गरीब selected आ रहे हैं, क्योंकि CSS गड़बड हो सकती है, हमने एक ही को बार बार copy कर लिया, जो class name में background indigo है, यही सब में copied है, वो loop में, क्योंकि शुरू में वो active दिखाया गया था, तो उसी कोई loop में मैंने कर दिया, तो उस वज़ी से वो दिखाया दे रहा है, कि क्योंकि उसका background indigo हो, जो वो current page है, तो current page की जो value होगी, उसके बराबर अगर आपकी यह index plus one चल रही है, यानि यह particular page, तो इसको थोड़ा सा मैंने word wrap किया है, काफी लंबा सा class name दिख रहा था, और इसको मैंने, मैं इसमें कुछ variables put करना चाहरा हूँ, तो मैंने इसका string format थोड़ा सा change किया है, और मैंने जिसे template literal put किये हैं, तो अब मैं बीजी indigo को conditional बना दूँगा, बेसिकली, और यहाँ पे मैं condition put करूँगा, तो मैं उसी इसाब से dollar और braces put कर रहा हूँ, condition क्या है, कि अगर इस वक्त index plus one, जो कि हम page equal to page है, page जो set किया हुआ page है, already state में, तो तो background indigo हो, otherwise जो normal background है, वो होना चाहिए, और I think जो उसका indigo का text white है, और दूसरे cases में I think background white है, और text indigo है, शायद नीचे यह grey दिया हुआ है, तो यह आप copy कर सकते हो, तो अब इसमें दिखाई देगा, तो इस तरह से यह काम कर रहा है, तो अब one है, तो one value, क्योंकि page by default one set था, अब click करते ही, page भी change होना चाहिए, तो मैं cursor pointer एक यह put कर रहा हूँ, ताकि वो थोड़ा cursor जैसा दिखाई दे, reload होने पर, अब यह hand sign दिख रहा है, तो click तो हो रहा है कुछ, और page में undefined जा रहा है, तो अभी कोई problem है, page में हमारा सही से यह, index plus one या, कहीं पर एक fault है, जिसकी वज़े से सही value जा नहीं रही है, है, तो handle page को देखते हैं, handle page में, तो इसकी actual implementation हमको साच करने पड़ेगी, तो handle page यहाँ पर है, तो इसमें हमने पहले में e pass किया, e नहीं है, सीधे page ही हमने एक चीज़ पास करनी थी, तो उसका सी nature थोड़ा अलग था, तो आप यहाँ पर click करो, तो आप देखो, properly वो page भी change हो रहे हैं, नीचे 21 to 40, 41 और इस तरह से 55 results, तो ऐसे properly सब चल रहा है, ठीक है, और आप क्या यह values भी change हो रही हैं, तो यह values आप देखोगे, तो यह नहीं change हो रही, यह क्यों नहीं change हो रही हैं, क्योंकि अभी API में, शायद हम वो data properly नहीं भेज पाएं, तो अब हमको थोड़ा आगे बढ़ना होगा, कि front end में से तो हमने शायद pagination object सही भेज दिया है, और यहाँ पे pagination pass भी हुआ है, और इस point पे आखे pagination, लेकिन यहाँ पे एक silly mistake हमने आख, sort लिखा हुआ था pagination की जगह है, तो इसको सही करने के बाद, अब hopefully, अब आपके पास हर बार नए, आप देख रहे हो, हर बार आपके पास page में नए objects आ रहे हैं, तो यहाँ पे यह pagination भी आपका properly work कर रहा है, लेकिन अब इसमें अगर कुछ filters हम लगाएंगे, तो इसके बाद भी इसको check करना important है, तो यहाँ एक x total count करके 100 आ रहा है, तो वो क्या है, यह JSON server specially एक ऐसी चीज, एक ऐसा header हमको return करता है, जो बताता है कि total कितने objects थे, तो अभी 55 तो मैंने ऐसे ही, randomly वहाँ fix कर दी थी value, आपको याद हो तो 55 actually है नहीं, 100 है objects तो, तो यहाँ पर हमको, इस जगह पर जहाँ पर products मैंने capture किये थे, यह हमारा products query वाला section है, इसमें headers में await response dot headers, get यह fetch से निकालने का तरीका है, x total count, तो x total count हमको वो JSON server ही provide करता है, वो बताता है कि total कितने documents हैं, अगर आप paginated query करते हो, तो वो आप बताता है कि इस page में तो 10 हैं, लेकिन overall total items कितने हैं, तो यह feature है उस server का JSON server जो हम use कर रहे हैं, तो यह याद रखिए कि यह feature भी हमको अपने implementation में बाद में बनाना पड़ेगा, तो मैं resolve को थोड़ा सा change कर रहा हूँ, अब क्यूंकि हम पहले products ही बेजते थे, अब मैं products, data के अंदर, पहले सीधे products बेजता था, अब data के अंदर एक object बना रहा हूँ, जिसमें products है, जो original data है products का, और total items है, जो total items, हमने x total count से निकाले हैं, वो है, तो थोड़ा सा code आपका यहाँ change होगा, वो ध्यान रखें, जहां पे आपने product fetch किये थे, fetch all products तो वैसे अब हम कहीं use delay नहीं रहे हैं, तो यहां filter async में, payload के अंदर dot products में, अब actual result होगा, और total items नाम का एक variable और हम initialize कर सकते हैं, और यहां पे total items के अंदर होगा, यहां उपर भी मैं इसको initialize कर देता हूँ, अभी initial state में total items लिखा हुआ ही नहीं था, तो इसको zero initialize कर देता हूँ, तो I think अब सारी चीजे place, proper place पे हैं, और अब हम इसको use कर सकते हैं, तो यहां पे total items और उसका selector, शायद मैंने अभी तक बनाया नहीं है, तो एक selector भी बना लेते हैं, total items का, तो select total items, और वो state.product.total items, इसमें आ जाएगा, तो अब इससे total items भी आपके आ गए, और यही, तो इसको मैं उपर अपने आप import भी कर रहा हूँ, तो अब यही total items को आपको पास करना होगा, वो pagination वाले object में, क्योंकि उसको वो चाहिए, वनना वो 55 ही दिखाता रहेगा, और यह 55 value आप चाहिए हटा लो, यह इसका कोई use भी नहीं है, अब इसको reload करके देखते हैं, तो यहां पे proper 1 to 10 100 results आ रहे हैं, तो अब यह proper आपका काम कर रहा है, और आपको properly paginate करके दिखा रहा है, और 10 page में क्योंकि 100 results divide हो गए, smartphone मैं select करता हूँ, तो अब problem यह हुई कि 81 to 90 पे अटका हुआ है, जहां आपका पूरा page है, page number 8 पे यह अटका हुआ है, और इतने results तो है नहीं, तो इस हो जिसे वो दिखा नहीं रहा, तो किसी तरह से हमको reset करना होगा, और जिसे 1 to 10 दिखा रहा है, तो क्या reset करना होगा, पहली जी तो यह कीजिए कि जब भी filter कर select हो, तो page 1 पे हमेशा चला जाए, और एक condition यह रख यह, कि अगर total items last वाले page से, यह वाली condition आप पूट कीजिए, कि last वाले page पे ज़रूर नहीं है, कि 10 items हो, तो चेक कर लें कि total items greater है, या less है, उस हिसाब से, या तो हमारी calculation के हिसाब से, 1 to 10 दिखाएं, या 1 to 5 ही दिखाएं, तो उस हिसाब से, यह मैंने एक condition आप पूट कर दिया, अब यहाँ पे, 1 to 100 अभी जैसे आ रहा है, यह proper है, और, तो यह तो मैंने केवल, इस वाले part को set किया है, ठीक है, तो यह logic आप सो सकते हो, कि easily conditional operator से हमने किया है, कि अगर, इस तरह से, 11 to 20 और इस तरह से काम, प्रॉपर कर रहा है, अभी भी smart phone नहीं आ रहे है, क्योंकि 11 to 5 आ गया है, तो end वाला issue तो सही कर दिया है, शुरू वाला सही नहीं किया, तो शुरू वाले के लिए page को, हमेशा 1 पे reset कर दो, जब भी आप कोई filter सेलेक्ट कर रहे हो, तो मैं एक और use effect बनाऊँगा, और total item जब भी change होंगे, तो उस इसाब से page भी change होगा, और page हमेशा change होके, 1 पे आ जाना चाहिए, तो वो अपने आप ही सही हो जाएगा, तो जब भी total items change करोगे, तो जब भी आपके items less या more होंगे, तो उस इसाब से वो हमेशा first पे आजाएगा, तो अब आप देखो, हमेशा first page पे ही आप हो, और even ज़ादा भी items हैं, और जैसे आगे किसी page पे हो third पे, और फिर check करते हो या sort करते हो, तो उसे sort में वो शायद आगे नहीं जाए, कि sort में क्योंकि total items change नहीं हो रहा, पर अगर आप कुछ category select करोगे, तो वो वापस first page पे आजाएगा, तो sort में तो वो third page पे ही रहेगा, अगर sort में भी आप चाते हो कि नहीं, इसको first page पे कर दिया जाए, तो sort को भी dependency में आप डाल सकते हूँ, तो यहाँ पे मैंने sort को भी dependency में डाल दिया, तो मैं चाहरा हूँ कि अगर sorting भी हो, तो हमेशा फिर sorting का first page result दिखाया जाए, और उसके बाद ही हम कुछ करें, वरना user confused हो सकता है, कि वो fourth page पे है कि तो high to low करते ही, वापस से वो first page पे आजएगा और highest वाला इसको दिखाई देगा, उसके बाद वो page change भले ही कर सकता है, तो इस तरह से यह pagination भी हमारा properly work कर रहा है, sorted condition में या category selection वगरे में भी, यह properly work कर रहा है, अब मैं categories of brands को चाहता हूँ कि यह भी API से आएं, क्योंकि अभी हमने यह fix कर दिया है, लेगिन actually मैं तो back end में जाके कोई category हटाई भी जा सकती है, अलगाई भी जा सकती है in the future, तो उस हिसाब से e-commerce काम करेगा, तो मैं यहाँ पे जो data JSON था, वो जिस तरह से होता है, उसमें एक और नया key value बना रहा हूँ, और वो है brands, और यहाँ पे मैं इसको proper JSON में convert कर रहा हूँ, क्योंकि यह मेरे JavaScript में है, तो कोई भी online converter से आप कर सकते हो, तो यहाँ पे proper JSON आपको मिल जाएगा, वरना वो accept नहीं करेगा in values को JavaScript की, तो proper JSON में, key के उपर भी double quotes होगरे होते हैं, single quotes नहीं होते हैं, ऐसे ही categories का भी एक section में बना रहा हूँ, तो category में भी आपको simple वो ही करना है, जो options में लिखे हुए थे उस तरह है कि उनको proper, आप यहाँ से copy कर लो converter से, और एक JSON format में पेस्ट कर दो, तो यहाँ पे category भी बन गया, अब आप API देखो, तो तीन API अवेलेबिल हैं, products की, brands की, categories की, इस तरह से, अब इस API को use लेते हुए, हमको brand और category fetch करने हैं, तो यह options यहाँ पे static नहीं होंगे, API से आएंगे, तो future में अगर backend पे आप जाओगे, तो backend पे भी आप set कर सकते हो, तो same process repeat करना है, जो products के लिए हमने किया था, उसी का यह copy साफ बना लो, कि यहाँ पे fetch all categories लिख लो, और fetch categories में यहाँ पे category नाम से, जो भी उस resource का name है, बाकी बिलकुल simple है, ऐसे ही brand का होगा, तो यहाँ पे fetch brands कर लो, और यहाँ पे भी brands, तो इन में थोड़ा सा ध्यान नहीं रखना, कि जो आपने resource का name लिखा है, exactly वैसा ही name आप यूज करें, तो brands लिखा है यहाँ पे, यहाँ पे मैंने categories लिखा है, यहाँ पे भी मैं को categories लिखना चाहिए, और यहाँ पे brands लिखना चाहिए, तो exactly same API का नाम आ गया है, अब थोड़ा सा यहाँ पे change करना पड़ेगा, उनको भी accommodate करने के लिए, तो select brands, तो product में brands नाम से brands आएंगे, ऐसा मैं मान रहा हूँ, अब यहाँ हम उनको set करेंगे, और एक और selector बना लेते हैं, categories का, select categories, तो product में reducer में categories भी होँगे, तो उपर उनको initialize भी करते हैं, जैसे products है, वैसे brands, initially एक blank array, और ऐसे categories, initially एक blank array, अब इनके लिए भी हमको यह async thunks बनाने पड़ेंगे, actions create हों जिससे, तो fetch brands, fetch categories, यह API दो हमने बनाई हुई हैं, उनको use करते हुए, हम fetch brands async, और fetch brands, यहाँ पे सीधे उसको call, बिल्कुल वो ही format में categories भी करेंगे, तो fetch categories, यहाँ पे सीधे पहले उससे match कर लेते हैं, call, यहाँ पे मैं action का नाम भी सेंग, यहाँ पे async लिख दूँगा इसको, तो यह दुनों चीज़ें तो set हो गई हैं, अब इनको नीचे, इनके builder में भी case बनाने पड़ेंगे, तो यहाँ पे हम category और brand दो चीज़ों के कर रहे हैं, तो fetch brand async, तो यह naming में ध्यान रखिएगा, और brand async, और brands जो भी action पे लोड में आए, वो brands में चला जाए, ऐसे ही fetch categories async, और उसमें categories में, state की categories में वो आ जाएं, जो भी action पे लोड में हैं, तो I think सब कुछ यहाँ पे set है, अब हम बस उनको dispatch करना है, किस point पे आप dispatch करना चाहोगे, इनको आते ही dispatch करना चाहोगे, तो पहले मैं इनके selectors भी put कर दिता हूँ, इन particular, तो मैंने categories और brands तोनों के selector भी यहाँ पे put कर दिये, और इनको कहाँ put करें, actually मैं यह बाहर है, filters है वो बाहर है, तो यहाँ पे अगर मैं categories put करूँगा, यहाँ पे brands, इसको यहाँ अंदर put करना पड़ेगा, अभी filters कहीं जगे यूज हुए हैं, तो filters अगर आप देखोगे, तो हमने अलग-अलग component बना लिये थे, mobile के filters का, desktop के filters का, तो उन सब में यह filter use आने वाला है, otherwise, पहले तो क्या था, वो global था filter, अब वो एक component के अंदर है, तो उसको as prop आपको pass करना ही पड़ेगा, तो यहाँ पे भी filter pass होगा, desktop में भी, और दोनों जगे जहाँ पे आपने इनको declare किया हुआ है, वहाँ पे भी यह filter prop को pass कर देए, तो यह एक important step है, filter पहले globally top पे लिखा हुआ था, इस वज़े से वह सब में अपने आप आ रहा था, अब वो cable a component के अंदर रह गया, तो उसी तरह से उसको prop से pass किया जाएगा, और filters नाम है, मैंने यहाँ पे filter लिख दिया, तो उसको filters नाम से ही हर जगे आप update कर दो, तो अभी एकदम खाली आ रहा है, खाली विकोज अभी तक हमने वैसे भी कोई dispatch किया नहीं है, कोई चीज को, और यहाँ पे भी एक problem है, category और यह हमने उल्टे लिख दिये, तो यहाँ पे categories आएगा, और यहाँ पे brands आएगा, तो यह correction है, अभी इन पे यहाँ पे dispatching भी हमको करनी पड़ेगी, I think उसके अलावा कोई ऐसा खास error है नहीं, तो अभी आप देखी रहे हों कि यहाँ पे अपने आप, तो filters अभी काम करेंगे नहीं, तो dispatch करना पड़ेगा, तो एक तो है कि हम use effect में यहाँ पे dispatch कर सकते हैं, तो वो दोनों fetch हो जाएंगे, तो बिल्कुल विसी format में हम लिखेंगे, और dependency array आप बना दो, और हम dispatch करेंगे, एक एक करके दोनों चीजों को, तो fetch brands async, और fetch categories async, और I think उनको कोई और value तो required है नहीं, तो यहाँ से वो दोनों initialize हो जाएंगे, तो अब इसको reload करके देखो, यहाँ पे, बड़ अभी भी section options.map ऐसा कुछ आ रहा है, I think, क्योंकि जब तक value आई नहीं, उससे पहले उसको use करने की कोशिश कीगी, और यहाँ पे fulfilled में भी, प्रॉपर मुझे categories दिखाई नहीं दे रही हैं, brands में तो चीजें properly आ गई हैं, अब देखेंगे तो, लेकिन categories में blank object जैसा कुछ आया है, तो categories में ऐसा क्या issue है, तो यहाँ पे तो categories है, एक और आप API का नाम देख लीजे, API का सही नाम से, तो API भी proper initialize, तो यहाँ पे आप देखोगे, तो API के नाम में गड़बड़ है, तो यहाँ में एक spelling mistake की वज़े से यह हो रहा है, तो अब हमारे पास brand और category दोनों है, तो category, brand, तो इस तरह से यह अब वापस से हैं, पर यह अभी API से call हूँ है, तो backend में जब आप बनाओगे, तो आपके control में होगा, कि आप hard code करके front end में यह नहीं रखोगे, कि इतने ही categories और brand fixed है, तो यह step भी हमने properly create कर लिया है, अब next एक छोटा सा fix, जो पिछले section में हमने नहीं किया था, वो था कि next और previous page के हमने icons पे कुछ नहीं बनाया था, तो यहाँ पे जैसे right है, यह next icon है, तो next icon के लिए आप page plus one करोगे generally, तो यह handle page वाला, इस पे भी मैं on click पे इस div पे लगा देता हूँ, यह जो next icon है, तो आप हमेशा handle page में लिखोगे, कि जो अभी current page है, उसमें plus one, पर इसमें condition है, कि यह last page नहीं होना चाहिए, ठीक है, तो अगर यह last page है, तो यह चीज नहीं work करेगी, अगर last page में आप page plus one कर दोगे, तो एक तरह से 10 page हैं, और 11th page पे आप चले जाओगे, तो वो restrictions भी आपको लगाने पड़ेंगे, यहाँ पे, तो कहीं न गई, total page आपको पहले ही calculate करने ने चाहिए, तो मैंने जिसे formula लिखा था, इसको मैं उपर लिख देता हूँ, total pages equal to math ceiling और जिस तर से formula था, तो अब आपको पता है कि total page कितने हैं, तो handle page में आप यह condition लिख सकते हो, कि page plus one आप तब ही करें, जब total plus one, page plus one से छोटा हो, तो page is less than total page, अभी जो current page है, वो total page से छोटा होना चाहिए, तभी page plus one करें, otherwise, अगर वो उसके बराबर ही आ चुका है, तो फिर page plus one ना करें, आप maybe last उस पे हैं, page पे, ऐसे previous का condition होगी, तो यह previous का icon है, इस पे भी वैसी condition होगी, बस यहाँ थोड़ा सा अलग होगा, कि page minus one होगा, और condition भी अलग होगी, कि page is greater than one, अगर one से greater than है, तो उसमें minus किया जा सकता है, योगी one से ही हम start करते हैं, यहाँ zero को आप ना समझे, one से अगर आप बढ़ें, तब ही उसमें एक नीचे आया जा सकता है, अगर one पे ही हैं तो उसमें और previous, अब यह previous, next आप देख रहे हो, इससे भी pages change हो रहे हैं, तो एक चोटा सा minor change था, जो हमने इसमें fix कर दिया, अब हम mobile layout में भी इन चीजों को check कर लेते हैं, mobile layout में आप देखो, तो next और previous एक दो अलग से बटन है, यह वो icon नहीं है, तो उन पे भी आप same logic पुट कर सकते हो, तो यहाँ पे यह जो div है, इसमें next और previous यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, तो same logic आप copy paste कर सकते हो, जो आपने नीचे लिखा है, वो logic तो same ही रहेगा, कि वो बटन का placement अलग है, तो अब इसको हम test करते हैं, तो next आप करके देखो, previous करके देखो, तो यह सारे अभी perfectly वर्क कर रहे हैं, और आप इसके अभी तक हमने filter काफी time से नहीं चेक किये, तो categories, brands, यह सब filters आप देख सकते हो, smartphone इस तरह से work कर रहा है, इसमें हाँ page का कितने result हैं, वो सब mobile layout में इस लिए में नहीं दिखाई दे रहे हैं, but that is fine, mobile में I think results के number देखने का ज़्यादा interest नहीं है किसी को, अब जैसे किसी brand पे हम click करते हैं, तो वो एक dummy page आ रहा है, पर अब हम चाहते हो dummy page ना आ आ है, और उसमें details उस particular brand की आ है, तो यह routing में मैं एक special चीज करूँगा, कि यहां slash करके, colon ID लिखूँगा, colon का मतलब है कि यह एक variable है, यह जो route के आगे parameter है, वो एक variable की track करेगा, इसमें कोई value होगे, और उसमें हम उस product की particular ID पास करेंगे, ताकि वो ही product fetch हो details में, तो यह react router का एक feature है, जिससे हम वो इस तरह से value भेज सकते हैं, तो यहां पर already काफी सारी ऐसी चीजें हैं, colors हैं, यह सब चीजें हमने already हमारे data में हैं ही नहीं, तो breadcrumbs नाम से एक कुछ section है, जो location देता है, तो यह हमारे लिए useful है नहीं, तो मैं अभी के लिए इसको comment out भी आप कर सकते हैं, अभी के लिए मैं यह put कर रहा हूं, product.breadcrumbs अगर हो end end, तो वो condition में ही वो section दिखाई दे, वनना वो section एक तरह से disable ही हो जाएगा, तो end end short circuiting आप जानते होगे, तो end end के आगे वाली चीज़ चलती ही नहीं है, तो in server data, we will add some of these things, तो अभी जैसे color है, sizes है, highlights है, यह सारी चीज़ें, इस particular template में दिखाई दे रही हैं, पर यहाँ पर हमारे product के dummy जैसन में यह सब नहीं है, तो इसलिए मैं उसको एक बार के लिए, यूँ कह सकते हैं, disable कर रहा हूँ, या फिर change कर रहा हूँ, ऐसी product.highlights का एक section होगा, उसमें भी product.highlights में end end आप लगा दें, ताकि यह errors नहीं आएंगे, आपके साथ की वो वाला data अवेलेबल ही नहीं है, यहाँ पर selected color, selected size ऐसा use state करके, दो चीज़ें भी बनी हुई है, और उसमें जैसे कुछ default value भी selected है, कि second, किसी में first element है, किसी में second, तो यहाँ पर मैं colors वाले पर भी यह condition पुट कर देता हूँ, कि product.colors भी हो तभी दिखाई दें, अभी क्योंकि हमारे case में होंगे नहीं, तो यह error generate करेंगे, और ऐसे ही product.sizes, तो सब पर मैंने select करके, सब पर end end करके circuit लगा दिया है, अगर पिछली value ही false हो गई, तो end आगे बढ़ेगा ही नहीं, now next, हम इसमें सर्च करते हैं, कि product.title, क्योंकि वहाँ पर हमारे, यह template में इसका नाम name था, हमारे case में हमारे product में, हर जगे .title हमने use किया है, तो एक एक करके, मैं सारी चीजों को बदलना चाहता हूँ, तो यहाँ name और भी एक जगे है, तो वहाँ पर भी हम title कर देते हैं, और product information है, जिसमें price है, price हमारे case में भी है, rating के stars वो दिखा रहे हैं, depending upon कि कितनी rating है, तो यहाँ reviews.average करके, कुछ लिखा हुआ है, is greater than rating, हमारे case में वो product.rating हो जाएगा, तो यहाँ reviews नाम से, एक पहले से इन्होंने कुछ बना रखा है, जिसमें कि average rating 4 है, तो वो 4 star हमिशा dark दिखाता है वहाँ पे, तो यह reviews हम अटा देते हैं, हमारे पास तो already data में है, product.rating, अगर product.rating is greater, बस यह थोड़ा सा, ऐसा code है कि half star नहीं दिखा पाएगा, तो यह आपको basically 4 star या इस तरह से 5 star वैसा कुछ दिखाएगा, तो जहाँ पे भी हो है, मैं product.rating लिख देता हूँ, यह reviews count और यह सब हमारे पास है नहीं, हम अटा देते हैं इसको, इसके अलावा देखते हैं, product में और क्या चीज़े हैं, product में description है, जो हमारे पास already है, details हैं, तो details भी अभी हम description ही मान लेते हैं, product में color, size यह दो state variable है, जो अभी हमारे पास है नहीं, तो मैं एक बार के लिए इसको comment कर देता हूँ, future में शायद इसको हम वापस से use ले, ओके, यह कहीं पे नीचे, selector use किया गया है, तो एक बार के लिए मैं इसको enable कर देता हूँ, but product.colors 0 और sizes 0, यह हमारे पास शायद नहीं होगा, कि हमारे product में वो सब चीज़े हैं ही नहीं, तो ऐसा करते हैं कि, यह जो color and sizes है, यह product dummy product हटा के, color sizes को हम बार एक external variable की तरह बना देते हैं, ताकि हमारे template में at least यह दिख सकें, तो अभी यह fix values हो गई हैं, ठीक है, product के अंदर से नहीं आ रही हैं, एक बार dummy data हमने उपर put कर दिया है, तो यह to do मैंने यहां shift कर दिया है, अगर future में हम इन चीज़ों को product के अंदर put करके ही, आपको बताएंगा, तो यहां पर color 0 लिख लेता हूँ, यहां पर size 2 इस तरह से pass कर देते हैं, इसके अलावा भी जहां हमने product.colors और sizes को गाइब किया था, वो end section लगा के वो भी देख सकते हैं, अभी product भी हमने fetch नहीं किया है, तो product कहां से fetch करना है, उसको fetch करने के लिए, आपको use selector में select product नाम से, तो selected product मैंने भी बनाया नहीं है, तो selected product कहां से आएगा, तो आपको एक particular यहां भी API कामा सकती है, तो आपको fetch करना होगा product by ID, ठीक है, तो product slash उसकी ID, तो यह भी JSON server feature करता है, कि अगर आप किसी चीज़ की ID पास कर दो, slash के आगे, तो वो किवल वही product आपको return करेगा, तो उस feature को use लेते हुए, आप यहां पे भी एकदम same repeat करेंगे, product by ID async, यह भी उस API को call करेगा, by ID, अब इसको ID कहीं पे चाहिए होगी, action का नाम ज़रूर आप बदल लें, और यहां पे selected product नाम से, हम उसको store कर लेंगे, जो भी fetch किया गया है product, based on the ID, अब यह शुरू में मैं उसको null put कर देता हूँ, तो इसके भी हम दो cases बना लेंगे, जो pending और fulfilled होंगे, यह जो status हम हर बर copy करते जा रहे हैं, बाद में हम use करेंगे किसी तरह के loaders वगएरे बनाने के लिए, तो अब state और selected product, और उसमें action.payload, जो भी इसमें आएगा, वो हम उसमें सीधे pass करतेंगे, तो वही हम हमिशा से करते हैं, और इसका एक selector भी बना देते हैं, तो अभी मैंने इसे selected product I think, और select product by ID, ऐसा कुछ हम इसको selected product के बराबर कर देंगे, तो यह selector वहाँ पर use लेते हैं, तो यहाँ पर मैं इस selector को use लेता हूँ, अब इसको आप properly उपर import कर लीजे, तो यह हो गया हमारा product, पर अभी तक हमने वो dispatch नहीं किया, कि कौन सी ID हम fetch करनी है, वो हम अभी process करेंगे, बट हम मान लेते हैं, अगर वो successful हुआ, तो इस product के अंदर एक particular product आ जाएगा, और उसके साब से यहाँ पूरी details हमको दिखने लगेंगी, तो colors वाले में, products.color हटा के सीधे colors लिख रहा हूँ, क्योंकि हमने उपर fix कर दिया है, अभी के लिए, तो यह हमारा template वर्क करना चाहिए, ऐसे ही products of sizes, इसको भी मैं हटाता हूँ, और के sizes लिख रहा हूँ, तो यह भी work करना चाहिए, मैंने डमी वो आपको data दिखा देगा, तो अभी just to make this thing working, हमने यह सब किया है, अब use effect में हम dispatch करते हैं, अभी मैंने शायद dispatch को import ही नहीं कर रखा, तो constant dispatch equal to use dispatch, तो उससे हम करेंगे, और dispatch में हम fetch product by id, वो चीज़ करेंगे, तो अब constant id, अब यहाँ पर use params, यह मैंने use किया है, राउटर से, react router, तो use params आपको, जो भी variable route थे, वो सारे लाके देता है, तो parameter में dot id आपने लिखा है, तो params में dot id क्यों लिखा है, क्योंकि routing में आपने colon के आगया id लिखा था, इस वज़े से, एक react router का feature है, तो इसको आप ज़्यादा सोचे नहीं, कि क्या है यह, तो वो अपने आप ऐसा feature प्रोवाइड करता है, कि जो भी variable routes थे, जैसे, अब जैसे मैं किसी पर click करूँगा, इस पर click किया, तो product detail पे चला गया, तो product detail पे नहीं जाना है, अब जैना है product detail slash, उस product ID पे, तो थोड़ा सा जहां पे भी हमने यह link बनाया था, वो change करना पड़ेगा, तो यहां पे आपको, इसके आगे slash, और वो product की ID लिखनी पड़ेगी, तो मैं इसको, template literal में convert कर लेता हूं, तो यहां पे template literal आ गया, और यहां पे, यह product ID हमको pass करनी होगी, as a variable, तो अब product details slash 1, slash 2 इस तरह से, click करने पे चीज़ें जाएंगी, तो जैसे इस पे click किया, तो slash 1 उपर तो आगया, अभी भी कोई error है, शायद वो bread crumbs इसको नहीं मिल रहे हैं, मैंने उनको वैसे bypass तो कर दिया था, but I think उसमें अभी भी कुछ issue है, शायद वो कहीं पे होगा, वैसे अभी इस पूरे bread crumbs वाले section को आप हटा भी सकते हो, या फिर पूरे पे ही आप लगा सकते हो, कि जब तक product load ना हो, यह पूरा section ही load ना हो, और वहाँ पे null आए, तो इसे error c create नहीं होंगे, तो अब वापस से जाते हैं, तो load होने में क्योंकि टाइम लगेगा, अब fetch करोगे तो, अभी भी zero property किसी की access नहीं हो पाई है, तो I think कोई array ही होगी, जिसमें zero to index access की गई है, तो सच करते हैं, तो यहाँ पे देखो images, product की जो images हैं, वो images zero src, इस तरह से expect की गई है, ठीक है, इस detail page में, ऐसा क्योंकि इनका dummy data रहा होगा, पर हमारे case में हम को पता ऐसा नहीं है, हमारे case में हम data json में जाके देख सकते हैं, कि product में images हैं, और उसमें सीधे zeroth element पे ही source है, उसमें dot src नाम से कुछ नहीं है, और ऐसी alt में, हम सीधे title लिख रहे हैं, अभी तक alt में, तो वो हम हमेशा करते रहते हैं, तो हर जगे मैं इसको change कर रहा हूँ, तो images सारी हम इस तरह से change कर देते हैं, तो अब वापस से reload करते हैं, इसको click करते हैं, अभी भी कोई zeroth value यह कह रहा है, वो read नहीं कर पा रहा है, product में end end लगाना ज़्यादा बेटर है, क्योंकि question mark से still वो evaluate करता है, तो अब वो evaluate शायद नहीं करेगा, तो अब इसको click करते हैं, अभी भी यहाँ पे zero थाया है, तो कुछ अभी भी ऐसी value हमने लिखी है, यहाँ पे देखते हैं, product by id में actually में blank आ रहा है, यहाँ पे सब कुछ, तो कुछ ना कुछ हमारी API calling में भी गड़बड है, तो selected product आप देखो, तो empty आ रहा है, तो कहीं ना कहीं हमने सही से call किया ही नहीं है, या वो call गया नहीं है, तो network टैब पे जाओ, network पे देखो undefined, तो product slash undefined क्यों आ रहा है, हमको तो id भेजनी थी, तो यहाँ पे देखा जाएगा, कि हमने यहाँ पे params में id भेजी है, क्या वो params की id, यहाँ पे हमने pass ही नहीं किया आगे id, तो यह id आपको pass करनी चाहिए थी, API तक वो जाएगा नहीं रही है, तो अब इस पे click करो, तो आपको वो product दिख रहा है, आप देख रहे हो आप product की detail दिख रही है, जिस पे आपने click किया था, कुछ missing details हैं, मैं अब अब इतना अच्छा page नहीं दिखाई दे रहा है, और कुछ data भी dummy भी है, जिसे नीचे जो दो section है, बट वो हम बाद में fix कर देंगे, पर अब अब जिस product पे click कर रहे हो, एक तरह से parameterize routing के वज़े से, वो ही product की detail आपके पास में खुल रही है, यह description वाला section highlight वाला मैंने गायब कर दिया था, वो भी मैं use करूँगा, तो मैं template में वापस जाकि इसको copy कर रहा हूँ, और इसको भी हम यहां put कर देते हैं, तो यहां highlights भी आपको आपको वापस दिखाई दे रही हैं, अब आता है add to cart वाला part, अभी मैंने slash login पे किया, तो value करके कुछ error आ गया है, तो अभी हम देखते हैं, login में क्या issue है, जैसे अभी हमने login वाले पूरे properly बनाए भी नहीं है, तो अब हम login वगएरे इन चीज़ों को create करते हैं, और यहां पर actually यह जो selectors हैं, यह सब counter वाले कें, तो उससे काफी issues आपके भी आ सकते हैं, तो अब मैं वापस से जाता हूँ, slash login पे, अब इसको reload करोगे, यह सारे select count वाले हटा के, तो यह properly आपका चलना चाहिए, तो ऐसी sign up में भी यह select count करके है, जो एक पुराना बचा हुआ है, तो अब यहां login sign up यह proper दिख रहे हैं, अब मैं को login sign up से एक user बनाना ही पड़ेगा, otherwise हम इसमें आगे अब cart वगएरे नहीं बना पाएंगे, तो मैं users नाम से एक API बना रहा हूँ, तो यहां पे users blank इस तरह से रख लेता हूँ, और react form hook एक library हम पहली बार अब यहां पी use करने वाले, इस से क्या होता है, इस library से, आप form से data बहुत easily catch कर सकते हो, उसको change कर सकते हो, तो control forms बना सकते हो, बहुत easily submit कर सकते हो, और भी गहुत सारे actions आप देखोगे, validation बहुत easily कर सकते हो, तो npm install, फिर इसका पूरा जो नाम है, react hook form, यह library आप install कर लो, तो अब आपने यह library install कर लिए, तो इसमें यहां पे इसका एक import, इसमें register, handle submit, watch, form state, ऐसी कुछ चीज़ें होती है, जो हम use लेंगे, तो register सबसे important है, तो जहां name है, उसको हटा, कि आप सीधे लिख सकते हो, इस तरह से कुछ pattern, dot dot slash register, email यह क्या करता है internally, अभी आपको ज़्यादा नहीं सोचना है, पर एक तरह से, आपके input box का, यह पूरा जो भी value है, वो input कर लेगा, और उसको password या email, जिस भी नाम के एक variable उसमें store कर लेगा, इसलिए हम name को replace करके, same, वहीं पर वो चीज़ रखें, क्योंकि name भी almost वही काम करता था, पर यहां पर यह अपने आप उस चीज़ को pick up कर लेगा, यह form में action method नहीं चीज़ है, on submit button आप लगा सकते हो, इस on submit में आप इनका handle submit यूज कर सकते हो, वो handle submit इनका ही यूज करना है, उसे फाइदा होगा कि जो data है, यह अपने आप pick up वो कर लेगा, जितने भी fields पे आपने register लगाया है, तो आप जैसे मैंने register जहां जहां लगाया था, उन पे हम जैसे चेक करता हूँ, testgmail.com और कुछ random password, तो आप देखो यह अपने आप सारी values पेख हो गई, तो कितना आसान हो गया, किसी form को handle करना, और आगे इसको validate और errors देखना भी इससे काफी आसान हो जाता है, तो जैसे यहाँ पे आप required, true और इस तरह की चीज़ें भी रख सकते हो, ताकि validation create हो, तो यह कहां लिखना है, register के just आगे, लिखे है, email के आगे, तो email register के अंदर still, और जो उसका field का name है, उसके आगे, तो एक object के format में validation से आप लिख सकते हैं, तो required true मैंने सब पे कर दिया है, तो अब कुछ भी अगर required नहीं आएगा, तो errors create करेगा, और उन errors को आपको देखना है, तो form state errors में आप catch हो रहे होंगे, तो जो उपर form state में वो लिखा हुआ है, तो console.log errors में लिख देता हूँ simply, तो आप देख लेंगे, अगर कोई error आया है तो, तो जिसे अभी तो ये blank आया है, ये errors वाला ही section होगा, बट आप जिसे, ये तो, ये HTML का default आगया है, इसको अटाना है, तो यहाँ पर आप form में no validate लिख दो, अब हम try करेंगे तो, confirm password में आप देख रहे हूँ, confirm password में error आगया और message भी आया है, message यहाँ आप pass कर सकते हो, required, password not matching, true की जगे है, आप वो message लिख सकते हो, कि confirm password is required, अभी तो क्योंकि हमने match नहीं किया है, बस required का ही पूछ रहे हैं, पर हम बाद में matching का भी validation इसमें लगा के देखेंगे, तो email is required, तो तीनों में message अलग-अलग है, तो अब आप देखो, इस पर click किया, तो confirm वाला जिस required है, तो यहाँ पर आगया message, confirm password is, यही message आप display भी करवा सकते हो, तो आपका user validation समझ पाएगा, तो यहाँ मैं नीचे एक paragraph बना रहा हूँ, ठीक है, last में तीनों field के end में, और इसमें, आप class name में, text में red 100, या मेरे कहाल से 100 से जादा, red 500 लिख दो, और फिर errors, errors के अंदर, errors के अंदर आप देख सकते हो, किस तरह से format था, I think.confirm password, and उसके बाद में, वो particular message, आपको देना है error का, confirm password में hyphen है, तो उसको आप इस तरह से नहीं लिख पाओ गया, I think, तो मैं इसको change कर देता हूँ, इसका नाम, और confirm password rename करके, मैंने इस तरह से, और message ऐसे कर दिया है, actually मैं password था, तो यहाँ पर password के लिखेंगे, confirm password का section यहाँ है, तो उसमें यहाँ confirm password वाला लिख देंगे, और ऐसे email वाले पर भी आप लिख सकते हैं, तो सब पर, तीनों पर यह तरह का validation लगाया जा सकता है, और हर validation वाला, अपने just field के नीचे दिखाएगा, इसलिए मैंने इन तीनों को, एक जगे copy करते हैं, तो एक जगे दिखाने लग जाता हूँ, तो इसलिए मैंने उनको, उसी section के नीचे copy किया है, जहांसे वो relevant है, अभी भी कुछ issue है, I think, errors शुरू में होते नहीं हैं, इसलिए मैं ये condition, question mark लगा देता हूँ, तो इससे वो check कर लेगा, या फिर आप सीधे, जो हम अभी तक short circuiting करते हैं, वो लिख सकते हो, कि errors.email, इस तरह से, तो अगर errors में, email के errors हुए, तभी ये section activate होगा, otherwise नहीं होगा, तो password वाले में, password वाला activate होगा, और last में confirm password वाले में, confirm password वाला activate होगा, तो इस तरह से, short circuiting काफी helpful रहती है, अब try करो, password is required, confirm, तो इन में दो में error आ रहे थे, वो आ गए, तो एक तरह से, बहुत easily form validation भी, आप कर पा रहे हो, तो required का तो काफी easy है, इस से complex validation भी, यह handle कर सकता है, जैसे कि password को, दोनों को equal match करना है, तो कैसे करोगे, तो पहले email का format का देखते हैं, तो email का format भी check करना होता है, तो apply validation section में, हम देखते हैं, तो यहाँ पे एक, यह pattern भी आप use कर सकते हो, तो यह जिसे यहाँ पे pattern दिया हुआ है, और यह एक regex pattern है, तो regex आप net से download कर सकते हो, कि email का regex कहाँ पे है, तो net पे आप जाएऊगे, regex एक site भी है, जिसमें आप easily build कर सकते हो, अपने pattern चेक कर सकते हो, तो यहाँ पे मैं जैसे email, community patterns में देख रहा हूँ, तो email का, यह तो काफी बड़ा सा pattern है, इसके अलावा भी होंगे, तो email search मैंने किया है वापस से, तो यहाँ पे email address validation में, इस simple सा email validation आ गया है, जो कि generally add the rate और यह सब चेक करके, और कुछ और 2-4 चीज़ें चेक करता होगा, तो यहाँ पे value pattern के आगे है, आपको value लिखना होगा, जिसमें किया है, और message, value मैंने इसलिए लिखा है, क्योंकि message में को अलग से दिखाना था, कि email is not valid, otherwise सीधे pattern के आगे, आप वो pattern भी put कर सकते थे, तो इस तरह से यह brackets, आप clearly बंद कर दें, यहाँ शाद एक extra हो गया, तो अब यह format होगया, यह proper चल रहा है, तो pattern match होगा, और अन्हाँ वो message आजाएगा, और password में भी आप ऐसा put कर सकते हो, password का pattern कुछ अलग type का होता है, जिसमें कि आप कहते हो, इतने ही word होने चाहिए, या तो यहाँ पे दिया हुए at least 8 characters, और इनका कुछ format अभी के लिए मैं यही use कर लेता हूँ, तो यहाँ पे यह सारा regex चेक किया गया है, और यही message हम यहाँ पूट कर देते हैं, multi-line message है, तो मेबी मैं यहाँ यह तिल्ड sign लगा के, इसमें template की तरह इसको लिख लेता हूँ, और यहाँ पे slash n लिख देंगे, तभी यह अलग-अलग lines में दिखेगा, वनना यह line में break नहीं होगा message, और finally confirm password को भी देख लेते हैं, confirm password में तो validate करना ज़रूरी है, तो कि वो form में पहले वाले password से match होता है, तो उसके लिए भी एक चीज है, जिसका नाम है validate method, जिसमें आप खुद का logic लिख सकते हो, तो जिससे यहाँ पे एक validate method है, जिसमें form की और values ला सकते हो, तो यहाँ इस particular यह value है, current value और form values है, दूसरी values, तो आप में form values में dot password, जो उपर value थी, उससे check कर सकते हो, और मैं आप यहाँ पे message दे सकते हो, जो error के case में दिखाई देगा, तो password not matching, तो यह validate function भी अपने खुद के validator बनाने काम आता है, तो यहाँ पे tester, मैं कुछ भी put कर रहा हूँ, तो email is not valid, क्योंकि email का proper format नहीं है, password आपने छोटा put किया है, वो proper format में नहीं है, तो यह सारे errors आगए, अब email proper put करता हूँ, और password में भी मैं proper कुछ put करने कोशिश करता हूँ, तो यह सही से आगया, अब confirm match नहीं है, क्योंकि password not matching, अब सब तीनों match हुए, तो आपको इस submit करने देगा, तो इस तरह से आपका एक बहुत ही simple form validation यहाँ पर create हो गया है, अब आगे हमको API को यह data भेजना होगा, तो उसके लिए हमने auth API में भी तक कुछ बनाया नहीं है, वो भी fetch count का जो पुरना simple है, वो रखा हुआ है, तो slash user बना लेते हैं, यहाँ पर create user बनाते हैं, तो create user से, जो sign up वाला user है, वो आप भेज पाओगे, तो users है, एक्चली में API का नाम, और fetch में पहली बार हम post method यूज करने वाले हैं, क्योंकि कुछ data हम भेज रहे हैं, तो यहाँ पर method post, body, और user data कहीं से आना चाहिए, तो json.stringify में user data, तो यह fetch का standard procedure आपने देखा होगा, कि ऐसे हम body में stringify करके, user data या जो भी data है, post करना भेजना है, headers में आपको यहाँ पर content type में application json भेजना होगा, ताकि proper response समझ पाए वो, कि क्या expected है, तो यह जो API है, इसके corresponding slice में भी आपको बनाना पड़ेगा, async thunk, तो यह sign up वाला से related है, तो मैं उसी order में चीज़ों को जचाल लेता हूँ, और यहाँ पे हम create user, यह import कर लिया है, और user यहाँ पे मैं value रख रहा हूँ null, यह इसको आप कह सकते हो logged in user, जब logged in हो जाएगा user, तो उस user की कुछ information आप इसमें store कर सकते हो, तो यहाँ पे user data आएगा, आगे से, और यह यहाँ पे pass हो जाएगा user data, और इस thunk का नाम अगरे चेंज कर लेते हैं, यहाँ पे user slash create user, यहाँ पे भी user लिख लो, slice का नाम, और इन में भी state dot logged in user, और इसमें जो भी payload में आता है, आपका response में वो user का data ही आएगा generally, तो वो आप payload से catch कर लोगे, तो यह सही है, इसमें increment async के जगे है, create user async आप लिख दो, और यही यह नाम यहाँ पे आप पुट कर दो, तो यह पूरा वही pattern, same slice और API हमने बना लिये, यहाँ जहाँ store में भी हमको add करना पड़ेगा, क्योंकि अभी तक हमने product reducer यूज किया है, तो auth reducer को आप access कर लो, जैसे आप import करते हो, features में auth, auth slice, और अब auth colon, auth reducer, इस तरह से आप उसको put कर दोगे, और finally कुछ selectors बना लेते हैं, जिसमें की हम logged in user को select कर पाएं, तो select logged in user equal to state, state.auth.loggedinuser, तो यह हमको काफी जगे काम आने वाला है, क्योंकि logged in user से हम काफी कुछ ID के हिसाब से काफी चीज़े फैच कर सकते हैं, तो select logged in user मैंने यहां पर import कर लिया है, sign up के page में, और create user async भी import कर लिया है, तो dispatch करना पड़ेगा, on submit पर create user async और data तो हमको पता ही है कि क्या है, वैसे sign up में हम अभी दो ही चीज़े पूछ रहे हैं, उससे email और password तो वो ही data हम बेज़ेंगे, पर यहां exactly वो बेजना सही नहीं क्योंकि उसमें confirm password भी है, वो एक extra data है, तो अभी केवल उससे extract कर लेते हैं, data में data.email और password में data.password, तो यह दोनों चीज़े ही user data है एक तरह से अभी के लिए, ठीक है, name वगरे भी हो सकता है, अपना sign up form में name वगरे भी पूछ सकते हैं, बट अभी के लिए हम इतना ही मना रहे हैं, तो constant user, user selector, तो जब API से response आ जाएगा, तो selector में वो user, select user आ जाएगा, और जब वो चीज़ आ जाएगी, तो उस हिसाब से हम template में कुछ दिखा सकते हैं, कि user created या कोई messaging या फिर redirection भी कर सकते हैं, तो अभी तो मैं बस यहाँ पर user.email लिख रहा हूँ, just to get की, हाँ, successfully वो चीज़ चल गई है, तो let's try, अगर पूरा feature सही है तो, और यहाँ पर data.json भी देख लेते हैं, यह अभी blank है, तो data.json server आपको data add करने का भी feature देता है, तो यहाँ पर आप add करके देखो, मैंने यह value डाले, qwerty 123, तो यह उपर successfully हो गया होगा तब ही email आ रहा है, और देखो नीचे data.json में एक user बन गया है, जिसका email, password, ID, सब कुछ यहाँ पर बन गया है, तो एक email एक तरह से sign up हो गया है, अभी password हो गया है, सब dummy है, तो आप उनकी security के बारे में मत सुचें, तो यहाँ पर आप देखो, कैसे logged in user में वो information भी है, बर logged in user में email के साथ password नहीं होना चाहिए, इन जनरल password को आपको memory में या कहीं पर भी store नहीं करना चाहिए, बट यह अभी बहुत simple sample है, आगे हम जब इसको connect करेंगे backend से, तो सब चीज काफी अच्छे से encrypted होगी, तो on server, it will only return relevant information, तो some information जिसमें की password होगर है, या कोई भी useful information नहीं होगी, और इससे आगे भी हम जा सकते हैं, कि हम server को कभी user ID हमारी ताफ से भेज़े ही नहीं, वो अपने आप जान जाए कि ये login session किसका है, तो ये थोड़ा advance है, हम आगे जाके उसको समझेंगे, अब मैं आप ये protected नाम से component बना रहा हूँ, ओथ के अंदर, तो ये protected एक ऐसा component होगा, जो की protect करेगा अपने अंदर के component को, तो इसलिए हम इसमें children prop पास कर रहा हूँ, तो अब routing में हम इसको generally use लेने वाले हैं, तो हम क्या करेंगे, कि हम check करेंगे कि ये user, जो logged in user है, वो exist करता है या नहीं, अगर नहीं exist करता, तो कुछ routes पे तो आप जाहीं नहीं पाओगे, तो यहाँ आप code में क्या लिख रहे हो, कि if not user, यानि user है यह नहीं, null है यानि वो अभी, तो return navigate, ये navigate आ रहा है, react router dome से, ये काम आता है, आपको अगर redirect करना है किसी point पे तो, तो to login, तो जैसे ही ये इसको check करेगा, तो ये navigate कर देगा आपको login page पे, otherwise ये return करेगा आपको children, यानि जहाँ पे भी आप जाना चाहरे थे, वो तभी load होगा, otherwise आप login पे चले जाओगे, तो ये simple सा एक code है, इसको आप समझ सकते हो, कोई खास इसमें logic नहीं है, करेंगे routes को, जैसे की homepage उसी को दिखना चाहिए, जो lockdown है, तो protected और उसके अंदर, हमने home put कर दिया, तो अगर user exist किया, तो ही home दिखेगा, otherwise आप वापस slash login पे आ जागे, तो slash login को protect मत करना, क्योंकि वो तो सब को दिखना चाहिए, चाहिए logged in हो या नहीं, तो मैं जो जो अंदर के page है, जैसे cart page है, checkout page है, उन सब को protected कर रहा हूँ, product detail भी एक अंदर का ही page है, कुछ e-commerce में, वो आप दिखा सकते हो, बर इसमें हम एक दर से logged in को ही allow कर रहे हैं, तो अपने हिसाब से आप change कर सकते हैं, यहाँ पर मैं कुछ भी करूँ, तो मैं login page पर आ रहा हूँ, मैं slash पर homepage पर जाही नहीं पा रहा हूँ, तो यह हमारा protected route सही से काम कर रहा है, अगर आपके पास logged in होता, तो वो अंदर जा सकता था, तो अब हम login वाला part भी बनाते हैं, तो login वाला part मैं actually मैं easy रहेगा, कि मैं sign up वाला ही पूरा copy कर लूँ, तो login में मैं top पे यह paste कर रहा हूँ, और उसके अलावा जैसे, यह form में जो हमने पूरा किया था, वो चीज भी हम copy कर सकते हैं, तो form में part by part जैसे no validate हमने किया है, और उसके आगे submit का पूरा action है, वो almost similar होगा, पर यहां create user async obviously use नहीं होगा, यहां पर हम किसी तरह से already logged in user को check करेंगे, हाँ पर email address में almost same validation होगा, क्योंकि आप email required भी check करोगे, और शायद pattern भी आप वापसे check कर सकते हो, मैसे ज़रूरी नहीं है कि login में वो check किया जाए, क्योंकि वो database से check करके आएगा, कि email है या नहीं, बट चलता है वो, और फिर password में भी आपको वो सब check करना पड़ेगा, कि उतना ही password है, तो वो भी validation almost same जैसा ही रहेगा, तो वो pattern भी आप पूरा copy कर सकते हैं, तो ये copy करते हैं, बस ध्यान रखना कि कौन से div से कहां तक आप copy कर रहे हैं, pattern आप चाहें तो हटा सकते हैं, क्योंकि जब आप login करोगे, तो server ही आपको बता देगा, अगर password match नहीं हो रहा है, तो वो इक तरह से already protected है, तो कुछ आप चाहें तो वो कर सकते हैं, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि, किसी वज़े से password पहले के time में, इतना secure नहीं, allow करते थे वो, तो उस time पे कोई unsecure password भी चलता था, तो इसलिए कई बार वहाँ validation लगाना सही नहीं है, अब मैं check user नाम से एक API बना रहा हूँ, यह exactly उपर वाले को copy करके, यहाँ इसको login info बोलूँगा, यहाँ पे आप post करोगे, वो ही user data, बट यहाँ पे वो चीज चेक होके आईगी, अभी क्या है कि हमारे पास backend में तो कुछ है नहीं, तो हम यहीं पे frontend में ही चेक कर लेंगे, कि email और password मैच हो रहे हैं या नहीं, तो email क्या है, जो login info में email आया है, तो उसको लेके हम users में email में, अभी हमने query की थी थोड़ी दिर पहले filters में, तो वैसे email equal to email में हम देख लेंगे, कि क्या कुछ return होता है response, और अगर response रिटन होता है, तो क्या उसका password मैच होता है, तो यह equal sample के लिए मैं आपको code बता रहा हूँ, frontend में कोई भी password चेकिंग करता नहीं है, बस हम यह logic बाद में धीरे-धीरे backend पे shift कर देंगे, तो अभी के लिए आप यह मान लिजे data जो आएगा, पहले वो चेक करेंगे हम, क्योंकि find query जो यह है, वो हमेशा आपको एक error return करेगी, even one object का भी जो आएगा, अगर data की length है, तो आप check करो, कि वो data क्या है, उसमें zeroth element को आप वापस भेज सकते हो, resolve करके, अभी तक मैं reject use नहीं किया, पहली बार मैं उपर reject use कर रहा हूँ, promise में, और reject में आप भेज सकते हो, कि message some kind of error, कि user not found, or something like that, तो ऐसा हम भेज सकते हैं, if, एक और चीज़ हम को check करनी पड़ेगी, कि password match हुआ या नहीं, वो भी तो देखना है, तो if password equal to data 0.password, तो ही, आप ये resolve में data आगे भेजो, मतलब login कर दो user को, else, वो ही बात है कि, एक तरसे user आपको नहीं मिला, या फिर, आप कह सकते हो, wrong credentials, वैसे ये थोड़ा सा मैंने अजीब बना दिया है, एक में user not found, और एक में wrong credentials, ऐसा देना सही नहीं है, इससे user को इतना idea हो जाता है, कि email गलत है, पासवर्ड वो भी अच्छी बात नहीं है, कि आप बताएं कि email गलत है, पासवर्ड क्योंकि security risk है, तो मैंने वापस create user async को copy कर दिया है, same procedure हम repeat करेंगे, check user async पना लेंगे, check user नाम की API को call करने के, login for pass कर देंगे, यह login for pass कर देंगे, तो बिलकुल same procedure इसमें भी हम repeat करेंगे, और login अगर successful हो गया, यानि पासवर्ड होगर है match हो गये, तो हम वोई logged in user में action.payload, वो part भी almost same रहेगा, और rejected का मैं case बनाऊँगा, कि login में reject भी दिखाना चाहते हैं, कि गलत login किया है किसे ने, तो इसमें state.error में आप action.error पास कर सकते हो, action में errors भी आते हैं, तो देखते हैं वो properly यहां work करेंगे, हमको कुछ additional करना पड़ेगा, शुरू में हम error को null रखेंगे, तो I think सारी चीज़ें यहां पे set हैं, बस action का name भी हमने change कर लिया, अब login पेज पे जाते हैं, यहां पे आपको change करना होगा, यहां पे check user async को import कर लें आप, तो check user async, auth slice से, और user form इसको भी import कर लें, और password, data password यह तो same ही रहेगा, अब console log में मैं एक बार आपको यहां पे data दिखा दूँगा, कोई user return में आता है या नहीं, तो अब जिससे आपने किया, तो data में वो user आ गया, क्योंकि आपने सही password put किया था, but I think, यहां पे password तो सही नहीं लग रहा है, तो क्या reason है कि, error में message भी है, wrong credentials, but then, how, data में, आपके पास में आ गया है, यहां पे select error में, मैं error भी select कर रहा हूँ था, कि proper error हम दिखा पाएं, तो अभी पता नहीं लगा था, कि error क्या है, तो यहां पे मैं constant error equal to select, use selector, और उसमें, फिर select, error, इस तरह से पास करता हूँ, अब इस error को मैं display करवाना चाहता हूँ, तो जहां password वाला है, उसके नीचे बस just error, और error में, dot message, इस तरह से, तो आब हमको पता लग पाएगा, कि कोई error आया है या नहीं, तो जिसे अभी error, अब wrong credentials यहां पे आ रहा है, कि उसका password वहाँ match नहीं हुआ होगा, और यहां पे तो अब validation ही गलत हो रहा है, तो यहां पे हमको देखना है कि अगर wrong आये, तो हम navigate कर दें, उसको वापस से login पे या किसी और जाएगे, तो अगर match हो रहा है, तो हम उसको slash पे navigate कर दें, तो जिसे not user, अगर user नहीं है, end and navigate to slash, तो अगर user हुआ, तो पहली चीज हो जाएगी false, तो अगर यूजर नहीं होगा यहां पे, क्योंकि false होते ही तो आगे जाता नहीं, तो user end and navigate slash होगा, तो इससे, आप अगर user जैसे ही बनता है, और यहां पे replace true भी लिखने ना चाहिए, क्योंकि वो history वगरे के लिए काम आता है, अगर login successful होगा, तो वो आगे जाएगा, तो यहां पे भी मैंने replace true नहीं लिखाता पहले, तो अब मैं सही password इसमें put करता हूँ, login में, शायद वो सही नहीं था, अब login किया, तो मैं सीधे अंदर चला गया, तो यहां पे navigate वाला काम कर गया, अब हम अगर वापस से slash login खोलते हैं, तो वो page आएगा, तो वापस से हम login पे जा पा रहे हैं, यह भी एक problem है, कि ऐसा होना नहीं चीए, कि last में हम उस पे जा पा हैं, पर अब भी हमने कहीं पे user को permanently store किया नहीं है, तो वो issue हो रहा है, तो यहां sign out का, एक menu था top पे, उस पे भी हम link बना सकते हैं, तो user navigation करके नीचे एक area होगा, तो यहां पे href ऐसा कुछ दिया हुआ है, पर href नहीं करना है, यहां पे हमको वापस से वोई link यूज करना है, तो link मैं बना देता हूँ, और यहां पे two लगा देते हैं, और two में हम जो भी उपर menu में path वगरे set होंगे, वो यहां पे देंगे, तो हम maybe इसको item.link बोल देते हैं, तो यहां पे अब हम link बनाएंगे, तो यह पुराने template को ही हम change कर रहे हैं, तो link में मैं sign out में लिखने हूँ गा slash login, उपर वालों में अभी मैं कुछ put नहीं कर रहा हूँ, यह और profile में हम slash profile होगरे बाद में करके देखेंगे, तो अब slash login पे हम अगर जाते हैं, तो क्या हम वापस से आपाएंगे इस पे, तो अब जैसे आप देखो तो अब हम वापस नहीं आपाएं, क्यूं क्यूंकि अभी user exist करता है, तो जैसे आप login पे जाते हो, आपस यहां जाते हो, reload करने पे वो lost हो जाता है इस वज़े से, तो अब हम next sign up का देखते हैं, sign up में भी वैसा ही navigation वाला part हम add कर सकते हैं, कि जैसे ही user create हो जाए sign up के बाद, तो आप सीधे slash पे navigate हो जाओ, तो वो same चीज़ हम इसके लिए भी लिख सकते हैं, तो अब sign up में जाता हूँ, page पे, sign up page में मैं email पुट कर रहा हूँ, इसमें demo at gmail.com something, और फिर मैं कुछ एक dummy password पुट करता हूँ, फिर another dummy password पुट करता हूँ, तो अब मैं एकदम अंदर आ गया हूँ, अपने अपरी डारेक को, अगर sign out पे भी मैं नहीं जा पा रहा हूँ, ठीक है, तो sign out में, अभी sign out नहीं है, actually मैं कुसी तरह का, मैं कि बाद लाइस लॉग इन पे जाना हूँ, जो possible नहीं है, अगर reload करके करोगे, तो हो जाएगा, कि अभी कहीं data stored ही नहीं है, अब इस next section में, हम add to cart की functionality, यहनी cart की functionality add करना जाएंगे, तो यह add to cart से, cart में कुछ products add होने चाहिए हैं, तो इसके लिए, पहले तो हमको वो feature बनाना पड़ेगा, cart का पूरा, तो यहाँ पे मैं start करता हूँ, data JSON में, एक cart नाम से object बना लेता हूँ, एक array होगी यह भी, काफी सारे object add कर सकते हो, तो जैसे ही हम कोई नई property बनाते हैं, तो उसे साब से एक API अवेलेबल हो जाती है, तो इस API को use करके, हम cart में नए नए items add कर पाएंगे, तो cart का एक particular item, एक product जैसा ही दिखेगा, प्लस उसमें quantity वगरे एक्स्ट्रा कुछ चीज़े होंगी, तो यहाँ पे cart नाम से एक feature, यह लिखा हुआ है, तो cart.js वाली API, अब मैं यहाँ पे create user वाला copy कर रहा हूँ, क्योंकि वैसा सा ही एक creation pattern होगा, जो add to cart में होगा, तो मैं इसका नाम add to cart कर देता हूँ, user data की जगह है, यहाँ पे items होंगे, जो add कर रहे हो आप cart में, यहाँ slash cart कर देता हूँ API में, और यहाँ पे भी json stringify में item पास कर देता हूँ, बाकी format बिल्कुल सेम रहने वाला है, तो यहाँ पे नीचे हम आते हैं, तो add to cart के लिए आपको एक async थंक भी बनाना पड़ेगा, तो add to cart async बना देता हूँ, इस तरह से इसका नाम रख देता हूँ, यहाँ item हमको आगे front end से लाना पड़ेगा, फिर यहाँ पे cart, इसका नाम रख रहा हूँ, आक्शन्स का सार एक्शन्स का नाम, cart रख देते हैं, और items यहाँ पे बना देते हैं, और items को एक blank array रखेंगे, तो शुरू में items एक दम blank होंगे, और उसमें cart में चीज़ें add हो सकती हैं, यहाँ add to cart async कर देता हूँ नाम, और state.items में हर बार push होंगी चीज़ें, क्योंकि एक-एक करके आप items add करते जा सकते हो, तो उसमें action.payload जो भी आएगा, वो state.items में push हो जाएगा, तो इस तरह से इसका पूरा structure मैंने बना लिया, अब product details page में जाता हूँ, फंक्शन बनाएंगे, तो on click मैंने लिख दिया है, उसके उपर handle cart नाम से एक function मैं बनाना चाहता हूँ, तो यह handle cart उपर declare कर देते हैं, और इसमें ही हम वो product भीजेंगे, तो handle cart में event जैसे हर बार है, वो हम handle करी सकते हैं, और इसमें में को call करना है, वो dispatch करना है, वो same action और उसमें item भीजना है, तो इसको actually मैं को यहाँ component के अंदर लिखना होगा, तो यहाँ पे dispatch आप करोगे, कौन सा async function, add to cart async function, और यहाँ पे कहीं आपको इस जगे पे वो product आना चाहिए, आपके पास जो आप भीजने चाहते हो, तो product already dot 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 product नाम से है, क्योंकि detail पेज में है हम तो वहाँ ही, quantity हम एक करके भीजेंगे, उसमें एक नया value में डाल रहा हूँ, और user मैड करना चाहता हूँ, क्योंकि user की information के बिना cart, समझ में नहीं हैगा कि यह किस particular user का cart है, तो user information भी आप selector से ले सकते हो, select logged in user नाम का, जो selector हमने बनाया था, वो user की state ले आता है, और उसमें कुछ ID वगरे और कुछ information होती है, जो आपको बता दिती है कि कौन सा user है, तो यह select logged in user नाम से था, और इसको यहाँ उपर import भी आप कर लो, तो इससे user की information अब user variable में आ जाएगी, और यह user variable भी, user property भी, इसकी में केवल ID ही enough रहेगी, differentiate करने के लिए, तो dispatch कर देता हूं में पूरा action, तो अब handle card में, वो पूरा action dispatch हो जाएगा, क्योंकि एक ही product है, तो आपको यह चिंता की बात नहीं है, detail में तो एक ही open होता है, तो add to cart में करता हूं, तो यहाँ पे आप देखो, कि इसको करने से, अभी यह reload जैसा कुछ हो रहा है, I think वो form में prevent default लगाना पड़ेगा हमको, वर now submit हो रहा है, अब मैंने यह click किया, यहाँ पे add to cart में ने किया, तो cart में add हो गया होगा, यहाँ पे आप देखो, तो add to cart fulfilled वाला चल रहा है, और action में पेलोड में यह आ गया है, और quantity और user भी आए हैं इसमें, पर उस चीज़ को दिखाएं कहाँ पे, तो नीचे पहले data में चेक कर लेते हैं, तो data में आप देखो, दो item add हो चुके हैं, उस particular user के cart में, तो cart अभी display करने की, कोई हमने page नहीं बनाया है, तो यहाँ, nav bar में मैं जाता हूँ, और nav bar में इस cart का, shopping cart का जो icon है, उसको हमको link करना पड़ेगा, तो cart slice में, actually यह select count वगएर है, पुराने selector से इनकी वज़े से error आ रहा है, जब भी हम उसको open करते हैं, तो state.cart, इस तरह से यह value पुट करेंगे, और अब मैं को यहाँ पर cart का भी reducer add करना पड़ेगा, तो cart का reducer, हमको add करना होगा store में, जैसे बाकी reducer हम add करते आएं, तो यह cart वाला जो slice है, उससे cart का reducer default export होता है, तो cart reducer मैंने यहाँ add कर दिया, तो अब इसके बाद, वापस से login करता हूँ, फिर add करता हूँ, तो वो वाला user add हो जाना चाहिए, तो यहाँ पे, अब नीचे आप जाके देखो, तो state में cart बन गया होगा, cart में items, items में एक item है, पुराने items रिलोड करने के बाद, गायब हो रहे हैं, क्योंकि हमने उनको fetch करने का कुछ अभी बनाया नहीं है, तो इस user के वैसे, और भी items आपने अभी add किये थे, लेकिन एक बार में reload करने के बाद, जो अभी push हुआ है, वो ही आता है, तो उनको fetch करने के लिए भी आप एक API लिख सकते हूँ, जैसे fetch all products था, या fetch product by ID था, तो उसी style से आप एक और API create कर सकते हूँ, तो यहाँ पे जैसे मैं fetch items by user ID कर रहा हूँ, क्योंकि user ID बताएगा कि इस user ने क्या-क्या cart में add किया, तो cart और यहाँ पे हम specially user equal to इस तरह से उसकी ID यूज़ कर सकते हैं, यह API हमको JSON server खुद प्रोवाइड कर रहा है कि question mark के आगे किसी भी field से सर्च करके आप ला सकते हूँ, जो हमने products में भी यूज़ किया, तो इसी को यूज़ करते हूए मैंने API बनाई है, इस API को यहाँ पे लिख लेंगे और इसी के corresponding एक async thunk बना देंगे, जिसमें fetch items by user ID async, इसका नाम मैं रख रहा हूँ, और fetch यह card में action का नाम और user ID हमको कहीं से लाना पड़ेगा, यह action बदल लो, तो यह सारा हमने set कर दिया, इसके हिसाब से हम कुछ add करेंगे cases, payload equal to, इसमें state items में वो चला जाएगा, तो इस तरह से यह काम करेगा, तो fetch items by user ID async, इसको आपको dispatch भी करना पड़ेगा, इसको dispatch आप कर सकते हो, app level पे ही, क्यों? क्योंकि जैसे user login होता है, तो उसका card आपका नेव बार में show होने लगता है, तो एकदम से app level पे ही, आपको card दिखा देना चाहिए, कि already आपने तीन items add कर रखे हैं, तो इसको ज़रूर नहीं कि आप card में enter करो, तो ही इसको initialize करना है, तो इसलिए मैं इसको एकदम top level, app level पे dispatch करने वाला हूँ, तो यहाँ इसको use effect में मैं इसको dispatch कर रहा हूँ, और इसको क्या चाहिए, इसको चाहिए user की ID, जो user की ID आप pass कर रहे हो, उससे ही आगे card decide होता है, तो user की ID तो जैसे ही आप login करते हो, तो यह वाला selector बन जाता है, यह state save हो जाती है, यहाँ use selector भी imported नहीं है, तो उसको भी import कर ले, अब if user, अगर user है, तो यह dispatch किया जाए, अगर user ही नहीं, तो वैसे तो रीडारेक्ट भी हो जाएगा, अपने आप login पेज पे, पर app तो हमेशा open होता है, तो इसलिए यहाँ conditional यह put कर दो, तो यह dispatch तभी चलेगा, और dependency में dispatch डाल देता हूँ, warning देता है वर्ना वो, तो अभी यह select count कहीं पे दिखा रहा है, कि अभी भी I think यहाँ पे उपर import में, पुराने में बचा हुआ है, और कुछ पुरानी dependencies हैं, अब इसको reload करके देखते हैं, demo gmail से login करते हैं, cart में अभी तक हमने, populate ही नहीं किया है, तो जो template values हैं हुई दिख रही है, अभी भी cart के items empty दिखा रहा है है, यहाँ पे देखा जाए तो, वो call ही नहीं हुआ है, कहीं पे में कोई दिखी नहीं रहा है, कि user ID से cart fetch हुआ हो, तो यहाँ पे user.id, यह भी मैं as a dependency में रखता हूँ, तो यहाँ पे यह call हुआ, और इसमें यह 3 चीज़ें आ भी गई, और अब वो 3-4 चीज़ें, जो पहले से इस user के cart में added थी, वो redux में state में आ जानी चीए हैं, तो यहाँ आप देख रहे हो, रिड़क्स के items में तो अब वो आ गया है, तो वो चीज़ आ गया है, तो इसका क्या मतलब है, कि उस चीज़ को अब आप show करवा सकते हो, तो मैं state.card.items, इस नाम से वो selector बना रहता हूँ, status में मैंने हटा दियता शायद यहाँ पे idle, pending, उस तरह के status हम अभी भी use करेंगे, और यह select items नाम से इसका selector मेंने item select करने का बना दिया है, तो दो जगे important हैं, एक है nav bar, तो nav bar में हम cart का वो icon दिखाते हैं, तो यहाँ पे भी आपको items को fetch करना होगा, उनकी length दिखाने के लिए, यहाँ के length भी fetch कर सकते हैं आप, लेकिन मैं अभी के लिए पूरे items भी fetch कर लेता हूँ, तो यह items आपने यहाँ पे fetch कर लिए, और इसको आपको यह जो number हमने shopping cart में random रखा था, वो items की length के बराबर होगा, तो यह भी है और यह icon actually में दो जगे था, एक बार mobile icon था और एक और जगे कहीं था, तो उसको भी search करके आप देख लो, तो यहाँ पे भी hardcoded 3 की जगे आप items.length ऐसे put कर सकते हो, तो आप login करते हैं, तो यहाँ पे 4 आ गया, 4 items क्योंकि already cart में added हैं आपके, तो यह अब properly एक तरह से काम कर रहा है, अब इसमें greater than 0 मेंने put कर दिया, क्योंकि otherwise वो 0 भी दिखाएगा, जब items की length 0 होगी, तो वो हम नहीं चाते, तो ऐसा आप put कर सकते हो, या फिर इस पूरे condition को, span के around ही put कर सकते हो, कि यह badge दिखे ही तब, जब items की कोई length हो, otherwise यह पूरा section, यह पूरा badge गाये भी हो जाए, यही same logic, आप वहाँ पे भी लगा सकते हो, greater than 0 आप put कर दो, वरना end-end में एक issue होता है, कि वहाँ पे number still show होने लग जाता है, तो यह चीज आपको हमेशा, short circuit में ध्यान रखने होगी, कि अगर वो number में convert होता है, तो कई बार वो number दिखने लग जाएगा, आपको html में, तो यहाँ पे भी मैं यही चीज को, items.length greater than 0, end-end put कर देता हूँ, तो अभी तो 4 है तो दिखाई देगा, बट अगर कोई item नहीं हुए, तो वहाँ पे वो badge एकदम से गाय हो जाएगा, अब next मैं card component पे आता हूँ, जो card component हमने बहुत पहले set किया हुआ था, इसमें भी आप product के नई format के साफसे चीज़े चेंज कर लें, जिसे thumbnail है, title है, जो हमने हर जगे format चेंज किया है, name की जगे जहाँ भी है, title है, price is fine, बट हो सकता है, discounted price दिखाना चाहो, वो सब भी कर सकते हो, फिर product का brand दिखा दो, इस जगे पे quantity तो हमने दिखाई हुई है, पर उसमें value exact हम दिखाएंगे अभी, और products.map की जगे, आपको यहाँ items.map करना, और item कहां से आएगा, वो आपके पास अब globally redux में available है, तो वो exact selector, जो मैंने अभी थोड़े देर पहले लगाया था, I think nav bar में, तो वो nav bar वाला ही selector, यहाँ पे भी आप use ले सकते हो, और इनको import कर लो, selectors, use selector already imported है, तो जब items आ जाएगा, तो उसका map बन जाएगा, तो यहाँ पे चार items आ गए हैं, इनके prices आ गए हैं, quantity I think अभी statically one आ रही है सब में, तो quantity को भी dynamic हम कर देंगे, सब total यहाँ पे आप calculate कर सकते हो, mathematically या फिर आप top पे कर लो, और इसको मैं total amount लिख देता हूँ, total amount क्या होगी, आप एक reduce लगा लो, और सब को add कर दो, तो items में reduce लगाँगा, accumulator और फिर particular item उसमें iterate होते रहेंगे, accumulator की जगे मैं amount लिख देता हूँ इसको, ताकि वो sense बनाए, और item.price into item.quantity, क्योंकि quantity भी double हो सकते हैं, तो price प्लस पुराने जितना amount है और 0, तो reduce का simple format है, और एक और मैं total items का count बना रहा हूँ, तो total item count क्या है, या total items ही लिख दो इसको, यह है price नहीं, cable quantity की, cart में अभी कितने 5 item है, 6 item है, वो सब भी आपको कामा सकता है, कई बर cart में check करने के लिए, तो इसमें अगर कोई product दो बार है, तो total items दो आएंगे, और यह दोनों values को मैं नीचे कहीं, इस template में fit कर दूँगा, तो यहां subtotal का तो एक section बना हुआ है, तो यहां total amount लिख देते हैं, और ऐसा ही एक और section हम create कर देते हैं, इसको copy करके, और उसमें मैं total count यूज़ करने वाला हूँ, तो यह जिसे यहां पर आपको दिख रहा है, subtotal, तो इसकी जगे, total items in cart, ऐसा में लिख देता हूँ, और यहां पर total items, जो आपने उपर variable बना है, तो यह है, तो चार items इसमें हैं, क्योंकि अभी सब एक ही quantity हमने add की थी, इसे भी quantity change करने का code हम बनाई नहीं चुके हैं, तो वो चाहिए नहीं हो सकती, अभी future में हम quantity change करने का बनाएंगे, तब यह सारी चीज़े और ज़्यादा highlight होके दिखेंगी, यहां पर मैं इसके आगे items लिख देता हूँ, to clarify, कि इतने dollar और इतने items हैं, यहां पर थोड़ा सा इनका मैं margin x direction में change कर रहा हूँ, y direction में I think क्योंकि इसको spacing देनी हमें को, अब यहां quantity change करने का code हमको लिखना पड़ेगा, तो quantity change करना मतलब की update करना cart को, तो cart को update करने का code हम लिखेंगे, तो इसको आप update cart भी कह सकते हो, feature में quantity के अलावा भी, अगर कोई चीज update हुई, तो same API आपको काम आ जाएगी, तो यह update वाला section होगा, तो जिस तरह से आप एक update rest API request करते हो, वैसा format इसमें होगा, तो अभी मैं cart के आगे, slash update.id पुट करूँगा, तो यह cart की कोई ID होगी, कि कौन से cart item को add करना, और patch method मैं यूज कर रहा हूँ, और वोही data उसमें pass कर रहा हूँ, तो इसके लिए एक async thunk भी बना लेते हैं, तो इस async thunk का नाम मैं रख रहा हूँ, वोही update items async, और उसी हिसाब से हम यहाँ पे update item, जो method है, import कर लेंगे, और उसको call कर देंगे, तो यहाँ उपर आप import कर लो इसको, यहाँ पे call है, और इसमें update वाला जो part है, वो हमको आगे से भेजना होगा, जहां भी dispatch किया जाएगा, तो अब यहाँ पे इसका भी case बना लेते हैं, तो यह repeated process तो आपको याद हो जानी चाहिए, कि हर बार कैसे API बनती है, फिर pending fulfilled async के बनते हैं, यहाँ पे क्या output आएगा, यहाँ पे जो भी चीज़ update होगी, बस वो item हमको एक तरह से replace कर लेना है, पुराने item से update इसी तरह से काम करता है, तो मैं इसके लिए index find करूँगा, क्योंकि items तो एक array है, तो उस array में से मैं find करूँगा index, जो item update हुआ है उसकी, तो कैसे find कर सकते हो, item.id equal to what, जो action.payload में नया product अभी आया है, उसकी ID से वो match होता हो, तो अब हम state.items में, index पे अब नया item रख देंगे, पुराना उसको overwrite कर देगा, एक तरह से ये भी एक easy तरीका है, array में चीज़ को replace करने का, तो select में on change पे, अभी मैं on change पे लगा रहा हूँ, handle quantity, ताकि यहाँ इस point पे हमको quantity पता लगे, उस quantity को हम update की तरह आगे भेज पाएंगे, तो मैं अभी इसमें और भी डाल सकता हूँ, यहाँ पे यह actually में जो यह limit है, कि 5 तक रखना है या 6 तक रखना है, यह back end से भी govern हो सकती है, जब आपको पता हो कि कितना stock आपके पास available है, तो यह हम last में stocks related चीज़ करेंगे, तो आप तब यहाँ इसको control कर सकते हो, तो handle quantity call किया, उसके बाद में यहाँ पे e event पुट किया, तो event में आप यहाँ पे update item async, जो हमने बनाया था, उसको dispatch करोगे यहाँ पे, और dispatch में क्या भेजना होगा, यहाँ पे नया update, तो update में क्या-क्या ज़रूरी है, एक तो product की ID ज़रूरी है, क्योंकि product की ID, यह नहीं, जो actually मैं cart में आपने ID दिये, वो ज़रूरी है, तो मैं यहाँ पे रोड़ी renaming कर रहा हूँ, इसको item लिख रहा हूँ, तो यहाँ पे handle quantity में में को वो item भीजना होगा, क्योंकि बहुत सारे item हो सकते हैं उस वक्त cart में, तो loop में चल रहा है पूरा, तो E में मैं item भीजता हूँ, तो E और item आगए, तो item को मैं spread कर दूँगा, अब इसमें add क्या करना है, कि जो नई quantity आपने select की है, तो नई quantity कहाँ आएगी, E.target.value में, क्योंकि वो ही आपके selector की value set है, तो यहाँ आप थोड़ा सा ध्यान दे सकते हैं, और यह चीज़ को हमको यहाँ पे dispatch करना है, तो I think बस एक quantity ही update हुई है, बाकि item as it is, वैसा का वैसा है, I think इसका नाम update cart है, और मैंने update item यहाँ पे लिख दिया, और हर जगे update item लिखा हुआ है, तो मैं उसको change कर देता हूँ, update cart है इस चीज़ को, जिसको हम लिखना चाहरे हैं, और update cart async, हर जगे मैं rename कर रहा हूँ, even जहाँ call किया है, वहाँ पे भी हम देख लेते हैं, कि हमने क्या चीज़ import किया, तो यहाँ पे भी update cart async होगा, तो यह चीज़ मैंने update कर दिया, और extra पुराने imports हैं, वो सब आप अप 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 सकते हो, यह products पुराने यहाँ पे आ रहे हैं, cart में इनकी कोई ज़रूत नहीं है, यह तो dummy data के लिए थे, वो आप अप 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 सकते हो, आप login करके देखते हैं, और यहाँ पे cart में 4 item दिख रहे हैं, इसमें item को किया, जैसे मैंने 2 किया, तो कहां कुछ change नहीं दिख रहा है, मेरे को items में भी change नहीं दिख रहा है, तो मेरे यहाँ पे देखते हैं, items में कुछ change हुआ, तो के बल स्टेटस आइडल हुआ है, लेकिन ऐसा कुछ item में change होता हुआ, नहीं दिखाई दिया, तो यहाँ पे हमको check करना पड़ेगा, कि क्या impact हुआ है, index में क्या आया है यहाँ पे, तो I think सबसे पहले यह चेक कर सकते हैं, कि network में सही data आया है, कि हमारे पास तो यह देखो, network में सबसे नीचे 3 लिखा हुआ है, card slash 3 तो patch भेजा, तो payload में तो आपने सब सही भेजा है, पूरा यह भी भेजा है, quantity 2 भी गई है, तो वो सब तो हमारी तरफ से एकदम perfect है, और यहाँ पे quantity 2 update भी हो चुकी है, तो मतलब API ने अपना काम भी कर दिया है, और फिर वो response भी mostly लाया होगा, यहाँ पे response एक्चली में दिख नहीं रहा है, यानि वो store नहीं हुआ है, तो किसी वज़े से आपका, यहाँ पे देखो, इस सब में अभी भी quantity, आप देखोगे तो 1 ही है, किसी में भी quantity 2 नहीं हुई है, इसलिए total भी update नहीं हुआ है, तो कुछ mistake है, हमारे last के logic में, जहाँ पे हमको update करना था, अपने reduce state को, तो यहाँ action.payload में id missing थी, id से match करनी थी, तो इस वज़े से वो replace नहीं कर पा रहा था, तो अब आप देखो, तो यहाँ six items हो गए है, मैंने एक और add कर दिया, उसको change करने के लिए, तो यहाँ पे इसकी value भी आप यहाँ पे display करो, वरना वो आपको selected item दिखा नहीं रहा, तो value में मैं item.quantity लिख रहा हूँ, तो इससे यह देखो, यहाँ पे 3 दिख रहा है, यहाँ पे 2 दिख रहा है, और नीचे देखो items का total change हो रहा है, total items in cart, और amounts अब change हो रही है dynamically, तो अब यह proper हिसाब से काम कर रहा है, cart, API, store भी update हो रहा है वहाँ पे, और सारा आपका calculation भी सही से चल रहा है, अब finally मैं delete cart, या delete items in cart इस तरह से एक बना रहा हूँ, इससे हम को item को पूरी तरह से delete कर पाएंगे, और इसमें में को कियो ID की requirement है, पूरा item नहीं चाहिए, तो मैं इसको item IT बोलता हूँ, और इसका भी जो rest format होता है, कि सीधे cart के आगे particular ID अप पुट कर दो, और उसमें यहाँ पे delete method आप यूज करो, और data में यहाँ पे, क्योंकि इसमें response में कुछ वापस तो आएगा नहीं, आइटम डिलीट हो चुका होगा, तो मैं क्यों item की ID या ऐसा कुछ है success, इस तरह का कोई message भीज सकता हूँ, तो मैं अभी ID में वो item की ID भीज रहा हूँ, ताकि हम उसको अपनी state से delete कर सकें, तो delete items from cart, इस तरह से हमने import कर लिया, यहाँ पे इसको async लिख देते हैं, यह चीज भी ढग से import कर लें, और यहाँ पे में को ID पास करनी है, item की और यहाँ पे भी वो ID पास करनी है, इसके अलावा कोई dependency नहीं है, add case में हमको बस यह देखना होगा, कि pending तो हम सेम नहीं रख रहे हैं, और fulfilled में, देना होगा, existing जो state है उसमें से, तो यहाँ पे मैंने index 1 लिखा है, मतलब index से एक item आप splice यानि हटा दो, तो आप button यहाँ पे remove का जो button बनाया हुआ है, उस पे मैं एक on click handler function मनाऊंगा, जो handle करेगा delete और या फिर remove को, handle remove नाम से मैंने बनाया है, उसमें constant handle remove इस तरह से आप लिख रहे हो, तो handle remove में क्या करना है, वो call कर लेना है, dispatch उस action को, और कि वह बाइडी पास करनी है, जो particular item हमको delete करना था, तो ID आपको item से मिल जाएगी, तो इसमें भी मैं event और उसके साथ मैं item.id भेज रहा हूँ, तो आपको second argument में, पहले में event मिलेगा, second argument में ID मिल जाएगी, जो आपको required है, तो यहाँ पे आप वो ID पास कर दो, और इस पूरी चीज़ को dispatch कर दो, तो hopefully इससे वो पूरा cycle हो जाएगा, create, तो अभी कुछ error आ रही है, add case to, हमने शायद reducers, actions के नाम सेम लिख देंगो, यहाँ update card लिखा हुआ है, तो हमेशा नाम अलग होने चाहिए, तो delete from card कर देता हूँ, तो login किया जाए, तो इसके बाद मैं यहाँ पे, यह सारे दिख रहे हैं, remove किया मैंने, तो वो item remove हो गया, total भी इससाब से update हो गया, तो हर चीज प्रॉपरली यहाँ पे remove हो रही है, quantity अभी भी आप change कर पा रहे हो, सब कुछ perfect चल रहा है, तो card की सारी update हो रही है, यहाँ आप back end में भी देख सकते हो, जो अभी data हमारा, हमने as a back end यूज किया हुआ हो है, वो भी update हो रहा है, वापस से मैं login करके देखता हूँ, दूसरे user में मैं login कर रहा हूँ, तो इसका card आप देख सकते हो, अलग separate चल रहा है, तो यहाँ पे जैसे मैंने 3 select किया, और इस हसाब से, अब test को हटा के मैं demo पे वापस गया, तो demo के card में दो item है, अब ही वैसे दोनों चीज डेटा जीसें में है, बट back end में भी जब logic होगा, तो user wise हम card निकाल सकते हैं, तो card हमारा काफी proper चल रहा है, multiple users को भी वो handle कर पा रहा है, finally यह checkout वाला जो page है, इसको हम अब create करेंगे, तो checkout वाले page में भी सबसे पहले, तो वो जो order वाला part है, वो हम set कर देते हैं, क्योंकि side में जो card है, वो exactly वो ही है, जो card में data है वो वाला, तो मैं वहीं card से ही copy करके, वापस इस checkout section में put करना चाहरा हूँ, क्योंकि उसमें same ही logic है, और हमने उसको same style से ही बनाया था, हमने card वाला ही, आपको याद हो, तो checkout में paste किया था, तो वो ही logic अप create होने के बाद, और उपर का मैं ये data भी, card वाला copy कर लेता हूँ, selectors वगेरे, और even dispatch भी required होगा, और even ये, जो async actions वगेरे हैं, वो सब भी required होगे, तो जो आपको, वहाँ पे भी एक मौका मिल रहा है, card को पूरा देखने का, update करने का, तो as it is code, मैं copy paste कर रहा हूँ, checkout के उस side वाले section में, तो यहाँ आपको कुछ ज़्यादा सोचने की जूरत नहीं है, बस properly आप copy paste कर सकते, उन जोनों चीज़ों को, बस यहाँ एक problem में, इसको card slice नहीं मिलेगा, क्योंकि यह दूसरी location है, तो आप dot dot slash, और उसमें फिर आप search करो, कि कहाँ पे dot dot slash में features, उसमें card, और उसमें card slice, तो यह एक चीज़ ज़रूर change होगी, कि अभी वो दूसरी file के slice से लेके आ रहा है, तो यहाँ पे अभी card है, और यही card आपको यहाँ पे भी दिख रहा है, और यहाँ पूरी तरह से आप यहाँ भी quantity change, remove अगएरे, सब कुछ कर सकते हो, थोड़ा सा इसका UI change हो गया, क्योंकि जो मैंने padding अगएरे, पहले ठीक की थी, तो आपको याद हो तो वैसे ही padding को आप कम कर दो, तो उसे साब से वापस से proper हो जाएगा, यहाँ सब total में भी नीचे padding अगएरे है, यह पूरा section ही padded है, तो मैं इसकी padding हटा रहा हूँ, तो इस तरह से आप कर सकते हो, थोड़ी padding आप रख सकते हो, तो यहाँ सब total वाला अभी भी थोड़ा सा जादा padded लग रहा है, तो वो section भी मैं देख लेता हूँ, तो यहाँ सब total वाला section है, इसमें भी आप इसकी padding कम कर सकते हो, 2 या 4 इस तरह से कर सकते हो, तो यह भी proper अब दिखाई दे रहा है, तो यह चीज़ भी proper चल रही है, इसमें भी quantity change करने पर proper changes हो रहे हैं, यह reflect भी हो रहे हैं, और यहाँ से अगर आप remove करोगे, तो remove भी चलना चाहिए, तो यहाँ से अगर मैं remove करता हूँ, तो एकदम खाली हो गया, और इसको जाके हम इस पे भी लगाएंगे, कि अगर cart खाली हो चुका है, यह आप कई जगे लगा सकते हो, cart पे भी लगा रहा हूँ मैं इसको, तो जिसे अभी मैं सबसे पहले cart component पे लगा रहा हूँ, items.length अगर है, तो it's fine, और उसके आगे वो navigate कर जाएगा, तो अगर वो greater than 0 है, I think greater than 0 के case में नहीं होना चाहिए, क्योंकि true के case में तो यह आगे चला जाएगा, तो उससे उल्टा case बनेगा, अभी मैं navigate को import कर लेता हूँ, तो अगर items.length greater than 0 है, तो उसके आगे जाना चाहिए, तो ऐसा नहीं, जब items length is not items length, मतलब वो 0 है already, तो ये उसका not हम लेंगे, तो उससे वो false आएगा, mostly जब भी कोई item होंगे, तो ये false आएगा, और item नहीं होंगे, तो ये true आएगा, तो आप आगे बढ़ जाओगे, यही same logic मैं यहाँ पे भी put कर देता हूँ, जो check out का page है, तो हम check out के page से भी away move करना चाहेंगे, तो मैं एक fragment put करता हूँ ताकि ये सारी चीज़ एक में ही cover हो जाएं, तो मेरे इस logic के हिसाब से, यहाँ पे भी navigate आपको import करना पड़ेगा, तो अभी इस के हिसाब से items में अगर कुछ नहीं हुआ, तो आप away navigate हो जाओगे, तो इसको एक बाद test कर लेते हैं, वापस से जाते हैं, लॉग इन में जाओगे, फिर यहाँ पे cart में अभी कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, I think किया तो हमने cart clear कर दिया, add to cart में करता हूँ, और remove करते ही आप वापस इस page पे आ गए, ठीक है, क्योंकि cart में कुछ था नहीं, add to cart वापस से मैंने किया, तो अभी add to cart वापस से नहीं चला, कोई error आ रही है, तो अभी तक यह pending ही चल रहा है, तो हो सकता है हमारी API, या किसी चीज में problem आ गई हो, क्योंकि 500 error server की तरफ से आता है, तो यहां server के नाम पे हमारे पास, तो एक वो dummy API JSON server वाला ही है, तो उसको एक बार check कर लेते हैं, वो सही चल रहा था, तो यहां पे error आने लग गए, और यह कह रहा है duplicate ID, तो यह duplicate ID का क्या issue है, तो यहां पे एक problem हो गई है, हमने जो यह ID है, इस cart की जो ID है, वो mix कर दी है, product की ID से, अब हमने cart की ID बनने ही नहीं दी, अगर आप API में ID सप्लाइ कर देते हो, तो नई अपनी ID नहीं बनाता, क्योंकि वो product की ID थी, तो अब यहां यह confusion हो गया, अब cart में जब भी आप दो, अलग-अलग इंसान, दो product, same product डाल देंगे, तो वो ID clash हो नहीं है, तो यहां पे यह problem है, तो यह product से आपको ID नहीं उसको आप delete कर दो, तो मैं, यह जब हम actually cart में चीज़े add कर रहे हैं, तब का issue है, तो यह अभी तक हमारा, somehow हमारे demo में काम चल रहा था, क्योंकि हम शायद अलग-अलग products add कर रहे थे, अलग-अलग users में भी, तो अब मैं क्या करूंगा, कि new item नम से इस copy को निकालता हूं, और इसमें new item ID वाली चीज़ को delete कर देता हूं, और उसके बाद में हम add to cart async में यह part dispatch करेंगे, तो अब इसमें ID होगी ही नहीं, और जब ID नहीं होती है, तो backend अपने आप एक ID create कर देता है, तो अभी तक हम देख रहे हैं, वो JSON server का feature है, तो यहां पर आप देख रहे हो, cart में ID अच्छे से add हो गई है, और checkout भी आप कर सकते हो, यहां से remove करोगे, तो यहां से भी वापस आ सकते हो, वापस से इस cart में इस item को add कर सकते हो, तो अब वैसा कोई issue नहीं है, तो वो एक bug situation थी, जिसको हमने अभी हटा दिया, अब में को यह personal information वगरा add करनी पड़ेगी, क्योंकि अब में को next order create करना है, तो यह personal information में, जैसे यह first name, last name, ऐसी काफी सारी चीज़ें हैं, थोड़ा सा मैं इसको change भी करूँगा, I think first name, last name नहीं चीज़ेंगे, केवल नेम से हमारा काम चल जाएगा, और फिर यह जो addresses हैं, यहाँ पे अभी तो हमने dummy addresses पुट किये वए थे, यह भी एक तरह से user के addresses होंगे, तो user के object में हम यह add करते जाएगे, तो मैं first name को replace कर रहा हूँ, name से केवल, और last name मैं रखी नहीं रहा हूँ, तो एक field हमने कम कर दिया, केवल first name हम रखेंगे, इसी तरह का मैंने dummy जो जेसन था, वो भी आपको बना के दिखाया थो, तो वो ही 4-5 field हमको चाहिए, इसको हम full name बोल देते हैं, थोड़ा clear रखने के लिए, email address भी I think हमने नहीं लिया है उसमें, तो यहाँ पर, यह जो react का hook form था, वो मैं वापस से use लेने वाला हूँ, क्योंकि उससे काफी easy हो जाता है form का handling, तो उसको मैं यहाँ उपर ले आता हूँ, और react और use form उपर hook import कर लेते हैं, और similarly यहाँ पर जो भी field होता था, उसको register करना पड़ता था, और register में एक तो आप field का name देते थे, जिसमें name है, और आप कुछ validation देते थे, कि यह जो field है वो required ही है, तो इसमें भी generally address में सारे fields required रहेंगे, तो यही format मैं copy करता हूँ, email है जैसे, तो यहाँ पर email is required, ऐसा कुछ कर सकते हैं, और यहाँ पर country है, तो country is required कर सकते हैं, और साथ में इनके name भी change कर दें, यहाँ इमेल लिख दें, यहाँ पर इसको country लिख दें, तो हर का नाम भी अलग होना चाहिए, countries मैं change कर देता हूँ, थोड़े से names, और मैंने एक India पुट कर दिये country, और यहाँ पर street address दिया हुआ है, तो हमने अपने उस sample में, इसका नाम street रखा था, तो street address भी आप पुट कर सकते हो, या simply just street भी पुट कर सकते हो, तो यहाँ मैं ID वगेर है, autocomplete यह सब हटा देता हूँ, autocomplete हमको किसी में नहीं शेह है, autocomplete वैसे browser को पुरानी values store करने काम आता है, तो आप रख भी सकते हैं आप अपने हिसाब से, और street is required, यह हम पुट करेंगे, इसके बाद मैं city पर आ जाते हैं, city का एक section है, तो यहाँ पर register city और city is also required, उसके बाद state पर आ जाते हैं, यहाँ पर state और ID वगेर है, HTML for, और यह सब तो change करने हैं, मैं कई जगे शायद मैंने proper अभी नहीं किया है, तो आप इस form को proper update कर सकते हूं, postal code या zip code, तो हमने इसका नाम pin code रखा था, तो उसी format में मैं exactly यह name पास कर देता हूं, pin code is required, ID में भी मैं यहाँ pin code, हर जगे जहाँ भी इसका reference है, महाँ pin code पुट कर देता हूं, उसके बाद reset और add के buttons आगे, तो उपर भी देख लेते हैं, कुछ fields में जहाँ मैंने proper renaming नहीं कियो, तो आइ तिंक वो बाद में भी हम कर सकते हैं, यहाँ पर मैं आप on submit लिख रहा हूं, और on submit में जैसे हम करते थे, कि हम पूरा handle submit इनी का, जो इस react hook form का handle submit यूज़ करते थे, वो लिखेंगे, उसके अलावा no validate लिख देते हैं, जो की validation हटा देगा, default validation जो है यहाँ पर, और dispatch में अब यहाँ पर हम, एक नया dispatch बनाएंगे, जो की इस address को add करेगा, existing user में, तो console log में पहले देख लेते हैं, एक बार data चेक करके, कि data आ क्या रहा है, तो अभी मैंने इसको console को open किया, यहाँ पर full name वगेरे में, मैं कुछ data डालता हूँ, मैंने एक name add कर दिया, कुछ भी email आ रहा है, एक country add कर दी, और street add किया है, city add किया है, और फिर state, और फिर pin code, तो इस तरह से हर चीज़ required है, फिर add address को आप click कर सकते हो, तो यहाँ पर आया है, और फिर कुछ error भी है, use custom middleware for async actions, तो यह तो हमने आगे का code नहीं लिखा, उस वज़े से आ रहा होगा, पर उपर आप देख रहे हो, सारी information उसी तरह के format में आ रही है, जैसे address को मैंने नीचे list में बनाया था, तो जैसे नीचे addresses, existing address की list है, यह इस तरह का almost हमको format मिल चुका है, बस यहाँ पर कुछ चीज़ें string में हैं, और एक phone number I think missing है, तो phone number का भी हमें एक field बना सकते हैं, और मेरे ख्याल से country वाला section required नहीं है, हम अगर within one country कर रहे हैं, तो उसकी जगे मैं अभी के लिए phone number वाला section एड़ कर देता हूं, तो यहाँ पर id phone आप कर लो, html for phone, register, हर जगे मैंने उसको phone कर दिया, और यहाँ पर type में number कर दो, या फिर इसमें एक tel भी होता है, एक type tel, जिससे केवल number pad आपका open होता है, especially mobile में काफी helpful होता है यह field, तो इसमें केवल आप पर number, mobile में अपने आप वो number pad open कर देगा, तो इस तरह से, यह चीज़ अभी proper है, इसमें सारी चीज़ें आ रही है, country अभी भी क्यों आ रही है, I think वो पहले से कोई store होगी, तो यहाँ पर dispatch में, अब हमको कोई action बनाना है, जो की user को update कर सके, और उसमें यह particular address डाल दे, तो auth API में वापा जाते हैं, क्योंकि वहीं पर ही अभी तक हमने user यूज लिया था, तो कि यह auth API में यह होना चाहिए, तो अभी के लिए तो मैं auth में रख देता हूँ, आगे हम शायद user की अग अलग API बनाएं, उसमें यह चीज़ों को रखेंगे, तो update user में user data, इसी तरह का format, जिसा update card में हमने लिया था, और post की जगे यहाँ पर generally patch होगा, और पहले कौन से user को update करना है, यह भी आपको बताना पड़ेगा, तो जिस तरह का patch का format होता है, या put का format होता है, कि आपको एक तो वो document बताना होता है, जो update करना है, तो मैं जिसे यहाँ पर update इसका नाम रख रहा हूँ, जो भी update आ रही है, तो यहाँ पर आपको एक id भेजनी होगी, update.id, अमें मानता हूँ आप भेजोगे, जिसमें user की id होगी, उससे पता लगए कौन सा update करना, और stringify में आपने update का data लिख दिया, तो इस तरह से update की request काम करेगी, तो यहाँ पर इसका भी एक async थंक बना लेते हैं, update user, async नाम से, और यहाँ पर update user उस function को, API को call कर लेंगे, तो यहाँ उस API को पहले import कर लो, तो update user इस नाम से वो API है, यहाँ मैं action नाम भी बदलता हूँ, और यहाँ पर वो update item आगे से हम भीजेंगे, dispatch करते हैं वक्त, और अगर यह पूरा successful हो जाता है, तो यहाँ पर actually यह दोनों actions, pending और fulfilled मैं copy कर रहा हूँ, तो यह update user async, और update user async fulfilled, fulfilled होने पर क्या होगा, कि यह जो logged in user है, इसकी value में आप नया data put कर सकते हो, तो यहाँ पर यह जैसे इस तरह से भी किया जा सकता है, कि users की जो list थी, उसमें जैसे हमने cart में एक item particular को add किया था, वैसा ही logic रहेगा, कि existing जितने भी users हैं, तो state.items में आप find कर सकते हो, बट user के case में, क्योंकि logged in user के विए एक ही item है, तो आप उसको replace भी कर सकते हो, तो ऐसा पूरा यह update वाला करना जरूरी नहीं है, यहाँ पे आप सीधे logged in user में action.payload pass कर सकते हो, क्योंकि logged in user एक ही है, तो हमको पूरे किसी collection से deal नहीं करना है, तो यह पूरा addresses वाला section अब मैं हटा सकता हूँ, और मैं मानूंगा कि addresses हम उसी user में update करके भेज देंगे, तो user equal to user selected logged in user, यह हर बार हम use करते ही हैं, अब हमको dispatch करते वक्ट ध्यान देना है, कि addresses की array में add हो जाए, जो भी यह हम submit कर रहे हैं वो, तो यहाँ add address वाला बटन देखते हैं, और यह user.addresses होगा, जो भी map आप कर रहे थे, वो user के अंदर एक addresses की array आप maintain करने वाले हो, तो उसी हिसाब से, हम अब चीजों को add भी करते हैं, तो auth API, तो इसमें तो update user प्रॉपरली तयार है, तो create user async मैं सर्च कर रहा हूँ, जहाँ जहाँ पे यह है, और इसमें मैंने जिसे email और password गया था, तो यहाँ पे मैं address भी खाली initialize कर देता हूँ, ताकि कोई ऐसी error ना है, कि वहाँ पे उसको push करना है, अगर कोई address तो array initialize नहीं है, यह अभी मैं temporarily कर रहा हूँ, future में तो क्योंकि database होगा, तो database में अपने आप यह चीज़े initialize की जा सकती है, खाली array वगरे, तो जैसे अभी पुराने users में वो value होगी नहीं, तो मैं यहाँ पे manually जाके address पूट कर रहा हूँ, क्योंकि हम already इनको sign up करा चुके हैं, तो sign up के time ही addresses का एक खाली array बनाना था, और यह database में तो काफी easily अपने आप ही हो जाएगा, ताकि errors ना create हो, तो अब आप देखो तो यहाँ पे आपको addresses empty दिख रहा है, पर at least addresses नाम की एक location है, तो अब इसको use करते हुए, इतना पूरा process हो जाना चाहिए, सब कुछ successful हुआ तो, तो यहाँ पे अब dispatch करने का time आ गया है, I think बाकी सब हम check कर चुके हैं, तो update user async, और इसके अंदर आपको क्या भेजना है, यह data, data में exactly वही format है, उसी नाम की field हमने बनाए है, तो user भेजेंगे, as it is user भेज देंगे, और उसमें addresses में, यह जो particular address है, वो add करके भेजेंगे, तो dot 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 address लिखा है मैंने, पुराने सारे addresses भी maintain करने हैं, और यह जो नया address है, वो किसमे है, यह तो data में है, तो comma के बाद आप यह data put कर सकते हो, तो यह format आप समझें, कि मैंने क्यूं लिखा है, और कैसे यह addresses render होंगे, यह spread operator से, तो यहाँ पर मैं वापस से एक address आपको put करके दिखाता हूं, same address हम यूज़ कर रहे हैं, और अब add address करते हैं, तो नीचे वो address properly add होगया, आपको list में भी दिखाई दे रहा है, और यह वहाँ add हुआ है, तो API में भी आप देखोगे, तो वो object create हो चुका है, तो आप यहाँ पर मैं एक reset भी होता है, इस form में, वो use करता हूं, और reset से क्या होगा, पुरानी value जैसे ही add होती है, आप उसको reset कर सकते हो, तो जैसे मैं यहाँ पर एक address add कर रहा हूं, और city, bangalore और यह सब add किया, और add करते ही वो उपर clear हो गई, पर नीचे add हो गई, तो address almost वैसा ही दिखाई देला, duplicate address का कोई checker नहीं है हमारे पस, बट दो addresses add हो गई, उपर वो चीज reset हो गई है, तो reset भी एक functionality है, जो यह react hook form जो आपने download किया था, इससे आप use ले सकते हो, easily सारे form को reset करने के लिए, अब next हमको, क्यूंकि अब addresses add हो चुके हैं, तो उनको select करने के लिए भी कुछ बनाना पड़ेगा, कि जब हम कोई particular address select करें, तो उसको state में कहीं save करें, ताकि order में आगे हम pass कर सकें, तो उसके लिए हमको एक state variable बनाना पड़ेगा, तो मैं उसको address या properly करें, तो selected address नाम से बना लेता हूँ, एक variable और set selected address उसका setter होगा, तो यह क्या है, use state hook से हम कुछ value पूट कर रहे हैं, initially इसको आप null रख सकते हो, कोई भी address नहीं selected होगा, तो use state को आप उपर react में import कर सकते हो, तो अब कब select होगा, जब आप उसके check box या यह जो radio है, इस पे आप click करोगे, तो वो particular current selected address आपका हो जाएगा, जो आपको आगे order में use लेना है, इसके अलावा एक payment method भी नीचे है, तो उसके लिए भी अभी से एक state variable बना लेते हैं, तो set payment method नाम से ये variable भी आप बना सकते हो, और उसको भी initially null या इस तरह से रख सकते हो, या default आप कुछ और भी रख सकते हो, और default वो अगर selected है तो, उस हिसाब से आपको radio buttons का selection भी change करना होगा, क्योंकि ऐसा ना हो कि वो select दिखा रहा है कुछ और cache वो दिखा रहा है value में, तो वो एक problem हो जाएगी जब आप data database में भीजोगे, तो ये address वाला area है जहाँ radio है, तो यहाँ पर on change में बनाता हूँ, और handle address नाम से एक function बना लेता हूँ, तो जब इस पर click होगा, तो वो check कर लेगा कि आपने उसको check किया है या uncheck किया है, और उस हिसाब से उस address को add कर देगा, selected address में भी, इसकी value भी आप यहाँ पर put कर सकते हो, ताकि value को हम भेज सकें e.target के अंदर, तो अब मैं इसमें constant handle address, और यहाँ पर selected, तो set selected address में, जो भी आपने अभी current select किया है, तो मैं e.target.value मान लेता हूँ, क्योंकि value में मैंने अभी address ही put किया है, तो क्या उसमें वो value आ जाएगी, वैसे value में एक object पास करना मुश्किल है, html में, तो एक बार बस हम इसको test करके देखते हैं, कि console में value क्या आती है, तो यहाँ पर यह आ रहा है कि दोनों की key, यह तो एक warning है, पर कहीं पर हमने map यूज किया है, और उसमें हमने key प्रॉपर नहीं दिये, तो यह जैसे user address का जो map है, यहाँ पर key नहीं है, यह address.email है, email था ही नहीं, यह पुराने template में कहीं लिखा रहा गया, तो इसकी जगे कोई भी एक unique चीज आप दे सकते हो, और unique नहीं है, तो आप index जो map का next argument होता है, वो pass कर दो, तो यहाँ पर index आप दे सकते हो, तो temporarily कुछ एक तीसरा address आ गया है, I think वो ऐसे ही refresh होने की वज़े से, actually में तो दो ही address हैं आपके पास में, तो एक बार reload कर सकते हो, आप वापस से इस test user को login कर सकते हो, इसमें यह दो addresses हैं, अब select करते हो, तो object, object आ रहे हैं, तो यही problem है, कि value में पूरा object आप पास नहीं कर पाओगे, HTML में, तो उसके लिए आपको क्योई और trick से select करना पड़ेगा, तो value नहीं पास कर सकते हैं, तो हम index पास कर देंगे, index से भी relevant information तो पता लगी जाती है, तो अब set selected address में हमको index चीए, तो index तो one और zero सही से select होई रही है, तो यहाँ पे user के addresses आपके पास अल्रेडी है, user.addresses में उस एरे में, तो उसमें आप index से कोई particular address select कर सकते हो, उसको ही set करना है, तो यहाँ पे login करते हैं वापस से, और I think, फिर check out पूरा process करते हैं, एक address में select कर लेता हूँ, और फिर उसे साब से हम check out करेंगे, और देखेंगे कि state क्या change हो रही है, तो यहाँ पे state change हो गई होगी, तो मैं react dev tools में जाता हूँ, यहाँ पे check out वाले page पे, और यहाँ पे state आप देख सकते हो, तो state में यह variable में यह address अलरेडी, तो यह वही variable होगा, address वाला, selected address वाला, और इस साब से यह state change हो रही है, जैसे जैसे आप चीजों को click कर रहे हूँ, तो payment method के लिए भी मैं एक on click handler बना देता हूँ, तो on change handler मैं बना रहा हूँ, इसमें handle payment नाम से एक function बनाते हैं, और यह दोनों पे मैं add कर देता हूँ, तो इसमें भी बिल्कुल वैसे होगा की set कर देंगे हम payment mode को, और इसमें आप value cache और वो easily दे सकते हो, क्योंकि इसमें तो value एक string जैसी ही है, तो आपको ज़रूरत नहीं है, कोई और चीज़ की index पास करो, तो इसमें सीधे वो value भी पास की जा सकती है, e.target value से, तो यहाँ पे handle payment handler मैं बना रहा हूँ, function और target value में वो value आ जाएगी, तो इसमें सीधे आप set payment method कर सकते हैं, और जिसमें की e.target.value में payment method आ जाएगा, तो अब यह शाएद रेfresh हो गया होगा, तो इसको एक बार और reload करके, आप देख लो कि कोई issue नहीं है, और login करके, वापस से हम इसमें जाएगे, checkout और यहाँ cash और इस card वाले को देखेंगे, तो वो यहाँ पे state change हो गई होगी, तो यहाँ पे मैं checked भी put कर देता हूँ, ताकि वो ही चीज checked हो by default, जो अल्रेडी अभी state की value है, क्योंकि by default state की value मैंने cash रखकी हुई है, तो उस point पे cash वाला ही checked होना चाहिए, तो जैसे यहाँ पे checked true अगर मैं करता हूँ, तो cash वाला है, पर इससे नीचे वाले पे click करोगे, तो easily change नहीं होगा, तो हमको exactly ऐसा चाहिए, कि जो value हो वही ये बार भी selected हो, तो मैंको दो बार अभी भी click करना पड़ रहा है, तो इसको सही करने के लिए आप ऐसा लिख सकते हो, कि यह जो checked है, इसकी state true या false ऐसे आप ना define करें, और इसकी state आप define करें, कि उस वक्त क्या value है उस state variable में, तो जैसे यहाँ पे जैसी state checked होगी, तो उससे आप से change जाएगा, तो payment method equal to, अगर cash है, तो basically ये true होना चाहिए, तो ये पुरा true return करेगा, तो ये checked आना चाहिए, और दूसरे case में, अगर payment method card है, तो ये आना चाहिए, तो इस तरह से ये, अब आप देखरों कि, यहाँ पे already ये selected शुरू में, अभी भी cash को दिखाएगा, क्योंकि उसकी default value cash है, और अब card पे change करोगे, तो उस पे भी सईसे हो रही है, और दोनों चीज़े, यहाँ पे select आप कर पा रहे हो, तो ये state आ गया होगा, अब finally हम यहाँ पे, एक order creation का काम करेंगे, तो कि बाकी सब चीज़ें, तो हम capture कर चुके हैं, तो मैं इसको order now, ऐसे लिख देता हूँ, और यहाँ पे हमको, वापस से एक click handler, इसलिए इसको button कर देना भी ठीक है, ताकि ये browser के साब से सही लगे, तो ये checkout button है, order now है इसका ना, तो div करते हैं, div करके देखो तो, वो full rate थाता है, तो I think अभी div ठीक है, क्योंकि हम on click ही लगाना चाहते हैं, तो div पे भी लगा सकते हैं, तो on click में मैं एक handler बनाऊंगा, जिसमें हम order place करेंगे, तो order एक नया data structure अब बनने वाला है, तो handle order नाम से मैंने इसको बनाया, तो यहाँ पे constant में आप handle order ऐसा बनाऊंगे, और इसमें हम पूरा order creation का process start करेंगे, तो order का अभी तक data structure कहीं है, नहीं नहीं हमने API और slice उसके बनाये हैं, तो अब हम next create करेंगे, तो सबसे पहले data JSON में जाते हैं, जामारा virtual database एक तरह से, तो orders में यहाँ पे एक array में put कर देता हूँ, तो अब इस array में आप नए-नए order store कर पाऊगे, तो order नाम से मैं एक feature भी create कर देता हूँ, counter वाले को copy करके, और इसमें आप order इसका नाम लिख दो, इसमें जो component होगा, सबसे पहले जो API होगी वो required है हमको, तो order API, order slice ऐसा मैं नाम रख देता हूँ, और component अभी order का बाद में देखेंगे, यहाँ पे slash order, तो API में slash order में, हम add order नाम का कुछ रखते हैं, तो यह creation वाला pattern होगा rest API का, तो इसमें वही post method वाली से approach लगाई जाएगी, तो आप कोई भी पुराना code भी use कर सकते हो, जो हमने create करने के लिए कुछ किया था, तो I think cart वगरे में भी था, तो cart में जिसे हमारे पैस already API थी, जिसमें की हमने add to cart किया था, तो वैसे ही एक नया order बनाने का भी होगा, तो इसको आप add order या create order कुछ ऐसा लिख सकते हो, और यहाँ पे slash orders, जो इसकी API है वो होगी, यह post type का ही होगा, और यहाँ पे order की information आपको आगे से action से भेजनी पड़ेगी, तो यहाँ पे हम इसका नाम change कर लेते हैं, order और create order, और यहाँ पे भी create order, और यह order कहीं से हमको pass करना पड़ेगा इसका parameter, और create order async हमारा, async थंक का नाम हो जाएगा, यहाँ orders का पूरा एक array हम maintain करके रख सकते हैं, जिसमें की हम order push करते जाएंगे, जैसे जिसे बनेंगे, एक particular user के, तो यहाँ name मैं order कर देता हूँ, slice का create order, async, pending और fulfilled, इस तरह से हो गया, और state.value की जगे, state.orders में push कर सकते हो, आप जो भी पहला order यहाँ पर आएगा, तो यहाँ पर orders भी एक array होनी चाहिए, शुरू में initial state मैंने इसको blank करी दिया है, तो वो होगी already, और यहाँ पर इसका भी selector हम लिख देंगे, कि order select करने के लिए, तो यहाँ पर order component page है, उसको मैं change कर रहा हूँ, इसका नाम भी change कर देते हैं, तो यह order है, इसमें हम एक particular user के सारे orders दिखा सकते हैं, तो user के orders के लिए हम, या इसको my orders कहना भी ठीक है, तो उस तरह से आप इसको समझ सकते हो, तो अब यह पूरा process set है, create order करने का, और इसको हम call कर सकते हैं, उस place पे जहाँ पे अभी हमारा checkout page है, तो यह create order sync को, वहाँ पे लेके जाते हैं, जहां handle order हम अभी लिख रहे थे, और उस handle order में, यहाँ पे dispatch करना पड़ेगा, create order async, पर उससे पहले वो order object बनाना भी पड़ेगा, जो store करना चाहते हैं, तो हम constant order equal to, एक blank object में बना रहा हूँ, इसमें क्या-क्या चीज़ें add करनी चाहिए, एक तो items तो होने ही चाहिए, कि क्या-क्या items आपने cart में रखे थे, तो items उपर already शायद selected हैं, use selector से, तो वो आप इसमें pass कर सकते हो, ताकि cart के items, यह shortcut में भी आप लिख सकते हो, उसके अलावा, total amount आप अलग से भेज़ दो, total items भेज़ दो, ताकि यह recalculate ना करने पड़ें, वैसे तो आप items से वापस कर सकते हो, पर user pass कर दो, आप user की भी information इसमें add हो जाएगी, तो order में काफी सारी information हो सकती है, इसके अलावा जो अभी हमने payment methods वगरे की हैं, कि कौन सा payment method है, या हमने जो last में अभी selected address भी किया था, क्या selected shipping address था, इसके अलावा भी चीज़ें हो सकती है, order के status वगरे, आगे हम add करते जाएगे, पर इतना part मैंने create order async में भेज दिया है, अब order को आपको attach भी करना हुगा store से, जैसे की हर reducer को आप करते आयो, तो order reducer को हम यहाँ store में attach कर देते हैं, तो यहाँ पर मैं order नाम लिखता हूँ उसका, और order reducer इसकी value देता हूँ, तो अब पूरा एक बार test करके देखते हैं, login करता हूँ, card में already एक item है, address select किया, cash by default है card कर देता हूँ, order now पे click करता हूँ, अभी click जैसा कुछ लग नहीं रहा है, क्योंकि मैंने इस पर शाद कोई action navigation नहीं दिया, पर यहाँ पर आप देखो, तो orders में दो orders आ रहे हैं, वो शादन दो बार click कर दिया, तो दो बार हो गया, generally हम वहाँ से navigate away कर जाएंगे, एक order होती, तो यहाँ पर orders देखो, store तो हो रहे हैं, तो इसकी जगे, जब order now पे हम click करें, तो order place हो जाना चाहिए, और हम move होके, एक order success type के page पे आ जाने चाहिए, तो यहाँ पर मैं इसको, cursor pointer भी कर देता हूँ, ताकि इसके उपर वो hand icon जैसा आये, और लगे कि यह clickable है, अब यहाँ पर proper यह hand icon जैसा दिख रहा है, next, अब हमको यह कुछ task करने पड़ेंगे, एक order के खतम होते ही, सबसे पहले तो redirection होना चाहिए, एक order success पे जाना चाहिए, कि यह आपका order हो गया है, उस तरह से कुछ details, दूसरी चीज़ है कि आपका card clear हो जाना चाहिए, क्योंकि गलती से फिर आप कहीं वापस repurchase ना कर लो उस चीज़ को, तो वो भी एक चीज़ है, हम next जो करेंगे, और यह back end पे भी हमको ध्यान देना पड़ेगा, जब हम आगे back end बनाएंगे, और server पे हमको stock भी change करना होगा, मतलब जितने items purchase हो गए है, वो product की उतनी quantity आपके total stock से घट जाए, अगर आपके पास 100 iPhones थे e-commerce site पे, तो एक iPhone खरीदते ही 99 होने चाहिए, आपके पास stock में, तो यह सब भी proper e-commerce के लिए आपको करना पड़ेगा, तो मैं यहाँ वापस component में जाकि, 404 page का template कॉपी कर रहा हूँ, जो available है freely, तो 404 आप search कर लेना, यह हम put करेंगे, एक default page की तरह है, तो अगर कोई भी गलत URL हमारी site पे आजाता है, हो जाएगा, तो वो आपको यह page दिखाना है, उसके इसाब से आप थोड़ा बहुत इसको customize कर सकते हो, अपने logo वगरे और वो support कर सकते हो, और यह सीधे मैंने pages में बनाया है, इसमें कोई components वगरे भी required नहीं है, और यहाँ पे मैं link पुट कर रहा हूँ, ताकि user इस 404 से कहीं वापस जा सके, जैसे कि में भी homepage पे वापस जा सके, तो मैंने इसको link को slash कर दिया है, और contact support वगरे में आप पना email idea, इस तरह की extra information दे सकते हैं, ताकि user को पता लगे कि, अगर कोई page वो सोच रहा है कि वहाँ पे होना चाहिए, और नहीं आ रहा, तो वो inform कर सके, उस particular e-commerce के admin को, तो यहाँ पे हम 404 path create करेंगे, तो उसको मैं star दे रहा हूँ, star और end में दे रहा हूँ, मतलब कोई भी चीज़ से match हो जाएगा, यह तरह का wild card है, और इसको हमने last में लिखा है, वो भी important है, last में path check होगा, अगर कोई भी path उपर satisfied नहीं हुआ, तो star तो किसी भी path से match होई जाएगा, तो यानि वो कहेगा कि page आपका मिला नहीं, जैसे कोई random page, तो page not found और आप आपस से slash पे आ गए, पर login पे आए, क्योंकि तब तक user available नहीं था, तो इस तरह से page not found हमने बना दिया है, तो ये एक अच्छा option होता है, वनना user को कुछ अजीब सा error दिखाई देगा, या 404 एकदम plain आपके browser में दिखेगा, इसी को copy करते हुए, मैं एक दो और page बना रहा हूँ, एक है order success page, जो अभी हम discuss कर रहे थे, कि order success के बाद में वो page दिखाई देना चाहिए, और इसके अलावा, मैंने order success page इसका नाम लिख दिया है, और order success page यहाँ पर rename कर देते हैं इसको, तो order success fully placed, ऐसा मैं उपर paragraph में लिख दूँगा, तो यह उपर top पे यहाँ पे order successfully placed आएगा, बट मैं शायद यहाँ page not found में order का number दे सकता हूँ, कि यह particular order number place हो गया है, तो order.id ऐसा करके कुछ होगा, तो यह order आपको basically कहीं से लाना पड़ेगा, तो प्रॉप से आप उसको ला सकते हो, या parameter routing से ला सकते हो, यहाँ पे कुछ आप अपना default message put कर दें, कि you can check your order in my account slash my orders, यह page अभी हमने पूरा create नहीं किया है, बट हम वहीं पे उसको एक menu में अभी बनाएंगे, जहाँ पे अपने orders चेक कर सकता है, तो इस routing को भी मैं set कर देता हूँ, और इसका path होगा order success, और यहाँ पे आप order success page, क्योंकि यह भी directly page है, इसमें कोई component नहीं है, तो इसको एक बार check कर लेते हैं, कि यह page लोड हो रहा है properly, तो इसमें ID अभी read नहीं हो रहा, क्योंकि order नाम की कोई चीज आपने पास नहीं की है, तो यहाँ पे आप एक बार के लिए, कुछ dummy value डाल के भी इसको test करना चाहें, तो कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पे इसको avoid करने के लिए, जब ऐसा issue आए कि order नहीं है, तो हम एक short circuit भी create कर सकते हैं, यहाँ पे लिख सकते हैं कि if not of order, और उसके बाद में, हम इसको वापस से navigate कर दें, कोई एक default page पे, तो navigate का code हमने कई जगे पहले से लिखा हुआ है, उसको भी आप copy कर सकते हो, जैसे यहाँ पे हमने navigate का एक code लिखा था, उसको मैंने copy कर दिया, तो अगर order नहीं होगा, not of order true हो जाता है, तो उस case में, यह आपको वापस से redirect कर देगा, तो यह एक safety measure आप ले सकते हैं, तो order success पे आप जाओगे, यहाँ अगर order नहीं हुआ, यहाँ फिर इसके जगे question mark भी आप दे सकते हो, वो भी safe है, तो यहाँ पे वापस आपका आ गया है, पर order में कोई value होगी, तो वहाँ पे वो दिखाई देगा, तो वो हम करेंगे checkout page के बाद में, और checkout page के बाद, जैसे ही यह successful हो जाता है, एक status भी हम put कर देते हैं, status is pending, यह भी order में हर में save होगा, और यह status change कर सकता है admin, जब आपका product dispatch हो जाए, deliver हो जाए, या बहुत सारे status हो सकते हैं, आपकी company के हिसाब से, तो यहाँ पे एक status पूरे order का क्या चल रहा है, ताकि user track कर सके, कि order अभी किस status में है, या अभी dispatch हो गया है या नहीं, तो यहाँ हमने इसको dispatch किया हुआ था, पूरे order को, यहाँ पे हमको redirect करना है इसको, और order success पे इस line में लाना है, तो हमको यह check करना पड़ेगा कि, successfully order place तो हुआ है क्या, तो successfully place होने के बाद, हम एक state variable set कर देंगे, initial state, current order status, और current order status, या फिर आप कह सकते हो, current order completed, यह वो order का status नहीं है, यह बस यह कि order place हुआ या नहीं, तो current order place false है, और जब fulfilled हो जाएगा, तब यह हम true set कर देंगे, तो इस variable को check करने से, तो यहाँ पे इसको, आप last में true कर दोगा, तो इस variable को check करने से क्या होगा, आप बता सकते हो, कि order place हो गया है properly, तो इस step पे, जब यह variable आपके पास में true set हो जाए, तो आप redirection का काम शुरू कर सकते हो, तो मैं इसके लिए एक selector बना देता हूँ, इस particular चीज के लिए, तो select current order status, ऐसा नाम से, और इसमें आप यही current order place, यूज करोगे, और यहाँ पे order जो reducer का नाम है, वो put कर दोगे, तो यहाँ order ही नाम है, यह आप check कर ले न, इसके बाद set correct status को, यहाँ पे use करना है, top पे हम use कर लेते हैं, और constant order placed, नाम से मैं variable बनाता हूँ, use selector में, फिर यह अभी अमने जो selector बनाया था, status वाला, इसको pass कर देता हूँ, उपर वो auto import हो गया है, अब यहाँ पे इस variable को use करते हैं, कि अगर order placed है, तो true हो जाएगा, और आगे चला जाएगा, तो फिर वो navigate हो जाएगा, और navigate हो के वो कहा जाएगा, order success page पे वो चला जाएगा, तो यहाँ पे हम order success page भी लाएँगे, तो order success इस तरह से वो page अब आजाएगा, पर अभी भी वो order ID missing है, जो order ID आगे हमको चाहिए, तो order ID कहां से आएगा, तो हमको यहाँ पे यह भी चेक करना होगा, कि यह जो order placed है, कि वोल यह ना हो, इसकी information, इसकी ID वगरे भी हमारे पास आए, तो यह current order placed को थोड़ा सा और कर सकते हैं, क्योंकि future में हो सकता है, उसका कुछ नाम, किस date को वो है, ऐसी कोई और information भी हमको दिखानी हो, जो database में save होने के बाद आए, तो उस extra information के लिए, इसको false true करने से अच्छा है, कि मैं इसमें पूरा जो current order, अभी database में save हुआ है, वो ही वापस से आपको दे दूँ, तो इसको शुरू में null रखेंगे, और यहाँ पे हम इसको, जो यह action.payload, जो latest order है, वो ही इसमें मैं put कर दूँँगा, तो अब यह status नहीं है, एक तरह से पूरा order है, थोड़ा सा हम इसको code को change कर रहे है, तो अब current order अगर आ गया है, null नहीं है, तो हम यहाँ पे भी थोड़ा से change कर लेते हैं, उसे सब से imports भी change होंगे, और इसको मैं केवल current order बोल देता हूँ, तो अब current order आपके पास में होना चाहिए, ठीक है, तो यहाँ कुछ imports होगरे गलत होगे थे, वो सही कर दीजिए, फिर current order अगर है, तो navigate success पे, और आप current order की आपके पास ID भी है, तो मैं order success के आगे वो ID भेज सकता हूँ, router के parameters की तरह है, तो यह URL parameters हमने देखा था, थोड़े देर पहले भी हमने एक ID भेजी थी इसमें, तो यहाँ current order की ID हम भेज देंगे, लेगिन इसके हिसाब से आपको routing भी change करनी होगी, क्योंकि routing में अभी हमने कहीं पे भी यह नहीं दिया है, कि order success के आगे एक ID हम accept कर रहे हैं, यूज़ कर सकते हो, जो router आपको provide करता है, तो use params में आपको constant में यह params मिल जाएंगे, और params में ID के नाम से वो चीज़ आपको मिल जाएगी, तो अब यहाँ पे मैं ID equal to, या फिर इसको एक statement में भी आप लिख सकते थे वसे, यहाँ पे params.id सीधे आप पुट कर दो, अगर यह नहीं है, तो आप slash पे चले जाओगे, अगर यह है, तो यही एक तरह से आपके order की ID है, तो यह params ID आप नीचे order number में भी पुट कर सकते हो, तो आप मैं वापस से पूरा टेस्ट करता हूँ, लॉग इन करता हूँ, यह चेक आउट है, चेक आउट करने के बाद यहाँ पे सारी चीज़ सेलेक करते है, order number 6 यहाँ पे आगया है, successfully placed इस तरह से आगया है, go back to home, यह पे हमारा लिंक है, लेकिन cart अभी भी empty नहीं हुआ है, तो यह भी चीज़ होनी चाहिए, और cart को reset करने में दिक्कत यह होगी, कि आपको एक item नहीं हटाना है cart से, आपको सारे item हता देने हैं, उस particular user के cart से, तो यह जो delete item from cart वाला सा logic था, यही लगेगा, पर इक ही करके सारे items पे logic लगने वाला है, ठीक है, तो पहले वे तो मैं एक template इन में से ही copy कर लेता हूँ, और उसमें हम loop में एक तरह से delete item from part के चलेंगे, तो इसका नाम मैं रखता हूँ reset cart, और reset cart में आपको user id देना होगा, तो इस particular user के सारे items cart के आप delete कर दो, उसके बाद जो code आपको use करना है, उसमें तो आपको एक तरह से, पहले उस user के सारे items लाने हैं, और फिर delete करने हैं, तो इसमें एक तरह से get all the items वाली API यूज हो जाएगी, and then delete each वाली API, ये दोनों API हमने पहले से ही बना रखी हैं, अगर आपको ध्यान हो तो, यहाँ पे top पे हमने, डिलीट वाली तो आपको दिखी रही है, top पे fetch items by user ID भी बनाई हुई है, तो उन दोनों के mix से ये काम हो जाएगा, तो fetch item by user ID करते हैं, और उसमें यहाँ पे async आएगा यह, फिर यहाँ पे await पुट कर देते हैं, और फिर await में यहाँ पे constant में response में आजाएगा, आपके पास वो response में वो सारे items आजाएंगे, और उनको proper JSON में करना है, तो response.json इस तरह से आप कर सकते हो, तो यह पूरा format आप यूज करना होगा, JSON में वो अच्छली खुद ही convert कर चुका होगा उनको, क्योंकि हम already existing data ही use कर रहे हैं, तो पूरी API ही मैंने use कर लिया, और delete from cart उपर वाला function हम use कर रहे हैं, और इसमें एक एक करके item को pass कर रहे हैं, तो for loop मैंने चलाई है, और for loop में जितने भी items हमारे पास आए, उन में से एक एक की ID हम use करके delete item from, तो उपर वाले दोनों functions को reuse हमने ले लिया है, अब actually मैं इसको भी promise में बंद करना पड़ेगा, क्योंकि कहीं न कहीं इसको भी async thang call करेगा, और async thang को चाहिए कि कोई पूरा promise, promiseable call ही वो call करे, तो यहां पे मैं last में resolve में, जब यह दोनों चीज़ें खतम हो जाएंगी, तो resolve में भेज दूँगा कि successfully हमारा यह reset हो चुका है, तो मैं कुछ ऐसा लिख सकता हूं कि status is success, तो यह resolve तो एक बस तरीका है, जिससे आप पता लगा दो कि यह सारे promises उपर जितने भी awaits थे, वो खतम हो गए हैं और यह top level का promise खतम हो चुका है, अब मैं यहाप एक use effect hook लिखूंगा, और इस use effect hook से अपने आप यह reset card को call कर लेगा, तो reset card यहाप यहाप पे आपको dispatch करना पड़ेगा, तो I think इसमें हमको पहले dispatch भी लाना पड़ेगा, तो यह reset card का भी हमने पहले slice शायद नहीं बनाया है, तो वो एक part हम skip कर गए, तो पहले वो slice वाला part हम बना लेते हैं, जिससे reset का एक action बन जाए, तो async थंक वाला पूरा process, तो reset card async जिस तरह से हम बनाते हैं, और reset card और इसमें item ID की जगे user ID होना चाहिए, दोनों जगे user ID आप पास कर दो, सब कुछ बाकी सेम ही होगा, यहाँ पे इसका नाम reset card कर दो action का, और अब इसके cases हम build कर देंगे, और इसमें reset card async pending, और reset card async fulfilled, यह दोनों status हम put कर देंगे, बाकी I think यहाँ पे कुछ हमको special status नहीं लाना है, हमको बस यह पता होना चाहिए कि complete हो गया है, तो यह अपने आप उसके बाद चीज़ों को remove कर देगा, तो मैं use effect में dispatch कर रहा हूं इसको, जो order success page था वहीं से ही call कर रहा हूं मैं इसको, और यहाँ मैंने dispatch भी नहीं import किया, तो use dispatch से dispatch बना लेते हैं, उसमें reset card is in, तो यहाँ पर हमको बस एक user ID चाहिए, जिसका card खाली करना है, तो उसके लिए हमारे पास already user में वो info है, हम use selector use करेंगे, और उसमें select logged in user, जो आपके पास already exist करता है, वो use कर लेंगे, और इसमें मैं user.id ऐसे pass कर दूँगा, तो यहाँ पर user ID आजाएगी, यह reset card में चला जाएगा, यहाँ पर यह fetch हो जाएगे, सारे items आजाने चाहिए, response.data में, और इस तरह से यह पुरा work करना चाहिए, एक और चीज मैं यहाँ पर dispatch कर सकता हूँ, कि हम order को reset कर दें, जो तीसरा एक काम था, कि order को भी reset करना है, तो यह तो हम क्या कर रहे है, reset card, और यहाँ पर हम करेंगे, reset current order, क्योंकि वो current order में चीज थी न, कि क्या हम current order किया है, तो वो भी reset करना ज़रूरी है, ताकि clash now, नया order हम कुछ कर सके, तो यहाँ पर इस case में, आप simple एक reducer use कर सकते हो, अभी extra reducer की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि order, जो current order है, वो तो क्यों यहाँ पर है, कहीं database में तो है नहीं, तो reset order नाम से, मैं पहली बार, एक normal reducer use कर रहा हूं, without any async थंक, तो इसमें reset order में, बस state.current order equal to, आपको null करना है, और यह यहाँ actions, हम पहली बार यहाँ पर export करके, use लेने वाले हैं, इनके नाम slices के, आप change कर सकते हो, वैसे default होता है, तो हर जगे काम कर जाता है, कई बार मैंने change किये भी नहीं है, पुराने code में, counter slice वगरे में, बट हर जगे proper reading के लिए, आप यहाँ पर जैसे order slice, या इस तरह से नाम कर लो, तो reset order, यहाँ exported, एक action बन गया होगा, इसको directly आप call कर सकते हो, जिससे की current order null हो जाएगा, तो यह भी proper होना चाहिए, और यहाँ पर user ID को, मैं dependency में put कर दूँगा, यह user को भी आप dependency में डाल सकते हो, तो finally, यह पुराने orders मैं हटा देता हूँ, टेस्टिंग के लिए थोड़ा clear हो जाए, क्योंकि आप काफी order में हमने change कर दिया है, और यहाँ पे हम एक नया order कर रहे हैं, already existing चीज़ से, तो order number 1 आ गया है, पहली ID थी, अब आप जा सकते हो, यहाँ चेक कर सकते हो, कि नया order बना है क्या, यहाँ order में orders के अंदर, order 0 आपको दिख रहा है, current order आपको clean दिख रहा है, card में items भी आपको clean दिख रहे हैं, तो हमारा पूरा काम हो गया है, और यहाँ पर order और उसकी सारी information भी आपके पास में store हो गई है, तो card में जो बाकी items दिखाई दे रहे हैं, यह एक तरह से इस user के नहीं है, यह सब अब जैसे यहाँ पर user 1 दिखाई दे रहा है, और यहाँ पर user 2 है, user 2 है, तो हमको यह चेक करना होगा कि card से क्या API लेवल पर भी वो चीज़ें डिलीट हो गई है, तो यहाँ शायद कुछ mistake है, card में यहाँ पर slash undefined आया है, तो यह चीज़ें डिलीट नहीं हुई, तो card में यहाँ पर undefined क्यों आया, वो हमको चेक करना पड़ेगा, तो जैसे डिलीट वाला जो कमांड था, उसमें एक-एक करके card slash, तो जो item IDs थी आपकी वो सही नहीं आई है, और उस वज़े से वो item में डिलीट नहीं हुआ है, इस user का, तो यहाँ पर हमने for off loop लिखना था, उसकी जगे in loop लिख दिया था, तो यह एक silly mistake है, इसकी वज़े से यह error आया, तो अब वापस से आप try करके देखो, I think अभी भी card में information दिख रही होगी, कि card डिलीट नहीं हुआ था, API level पर डिलीट नहीं हुआ था, तो यह card में अभी भी वो order item दिख रहा है, अब इसको check out कर लेते हैं, वापस से place कर देते हैं एक order, तो अब यह आप पहले check कर लो, कितने orders हैं, यहाँ पर एक order है, अब यह order number two आ गया यहाँ पर, और यहाँ पर वापस से clean हो गई हैं चीज़ें, items हो गएरें, सब कुछ खतम हो गए हैं, back home जाते हो, तो cart एकदम empty अब दिखाई दे रहा है, और यहाँ data.json में भी आप देखोगे, तो यह order तो नया place हुआ ही है, जैसे आप यहाँ एक की जगे दो order दिख रहे हैं, और उपर cart में आप देखोगे, तो user two के orders तो हैं, cart में items तो हैं, बट user one के चले गए, अब user two को भी देख लेते हैं, कि उसको भी हम clean कर पाते हैं, तो user two I think demo है, तो इसमें भी दो item है, इनको भी हम check out कर लेते हैं, और अभी missing information होगी कुछ, इसमें कोई address ही नहीं है, तो मैं कुछ dummy address अभी add कर देता हूँ, तो यहाँ पर मैंने कुछ city, state, zip, सारा जो भी required information है, एक address तो होना ही चाहिए, shipping के लिए, तो वो मैंने add किया, उसको मैं select कर लेता हूँ, card payment कर देता हूँ, order कर देता हूँ, और फिर हम वापस back home, यहाँ पर card clear हो चुका है, तो यहाँ पर देखोगे, तो card बिलकुल empty है, और order में तीसरा order आ चुका है, तो यह अब हमारा पूरा process सेट हो गया, card और order से related, तो next हमको यह sign out profile, यह सारे page बनाने होंगे, यह सब user से related है, तो अब यहाँ बात आती है, एक नए feature बनाने की, तो your profile, यह सब यहाँ menu में लिखे हुए, इनको मैं थोड़ा ठीक कर लेता हूँ, कि इस तरह से हमको लिखना है, तो your profile is basically, जहाँ user, तो slash profile पे मैं यह link कर दूँगा, और एक जगे हमने का था, कि orders भी आप अपने देख पाओगे, तो वो भी एक menu item में मैं बना देता हूँ, इन सब के लिए एक feature बनाता हूँ, मैं user नाम से, तो अभी तक मैं user की जित्ती चीज़ थी, auth से कर रहा था, लेकिन auth से के लिए login साइन अप होने चाहिए, ना कि user का सारा data, तो यह user नाम से एक नया feature बनाना ज़ादा helpful होगा, ताकि हम उसको अलग रख सके तो, इसमें user की और information जैसे उसकी order, उसकी profile यह सब आएगी, तो इन component के नाम मैं rename कर देता हूँ, user.js कर दिया, user.js कर दिया, user.js API मैं इसको कर दूँगा, तो user के login sign up वाली चीज auth में है, बाकि जितनी भी API calls होंगी, वो हम यहाँ पे user section में रखेंगे, they are independent of authorization, तो यहाँ, actually मैं एक update user हमने पहले भी API बनाई थी, वो भी यहाँ पे होनी चाहिए थी, तो मैं एक सबसे पहले बना रहा हूँ, fetch logged in user, और यह user ID से logged in user की पूरी information लेके आएगा, तो यह क्यों जरूर यह API है, यह sign up हुआ और ID क्या है maximum, पट यह fetch logged in user, user API slash user ID से, उस user की सारी information गेट कर लेगा, जैसे addresses, orders, यह सब जो भी उसमें stored होगा, तो इसलिए मैं एक अलग variable यहाँ पे बना रहा हूँ, तो हम इनको differentiate करेंगे, बाद में धिर दे, तो fetch logged in user नाम से, पहला async थंक हम बना रहे हैं, और यह user की बस information को get कर रहा है, ठीक है, तो fetch logged in user हमने किया, और इसको मैं किसी user info नाम से, एक state variable में store कर देता हूँ, तो already user logged in user नाम से, एक पहले भी variable किसी state में है, auth में जैसे हमने देखा था, पर यहाँ user info उसी का ही एक बड़ा रूप है, आप कह सकते हो, यहाँ पर user की सारी information, आपको जब fetch करनी हो, तो this information can be different, from logged in user, और उससे जादा हो सकती है, मतलब इसमें user के stored, सारे addresses, orders, यह सब भी आ सकते हैं, तो यह मैं इसको differentiate कर रहा हूँ, तो थोड़ा सा confusion हो सकता है, कि user की info तो already हमारे पास select logged in user में है, पर उसको मैं दीरे दीरे reduce करके, कि वो authentication के लिए यूज लूँगा, और बाकी सारी information मैं, इस user info से लेने वाला हूँ, तो यह यहाँ पर users वाला component है, user component, तो as a user component तो मैं इसको नहीं use करने वाला, user में दो main चीजे हैं, एक तो मैं एक components folder बना देता हूँ, उसके अंदर move कर देता हूँ इन component को, क्योंकि मैं एक से जादा component बनाने वाला हूँ इस feature में, और एक होगा user profile, और एक होगा user orders, तो user orders, पहले बना लेते हैं, तो यहाँ पर मैं user orders लिखता हूँ, और user के orders आप fetch कर सकते हूँ, using order API, तो यह पुराने लिखे हुए है, select count वगर इनको आप भटा सकते हूँ, यहाँ पर भी select count imported है, तो यहाँ पर हमको किसी तरह से, जैसे यहाँ मैं fetch logged in user किया है, उसकी जगे fetch logged in user के orders भी कर सकते हैं, क्योंकि अभी, मालो आप को, वो यूज करना है, मैं अभी इसी API को modify कर देता हूँ, तो इसमें orders API पे जाके, उस particular user के सारे orders आपको लाने हैं, तो orders में देखो, कैसे stored हैं चीज़ें, तो यहाँ पे user की ID कहाँ पे है, यहाँ पे user और उसके अंदर, नीचे, email है, password है, पर user की, पूरी information है, नहीं कि केवल उसकी ID, लेकिन user की ID भी उसके अंदर ऐसे कह सकते हो, तो यहाँ पे question mark से हम query कर लेंगे, की user की जो dot ID है, और इसमें ऐसा feature होता है, JSON server में कि आप अंदर भी जा सकते हैं, तो user dot ID equal to user ID जो हम pass कर रहें, तो उससे जितने भी orders हैं उस user के, वो सारे आपके पास आजाएंगे, तो मैं अभी इसी API को modify कर रहा हूँ, तो यह अब fetch logged in user, orders हो जाएगी, और यह इनका नाम चेंज हुआ है, तो यह दोनों आ जाएंगे, और user info को अठा के यहाँ पे user orders, और उसमें action dot payload, तो अब जो भी login करेगा user, उसके सारे orders, फैच होके आ जाएंगे, तो यहाँ पे यह reducer भी हम add कर देते हैं, तो user reducer from, जहाँ पे भी यह आपने बनाया है, features, user, user, slice, तो यहाँ पे आपको user reducer मिल जाएगा, और user नाम के object में, user reducer इस तरह से आप map कर दोगे, तो यह reducer भी आपने attach कर दिया, तो अब इसको call कब करना है, कब आपको चाहिए कि सारे orders fetch हो जाएं, तो यह चीज़ भी actually login होते ही हो जानी चाहिए, क्योंकि जैसे user login होता है, या तो तब हो जाए, या फिर user orders वाले को जब check करता है, तो optimize करना है, तो user orders वाले page पे जब जाए, तब वो fetch कर ले, वो सारी चीज़ को हो सकता है, आपको upfront सारे order देखनी ना हो, user का भी वहाँ आई नहीं, तो अब मैं यहाँ पे dispatch कर दूँगा, logged in user, इसको चाहिए user की ID, तो वो हमारे पास already logged in user में है, तो यहाँ पे user.id मैं pass कर देता हूँ, तो अब जैसे user orders page को आप देखोगे, तो यह dispatch हो जाएगा, यह यहाँ पे ID है, यह पास होगी, यह इस API को call कर लेगा, और वो API JSON server की वज़े से, कि वो उस user के orders ले आईगी, फाइनली वो orders में को दिखाने हैं, तो मैं constant orders में उनको use करता हूँ, तो use selector लिखूँँगा, और हमने शायद एक selector बनाया, अभी तक नहीं बनाया, तो मैं export constant और इस user के सारे orders को select करने का कुछ एक बनाते हैं, तो जैसे किसी और selector को मैं template copy कर लेता हूँ, और यहाँ पे हम select orders इतना लिख लेते हैं, यह select user orders, clear की इसी user के हैं, तो इसमें state.user.orders, ठीक है, तो user के अंदर user orders नाम से यह है, जैसे हमने रखा है, तो अब इसको selector को मैं put कर देता हूँ, तो यहाँ पे orders में हमारे पास उस user के सारे orders आ जाने चाहिए, अब उनको display करना है, ठीक है, तो display करने के लिए किस तरह का template आप यूज ले सकते हैं, तो orders की खास बात है कि orders में main चाहिए तो items ही है, तो उनको display करने के लिए मैं वो cart वाला layout फिर से use करने की सोच रहा हूँ, तो इसको मैं पहले short circuit से check कर लेता हूँ, पहले orders.map में में मेरे पास order आ जाएंगे, और जो भी order होगा, उसका में को ID यहाँ पे मिल जाना चाहिए, तो पहले एक बार यह template चेक कर लेते हैं कि पूरा हमारा flow काम कर रहा है क्या, order मारे पास आ रहे हैं क्या, उसके बाद मैं template यहाँ पे fixing करूँगा, तो nav bar में यह page का link बना देते हैं, my orders और यहाँ पे link में हम लिख देते हैं, slash orders, तो इससे यह आ जाएगा, और routing में भी आप इसको add कर दो, क्योंकि routing में शायद अभी orders page है यह नहीं, तो यहाँ पे orders page आ जाएगा, और that will be equal to, अभी वो component के बराबर ही है, बाद में आप चाहें, तो इसका एक page भी बना सकते हैं, तो user orders जो की है, वो एक component ही है, तो अभी मैं इसको के बड़ टेस्ट करने के लिए, यूज कर रहा हूँ, तो अब login किया, इसके बाद में मैं गया, यहाँ पे my orders पे, तो यहाँ पर आपको दिखो 3 दिख रहा है, तो एक कोने में एक छोटा सा दिखाई दे रहा है, तो क्योंकि काफी एकदम margin end पे है वो, और हमने कोई style भी नहीं दिया, एक बार आप इसको H1 में करके देख लो, चाहें, और मैं कुछ class list देता हूँ, class name actually, तो order की ID आ गई है, मतलब order भी II होगा, तो यह information आ रही है, दूसरे user के लिए login करके देखते हैं, क्योंकि उसके शायद जादा orders थे, तो test Gmail को करते हैं, यह my orders में 1 और 2, यह इसके 2 orders आपके पास आ रहे हैं, तो मतलब orders का data तो आ गया, अब मैं cart वाले page पे जंप कर गया हूँ, और यहां cart वाले page से, मैं इसका पूरा template जितना भी relevant में लिए होता है, वो मैं copy कर रहा हूँ, बाद में हम इसको थोड़ा modify कर लेंगे, और यहां पे मैं उसको paste कर देता हूँ, तो एक तरह से cart का पूरा, जो scenario वो loop में चलेगा, मतलब हर order एक cart जैसा सा दिखाई देगा, तो मैं एक div लिखता हूँ, उसके अंदर वो cart वाला template पेस्ट कर देता हूँ, थोड़े से naming हम change करेंगे, तो items क्या होंगे, वो आप order dot items होंगे, हर order के अंदर के items, तो हर order एक तरह का एक cart बना रहा होगा, तो इसमें इसको हम लिख सकते हैं, items in this particular order, quantity यहाँ पे अब आप change नहीं कर सकते, क्योंकि quantity यह तो एक order हो चुगा है, तो बस आपको quantity डिस्पले करवानी है, तो item dot quantity को क्योंद इसके आगे लिखतीजी, यह select वगरे आप अप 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 सकते हो, ऐसे ही remove का button वगरे हटा सकते हो, अब आप remove तो क्योंकि कर नहीं पाओगे, तो क्यों order को display करना है, और सब total वगरे में, order में ही total amount था, हमने इसको separately store किया था, आप देख भी सकते हो, क्या क्या नाम है, total amount है, total items है, address भी है, user का shipping address वगरे, तो ऐसे ही यहाँ पे, order.total items में items आ जाएंगे, और even आप shipping address भी दिखा सकते हो, link to checkout वगरे, यह सब हमको नहीं चाहिए, तो यह हम पूरे दो divisions, और पुराने links हटा सकते हैं, तो that's it, I think यह एक basic layout बन गया, find आ रहा है, एक वापस से refresh भी कर सकते हैं, क्योंकि काफी चीज़ा हमने change की हैं, तो अब यह properly आ रहा है, तो यहाँ पे items in order, दोनों same से दिख रहे हैं, क्योंकि एक order में मैंने almost दो, order बिल्कुल similar की थे, पर यह actually में दो different orders हैं, order number one और order number two, तो इसको differentiate करने के लिए, आप order की ID पुट कर दो, तो items in order की जगे, यहाँ पे हम order का number पुट कर देते हैं, order is order.id, तो वाप पुट कर दो, तो यह एक order number one है, एक order number two है, अभी दोनों में similar सी चीज़े हैं, तो उस तरह से यह दिखाई दे रहा है, अभी इसमें और information भी दी जा सकते हैं, कि उस order को जब किया गया था, तो कौन सा shipping address यूज किया गया था, तो shipping address भी हमारे पास है, क्यूंकि हमने उस वक्त user की भी पूरी information, तब capture कर ली थी, उस वक्त, तो यहाँ h3 मैं एक put कर रहा हूँ, ताकि मैं order का एक status भी दिखा सकूँ user को, इस वक्त की order dispatch हो गया या कुछ ऐसा, तो order.status भी हमारे पास एक variable में already stored है, तो यहाँ पर order का status pending और यह सब दिख रहा है, अभी तो वैसे भी हम change नहीं कर सकते हैं, वो बाद में admin panel से ही इसको change किया जाएगा, पर आप order की कोई भी चीज यहाँ पर, जो my orders page एक तरसे user का बन रहा है, उसमें add करते जा सकते हैं, तो selected address, यह वो part है, जहाँ पर आपने shipping address यूज किया था, तो selected address की use कर सकते हो आप, तो मैं पहले आपको कर रहा था कि user की information capture की थी, user की information में तो actually सारे address होंगे, वैसे होने नीची हैं, बाद में हम उसको optimize कर देंगे, लेकिन selected address वो point है, जहाँ पर shipping address stored किया था हमने, तो यह पूरा मैं copy कर रहा हूँ, पुराने एक template से, और इसको मैं यहाँ पर paste कर देता हूँ, यह हमने जब check out वाले section में एक list बनाई थी, जिसमें address दिखाया था, वो exactly मैंने copy कर लिया, इसको आप ध्यान से paste कर सकते हो, मैं एकदम last में इसको paste कर रहा हूँ, जहाँ पे एक भी order दिखाई जाता है, और इसके कुछ variables हम change कर लेंगे, तो यहाँ check box हो गए रहे तो आप needed नहीं है, address में name, street, pin code, यह सब तो बिल्कुल similar रहने वाले हैं, बस फरक यह है, selected address आप इसका नाम कर दें, और selected address भी I think direct नहीं है, वो order के अंदर है, तो order.selected address.name हो जाएगा, ऐसे ही उसके अंदर यह street हो जाएगी, देख सकते हो, यहाँ पर address भी आ रहा है, कि उसको कौन सा select किया गया था, address, payment mode वगेरे, सब कुछ आप दिखा सकते हो, अभी मैं कुछ limited ही रखूंगा यहाँ पर, और यह shipping, tax वगेरे अगर था, तो यहाँ दिखा सकते हो, अरना यहाँ पर मैं इसको address लिख रहा हूँ, तो this is the shipping address, the shipping address यहाँ पर आपने दिखा दिया, आप दोनों order आपके दिख रहे हैं, थोड़ा सा layout, एकदम end to end आपको दिखाई दे रहा है, तो अब इसकी formatting थोड़ी सी हम ठीक करते हैं, और मैं अब यह page बना दूँगा, अभी तक मैं आपको सीरे component ही दिखा रहा था, तो मैं user order page बना दूँगा, जिसमें कि हम neobar वगएरे भी add कर सकते हैं, और कुछ extra headings वगएरे, तो user orders page, अल्रेड़ी ऐसे कुछ samples हैं, वो हम copy कर सकते हैं, product details का एक page है, उसको आप कर लीजे, और वैसा ही ये भी बनेगा, पूरा जिसमें neobar वगएरे और वो सब चीज़ें होंगी, तो मैं उसी से ही एकदम, पूरे parts copy कर लेता हूं, यहाँ पे paste कर देता हूं, यह product details की जगे है, order, user order, component आएगा, तो वो आप ध्यान रुखना, user order page, user order component, और यहाँ पे यह user order को, import भी किया है, बाकी सब आप हटा दें, तो यह पूरा ना, template यहाँ से आप हटा सकते हो, और, क्योंद user order page, यह default हम export कर देंगे, तो routing में भी जाके change कर दो, अब page को वहाँ पे पूट कर सकते हो, तो user order page, यहाँ पूट कर दोगे, तो अब properly formatted आना चाहिए, तो यहाँ navigation बार आ गया, side में spacing अगरा हो गई, आप चाहें तो यहाँ पे my orders, ऐसे करके, heading भी पूट कर सकते हो, ताकि user को पता रहे, वो किस section पे है अभी, तो h1 में मैं लिख देता हूँ, my orders, और class name में मैं, कुछ margins देता हूँ, text, to excel देता हूँ, इस तरह से काम करता हूँ, तो यहाँ पे my orders अगरा आ गया, इसको आप और भी अच्छे से format कर सकते हो, अपने हिसाब से, तो my orders चल रहा है, इसके अलावा एक profile का page भी, हमने अभी बनाया था, तो अब उस profile page को देखते हैं, तो इसको भी हमें my profile ही बोलता हूँ, similar sound करने के लिए, तो यहाँ पे my profile बन गया, इसके link पे, आपको user का नाम, उसका कुछ changeable, वो सब आएगा, template एक बार paste कर रहा हूँ, क्योंकि मैं इससे कुछ starting points लूँगा, बाकी तो इसको हम delete कर देंगे, इससे मैं क्योंकि, especially address वाला part, काफी same सा use कर सकता हूँ, तो यहाँ पे order ID नहीं है, यहाँ पे हम इसको name लिख रहे हैं, दूसरे column को हम email लिख रहे हैं, email क्योंकि हर user का hack, जब वो login करता है, यह एक list है, यह मैं को नहीं चाहिए, उसके बाद subtotals वगएरे, यह सब भी I don't think हमको चाहिए, then मैं को सीधे addresses चाहिए, और shipping address नहीं चाहिए, इतरह से खूब सारे addresses हो सकते हैं, जो उसने store की हैं, तो यहाँ पर एक तरह का map आएगा, तो जितने भी user के addresses हैं, your addresses नाम लिख देता हूँ इस section का, और वो उस पर चलेंगे, तो कहां से आएगी यह information, तो कहीं ना कहीं, अब user की सारी information हमको लेके आनी पड़ेगी, तो मैंने एक बार वो बनाया था, फिर मैंने delete करके उसको orders कर दिया, तो अब fetched logged in user का info हमको लाना पड़ेगा, तो वो API यूज करते हैं, तो यहाँ पर auth में नहीं बनाएंगे, तो मैं अभी user equal to use selector, और इसमें select logged in user वाला भी use कर सकता हूँ, अभी एक बार के लिए, क्योंकि उसमें भी शायद addresses वगर है, अभी हमने temporarily store किये हुए हैं, future में हम नहीं करेंगे, पर एक बार इसको चलाने के लिए, मैं उससे चला के आपको दिखा देता हूँ, तो user का name तो वैसे अभी तक हमने put नहीं किया है, पर मैं ऐसे डाल देता हूँ, कि यहाँ पर user का name exist कर सकता है in future, अगर वो exist नहीं करता है, तो आप guest user या anonymous या new user, कुछ ऐसे एक default name वाँ पर show कर सकते हूँ, email address में user का email आप दिखा सकते हो यहाँ पर, इसके अलावा your addresses में user के अंदर addresses भी हैं, तो हमने वो addresses पुष्च किये थे थोड़ी दे पहले, उन्हीं पर हम map लगा देंगे, और एक address यूज करेंगे, और वो address को इस template में आप as it is यूज कर सकते हो, तो अभी जो ordered or selected address वाला पार्ट है, उसको हटा के अभी जो एक particular address, इसमें आ रहा है, वो यूज कर सकते हो, तो यहाँ address लिखो, हर जगे इसको replace करके, यहाँ पर सीधे address पुट कर सकते हैं, तो अब यह hopefully सही चलना चाहिए, अगर logged in user में सारी information आ गई है तो, तो एक बार page not found आ रहा है, क्योंकि मैंने शाइद routing में add नहीं किया है profile को, तो यहाँ पर जाता हूँ मैं, और जैसे orders को add किया था, वैसे ही profile को भी add कर देंगे, तो user profile, इसका भी वैसे हमको बाद में page बनाना चाहिए, तो अभी मैं इसका नाम यहाँ बदल देता हूँ, तभी वो import auto हो नहीं रहा, अब यूजर profile आ गया है, और यहाँ पर भी user profile हमने लिख दिया है, तो अब आप देख रहे हो, name आ रहा है, email आ रहा है, और जितने मैंने addresses store कर रखे थे, वो सारे आ रहे हैं, इनको हम बाद में editable और इस तरह से भी बनाएंगे, तो मैं page भी बना देता हूँ, इसके साथ के साथ, जैसे हमने orders के लिए बनाया था, तो user profile page, एकदम उसी की copy होगा, user orders page की, तो उसको आप copy कर लिजे, और इसमें बस इसका नाम change करना है, और इसके imports थोड़े बदलने हैं, तो यहां user orders की जगे, user profile आएगा, तो यहां पर user profile page कर देता हूँ, मैं routing में भी, तो user profile page यहां पर आगया, तो इस तरह से यह भी नयवार और इसके तरह से पूरा आगया है, यहां पर जाके आप heading भी change कर सकते हो, यहां पर आप my profile लिख दो, तो यह my profile दिखाई देगा, तो name अभी editable नहीं है, और वो सब हम कर सकते हैं आगे, अभी, लेकिन addresses मैं पूरा अभी editable और add करने का option मैं यहां पर बनाता हूँ, ताकि user जरूरी नहीं है कि checkout के time पर हमेशा address add करे, वो अपनी profile पर जाके भी add कर सकता है, तो मैंने यहां एक section और create कर दिया है, copy करके, और phone और last वाले section मैं edit और remove के buttons बनाना चाहूँगा, links, तो ऐसे कुछ buttons शायद कहीं पर थे, तो मैं cart में जा रहा हूँ, और यहां पर remove का पहले एक button बना हुआ था, तो as it is उसको मैं copy कर लेता हूँ, और ऐसा ही मैं एक edit का button बनाऊंगा, तो इसको मैं handle edit कर देता हूँ, इसको handle remove, यह functions अभी हम बनाएंगे, तो actually edit उपर रखते हैं, remove नीचे रखते हैं, उसे साबसे labels भी change कर लेते हैं, यह remove होगा, और उपर वाला यह edit होगा, तो format कर लेते हैं code को, तो handle edit और handle remove अभी हमको बनाने पड़ेंगे, तो यहाँ पर कुछ मिसिंग है, item.id कोई पुरानी चीज थी, यहाँ पर address.id होगी दोनों जगह पर, क्योंकि आप किस particular address को edit डिलीट करना जाते हो, यहाँ पर आ गया, तो यहाँ पर यह clickable दो links आ जाएंगे, और उस हिसाब से हम उस particular address को edit कर सकते हैं, पर edit के लिए आपको वापस एक form बनाना पड़ेगा, जिस form में यह सारे fields हो, name, email, phone, city, यह सारे हो, तो वैसा form आपको याद आ रहा होगा, कि already हम बना चुके हैं एक बार, और वो है checkout में, checkout वाला जो form था, जिसमें address की पूरी सारी चीज़े हैं, वो हम reuse कर सकते हैं, तो एक और चीज़ है, यहाँ मैंने auth API में पहले एक update user बनाया था, और मैंने आपसे कहा था, यहाँ पे के फिल auth की चीज़े होने चीज़े, तो मैं इसको एक बार cut करता हूँ, और इसको अब मैं paste कर रहा हूँ, यहाँ पे, और यह है user API वाला section, तो इससे यह आसानी होगी, कि अब address वगरे, इस update user को directly use कर पाएंगे, अब पुराना जो reference रहे गया update user का, वहाँ पे आप जाके थोड़ा सा update कर सकते हो, कि अब हम auth API से नहीं, update user से कर रहे हैं, क्योंकि पहले हमने एक update user वहाँ चेक आउट के time भी किया था, तो वो auth API से नहीं करना चाहिए था, अब क्योंकि उस वक वो नहीं थी, तो अब मैंने user API बना लिया, तो हर जिगे आप एक बार reference चेक कर लीजेगा, कि कहां पे वो API का impact पढ़ रहा है, तो वो मैंने बदल दी है, अब वापस आते हैं, अब इस update user से हम अपना address वगरे, edit और update करवा सकते हैं, तो यहां पे एक index भी मैं पास कर देता हूं, इंडेक्स से फाइदा होगा कि उस particular index से ही काम चाल जाएगा, ID की भी ज़रूत नहीं है हमको, क्योंकि addresses में actually मैं ID थी भी नहीं, addresses हमने सीधे as a JSON object सेव की हैं, ना कि उनको top level database object बनाया है, जिसमें ID होती है, तो इंडेक्स के हिसाब से हम splice कर सकते हैं, remove कर सकते हैं किसी चीज़ को, तो यहां पे मैं handler में event object और index दोनों पास कर देता हूं, और update user से हम एक slice बना लेते हैं, क्योंकि इसका slice नहीं होगा इसमें, पुराने वाले में slice अभी भी इसका होगा, यह भी एक problem है कि हमने वहाँ slice भी copy करने थे, वह अभी तक copy नहीं किया, ओथ में वह slice हो सकते हैं, तो मैं update user नाम से, update user async नाम से slice बना रहा हूं, और उसमें जो हमारा default format रहता है, वैसे हम इसको copy कर रहे हैं, अब मैं यहां पे दो case बिल्ड कर रहा हूं, तो इससे पहले मैं एक fetch logged in user भी ले आता हूं, जो हमने एक बार बनाया था फिर हटा दिया था, जिसमें user की सारी info हम catch कर सकते हैं, जो एक particular user है, जिससे हमको उसके addresses अगरे extra मिल सकते हैं, अभी तो हम logged in user में सब कुछ store कर रहे थे, बट feature में हम वैसा नहीं करने वाले, तो user info या user info नाम से मैंने उसको बनाया था, शुरू में null info हम रखते हैं, और this will have more info, तो logged in user को के वल हम id वगरे के check के लिए use करेंगे, बाकी सब जगे के लिए हम user info को check करने वाले हैं, तो यह user info भी यहां पे इसके लिए भी fetch logged in user async हम बना लेते हैं, और यहां पे async लिखना है, और fetch logged in user यहां पे यह function भी API वाल कॉल कर लो, यहां पे action का name भी तो सब कुछ हमने change कर दिया है, अब यहां पे इसके action cases भी जोड़ देते हैं, fetch logged in user async, pending, और यहां पे क्या करना है कि user info में आप information जो भी उस particular user के आती है वो add कर दोगे, तो अब मैं export एक selector बना लेता हूं जिससे कि हम select कर सके user की info, तो user info जब पूरे user की detail चाहिए और select logged in user वाला जब केवल उसकी ID चाहिए, तो यह अभी differentiate है इसके बाद में, तो यह fetch logged in user भी हम शुरू में कर सकते हैं, जैसे ही app open होती है, login होती है तो हमारे पास login की ID तो आही जाती है, तो उस ID को use करते हुए हम पूरी उसकी information गेट कर सकते हैं, तो यह user.id में हम जैसे user के items कार्ट के कर रहे थे, वैसे ही उसकी पूरी detail भी हम fetch करके ला सकते हैं, तो अभी यहां पे यह information हमारे पास में होगी, तो user की info आ चुकी होगी, उसमें user के addresses हो भी सकते हैं, तो उसको हमको specially कुछ add करने की ज़रूत नहीं है, तो यहां पे मैंने user profile में अब बदल के user info कर दिया है, जो मैंने शुरू में आपको कहा था कि logged in user info मैं कर रहा हूँ, तो वो मैंने वहां पे change कर दिया और orders में भी मैंने उसको change कर दिया है, तो वहां पे सारी info हमको मिल जाएगी, और भी हम देख लेते हैं select logged in user कहां का हमने पहले यूज किया था और कहां पे उससे कुछ extra information हमको चाहिए, तो जैसे यहां पे हमने यूज किया था यहां पे हम info कर देते हैं, और जिस जिज जगे पे possible है हम info कर देंगे, जैसे checkout वाला area था तो यहां पे addresses चाहिए थे तो वहां पे मैंने कर दिया, अभी यह error आ रहा है कि add cases में same हो गया है, तो अभी मैंने slice बनाया था उसमें शायद नाम वगएर हमने चींज नहीं किया होगा, या फिर I think यह वो जो auth वाला missing slice है, उसके बारे में बात कर रहा है, वहां पे भी क्योंकि update नहीं है, फेश logged in user orders और इसके बीच में clash हो गया, तो अब इसको login करके देखते हैं, सारे products आ रहे हैं, एक product add करके देखते हैं add to cart में, दो बार यह order add हो रहा है, यह भी एक mistake है जो हम बात में correct करेंगे, अभी इसको add कर दिया, यहां पे आपके पास addresses हैं, यह address भी proper आ रहे हैं, तो मैं check कर रहा हूं कि वह user info से भी check out सही से चल रहा है या नहीं, my orders में यह सारी information भी यहां पे proper दिखाई दे रहे हैं, जो हमने change किया है latest उससे information तो पुरानी सही से आ रही है, अब हम next यह edit और remove वाले changes करके देखेंगे, तो हम update user पे वापस आते हैं, काफी हमने change कर लिया in between the code, तो finally हम handle, remove और इन सब के code पे वापस आते हैं, हमारे पास सारी required चीज़े हैं, तो यह update user async हम use करेंगे remove के लिए भी, क्योंकि remove में भी actually हमको बस address हटा के user को update ही करना है, तो उसके लिए पहले user की सारी information की एक copy बना लेते हैं, तो constant new user में मैं एक object फिर dot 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 user से उसकी सारी proper पुरानी information पुट कर रहा हूँ, addresses को मैं अलग से ले रहा हूँ, क्योंकि addresses एक level अंदर nested हैं, तो उसको array की तरह है और user dot addresses इस तरह से spread कर लूँगा, तो यह चीज क्यों की है हमने shallow copy हो जाती है और उसको deep level तक लाने के लिए एक और बार हमको spread करना पड़ा, अब new user dot splice में use करूँगा, new user address splice में use करूँगा, और splice में जो index हमने उपर use की है और one, one मतलब एक element delete होगा, finally अब मैं update user async उस action में यह data pass कर देता हूँ, और क्या data pass करना होगा हमको new user pass करना है यहां पे, और यहां पे मैं dispatch कर दूँगा इस पूरे action को, तो अब यह proper हमारा काम करना चाहिए और address को हटा के user को update कर देगा, तो उससे पहले एक बार check कर लेते हैं कि यहां पे अगर मैं इसको click करता हूँ, तो यह हट जाएगा उससे पहले data JSON एक बार देख लेते हैं, जैसे user में आप जेख होगे तो पहले user में जैसे दो addresses हैं, दूसरे user में एक address है, तो इस user का क्या होता है तो remove करके देखते हैं, अब यहां जाके देखोगे तो इसमें एक ही address बचा है, तो यह properly database से भी आपके हटा रहा है उस तरह से काम कर रहा है, अब next में क्या कर रहा हूँ, मैं checkout में आ गया हूँ, checkout से में यह इसका form copy कर रहा हूँ, checkout में आपको याद होगा हमने एक address का बहुत बड़ा सा form मनाया था, नए address add करने का, वही exactly मैं copy कर रहा हूँ, और उसको मैं paste करना चाहता हूँ, इस जहां पर user का address हम पूरा list out कर रहे हैं, क्योंकि यहां पर भी हम add और edit करना चाहेंगे इस जितना भी address आ रहा है, तो edit के लिए ही यह form मैं सबसे पहले use करूंगा, तो इसको कहां put किया जाए, तो मैं map में या तो इसको उपर put कर सकता हूँ, या इसको नीचे, I think उपर put करना जादा convenient लग रहा है इस वक्त, क्योंकि top पे वह दिखाई देगा, तो मैं div में इसको पूरे को map के अंदर रख देता हूँ, तकि मैं बाकी code भी paste कर सकूँ यह top पे, और यह form मैं ने paste कर दिया है, इसमें कुछ errors हो सकती हैं, क्योंकि हमने इसको दूसरे page के हिसाब से बनाया था, पहली चीज़ तो dependencies ले लेते हैं, जिसे react hook form वाला जो plugin था, उससे related कुछ dependencies थी, तो मैं as it is यहां paste कर देता हूँ, तो use form को आपको वापस से import करना होगा, react hook form से, और उसके अलावा I think कोई खास changes नहीं होंगे, कि यह form हमने अपने हिसाब से ही address add करने के लिए use किया था, तो इसमें सारे fields वो available ही हैं, जो हमको user का address add करने काम आते हैं, तो उस सारे यहां पे होंगे, उसी को ही हम edit के लिए भी use करेंगे, एडिट में एक चीज एक्स्ट्रा होगी कि जब आप किसी edit पे क्लिक करोगे, तो आपके पास already existing name यह सब info आनी चाहिए, तो उसको आप value से कर सकते हो, controlled form का जो basic funda है कि आप value में address.name इस तरह से pass कर दो, जो भी address उस वक्त है क्योंकि हम इसको एक loop के अंदर, एक map के अंदर कर रहे हैं तो वहाँ उपर जो common variable नाम है address, iterator का, तो उसके base पे मैं इस अब करता जा रहा हूँ, और जैसे अब street पे आ गए तो value address.street, इस तरह से मैं control form बना रहा हूँ, तो value में अगर पहले से ही कुछ होता है, तो आपको पता ही है कि html में वह चीज दिखाई देती है, तो ऐसे address.city और फिर state पे आ जाते हैं, तो यहाँ पे address.state इस तरह से भी control form बनाके हम try कर सकते हैं, कि यह चीज चलेगी क्या, और फिर pin code, और यहाँ पे तो reset और add address का है, तो यहाँ पे add address की जरुदी है, यहाँ मैं edit address कह सकता हूँ इस form को, क्योंकि अभी editing के ही काम में मैं लेने वाला हूँ, तो top पे आ जाते हैं, handle submit का पुराना code लिखा हुआ था, इस form में, यहाँ पे handle submit नहीं होगा, शायद थोड़ा सा हम इसको change कर सकते हैं, यह जो update user async है यह तो काफी proper लग रहा है, जैसे पहले भी अभी हमने यह चीज copy की थी तो ऐसा ही था, तो लेकिन इसको अभी हम एक बार के लिए handle user कर देते हैं, उपर जो हमने बनाए हैं handlers, तो handle edit का भी जैसे handle remove हमने बनाया था, ऐसे handle edit का भी हमने बना रखा है उपर एक, I think उसका नाम handle edit ही है, तो यहाँ पे यह code paste कर देते हैं, जो update user async और उस तरह से है, और फिर handle edit को हम directly वहाँ पे यूज ले लेंगे, तो यहाँ पे तो यह सब सही है, बट यह data missing है, data is I think the new address, तो यहाँ पे तो add address का फंड़ा था, थोड़ा सा वह change होगा code, तो अभी के लिए मैं वह code भी हटा देता हूं, और बस क्यों यहाँ लिख देता हूं कि handle edit call होगा, और उसके अंदर क्या चीज dispatch होगी वह हम बाद में देखते हैं, तो handle submit से data है, यह data pass होगया, यह data क्या है जो form में आपने अभी भी changes किया है, उसके हिसाब से जो भी data change हुआ है, मतलब new address का सारे data, तो अभी handle edit में मैं pass कर देता हूं argument, उसमें address update नाम से मैंने जो नया address का data वह पास किया है, similar code remove वाला मैंने पेस्ट कर दिया है, क्या changes होगे यहां पे index भी pass करना होगा था, कि किस index पे update करना है address होगी पता लगेगा, तो मैं index second argument पास कर देता हूं, अब splice में क्या changes होगे, इंडेक्स one और उसके आगे मैं लिख रहा हूं address update, मतलब वहां से एक element हट जाए और उसी element की update वहां पे आ जाए, तो update इसी तरह से easily किया जा सकता है, अब यहां पे आके आप इसको देख रहे हो तो यह form already filled आ रहा है values के साथ में, बट कौन सी values वह click होने पे आनी चाहिए, तो अभी तक हमने यह edit selection नहीं किया, कि किसी पे हम edit करें तो वही address edit में दिखाए दे, तो यहां reset वाला button भी नहीं चाहिए वह मैं हटा देता हूं, और अब edit address पे हमको कुछ put करना पड़ेगा ताकि वह particular, अभी तो यह first को ही इसने select कर लिया है, तो कई सारे होंगे तो बहुत सारे forms दिखाए देंगे, पर हमको किवल वही form दिखाना है जिस particular पे हमने edit पे click किया है, तो यहां पे मैं edit, handle edit की जगे, handle edit form कर रहा हूं इसका नाम, क्योंकि actually मैं edit बटन से edit नहीं होगा, इससे किवल edit वाला form खुलेगा, तो handle edit form नाम से एक नया function बनाएंगे और उसका काम यह होगा कि वह एक state variable को change करेगा, जो state variable बताएगा कि कौन सा address change करना है, ठीक है जैसे number one address या index बता सकता है वो, तो इसका नाम मैं यहां पे लिख रहा हूं, एक state variable ही बना लेते हैं, तो इसका नाम मैं selected edit index रख रहा हूं और set selected edit index इसका setter हो जाएगा, तो इस तरह से यह एक state variable बन गए है, तो use state यूज कर रहा हूं और यह variable simply एक index भी हो सकती है, तो initially मैं minus one रख रहा हूं तो वो बता देगा कौन सी index वाली चीज़ को अभी इस form में दिखाना है, बाकी बार form एक तरह से disabled रहेगा, तो यहाँ पे जो form है, इसको आप इस आधार पे देखोगे कि कौन सा index अभी है, तो यहाँ पे जिसे form के around में statement लिख रहा हूं और यहाँ पे मैं लिख रहा हूं कि अगर selected edit index अभी की index के बराबर है, क्योंकि map में एक index तो maintained है, तो तो आप form दिखाओ, वरना आप null दिखाओ, तो बाकी cases में आपको form नहीं दिखेगा, तो handle edit form अभी बनाया नहीं है, हमने, यहाँ पे actually यह सीधे set selected edit index ही लिख सकते हो, क्योंकि इतना ही काम करना था, तो नया function बनाने की ज़रूद नहीं है, तो अब I think यह properly काम कर जाएगा, और last में जब action पूरा हो जाए तो इसको edit index को वापस minus 1 कर दो, ताकि सब कुछ वापस से hide हो जाए, तो अब edit कर रहा हूँ, तो यह information इसमें दिखाई दे रही है, और इस तरह से काम कर रही है, set value अब मैं use करूंगा, set value से हम इनकी initial value set कर सकते हैं, तो वैसे तो मैंने control form बनाया था, जिससे की हमको सारी values इसमें दिखाई दे रही हैं, लेकिन यह approach ठीक से काम नहीं कर रही है, कि इसमें additive proper काम नहीं कर रहे हैं, क्योंकि यह react के हिसाब से हमको, इसको set करना पड़ेगा, तो set value यूज़ करके, आप इनकी नई values को put कर सकते हो, वो इसी तरीका है, तो यह values वाला जो मैंने put किया था, I think यह unnecessary है, और यह थोड़ा सा long path है कि control form बना के हम वो सारा करें, तो अब edit करता हूँ, तो अब यह blank आएगा, क्योंकि शुरू में value तो नहीं आएगी, लेकिन value को set करने के लिए, already set value नाम का एक बहुत अच्छा function अवेलेबल है, इसी plugin के साथ में, तो set value में आपको कौन सी value set करनी है, आपको set करनी है, सारे input box की values, जो कि आपके पास already है, जो नया address update आए, उसमें वो सारी values आपके पास में होंगी, तो यह set select index की जगे मैं वापस है, क्योंकि आप में को actually दो काम करने होंगे, तो एक और बार मैं function बनाने का ही tie करता हूँ, handle edit form लिख रहा हूँ और index लिख रहा हूँ, और अब यह बनाई लेता हूँ यह function, तो यह दो काम करेगा, basically उस form को दिखाएगा और उसकी values को भी set करने में आपको help करेगा, तो handle edit form बनाता हूँ मैं function और उसमें index पास कर देता हूँ, तो index से क्या क्या करना है, आपको सबसे पहले इसमें set selected index बनानी, तो set selected index में मैं index पास कर दूँगा, और उसके बाद में हम इससे वो values भी set करना चाहते हैं user के addresses की, तो उसके लिए जैसे मैंने बताया था कि set value already उस library से एक function आ रहा है, जिसमें पहला argument आप दोगे name, जो की register के अंदर जिस नाम से आपने register किये value, और user.address जो उपर user variable है, उससे address की particular index आप निकाल सकते हो, और फिर name, तो उसे साब से, उसी address का जो name है, वो इसमें अपने आप field में set हो जाएगा, तो यहाँ पर इसको थोड़ा सा छोटा कर देते हैं, ताकि हमको बार-बार user.address index नहीं लिखना पड़े, तो address.name लिख सकते हैं, तो एक बार इसको test कर सकते हुआ, यहाँ पर इसका थोड़ा sample code भी दिया हुआ है, जिससे कि मैं देखना चाहरा हूँ कि यह किस तरह से काम करेगा set value, तो I think यह जो मैंने लिखा है वो correct लग रहा है, ऐसे ही email में हम लिख सकते हैं email, और एक बार test कर लेते हैं इतने part को, तो मैं edit पर click करता हूँ, तो अभी जिससे error आ रही है, और इसमें कोई zeroth index कुछ आ गया, तो I think यहाँ पर index वगरे सब सही है, एक बार और आप reload करके देख सकते हूँ, अच्छा यहाँ पर addresses करना था, मैंने address लिख दिया था, अब आप एक बार reload और करके देखो, तो edit में यह दोनों values तो आ रही है, तो यहाँ पर यह चीज़ चल गई है, कि set values से proper values वापस से set होके आ रही है, edit address में, तो edit address को ही copy करके, मैं एक और button मना रहा हूँ, जिसका नाम है cancel, और cancel से होगा कि अगर आप कोई चीज़ को edit नहीं करना चाहते हो, और वापस से बंद करना चाहते हो, इस चीज़ को तो कर सकते हो, तो इसमें सीदे-सीदे आप यह भी लिख सकते हो, कि set selected, जो edit index है, वापस से minus 1 पर set हो जाए, तो एक तरह से आपका form बंद हो जाएगा, तो यहाँ पर वो button देखना चाहिए, तो आप जैसे cancel दिख रहा है, इसका थोड़ा सा, शायद मैंने background जो है, वो गायब कर दिया था, उस जैसे अजीब दिख रहा है, तो यहाँ पर मैं इसका text grey कर देता हूं और background इसका थोड़ा सा change कर देते हैं, बैक्ग्राउंड भी ग्रे कर देते हैं तो यहां पर यह cancel इस तरह से दिखाई दे रहा है तो इसको करते हैं तो यहां पर वो चीज गायब हो जाएगी तो अब मैं cancel करता हूँ तो फॉर्म एक तरह से बंद हो जाएगा तो इस तरह से आप इन चीजों को reset कर सकते हो अभी हमको वापस edit पर जाना है और कुछ बाकी बचीवी set values में कर लेता हूँ तो email कर सकते हैं आप city कर सकते हैं state कर सकते हैं pin code आप कर सकते हो और इसके लावा I think phone number था वो हम कर सकते हैं तो I think सारे field cover हो गए एक बार इसमें check कर लो name, email, phone, street शायद हमने नहीं किया है तो street भी आप कर सकते हैं इस तरह से सारे field आ गए हैं अब आप जाके वापस edit पर click कर होगे तो सारे field इसमें आ चुके हैं और इनको आप edit भी कर पा रहे हो तो control form वाले में मैं edit नहीं कर पा रहा था इनको अब यहाँ पर यह change भी हो गया है और आप देखो यहाँ पर value change भी हो गया है तो यह भी आपका पूरा proper काम कर रहा है तो इस तरह से आप edit भी कर सकते हो किसी particular address को अपनी profile में और आगे से order करोगे तो इस सारी चीज़ें आपकी proper चलेंगी finally मैं add form भी बना रहा हूँ तो edit वाला button मैंने copy कर लिया है और एक add address का भी बना देते हैं तो add address के लिए भी almost ऐसा ही form चाहिए होगा मतलब इसी आपकी profile में ही top पे मैं एक add address वाला form बना रहा हूँ तो यहाँ पे add new address आप इसको लिख सकते हो color को differentiate कर ले के लिए मैं green background का बना देता हूँ इसको तो थोड़ा अलग सा दिखेगा वो button तो यहाँ पे add new address इस तरह का form आपके पास में आ जाएगा इसमें आप चाहें तो यह edit वाला form है इसी को भी reuse कर सकते हैं तो यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा margin दे रहा हूँ उपर इंचे से काफी pass दिखाईते रहा तो यहाँ पे हम show add address form इस तरह से इसके भी state variable मैं declare कर रहा हूँ ताकि वो वाला form दिखाना है या नहीं उस तरह से हम decide कर सकते हैं तो इसमें भी आप उसकी value शुरू में false रखें लेकिन उसके बाद में जब वो दिखाना हो तो हम उसको true कर सकते हैं तो कौन सा form होगा बिल्कुल इसी तरह का form होगा आप इस पूरे system को copy कर लीजे और इसको add address new form की तरह कीजे तो same form भी reuse करके देख सकते हैं अभी मैं quickly इसको ठीक रखने के लिए अलग से duplicate करके इसकी copy बना रहा हूँ तो यहां पर I think बस add form करना है यहां इसका जो submit है उसमें handle edit की जगे handle add कोई function ना देंगे data same रहेगा I think index की इसमें जरुत नहीं होगी पर reset की जरुत होगी और यहां पर show selected address form equal to true बस उतना ही check करना है उस हिसाब से form दिखा देना है तो मैं यहां पर इसका handler function ना आता हूँ और constant इसका नाम था handle add जो हमने यहां नीचे add किया है और उसमें data pass करना है एक और चीज़ी है कि इसको show hide करना है तो उसके लिए on click पे मैं वो setter function change कर दूँँगा तो set show add address form equal to true और set selected edit index equal to minus 1 वो भी ताकि कोई edit वाला खुला हुआ है तो वो भी वहां पे बंद हो जाए कोई गलती से आप edit किले करो और उसके बाद add करो तो उसमें वो form पिछले वाला भी बंद हो जाए तो यह प्रॉपर वो open हो जाएगा उसके बाद handle edit वाला code मैं copy करके लाता हूँ यहां पे address मान लेते हैं और उसको यहां पे paste करते हैं तो यहां के case में थोड़ा सा फरक होगा इतना पार तो same होगा splice की ज़रूत नहीं है एक तरह से आप user में अब push करोगे नया element तो push को मैं उपर ही इस तरह से address की तरह लिख देता हूँ ताकि last में यह address add हो और dispatch होगा सेम तरह का update user async और फिर show form को इतरह से hide कर दो जब नया address add हो चुका है तो इसको test करके देखते हैं add में खुल तो रहा है इसमें मैं कुछ नया data add करता हूँ तो jack morris ऐसे करके jack at gmail.com और कुछ भी उसकी additional info add कर देता हूँ तो यह सारी info मैंने add कर दी add पे click करते हैं यह form भी बंद हो गया नई information भी add हो गई है edit करके देखो तो इसमें यह चीज edit table में भी properly खुल रही है फोन नमबर थोड़ा सा update कर देता हूँ edit address run करता हूँ form proper बंद हो गया यहाँ पे update भी हो गया है और वापस से cart पे मैं जाता हूँ यह सारी चीजें add to cart करता हूँ यहाँ पे फिर check out करता हूँ यहाँ भी मेरे को यह सारे addresses दिखाई दे रहे हैं जो भी मैंने अभी recently add किया है तो हमारा addresses वाला पूरा system proper अब काम कर रहा है अब final step आप check out process में payment add वाला कर दे सकते हैं पर उसके लिए काफी कुछ server side चीजें चाहे होंगी तो हम जो payment का section है user profile में भी बाद में add करेंगे और यहाँ पे भी बाद में add करेंगे तो इसलिए उस part का to do अभी मैं यहाँ पे छोड़ देता हूँ next हम जाते हैं इसको एक बार और check करते है sign out का part मैं अभी तक नहीं बनाया तो sign out का part उस menu से related है और auth APIs में भी आपको sign out का बनाना पड़ेगा जिसमें की logged in user की एक तरह से information गायब हो जाए front end से भी और back end से भी तो back end तो अभी हमारे पास कुछ है नहीं डमी back end के अलावा तो front end से उसको कर सकते हैं तो मैं यहाँ पे एक API बना रहा हूं sign out की कहा हूं मैं auth API.js में और user ID मैं उसमें expect करता हूं कि कम से कम sign out में उतनी information तो चाहिए होगी कौन सा user ID पास करना है और फिर यहाँ पे हम server पे दिखेंगे कि यह particular user का जो भी session है अगर server पे तो वो log out हो जाए या कोई भी information हो जाए पर यहाँ पे अब भी front end में मैं बस माल लेता हूं कि यह हो जाएगा और finally resolve data success ऐसा कुछ format में मैं अभी भेज देता हूं मतलब resolve कर रहा हूं promise को एक तरसे तो यह button को press करते ही एक action जाएगा और हमारे पास चीज़े sign out हो जाएगी तो यहाँ पे मैं sign out लिखता हूँ मैं उसका एक async action बना रहा हूँ जैसे अभी तक हम बनाते आ रहे हैं और उनके cases भी मैं यहाँ पे add करूँगा तो दो case मैं इसके add कर देता हूँ तो sign out async pending और sign out async fulfilled तो fulfilled में क्या होगा कि logged in user जो है वो null हो जाएगा इतना part important है तो logged in null हो गया तो आपको पता ही कि सब कुछ उसी पे dependent है उसे साब से फिर आप वापस login पेज पे आ जाओगा उस तरह से तो यहाँ पे sign out लिखा हुआ है user navigation में तो user navigation में अभी इसको अगर click करते हैं तो हम सीधे slash login पे चले जाते हैं तो एक तरह से उससे कुछ नहीं होता केवल page change होता है यह तो यहाँ पे मैं slash log out लिख रहा हूँ link में और आप मैं क्या करूँगा कि एक नया component बनाऊंगा जिसका नाम होगा logout.js यह component एक तरह से logout करने में help करेगा तो यह कोई एक UI component की तरह ज्यादा act नहीं करेगा यहाँ functional component हम जिस तरह से बना रहे हैं वो हम लिख सकते हैं तो इसका नाम मैं logout देता हूँ इस component में main काम होगा उस API को call करना जो की user का session हटा रही है तो अभी हमने जिससे उसके लिए कुछ actions वगरे बनाये थे तो उस API और उस action को हम directly call कर सकते हैं use effect में तो use effect import हो गया अपने अप और sign out async नाम से मैंने वो async थंक बनाया था और sign out async यहां हम import कर लेते हैं इसको फिर dispatch करना पड़ेगा तो dispatch को use dispatch से कर लेंगे तो use dispatch भी import हो गया है और sign out async में I think अभी कोई dependency required थी या नहीं I think user id में भी required हो बाद में देखते हैं और इसको dispatch करना है तो यहां पे इसको हम dispatch कर देंगे तो इस तरह से इस page का तो काम हो जाएगा और यहां पे एक चीज हमको ध्यान देनी है कि यहां पे हमको navigate इसको वापस करना हो को login page पे क्योंकि log out होते ही वापस कहां आ जाएगा वो login page पे तो इस चीज को मैंने यहां पे paste कर दिया अब problem यह है कि यह delayed हो सकता है मतलब use effect कब चलता है render होने के बाद तो पहले ही आप navigate हो जाओगे किसी भी location पे तो फिर वो log out वाला action API तो call होगा ही नहीं वो वैसी बात होगी कि सीधे slash login पे चले गए तो हमको किसी तरह से वो delay करना होगा navigation वाला part तो delay कैसे कर सकते हो आप कह सकते हो कि जब तक कि वो information हमारे पास API से आई नहीं है जो कि reset करने की API है तो तब तक हम wait करेंगे तो यहां पे मैं user equal to use selector और उसमें वो selected logged in user वाला info यहां पे पूरा रख लेता हूँ अब आपको पत आपसे मैं condition लिख देता हूँ कि अगर user है and then तो navigate पे वो जाए I think इससे उल्टा होना चाहिए क्योंकि user नहीं है तो फिर navigation पे हमको जाना चाहिए तो उस तरह से आपको condition form करनी पड़ेगी तो यहां पे user and then तो यहां पे not of user क्योंकि user जब null हो तो हमको आगे बढ़ना और login पे जाना है तो यहां पे आप एक not sign लगा दोगे तो I think that is fine यह code काम कर जाएगा इसमें API call होगा use effect के अंदर और चीजने change होगी और जब चीजने change होके user null हो जाएगा तो फिर हमारा rendering हमारा redirection होगा slash login पे तो यहां यह काम कर जाएगा तो logout का part मैंने जोड़ा नहीं था यहां पे router में आप इसको जोड़ दो और logout component यहां पे पुट कर दो तो उपर auto import हो गया होगा अभी जैसे logged in user में कुछ info दिखाई दे रही है तो अब मैं वापस से sign out इसको करता हूँ तो sign out के बाद logged in user में null आ रहा था तो finally हम forgot password का एक page बनाते हैं forgot password का अभी तक हमने page बनाया नहीं था यह auth से related है तो auth के components में हम एक new file बना लेते हैं forgot password.js forgot password में generally आपको एक email ही देना होता है जिसपे की आपको कुछ link आएगा तो login वाला जो form है जो login वाला component है मैं पूरा वो paste कर रहा हूँ और उसमें हम कुछ चीज़ें हटा देंगे जिससे की उसके selectors, errors यह सब हटा देते हैं कुछ dependencies मैं हटा रहा हूँ, इसका navigate मैं हटा रहा हूँ, login into account की जगें मैं लिख रहा हूँ, enter your email to reset password उसके बाद में इस form में भी आपको email password यह सब नहीं चाहिए, केवल email चाहिए नीचे instruction में login की जगे send email इस तरह से लिख देता हूँ नीचे जो not a member का link है यह नीचे मेभी आप login पर वापस जाना चाहते हो, तो उसका link आप provide कर सकते हो, कि already you want to login तो send me back to login, इस तरह का मैं messaging create करता हूँ, slash login पर redirect रेकर देगा, dispatch की भी अभी यह need नहीं है, बाद में हम देखेंगे, कैसे काम करेगा, क्योंकि back end में email जब हम set कर देंगे, तभी इसकी functionality को बनाने का कोई मतलब है, तो मैं front end पर अभी इसकी functionality को नहीं, टेस्ट करने वाला, कोई sense भी नहीं बनता है उसका, और यहां console log data लिखके बस email हम capture करके दिखा देंगे, इसका एक route भी set कर देते हैं, ताकि इस तक आप चाह सकें, तो मैं यहां पर एक page बना देता हूँ, इसके लिए proper, और वो forgot password page नाम से होगा, तो login page की ही copy है, तो बस उ change कर देते हैं, forgot password page, और वो ही export default होगा, और इसमें forgot password जो component आपने बनाया था, वो आप import कर लीजे, तो इसका नाम ने, मैंने change नहीं किया था, यहां कर देता हूँ change, तभी वो import में आएगा, और forgot password, तो enter करूंगा, तो उपर इसकी dependencies import हो जाएगी, अब forgot password page बन चुका है, तो इसको आप routing में add कर सकते हो, तो यहां पे forgot password और forgot password इस तरह से forgot password page आप put कर दोगे, तो यह forgot password login और sign up दोनों में है, तो मैंने search करके देखा, तो दोनों जगे पे यह है, तो दोनों जगे पे आप similar code पूट कर सकते हो, तो code क्या है, पहले तो इसको link चेंज करना है, और फिर link म आप to slash forgot password कर दोगे, जो page उस पे आपको पहुचा देगा, तो यह चीज अभी मैंने यहां पे तो चेक कर ली, तो यह यहां पे काम कर रही है, और आपको form भी दिख रहा, इसमें कोई email डालो, तो यह email भी यहां पे आ रहा है आपके अपास, दूसरा, यही link आप दूसरी ज काफी कुछ dependent है, और finally मैंने यहां पे कुछ clean up कियें, क्योंकि counter slice था हर जगे पे नाम कई चीजों का तो उनको मैंने odd slice किया है, और ऐसे थोड़े से changes कियें, जो committed code में आपको मिल जाएंगे, mostly refactoring से related है, कोई भी logic मैंने नहीं बदला है, थोड़े सी code की formatting वगरे आपको यह Finally, अब हम feature एक नया बनाएंगे, वो है admin panel का feature, तो admin panel एक अलग से react project भी हो सकता है, पर इस project में मैं simply admin panel को एक नए feature की तरह एड कर रहा हूँ, तो आपके पास option है, अगर आप ज़्यादा secure करना चाहते हो, अलग application बना चाहते हो, तो अलग react भी application बना सकते हो, थोड़ा सा code reuse ह हो जाएगा, वापस से copy करना पड़ेगा, अभी मैं यहाँ पे जो create user वाला code है, यह पूरा देख रहा हूँ, और इसमें मैं एक role add कर रहा हूँ, तो role में मैं एड किया user, क्योंकि अभी कई बार क्या होगा, कि role admin भी हो सकता है, बाद में हम देखेंगे कि यह role हम directly यहाँ प बाद में देखेंगे कि इस role की हिसाब से हम चेक कर पाएंगे कि कुछ चीजें access कर पाएं केवल admin, तो यहाँ पे मैं protected जो root एक हमने बनाया था, तो protected component की help से, वैसे ही मैं protected admin component बना रहा हूँ, protected admin यह भी देखेगा कि आप logged in हो या नहीं, जैसे कि पहले वाला component देख रहा थ अगर user, पहली बात तो है कि user नहीं हुआ तो login पे आपको आपस बेज़ देगा, दूसरी चीज है कि user हुआ, लेकिन user का role क्या है, अगर user का role आपका not equal to admin है, मतलब basically वो एक normal user है, तो उस case में भी वो आपको login पे तो नहीं बेज़ेगा, क्योंकि अब आप login हो चुके हो, तो आपको slash पे भेज़ेगा, जो आपका home page है basically, otherwise वो आपको next चीजों तक भेज़ पाएगा, तो वो चीजों generally admin से related होगी, तो मैं एक feature मना रहा हूँ, और हमेशा की तरह copy कर लेंगे, वो admin नाम का एक feature होगा, तो इसमें हम कुछ ऐसे components बनाएंगे, admin की API बनाएंगे, वो सब तो मैं इसमें से ये API और ये सब, अभी मैंने API डिलीट कर दिया, क्योंकि जातर I think admin की API हम पुरानी चीजों से ही copy कर लेंगे, यहाँ पर product details और product list को copy कर दिया है, मैंने components में, क्योंकि हम admin में भी product की list वगएरे दिखाएंगे, ताकि admin देख सके कि product में कुछ edit वगएरे करन या नहीं, तो उसके हिसाब से मैं imports को थोड़ा change कर रहा हूं, product detail page मैंने यहाँ पर open कर रखा है, या उसके कह सकते हो कि admin product detail page मैंने यहाँ पर open कर रखा है, तो अब इसको हम rename भी कर देंगे, तो मैं पहले file को rename करता हूं, तो एक तो है admin product list, तो यहाँ पर भी admin product list और यहाँ मैंने उपर imports थोड़े से change किये थे, तो आप ध्यान रखना क्योंकि आपने पुराना code copy किया है, product का, तो वो यहाँ पर उसके थोड़े से dependency, slice वगरे वाले change जाएंगे, तो हम अभी भी original product slice और API को ही use लेने वाले हैं, बस component हमने अलग जगे feature में रखती हैं, तो admin product details और admin product list यह दो component हो गए है, code बिलकुल अभी तो वैसा ही है, जैसा product original feature में था, तो I think सारे changes हमने कर लिये, और इसके इसाब से हम इनके pages भी बनाएंगे, तो जैसे उन चीजों के pages बने वे थे, exactly आप even वही page copy कर सकते हो, थोड़ा सा नाम वगरे ही change करना है, तो जैसे product detail page था, तो अब होगा admin product detail page, तो यहाँ पर अगर आपको confusion हो रहा हो कि हम वापस है क्यों copy कर रहे हैं, ताकि हम इन दोनों चीजों को एकदम अलग रख सकें, आप जो original product वाले हैं, उसमें edit button को show hide करके यह काम निकाल सकते थे, लेकिन थोड़ा सा safety नहीं रहती, कई बार कुछ गड़बड़ी होने के वज़े से user को भी admin के functions देख सकते हैं, तो इस वज़े से मैं जो existing product की list है या detail है उसकी copy बना रहा हूँ, ताकि admin अपने हिसाब से उन pages को use कर सके, लेकिन उसमें additional functionality होनी चाहिए कि चीजों को edit करने की, यह पूरी चीज आप चाहें तो एक अलग react project में बना सकते हैं, क्योंकि हो सकता है, आप admin panel को तो live करना ही नहीं चाहें, हो सकता है आप उसको हमेशा local host पे रखना चाहें और वहां से अपने products वगरे add करके और यह सब करना चाहें, तो इस project के लिए मैं अभी admin panel को भी बना रहा हूँ, तो हर चीज मैंने copy कर लिए है, यहाँ पर admin home नाम रख दी है, मैंने उसका, routing अब मैं इसकी लिख रहा हूँ तो उस तरह से, और यह product detail वाला भी copy हम कर लेंगे, तो इसको भी protected admin और यहाँ पर product detail कीजिए, admin product detail हो जाएगा, तो slash admin इससे पहले आप put कर दो और top पे भी यहाँ पर path में मैंने slash लिख दिया था तो वो उससे normal से clash होगा तो slash admin आप put कर दो, तो slash admin के pages अलग होंगे, उनमें protected admin से वो covered हैं, तो वो role check करके ही आपको लाओ करेगा, तो role किसी का भी role admin होई नहीं सकता जब तक की backend से वो दिया ना जाए, तो अभी तो हमारे पास roles नहीं थे पुराने इन सभी user में, तो मैं जाके सीधे data में वो change कर रहा हूँ, ताकि हमारा जो JSON server है, उससे आने वाले data में roles होँ, तो मैं यहाँ पे role add कर देता हूँ, और इसमें भी एक role add कर देता हूँ, तो इस तरह से दोनों अभी अलग-अलग user हैं, पर वो admin नहीं है, तो access नहीं कर पाएंगे उसकी functionality को, यहाँ पे मैं user की profile में role नाम से भी आपको दिखा रहा हूँ, ताकि आप check कर सको कि user admin है या नहीं, यह just display purpose के लिए है, इसको आप hide भी कर सकते हो, क्योंकि एक normal user के लिए अपना role देखना को important नहीं है, वो एक normal user है, उसको यह जानने की ज़रुद नहीं है कि कोई admin है या नहीं, वैसे भी यह मैं user.role equal to admin ऐसा put कर देता हूँ, condition and and में यह put करता हूँ, तो इस तरह से यह किवल उसी को दिखाए देगा जो admin है, यह section, बाकि किसी को देखा रहा sign up करने के बाद, अब profile में यहाँ पर admin दिख रहा है, अभी इसका role नहीं है, तो role यहाँ पर user ही आ रहा है, क्योंकि by default woman रखा था, पर मैं इसको admin कर देता हूँ, और यहाँ पर हम चेक करेंगे, अभी उस शायद चेंज नहीं हुआ, sign out, फिर वापस से login करते हैं, तो अब information अपडेट होगी, तो role admin यहाँ पर आ रहा है, तो आपको, आपके पास एक admin user है, जो आपने testing के लिए अभी बना लिया, तो अभी normal user टेस्ट करो, तो इस तरह से आता है, और slash admin पर जाओ, तो नहीं जा पाता, क्योंकि वो उसका role allowed ही नहीं, slash admin पर जाने के लिए, और वैसे तो allowed ही नहीं है, route provider के बाहर, मैं try कर रहा था link बनाने का, यहाँ पर आप link नहीं बना सकते, आपको route provider के अंदर ही, उसके अंदर जो load होते pages, तो मैंने एक जिसे home page में, एक link बना दिया, admin का, just to test, तो यह permanent link नहीं है, nav bar के नीचे, just हमने, nav bar और product list के नीचे, just एक छोटा सा component बनाया है, तो एक बार login कर लेते हैं, तो last में छोटा सा link काने में आ रहा है, इस पे click करोगे, तो admin page पे आ जाओगे, तो यह admin page है, और इसमें product, अभी admin page है या नहीं, वो कैसे पता लगा सकते हो, क्योंकि almost same ही है दोनों page, लेकिन उपर URL चेंज हुआ है, उससे आप देख स तो यहाँ पे इसको रखने की ज़रुत नहीं है, मैं इसको menu में रखूँगा, तो अभी तो normal user था, अब admin में login करते हैं, तो admin में, इसको proper test करने के लिए, अब मैं menu में चीजों को port कर देता हूँ, तो menu जो top पे है, वहाँ पे admin को अलग links दिखाई दे, और normal user को navbar में, basically, त तो एक तो है कि user की navigation में, यहाँ पे मैं admin add कर सकता हूँ, जो user के navigation है, की profile, order, sign out, उसके नीचे, पर यहाँ सही नहीं रहेगा, तो मैं उपर, जो main navigation है, उसमें admin पुट करता हूँ, और यहाँ यह भी ध्यान दूँगा, मैं, कि यह admin केवल उसी को दिखाई दे, जिसका role admin हो, ऐसे normal user को यह link नहीं दिखाई है, तो मैं इनके नाम link कर दिए है, तो यहाँ पे navigation थोड़ा सा change करता हूँ, और इसमें मैं link, जो proper react route का है, वो link लिख देता हूँ, अभी तक हमने link ऐसे ही dummy बना रखे थे, और इसमें href की जिगे to put कर देता हूँ, और कहता हूँ कि item का जो h href होगा, या href भी नहीं, यहाँ पे भी item का भी जो link value होगी, तो इस object, इस array को ही iterate कर रहा है, navigation basically, तो यहाँ पे अब थोड़े से proper link बना देते हैं, तो यह link slash पे तो जा रहा है, जो homepage का है, I think एक बार और और भी आप बना सकते हो, तो admin equal to true or false, ऐसा भी मैं एक flag बना देता ह जिससे की कुछ menu के ओल admin को दिखें, कुछ normal user को दिखें, तो अब जैसे यह, जो homepage वाला है, यह, I think यह तो आप दोनों को भी दिखा सकते हैं, तो इसमें तो कोई condition आपको put करने की ज़रूद नहीं है, और यहाँ पे मैं put करता हूँ, तो navigation, इनके अंदर मैं उनको put आप लेवल पे जरूद नहीं थी, कि item, जो भी navigation का item था, item.admin, यह आपको पता है कि यह true and false है, मैं इसको actually मैं user कर देता हूँ, क्योंकि user उस role का नाम है, और admin दूसरे role का नाम है, तो यह थोड़ा सा हमारे लिए code करने के लिए आसान हो जाएगा, तो अब मैं यहाँ पे clearly लिख सकता हूँ, यहाँ पे नहीं लिखना था, जहाँ मैं इस तरह को लिख रहा था, item.admin, तो item में user.role, क्योंकि user.role, या तो user है, या admin है, तो item की वो particular property उठके आ जाएगी, अगर वो exist करती है, true है, तो ही यह link आपको दिखाई देगा, तो basically किसी तरह से भी आप इस logic को मैंने इस तरह से लिखा है, कि एक admin flag बना के कुछ चीजें के वल admin को दिखाओ, कुछ चीजें के वल user को दिखाओ, तो यह logic किसी तरह का भी हो सकता है, इसमें कोई भी ऐसा नहीं है, कि मैंने admin क्यों लिखा या यह क्यों लिखा, तो यहाँ थोड़ा सा मैंने link वगरे change कर द बाकी को के वल नीचे एक admin वाला link दिखाई देगा, तो यहाँ पर actually user की information ही नहीं selected है, तो use selector से मैं logged in user information ले आता हूँ, जिसमें की role वगरे भी होगा, और यहाँ से user role आ जाएगा, तो आपको के वल admin दिख रहा है, क्योंकि आप admin user हो, ठीक है, तो admin नाम से वैसे actually कुछ ख कर देता हूँ, तो यहाँ पर मैं sign out करके आप normal user को भी test करने जाता हूँ, तो यहाँ पर आपको दो menu दिखाई दे रहे हैं, और जब admin पर आप जाते हो, तो वहाँ पर आपको एक menu दिखाई दे रहा है, और उससे slash admin वाला URL वो दिखाई देता होगा, तो यहाँ पर click करने यहाँ पर item.link करना है, यह मैं बूल गया था, अब इसको click करोगे तो आप admin पर जाने चाहिए हो, तो यहाँ पर आप ऊपर check कर लो कि सब में link ही है क्या, तो यहाँ पर .link है, तो वो to में slash admin पर जाना चाहिए, तो इसको click करो तो slash admin पर जा रहा है, और बाकी दोनों में भी ह admin की product list को check कर रहा हूं, और इस product list में edit के कुछ options बनाऊंगा, ताकि वो admin की product list है, तो उसमें कुछ चीजें properly edit और remove और इस तरह से हो सके, तो यहाँ पर में last में div पुट कर देता हूं, यह last में just price से नीचे है, जब यहाँ पूरा div बंद हो जाता है, तो यहाँ पर में एक button पूट करने कोशिक, तो edit button आया है, थोड़ा सा अभी भी अंदर है, तो I think इसको check करना होगा, जो पूरा किस section में हमको इसको add करना चाहिए, तो I think पूरे section के add में यहाँ पर पूट किया जाए, तो I think इससे नीच आएगा, तो यहाँ पर इससे नीच आ गया, और अब आप बटन पर कुछ class वगरे भी पूट कर सकते हो, तो button की classes already कहीं पर पहले से ही, इस template में हमने मनाई थी, तो जैसे यहाँ पर हम जाते है, add address, reset और यह सारे sections थे, तो add address वाला है, तो मैं button को copy कर लेता हूँ, इसकी classes, और edit product नाम से लिख देता हूँ, तो वो जो full button है, इस तरह से वो आ जाएगा, अभी भी इसका margin वगरे हम set करते हैं, I think इसको center कर सकते हैं, या फिर वो भी ज़रूरत नहीं है, इसको हम y margin दे के देखते हैं, तो इसे y margin में थोड़ा सा नीचे properly space दिख रहा है, पर यह पूरे इस card से बाहर नहीं दिखाई दे रहा है, इसको card से भी बाहर निकालना है, तो I think एक division और बाहर इसको रखना होगा, तो card कहां से कहां तक है, I think यह product का जो पूरा div इस तक है, तो इसको इतने part को cut करते हैं, और यहां link के बाद में, I think link के बाद में तो यह proper map से बाहर हो गया, I think link के बाहर रखने की वज़े से तो इसमें वो एक common parent नहीं रहा है, तो मैं एक div बना देता हूँ, और div को end कर देता हूँ, अब यहां link के बाद में हम paste कर देते हैं, तो JSX में problem नहीं आएगी, अब इसको करो, तो अब card के अंदर नहीं बाहर दिखाई दे रहा है, तो तो बाकी सब तो इस पर सही चल रहा है, edit की अभी हम functionality थोड़ी देर बाद बनाएंगे, एक और button हम create कर लेते हैं, जिसका नाम होगा add product, और यह मैं इस grid से उपर, product grid से उपर बना दूँगा, तो सबसे उपर top पे एक button होना चाहिए, तो शायद मैंने गलच जगे paste कर दिया, यहाँ span के अंदर paste करना होगा, तो इस तरह से वो सही आ रहा है, तो यहाँ पे इसको add product लिख देते हैं, या add new product इस तरह से, color differentiate कर देते हैं कि यह add का button है, थोड़ा सा margin x भी मैं provide कर देता हूँ, x5 दिया थो थोड़ा सा इस तरफ आ रहा है, और दे सकते हो, mx auto देके देख इसका background वगरे हम green रख देते हैं, तो अब यह green button जैसा यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो मैंने इसकी दोनो classes green कर दी है, तो अब यह buttons तो create होगे, now comes the functionality part, कि इसकी functionality हमको बनानी है, तो उसके लिए एक form हमको बनाना होगा, तो मैं एक और component बनाता हूँ, और इस component का नाम हो तो product form में, product की जितनी भी detail होती है, जैसे address का form हमने बनाया था, उससे आप याद रखिए, address के form में कुछ components थे, ऐसे हम product के form में भी एक simple form बनाएंगे, जिसमें सारे information होई चाहिए, एक product एड करने से related, तो वहीं वापस जाते है, form layouts ऐसा कुछ free है, यहाँ पे, तो यह एक form दिख रहा है, I think वो address फाला ही form है, इसका code आप copy कर सकते हो, और उन में से कुछ section जैसे हम पहले भी address के time पर करते आएं, तो मैं एक sample copy कर लेता हूँ, और उसमें से हम edit करके, हमारे काम के जितने fields हम वो बना लेंगे, इसमें photo icon और user circle icon ये दोनों dependency थी, वो भी मैंने paste कर दी, और routing भी add कर देते हैं, तो अभी इस product form का, हम routing भी add कर देते हैं, तो product form भी कहाँ पे है, ये भी एक तरह से admin के अंदर ये तो slash admin और उस तरह से protected part में मैं इसको रखूंगा, और यहाँ पे सीधे अभी मैं वो component ही put कर रहा हूँ, आप चाहे तो page put कर सकते हैं, पर इसमें मैं स अभी मैंने जो component बनाया है, वो put किया है, तो उसका एक page भी बना लेते है, admin product form page.js, admin product detail वाले की copy कर रहा हूँ, उसको paste कर रहा हूँ, उसी template को use करते हुए, product form, तो बिलकुल same चीज हम करते हैं, आ रहे हैं जो बार बार, वो ही यहाँ पे है, मैं repeat कर रहा हूँ तो इसका नाम यहाँ पे properly change नहीं हुआ था, इसलिए import नहीं हो रहा, admin product form page ही इसका नाम होना चाहिए, तो यहाँ पे, अब वो आ रहा है, imports में, तो यहाँ पे properly मैंने रख दिया now let's see, इसके click होने पे वो form open होना चाहिए, तो यहाँ पे मैं इसका link बना दता हूँ, और link पे मैं उस form का address डाल दता हूँ, तो admin slash product form तो test करने के लिए वापस से admin में login करते हैं, admin में login किया, और फिर यहाँ top पे गए, यहाँ पे roll देख रहे हो, आप admin है, admin पे click किया, यह दिख रहा है, यह page, इसमें वो जो भी sample form था वो आ गया, यहाँ पे काफी different से field दिख रहे हैं, सारे fields की हमको ज़रुत नहीं है, तो मै quickly सबको edit करता हूँ, यह process एकदम repeated सा process है, पहले भी आप देख चुके हो, तो add product मैंने उसमें उपर नाम लिखा है, तो मैंने background white set किया है, सबसे पहले इस form का, उसके बाद मैं थोड़ी padding set कर रहा हूँ, ताकि पूरे form में थोड़ी सी padding आ जाए, फिर एके करके मैं कुछ fields है simple input fields होंगे, जाधतर और कुछ description से related होंगे, वो हम इसको change करते रहते हैं, तो username है, सबसे पहले, तो username में, हमको यहाँ पर कोई username नहीं चीए, तो इसको change कर सकते हैं, उसके हिसाब से, तो यहाँ पर मैं width वगएरे का, हटा रहा हूँ, जो small width इसको कर रहा था, इसको मैं full width ल हमारे case में नहीं है, हमारे case में जो first main चीज है, किसी भी product की, वो title है, तो एक तरह से product का पूरा यह copy कर लेते हैं, reference के लिए, और यह सारे fields का हम form बना देंगे, यह process बिलकुल एक repeat है, जो address के लिए हमने पूरी process की थी, कैसे forms को set up किया था, तो बस आप इस part of video को follow कर सकते हो कुछ भी नया, इसमें मैं नहीं करने वाला हूँ, तो मैं name में title set कर रहा हूँ, id set कर रहा हूँ, autocomplete हम अटा सकते हैं, placeholder में आप लिख सकते हो कि यहां पे क्या आना चाहिए, placeholder आप अटा भी सकते हो, simple admin है, उसको यह knowledge पहले से होगी, यह user experience की ज़्यादा बात नहीं है, इसमें, फिर description है, description में भी आप id description put कर सकते हो, name में भी description put कर सकते हो, बाकी जो fields match नहीं हो रहे हैं, हम उनको delete कर देते हैं, generally एक simple text input box जैसा ही काफी रहेगा, तो जैसे description के लिए एक बड़ा box है, बाकी सब के लिए एक simple box जैसा है, यह extra options जो हैं, वो मैं अभी के लिए छोड रहा हूं, future में अगर आपको कुछ extra information चाहिए हो, जिसमें की check box वगरे है, की product के कोई particular status है, वो आप सीधे इन से update कर सकते हैं, तो अभी तो मैं इनको use नहीं कर रहा है, पर इस format को मैं यहाँ पे नीचे छोड़ रहा हूं, बाकी fields simple text field जैसे होने चाहिए, तो उनको हम सीधे copy paste कर लेते हैं, जो कि मैंने अभी एक product name के लिए बनाया, उसी field को वैसे divs चाहिएंगे, तो paste कर लेता हूं, तो जिसे यहाँ पे product name वापस से आ गया, तो इनके write a few sentence about product लिख देता हूं इसमें, तो product name जो नीचे paste किया था, वो actually price है, तो इसका type भी number आप कर दो, name तो मैं कर रहा हूं, तो यह सारी values मैंने change कर दी, span इसका 2 कर देता हूं, तो price छोटा सा होगा, तो यह span 2 में भी काम कर जाएगा, तो call spend 6 है, तो उसमें तीन पार्ट में मैं डिवाइड कर रहा हूं इस चीज को, तो तीनो number वाले चीजें जो है, मैं वो एक ही row में रख रहा हूं, तो call spend 2, call spend 2, तो price discount, discount में discount percentage वाला जो field था वो आ जाएगा, यहाँ पे हम HTML for भी सब में change कर देते हैं, तो price discount और last में वापस से price नहीं है, तो I think एक और number value है, जो वहाँ पे दी कही थी, and I think that is stock, तो stock भी उसी से related है, तो यहाँ पे stock put कर देते हैं, तो stock मतलब कितने items अभी उस stock में available है, तो यह भी type of number सही set होगा, ratings की जरूत नहीं है, directly put करने की, तो ratings में अभी नहीं put करूँगा, बाकी जैसे brand, category, यह चीजे, drop down होगी, तो जादे अच्छा रहेगा, क्योंकि पहले भी हम देख चुके हैं, कि कुछ number of limited values ही रखते हैं, तो खुद से enter करना काफी difficult होगा, कि आपको एक list तो provide करनी ही पड़ेगी, admin को भी, thumbnail यहाँ simple होगा, तो thumbnail सीधे URL आप provide कर सकते हो, यहाँ पे मैं thumbnail को एक URL की तरह दे रहा हूँ, लेकिन काफी सारे option में, आप इसको एक file की तरह भी दे सकते हो, जहाँ file upload की जा सके, तो back end में depend करता है, कि आप ख पर अगर आप अपने project में इसकी जगे, जिसे जो image 1 है, image 2 है, सब उसी का ही replica है, मैं ऐसा बनाता जा रहा हूँ, अगर यह सब को आप चाहते हो कि, नहीं, मैं URL नहीं paste करना चाहता, मैं तो अपने desktop से या computer से एक image upload करूँगा, तो उस case में आप सीधे सीधे node का जो एक multi middleware है उससे वो चीज़ कर सकते हो, simple और file में जो आपका form है, उसमें आपको type file करना पड़ेगा, तो इसका link एक already video है हमारे channel पे, उस पे आप देख सकते हो, वो चीज़ कैसे की जा सकते है, अभी simplify रखने के लिए मैं URL दे रहा हूँ, अब brands and categories के लिए मैं select use कर रहा हूँ, select में options म brand के जितने भी values हैं, वो सब होंगे, तो brand की values, brand की API से आ जाएंगी, तो इस तरह की APIs हमने पहले बनाई थी, और उसको जिसे यहां selector से भी हमने select किया था, brands और categories, तो वो same यहां पे आपको कामा जाएगा, तो product form में भी brands and categories यहां पे आ जाती हैं, दोनों, और यह पहले से loaded ह होंगी, I think, क्योंकि, I think brand and categories हमने एकदम upload होते ही, initiate कर दी थी, तो यहां पे brands पे map लगाता हूँ, और उसमें एक particular brand में, और value में, तो option.name में पुट कर देता हूँ, और इस value के अंदर, तो value तो, जो select होके आईगी, और option.name में, दोनों जगे ही, अभी option.name पुट कर रहा हू तो option क्या है, basically, यह वो, वहां से मैंने object copy किया था, उसको मैं option लिख रहा हूँ, बट यहां पे उसका नाम brand है, तो brand name लिख देता हूँ, तो अभी यह proper load नहीं हुआ, तो शायद name नहीं था, एक बार check कर लेते हैं, यह हमको redux में easily मिल जाएगा, कहीं पे brands और category का section होगा, तो यहां brands है, brands के अंदर label and value था, तो यहां पे label और वहां पे value, तो यह काफी easily हो गया, तो अब आप देख रहे हो, सारे labels प्रॉपर देख रहे हैं, और value से select हो जाएगी, value almost label जैसी है, बस उसमें कुछ hyphen वगरे का फरक हो सकता है, same हमको काम करना है अब categories के लिए, तो इस choose none, ताकि by default कुछ भी नहीं आए, तो choose brand ऐसा कुछ में पुट कर देता हूँ, एक option जो map से बाहर है, same stuff आप मैं कर रहा हूँ category के लिए, html 4 वगरे में आप category और इस तरह से change कर सकते हैं, तो category.map इस तरह से put कर दो, और यहां पे category आ जाएगा, यहां पी section भी आ गया, तो अ अब user के पास choice है, admin के पास choice है कि वो क्या particular category में इस product को update कर रहा है, add कर रहा है, next, जैसे हमने वो form set किये थे address के, वैसे ही मैं react hook form वाला use करता हूँ, और उससे use form जो एक particular hook है, उससे जो आने वाले सारी चीज़ें, वो use करते हैं, तो name की जगे हर जगे, आपको पता ही है, register और उसके जगे name put कर दोगे, validations भी provide कर सकते हो कि this is required, not required या और किसी तरह का validation हो, जादा validation में अभी admin वाले section में नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि उसमें काफी time लग जाता है, और आप उसको कर सकते हो अपने project में, अभी मैं केवल required वाले validation सब में copy करूंगा, तो product का name हमारे case मे title था, तो मैंने उसको title कर दिया है, description का नाम, description ही है, तो मैं register में exactly match करूंगा, जो हमारे data की values से, brand में यहाँ पे हमको check करना होगा, तो I think brand की value सीधे यहाँ पे select पे register की जा सकती है, और यहाँ पे इसका नाम brand होगा, और brand is required इस तरह से, ऐसे ही category में होगा, तो यहाँ पे category, category is required, फिर price में, जहाँ पे भी आपको name दिखाई दे रहा है, उसी जगह पे उसको replace करना है, price is required, तो मैं react hook form में देखता हूँ कि validation, min और max का कैसा है, कि price में अगर हम इस तरह का validation भी देना चाहिए, कि इसमें negative value और इस तरह की accept ना हो, वैसे तो आप back end पे भी वो validate करोगे बाद में, पर यहाँ पे भी करना ठीक है, तो यहाँ पे max और min इस तरह की value होती है, तो max, min हम provide कर देते हैं, तो min is this, max is 10,000, maybe आपका कोई restriction नहीं कि इससे बड़ी value की चीज नहीं आ सकती, और ऐसे discount में, discount में आपको पता है कि minimum discount अगर कुछ देना है, तो 0 दे दो, और maximum 100 से उपर discount देने का कोई मतलब नहीं होता, तो discount percentage में है क्योंकि, और ऐसे stock में भी आप इस तरह का put कर सकते हो, और stock में भी minimum 0 होगा, और maximum में भी आप कोई value पूट कर सकते हो, या unlimited है, तो stock हटा भी सकते हो, maximum limit, फिर thumbnail में आप register कर सकते हो, और thumbnail को required रख सकते हो, इसमें कोई minimum, maximum value कुछ नहीं होगा, तो minimum आप हटा दो, यहाँ से भी हटा दो, तो image 1, image 2 सब में उसी तरह से आप कर दो गया, तो finally, इतने ही सारे, I think, fields थे, आप वापस से टैली कर सकते हो, कि सारे fields आपके आ गये हैं या नहीं आएं, on submit में लगा दिता हूँ, on submit में जैसे, जिस तरह से हम code लिखते थे, कुछ dispatch वाला, इस तरह का code है, वो copy करके, मैंने पेस्ट कर दिया, तो dispatch अभी तक हमने इंपोर्ट नहीं किया था, तो use dispatch से dispatch ले आते हैं, और यहाँ पर अब हमको action change करना पड़ेगा, और इसमें आपको ये product add करना पड़ेगा, तो अभी तक I think product add करने की API हमने कहीं बनाई नहीं है, तो वो आपको अब बनानी होगे, तो पहले एक बड़ चेक कर लेते हैं, console log में कि क्या proper data हमारे पास आ रहा है, जिस तरह का data हम चाहते हैं कि database of products में add हो, तो आप कुछ भी dummy data मैं quickly इसमें add करके देख रहा हूँ, तोड़ा सा अच्छा link देते हैं इसको तक ही सामझ में आए, Macbook Air 2023 इस तरह से Apple laptops category, price में 1099, discount में 10%, 100 stock, फिर कुछ भी thumbnail है, हो सकता है यह उसी का हो, बट जरुँ नहीं है, इस तरह से आप put कीजिए, console को रखते हैं, save रखते हैं, और इसमें आप देखो तो, almost everything has a value, तो इस तरह से सारी values आ रही हैं, अब इसी values को मैं constant product बना देता हूं, और उसमें यह data पुट कर देता हूं, तो अब इस product को, जो यहाँ पर object है, इसी को हमको एक तरह से database में save करना है, तो again, इसको थोड़ा सा manipulate करना पड़ेगा, क्योंकि मैं इसमें जो images था, वो एक array की तरह था, और भी कुछ चीज़ें थी, तो images का array लिखता हूं, और उसमें लिख देता हूं, product.image1, product.image2, product.image3, और एक thumbnail, इस तरह से ही हमने पहले भी रखा था data को, और जो image1, 2 इस तरह की नाम की चीज़ें, उसको आप बाद में delete भी कर सकते हो, तो ऐसी product.rating by default में भी आप 0 पूट कर सकते हो, और उसके बाद में image1, image2, यह सारे जो field है, इनको हटा दो, ताकि final जो product नाम से object बने, वो exactly वैसा बने, जैसा हमको save करना है, तो console.log में वापस product देखता हूं, save करता हूं, तो यहाँ पर आप आप देखो images एक array है, और I think sufficient है हमको save करने के लिए, अब product API में जाते हैं, वहाँ पे अभी तक create a product या add a product जैसा कुछ नहीं है, API, तो वह हम create करेंगे, तो create product इस तरह से किया, और post request होनी चाहिए ये, तो slash products पे मैं pass कर दूँगा वो particular object, तो यहाँ पे मैंने post कर लिया है, json.stringify में product आ गया है, I think that's all, इतना ही इसका syntax होना चाहिए, उसके बाद मैं slice में जाके एक thunk बना लेंगे, जो इसी API को call करता हो, तो product create product async, create product, यहाँ पे इसको import कर लेते हैं, और यहाँ पे create product, और यहाँ पे भी create product async, यह इस तरह से इसका नाम आप दे सकते हो, या create ही दे सकते हो, अब add case करेंगे, और add case में create product async, इस तरह के दो actions, इनकी fulfilled stage, अब async fulfilled होगा, तो state.products में push करना चाहते हो, जो भी action.payload, action.payload में हम नया product ही expect कर रहे हैं, तो वो उसमें directly push हो जाएगा, तो पूरा process start करने के लिए, जैसे ही आपके पास यह form में product का data आ जाए, तो dispatch कर दो उसको, उस action के अंदर product, I think बागी सब कुछ यहां तक linked होना चाहिए, तो create product में product आ जाएगा और post हो जाएगा, slice में भी बीच में देख लो कि सारी चीज़ें यहां पर हमने पास नहीं किया था, तो यह sync में यहां पर product आ जाना चाहिए, तो अब hopefully सब कुछ यहां पर है, sign out करते हैं, as a admin जाते हैं, edit करते हैं, add a product करते हैं, उसमें Macbook Air 2023 और सारी चीज़ें वापस से वैसी select करते हैं, कुछ भी price, stock इस तरह से, thumbnail वगएर है, जो भी required सारे field थे वो दिये, उसके बाद save किया, save करने के बाद, hopefully यह data में जाना चाहिए, तो last में आप देखो, last ID 101 एक create हो गया product, इस चीज़ को यहां पर भी आप देख सकते हो, कहीं न कहीं यहां दिखेगा, तो मैं laptop category select करता हूँ, तो यह वाला product जो है, duplicate लग भी रहा है, तो यह वाला product एड हुआ, एक Macbook, वो additional product है, अब edit पे आते हैं, तो edit के लिए same form को हम use कर सकते हैं, पर उसमें हम slash edit और एक ID पास करेंगे, तो slash edit से वो अलग पता लग जाएगा, और ID से यह पता लग जाएगा, कि कौन सा particular product जो पहले से exist करता है, उसको आप edit करना चाहते हैं, तो इस तरह से मैंने बस URL चेंज किया है, लेकिन URL का target वही form है, तो यह form एक तरह से, दो अलग अलग तरह से behave करेगा, तो अभी जैसे यहाँ पे link है, इस link में मैं put कर देता हूँ, edit product वाले, product list पे हूँ basically, तो product list पे जब edit पे click किया जाएगा, तो वो slash edit कर देगा product form के आगे, और यहाँ पे ID भेज देगा, उस particular product की, क्योंकि list में ID तो sub product की आपके पास में है, तो edit product जो button है, मैं उस पे link पी जाएगी, तो ID information के लिए हम use params use करते हैं, उससे आप parameters को extract कर सकते हैं, parameters में नाम उसका क्या होगा, ID नाम होगा, क्योंकि आपने colon के बाद ID दिया था, यहाँ पे जितना set value वाला system है, यह पूरा आप copy कर सकते हो, क्योंकि जैसे ही edit पे click करोगे, तो आपको ID मिल जाएग को उस particular ID वाला product निकाल के और उसकी value set करनी होगी, तो मैं use effect लिखता हूँ, use effect के अंदर मैं इसब set करूँगा, पर कब set करूँगा, जब if params.id, अगर parameter में ID है, तो आप जाके title को set कीजे क्या, product.title के बारा में, अब product क्या है, यहाँ पने product की तो बात की नहीं की product कौन सा product तो यहाँ पर product वो होगा, जो particular product के edit पर आपने क्लिक किया है, तो basically एक ID से आपको सर्च करना पड़ागा, तो आपके पास में है, तो यहाँ fetch product by id async, इस API को दिखते है, इसका थोड़ा all product लिखा है, इसका रिनेम में तो यहाँ फैच product by id async, इस API को दिखते है, इसका मैं कर रहा हूँ और इसको fetch product by id async कर रहा हूँ, तो यह API से हमारे पास वो particular product की सारी info आजाएगी, क्योंकि आपको ध्यान रखना है कि product की, even though सारी info, ऐसा लगता है कि first page पे भी है, product list में भी है, but in real world, it can be more, असली product की और भी information हो सकती है, जो maybe first page पे नहीं दिखाई दे रही तो इसलिए उस पे trust नहीं किया जा सकता, तो मैं एक और बार fetch product by id async कर रहा हूँ, और params.id को यहाँ as a dependency पास कर रहा हूँ, तो या चीज आपको समझ में आयोगी कि क्या मैंने किया, क्यों मैं fetch product by id वापस कर रहा हूँ, हो सकता है, products हमारे पास already loaded हो, Redux में, लेकिन एक product की बहुत detailed information के लिए अलग API कॉल करना अच्छा है, क्योंकि हो सकता है, हमने जो product list है, उसमें कियोग एक summarized data दिखाया हो, ना की complete data, तो यहाँ पे मैं selected product नाम से use कर रहा हूँ, selected product हम पहले बना चुके थे, selected product का selector, तो यह id-based है, तो अब हमारे पास selected product आ गया होगा, और उसके आधार पे ही हम title, description, यह सारी चीज़े हम put कर देंगे, तो वापस से मैं try करता हूँ, edit में यह आ रहा है कि reading title of null, तो कोई issue है, I think जब तक selected product नहीं होगा, तो यह use effect नहीं चलना चीए, तो आप एक if put कर दो कि if selected product हो चुका है, तो selected product में थोड़ा time लग सकता है, क्योंकि वो async action से हैं यह सारी चीज़ें, तो हमेशा redux से जो चीज़ हो रही है, जरूर नहीं वो शुरू में available हो, तो उसवाज से issue आ रहा है, तो आप जाओगे यहाँ पे, और वापस से admin से login करो, admin से login किया, यहाँ पे edit पे गए, यह दोनों चीज़ें आपको दिखाई दे रही है, तो दोनों मेरे काम कर गए, title और description, यानि बाकी सब भी हम easily उठा सकते हैं, तो price, rating, discount percentage, thumbnail, stock, उसके लावा images, और images में वैसे image 1, image 2, वैसे होना चाहिए था, brand and category इस तरह से, और इनके price में अब यह आप देखो, तो string आया था, जो हमने product add किया, तो उसमें कमी आई है, कि product में string सेव हुआ है, तो वहाँ पे थोड़ा सा जाके आप change कर सकते हो, कि जब आप product save कर रहे थे, यहाँ पे कर रहे थे save, तो उन चीजों को आप convert कर दो, जो number में है, उनको proper number की तरह ही भेज़ो, तो आप कहर सकते हो कि product का जो price है, वो plus product dot price हो, plus से चीजें numeric में convert हो जाते हैं, एक shortcut है, तो ऐसे rating में plus product dot rating, तो string से वो उसको कर देगा, और discount percentage में भी वो कर सकते हो, rating तो actually हमने वहीं दिया था, तो उसको ज़रत नहीं है, और इसके अलावा I think stock, तो stock में भी plus product हो, तो यह numeric value की तरही save होंगे, तो यह थोड़ा सा हमने change किया है, यहाँ पर, यहाँ पर भी selected product की सब values आप निकाल सकते हो, images as it is आएंगी या नहीं, वो देखते हैं, images क्योंकि तीन, चार field में divided है, 1, 2, 3, तो उस तरह से वो field change होने चाहिए, तो edit product, यहाँ पर करो, images नहीं आई, जैसा expected था, बाकी सब कुछ यहाँ पर properly आगया, तो image 1, 2, 3, इस तरह से set नहीं होई, वो तो अलग-अलग field थे, तो images, array को fetch करने से, वो अपने आप उसमें set नहीं होता, तो rating की ज़र्द नहीं थी, वो हटा देता हूं है, फिर image 1, image 2, तो वो अलग-अलग image की values आ जाएंगी, और उनको array के उस particular element से, आप match कर आ सकते हों, तो अब यहाँ पर सारी values दिखाई दे रही है, तो एक तरह से, हमारा जो edit वाला है, उसमें भी selected product की सारी values यहाँ पर दिखाई दे रही है, और उसमें से कोई value मैं अभी change करके देख रहा हूं, जैसे price मैं ने change किया, लेकिन अभी इसको set कैसे कर पाएंगे, जब तक की update product का हमारे पास syntax नहीं होगा, तो जैसे create product का था, वैसे हमारे पास, जो अब नया है, वो update product का भी हमारे पास होना चाहिए, तो यहाँ पे हम इसको ही change कर सकते हैं, जो submission सेम ही form का है, तो हम कह सकते हैं कि params.id है, तो edit वाला पार्ट चले, तो यहाँ पे हम दूसरा action dispatch कर सकते हैं, और वो action होगा, update the product rather than add the product का, तो update the product का अभी तक हमने कुछ भी शायद नहीं बनाया है, हम एक पर चेक कर लेते हैं, अपने पुराने system में, तो हमने update user का बनाया था, update cart का भी शायद बनाया था, तो उनके samples हम यूज़ कर सकते हैं, तो update cart वाला मैं copy कर लेता हूँ, और यहाँ पे paste कर देते हैं, तो update product कर देते हैं, उसमें कोई update आएगी, फिर यहाँ पे product और product की कोई id होगी, update में ही होगी, जो patch होगा, json.stringify में वो put हो जाएगा, तो पूरा syntax as it is हम use कर सकते हैं, बस इसका एक async थंग बना लेते हैं, तो update product async, और यहाँ पे भी update product not async, बट आपको import करना पड़ेगा, और यहाँ पे update इस तरह से में लिख देता हूँ, update आगे से कहीं से pass होके आएगी, जो basically वो product form का ही version है, और इनके भी हम cases add कर लेते हैं, तो update product async और fulfilled उसका आजाएगा, तो यहाँ पे product में वो चीज़ पुश नहीं होगी, वो भी बाद में हमको देखना होगा, तो उसकी जिगे में यह पुराना एक update का जहां से हमने slice लिखा था, वो copy करके लाया हूँ, यहाँ पे एक bracket missing था, यहाँ पे यह इसको मैंने paste कर दिया, तो हमको index find करनी पड़ेगी, कौन सा product है, और क्या match करना है हमको item में item की ID और action payload की ID, तो बिल्कुल वैसा ही syntax है, logic wise ज़्यादा चीज़ नहीं है, आइटम की जगे में product लिख देता हूँ, क्योंकि वो हमने cart के लिए लिखा था code, और फिर बिल्कुल वैसा ही हमने, जैसे cart में किया था, वो ही slice आप इसमें, as it is logic wise होच सकते हूँ, तो update product async यहाँ पे call हो जाएगा, एक और चीज़ की product.id is params.id, तो product में भी आपको ID जोडनी पड़ेगी, तो यहाँ पे edit किया, तो यह आ गया proper, इसको change किया 499, save कर दिया, अभी save करने पे देखेंगे, तो यहाँ पे 495 आ रहा है, I think कुछ role होने की वज़े से वो change हो गया, थोड़ा सा और change करते हैं, 555, save करते हैं, वापस आते हैं, तो यहाँ 555, तो इस तरह से यह change तो हो रहा है, जो भी product है, वो change हो रहा है, ratings जरूर 0 हो गई है, क्योंकि ratings का कुछ code हमने गलत किया है, इस अधर जगे 0 कर दी, हमको लिखना चाहता है कि products की अगर पहले से rating हो और 0, इस तरह से कुछ करना था, तो edit करते हैं, इस वाले को करके देखते हैं, price में 1111 कर देते हैं, save कर देते हैं, वापस आते हैं, तो अभी भी यहाँ पे 0 आया, प्रोड़क की पहले कोई rating ही नहीं थे, तो यह भी हमको ध्यान देना होगा कि यह केवल update वाले के लिए काम करेगा, कि अगर product में selected product है, तो उसकी rating maintained रहे, अब class name में मैं यहाँ पे थोड़ा सा change करके margin top ऐसा दे रहा हूँ यह edit product को थोड़ा सा नीचे करने के लिए, तो यह अभी proper हमारा चल रहा है, add form में अभी भी पुराना data आ रहा है क्योंकि selected product की value वहाँ पे saved है और same form को ही तो हम दोनों जगे use ले रहे हैं, तो हम एक reset का reducer के अंदर एक reset का part बनाते हैं, तो यहाँ पे मैं clear selected product लिखता हूँ और इसका काम क्या होगा कि जो भी state में आपका selected product रखा हुआ वो खाली हो जाए, तो clear selected product के आगे आप arrow function जैसे बनाएंगे, आप state pass करेंगे और state.selected product equal to null आप कर देंगे, तो यह clear selected product कहाँ पास करना होगा, यहाँ पे जहाँ slice से हम actions पास करते हैं, तो यह simple without easing thunk का reducer call है, जो simplest version of redux में हम use करते हैं, तो इसको कहाँ पास करना होगा, else में, जहाँ पे params.id नहीं आ रहा है, मतलब आप update का option नहीं है, तो हर case में आपको वो clear कर देना चाहिए, तो edit, यहाँ पे गए save किया, और अब add पे चले गए, तो अभी भी यहाँ पे clear नहीं हुआ है, तो कुछ issue है, तो यहाँ पे मैं देखता हूँ clear selected वाला इस तरह से चला, और even though इसने null कर दिया है, I think यहाँ successfully इसने null किया है, पर उससे भी issue आ रहे है, तो यहाँ पे selected products and params.id, I think यह दोनो criteria satisfy होने चाहिए, params.id से यह मतलब जाएगा कि आप edit वाले route से आये हैं, नहीं कि उससे तो उससे वो थोड़ा clear होना चाहिए, तो अब मैं edit product पे करता हूँ, कुछ value change करते हैं, और अब add form को करता हूँ, तो अब यह clear है, तो इस तरह से यह proper आपका चल रहा है, resetting हो रही है, edit में वापस से आपको value दिखाई दे रही है, तो सब कुछ सही से चल रहा है. next हम को कुछ resetting करनी है, कि अगर कोई product create हो जाए, तो यह form में जितने भी fields हैं वो clear हो जाए, तो चाहिए update हो या even I think add हो, दोनों में reset हो जाना चाहिए, reset के लिए already एक function available है, इसमें use form से हमने पहले I think use किया है या नहीं, बट उसको आप directly use कर सकते हो, और यहां पे जिससे मैं save कर रहा हूँ, अभी वो काम नहीं किया, यह update का था, actually मैं update में put करना था, तो आप save करते हो, तो save भी हो गया, और यहां पे clear भी हो गया है field, तो दोनों जगे मैंने reset वाला put कर दिया है, कुछ और भी चीज़ है, ratings मैं गड़बड आ रही है, testing मैं कर रहा हूँ, बार बार तो यह product.selected product लिख दिया था, जिसका कोई मतलब नहीं है, यह rating से related कुछ लिखना था, तो selected.rating आप कर दो, इसी वज़े से वहां हमेशा value 0 आ रही थी, तो यह चीज़ करनी पड़ेगी, plus जब आप पहली बार product add कर रहे हो, तो भी कुछ rating के value होनी चीज़, तो default आप 0 भी put कर सकते हो, और यह default actually मैं ज़र नहीं है, front end पे, back end पे अपने आप भी create किया जा सकता है, तो यह चीज़े ratings को भी ठीक कर देंगी, अब finally edit करके यह देख रहे हो, तो इसमें proper सारी चीज़ें आ रही है, यहाँ पे API में आप check करके देखो, तो एक चीज़ है कि अब हम delete का एक और function बना सकते हैं, तो delete में एक button मैं create करता हूँ, जिसका नाम मोंगा delete, और इसका background में red तरह का देता हूँ, delete basically किसी product को delete करने के काम में आएगा, तो on click पे इसका एक handle बना लेते हैं, handle delete, और हमारे पास actually में उस product की ID भी होगी, क्योंकि जो selected product है वो already selected है, तो मैं edit के अंदर ये feature बना रहा हूँ, edit के case में ही आपको ये delete बटन दिखाए देगा, तो जब form as a add form क्री आएगा तब ये नहीं दिखाए देगा, जब as a edit आएगा तब ही ये दिखाए देगा, तो handle delete और इसके अंदर में आप dispatch करोगे update product, तो update product क्यों dispatch करोगे, क्योंकि मैं delete actually मैं नहीं करने वाला product को, मैं उसमें केवल एक field set कर दूँगा, और यही तरीका होता है जिनरली जो products and application में भी होता है कि पुराना product delete ना करके उसमें deleted नाम की property को आप true set कर देगा, तो इसके काफी reason होते है, पुराने product से भी कई बार system को काफी information रखनी होती है even though user को नहीं दिखाए देता, तो यहाँ delete button है, इसको click करोगे तो अभी तो कोई issue आ रहा है, select product is not iterable, मैंने इसको array में put कर दिया, यहाँ object में put करना था, तो इसको object में put करो, अब वापस से delete करो तो यहाँ पे delete हो गया है, ठीक है delete का मतलब बस उसमें delete flag set हो गया होगा, तो search करते हैं, तो यहाँ पे आप जाके देखोगे, तो I think यही था iPhone, यह 9 था यह, तो सबसे last में deleted true, यह flag set हो गया, तो अब इस flag को use करते हुए, admin को आप inform कर सकते हो कि यह product actually वह delete हो चुका है, admin को तो क्यों inform करोगे, और main user को वो दिखाओगे ही नहीं, जिसका deleted true है, ठीक है, तो यहाँ पे, हम जा रहे हैं और सबसे, तो यह admin product list वाला page है, और list में, जो भी cards थे, उन cards के नीचे मैं एक छोटा सा paragraph बना रहा हूँ, product deleted, तो अब यहाँ पे product deleted इस तरह से आ रहा है, हर case में नहीं दिखाना है, और इसमें text small होगा, text red होगा, इस तरह से कुछ style में दे रहा हूँ, तो अभी तो यह हर में दिखाई दे रहा है, पर कब दिखाना है, जब की product का जो flag है, वो true set है, deleted वाला flag, तो product deleted अगर है, तो end end, फिर इस case में आपको यह दिखाना है, तो यह इस तरह से यह दिखाई दे रहा है, मतलब यहां पर product, admin product list में भी मैं लगा के दिखा रहा हूँ, और एक तरह से product list में भी मैं आपको test करके यहां पर लगा के दिखा सकता हूँ, वो same चीज, तो यहां पर आपको यह चेक करना होगा, कि server will filter the deleted products, तो यह क्योंकि product list है user की, तो यहां पर server को ही हटा देने होंगे deleted products, क्योंकि उनका user के लिए कोई sense नहीं, user मतलब customer, जो role हमने लिया है, तो server को यह, मैं यहां हर जगे to do paste करता जा रहा हूँ, ताकि हमको back end में ध्यान रहे कि हमको भेजने ही नहीं है, ऐसे product जो delete flag हो चुका है, केवल admin की knowledge के लिए हो सकते हैं, मेबी वो पुरानी info चेक करना चाहता हो, या कोई और purpose के लिए, तो केवल उसको वो दिखाई देने चाहिए, बाकी को तो वो दिखाई देंगे ही नहीं, तो यहाँ पर अभी मैंने product deleted वाला वहाँ पर paste नहीं किया था, कि अध्मिन product list में किया था, इस product list में नहीं pasted है, तो यहाँ पर मैं paste कर सकता हूँ इसको, just to show, but इसका product list में actually में sense नहीं है, क्योंकि यह needed ही नहीं होगा जब back end आ जाएगा आपके पास में, finally मैं admin orders.js एक component बना रहा हूँ, जिसमें admin अपने सारे orders देख पाएगा जो अभी तक आएं सिस्टम पे और उनका क्या status चल रहा है, यह काफी important होता एक admin dashboard में, तो इसके लिए मैं tailwind component नम की site पे जा रहा हूँ, क्योंकि में को main site पे तो इनका कुछ ऐसा मिला नहीं, तो यहां पे मैं को एक ऐसी table मिली है, जिसमें की एक simple table layout है, जो कि में को काम आएगा जिसमें मैं orders को दिखा पाऊंगा और बाद में उनमें कुछ edit वगरे करना होगा वो लिख पाऊंगा, तो मैं JSX converter यूज कर रहा हूँ, क्योंकि वहां पे में को HTML code मिला है, Tailwind का ना कि JSX code, तो उसको मैं यहां converter से convert कर देता हूं, और यहां पे मैं उसको paste कर देता हूं, तो यहां पे मैंने पूरा compatible JSX paste कर दिया है उस component के अंदर, तो यह admin orders का हम बना रहे हैं, तो इसका page मैं set कर देता हूं, तो admin orders page हम लिख देते हैं, और उसी तरह से जैसे कि अभी तक admin home हम ने बनाया था, तो वैसे ही admin page बना देते हैं, orders page, तो वही same चीज रहेगी, admin orders, तो अभी page आ गया है, इस page को हम routing में set कर देंगे, तो यह page बाला format याद रखिए हम क्यों use ले रहे हैं, ताकि एक्स्ट्रा flexibility रहे हम footer वगएर है कुछ भी add कर सकें, पेज में केवल एक component हो ऐसा जरूरी नहीं है, तो इसलिए हम हर चीज को page बनाते हैं, एक full page में और उसमें कई components हम रख सकते हैं, तो admin slash orders, इस पे यह सारा होगा और मैं इसको link को यहां पे जोड सकता हूँ, तो हमारे menu में एक और नया item आ गया admin के लिए, तो उसमें admin आप देख सकते हो, तो अभी उपर top पे admin और orders दो menu item आ गया है, orders पे क्लिक करोगे तो यह table आ जीगे, थोड़ा सा इसको ठीक करते हैं, यह minimum height और इस तरह की चीज़ें यह हटाते हैं यहां से, I think इससे यह सब हटेगा, यह थोड़ा उपर भी जो spacing था वो सब हट गया, थोड़ा proper आ गया, इसकी width को भी change करना होगा, जो यहां पे कुछ 5 by 6 width है, width full रखते हैं जितना हो सकें, तो यहां पे full width आ गयी है, तो यह इस level के अंदर full width आ चुकी है, इसके अलावा अब मैं जा रहा हूँ, orders देखने की orders कहां से आएंगे, तो last में orders पे जाते हैं, तो orders में आप देख लो पहले क्या items है, जो की पूरी तर से cart है, जिसके अंदर हर item के product के बारे में लिखा हुआ है, और उसके quantity वगरे इस तरह से चीजे हैं, तो मैं यहां पे items बनाता हूँ column, या फिर सब सब पहले order number और फिर items, फिर हम उसका total दिखाएंगे, total amount, और उपर आप देखना है, अगर उसको save करेंगे, तो इस तरह से मैं अलग-अलग columns को use करना चाह रहा हूँ, status दिखा सकते हैं order का, और actions दिखा सकते हैं, actions मतलब की edit, delete इस तरह की चीजे, तो यह तो हो गई table की headings जो मैंने केवल change की थी, तो ऐसे ही tables की row भी change करने होगी, तो table की row में actually अभी सब कुछ mix हो रहा है, इसमें काफी सारी photos वगएरे भी हैं, तो किसी एक particular table row को आप पहले मैं इन सब को ऐसे बंद कर देता हूँ, मैं delete कर रहा हूँ बाकी सब को एक table row को मैं रख रहा हूँ, जिसको sample को हम change करेंगे, तो हमको क्या चाहिए यहां पर orders की list, जिससे कि हम order fetch कर सकें, तो अभी सारे orders को fetch करने का मैंने अभी तक API नहीं बनाया है, तो fetch all orders इस तरह से बनाते हैं, इसमें I think कोई order ID ऐसे पास करने की जूरत है क्योंकि सारे orders हम ला रहे हैं, तो यह fetch products by filters जैसा था, काफी कुछ वैसा ही syntax होगा, इसमें कोई filters तो नहीं हैं, लेकिन pagination ज़रूर हो सकता है, क्योंकि सारे order बहुत सारे हो सकते हैं, सारे नहीं दिखाएंगे, तो यहां पर मैं वह pagination वाला element तो अभी भी मान के चल रहा हूं, तो यह एकदम वह products filter वाला section आप याद करो, बिल्कुल वैसी query हम इसमें भी लिखेंगे, तो बस pagination का option मैं रखता हूं, ताकि अलग-अलग pages में इसमें भी paginate करके बना सको हूं, query string मैं उपर blank रख रहा हूं, और pagination के साबसे की add होती जाएगी, localhost में slash orders पे query करेंगे, आगे query string जोड़ देंगे, total items is actually total orders, इसमें भी हम वह वाला header यूज़ कर सकते हैं, तो सारा वैसा ही format है केवल कुछ naming change हूए है, तो यहां पे fetch all orders कर लेते हैं, इसका भी एक async ठंक बना लेते हैं, और fetch all orders यहां पे put कर दिया मैंने, तो fetch all orders, async इस तरह से आ गया है, यहां पे order की जागे है बस pagination pass कर दो, pagination ही आगे से हमको चाहिए, तो fetch all orders भी हो गया, अब इस के आपको cases भी बनाने होंगे, और इसको call कहां से करना होगा, तो आप देख सकते हो इसको call कहां से करोगा आप, तो जैसे इसको हमने fetch product उसका देखते हैं filter का, तो उसमें इस तरह का pagination element हमने बनाया था, और use effect में इसको लिखा हुआ था हमने, बिल्कुल यही same use effect को हम call कर लेते हैं, और admin orders में put कर देते हैं, admin orders page पर ही तो हमको यह सब call करने हैं, तो यहां पर वैसा pagination put कर दिया, अब page भी है एक element जो कि हमने यहां पर set state से किया था, use state होग से, तो use state में page भी आ गया, items पर page एक constant है तो उसको आपको इंपोर्ट करना है अगिन, इसके अलावा dispatch में अपने products by filter async किया है, इसमें के विखे इनेशन इस बार पास करना है, और यहां पर dispatch यह होगा तो use dispatch होग से dispatch ला सकते हैं, और dispatch ही के विखे एक dependency होगी, और इसके अलावा pagination भी actually में एक dependency होगी, जिसमें की page ही एक actual variable है, यहां पर बस अब fetch products by filter async जो है वो नहीं है नाम, हमारे को तो fetch orders करने हैं, तो मैं fetch all orders async इस तरह से करता हूँ, वो import हो गया है खुद खुद, इस तरह से सारा setup तो हो चुका है और यहां से successfully इसको call करेगा, यह cases हमने नहीं बनाए थे इसके, तो cases भी मैं add कर देता हूँ, तो fetch all orders pending and fulfilled, orders push हो जाएंगे, तो यह part भी good enough, तो यहां पर यह सारी चीज़े प्रॉपर हैं, fetch all orders में यहां पर मैं orders कर देता हूँ, तो data में orders आएगा और तो payload में भी थोड़ा change होगा, action में .payload में orders होगा और एक total count होगी, यह सब हमने पहले भी repeat किया था, products के लिए वही सब फंडा वापस repeat है, तो total orders actually एक number होगा, तो शुरू में हम 0 रख सकते हैं और state.total orders में action.payload और उसके अंदर जो अपने orders रखा है, total orders रखा है, वह आ जाएगा, तो यही नाम थे यहां पर total orders ही था, उसको बस plus से हमने number में cast कर दिया है, तो यह आप इसका भी selector बना लेते हैं, तो अभी तक current order का था, तो select orders बना लेते हैं, जिसमें सारे orders आ जाएँगे, total orders बना लेते हैं, तो total orders basically count है, जो आपको pagination में loop बनाने में help करेगा, कि कितने page हमको दिखाने हैं, पूरा same process जो हमने products के pagination के लिए किया था, और products fetch करने के लिए, तो मैं selectors को भी import कर लेता हूं, फिर यहां पर orders equal to in selectors से आने वाली जो चीज होगी, तो use selectors इस तरह से कर लेते हैं, total orders नाम से जो है उसको भी कर लेते हैं, उसका selector उसके अंदर pass कर दो, तो अब हम आपस hopefully सारे variables होने चाहिए, तो अब जो यह row है, एक row थी जो हमने रखी थी, इस पर मैं यह condition put करता हूं कि orders.map, और जितने order हैं उसके लिए एक एक particular row create होती जाए, तो हर row में क्या-क्या चीजें होंगी, order की ID होगी, मैं बाकी सब हटा लेता हूं, यह icons वगरे थे, तो order की ID होगी, फिर यहां पर मैं order का thumbnail रख सकता हूं, तो order का thumbnail तो नहीं होगा, order में actually एक particular product का thumbnail होगा, तो उसके लिए थोड़ा सा एक और बार हमको पहले products fetch करने पड़ेंगे, जिनको हम items बोलते हैं, तो यह वाला section जो हम बनाने वाले हैं, वह actually मैं खुद में एक loop में होगा, क्योंकि items एक array थी, तो यहां पर मैं orders.items.map इस तरह से इस section को put करता हूं, तो second जो column है उसी में हम एक array बना रहे हैं, मलब एक और map put कर रहे हैं, तो यह आप ध्यान देना, तो अब हर item का हमको पता है thumbnail होता है, तो हम यहां पर item का thumbnail put कर देंगे, हर item का एक name होता है, तो हम name put कर देंगे, I think name नहीं है उसमें, वो title है, तो login करते हैं वापस से, यहां पर जाते हैं, admin panel पे और उपर orders को क्लिक करते हैं, तो 1, 2, 3 आ रहा है, items की photo भी आ गए है, name नहीं है, यहां पर title है, तो title भी आ गए हैं, तो इस तरह से काफी short and compact है, बट काफी information यह हमको दे रहा है, यहां पर कुछ photos है, original template में, I think हमको photos नहीं चाहिए, उसकी जगे हम item का total रख सकते हैं, या items में कितने particular items थे, number of items थे वो भी रख सकते हैं, तो यहां पर मैंने total amount दिखा दिया, आगे वाले में मैंने order का status दिखा दिया है, तो हर row में हम अलग-अलग चीज़ें दिखा रहे हैं, तो यह उनी से match होना चाहिए जो उपर heading है, उसे साब से ही मैं लिखते जा रहा हूँ यह सारी चीज़ें, तो status pending आ गया है, actions में अभी मैंने कुछ पुट नहीं किया, तो actions में मैं कुछ icons चहिए हैं, जैसे कि display more detail about this, तो एक eye का icon है, I think उसमें more detail आप रख सकते हूँ, तो उनको मैं properly import कर लेता हूँ, तो eye icon है, तो यहां पर मैं पुट कर देता हूँ eye icon, width जो अभी तक हम देखते हैं, width 6 हर जगे width 4 इस तरह की चीज़े हैं, आप vary भी कर सकते हूँ, तो यह eye जैसा eye icon आ गया है, और एक मैं edit का icon मनाऊंगा, क्योंकि जैसे अगर status edit करना हुआ, मैं को dispatch हो गया है यह उस तरह का तो उस तरह से, item के आगे, item की quantity भी missing है, तो मैं वह put कर देता हूँ, item title के आगे, तो यहाँ पे item के आगे उसकी quantity भी आ गई, तो अब आपको पता होगा यह particular item और उसकी क्या quantity है, और अगर आप उसको price भी दिखाना चाहें, कि एक particular quantity का क्या price था, तो एक तरह से पूरा छोटा सा summary of receipt आ गई है आपके पास, यह number है और यह आपके सकते हो यह dollar है, तो इससे थोड़ा differentiate भी हो जागा, इससे अच्छा भी layout आप create कर सकते हैं, बट एक short summary आपके पास में आ गई है, तो आई icon मैंने कर लिया था, ऐसे ही में कोई edit का icon चीए, edit के लिए मैं पास एक pencil icon का option है, तो pencil icon मैं put कर दूँगा, यहां पे second part में, तो यह last वाले column के अंदर मैंने तीन divs रख रख हैं, जो इस template में आये थे, यहां पे pencil का icon है, इस पे click करोगे तो आप अब इसको editable mode में कर पाओगे, अभी वो action हमने लिखा नहीं है, कैसे कर पाओगे, लेकिन हम ऐसाइज जूम करें, आगे हम बनाएंगे उसको, तो इसके अलावा भी कुछ columns हम बाड में add कर सकते हैं, देखते हैं क्या क्या चीज़े हैं, जिसे एक selected address है, यह address था कि delivery कि इस address पे होगी, तो यह भी काफी important है, कि order में आपको यह चीज़ भी admin को दिखाई दे, अगर उसको monitor करनी यह चीज़ है, तो यहां पे आप address या उसको shipping address कुछ भी कह सकते हैं, यह मैंने total amount के बाद यह heading add की है, तो एकदम exactly rows में भी आप देखना कि TD में आप उसी sequence में उसको add करना, तो यहां पे order.selected address इस तरह से आप कर सकते हैं, पर उसमें कई components थे, तो जैसे name होता है address में और उसके आगे आपके पास और भी चीज़े हैं, यह सारी चीज़े हैं उसमें, तो इन में से अगर आप चाहें तो सारी भी put कर सकते हैं, या जो भी आपके लिए logically sense बना रहा हो, तो मैं इसको name को तो strong में रख रहा हूं, और बाकी चीज़ों को मैं normal comma separated रख रहा हूं, तो order.selected street और उसी तरह से और भी जितने field है, city, state, pin code और phone number, इस तरह से मैंने सारी चीज़े put कर दी, तो यहां पे आए थोड़ा सा wide आगया है column और उससे सारा आपका table का layout है वो बाहर भी चली गई हैं, कुछ चीज़ें दिखाई नहीं दे रही है, तो पहले तो इस column को आपको control करना होगा, तो column के लिए एक तो column की heading है वो short कर सकते हो, जिसे तर order number मैंने short किया तो यह आ गया, पर अभी भी यह काफी आपका spacing ले रहा है, तो किस तरह से इसको short करें, हम यहां पर flex layout है तो उसमें भी changes कर सकते हैं, बाकी एक तरीका है कि मैं एक div use करूँ और हर चीज़ के लिए एक div use करूँ, तो div से क्या होता है अपने block element बन जाते हैं, तो यह comma separated value सब अपनी एक नई line में जाएंगे, तो एक तरह से एक wrapping हो जाएगी तो इन सब parts को मैं copy करता हूँ और यहां पर इसको cut कर लेता हूँ और यहां div के अंदर इसको paste कर देता हूँ तो अब यह पूरा part मैंने paste कर दिया, अब आप देखो तो address काफी compact आना चाहिए, save करते हैं वापस से, तो div भी actually flex की वज़े से यह सही से behave नहीं कर रहे है, तो मैं यह flex layout वाली चीज़ें हटा देता हूँ तो अब यह थोड़ा सा property दिखाई दे रहा है, अब सारी चीज़ें हमारी एक particular width में आप आरही है, तो यह जो icons हैं यह वैसे बहुत छोटे हैं clickability के हिसाब से तो मैं इनकी overall width थोड़ी सी increase करता हूँ, लास्ट वाल आइकन रिक्वाइड ही नहीं है, वो space रिक्वाइड नहीं है, इनको scale up कर देता हूँ थोड़ा सा, तो यहाँ पर भी इनकी width दी है 4, इसको भी मैं बढ़ाता हूँ, इसको मैं 8 कर देता हूँ, width and height, तो अभी icons काफी बड़े दिखाई दे रहे हैं, और easily clickable भी है, और यहाँ पर मैं margin right रखता हूँ, दोनों के बीच में gap भी हो proper, और अगर आपको इसको cursor वगरे भी change करना है तो आप कर सकते हैं, अभी तक इन eye icon और इस पे कुछ on click function हमने बनाया नहीं है, तो एक on click लिख देता हूँ, और इस पे मैं handle handler बना रहा हूँ, तो handle show, कुछ और details आपको show करनी है, मानलो इस particular order की और भी जादे detail, तो show वाला उससे div open कर देगा, और एक handle edit, तो edit काफी important है, edit में मैं चाहता हूँ कि हम editable कर सकें, order का कुछ part, तो ये handlers में मैंने pass कर दिया है, और यहाँ पर ये उपर ये चीज़ें बना लेते हैं, तो handle edit मैंने बना लिया, और console log में मैं handle edit, बस आपको लिखके दिखा रहा हूँ कि दोनों handlers काम कर रहे हैं, और handle show, तो दोनों अलग-अलग handlers हैं, तो click करने पर दोनों पर handle show क्यों आ रहा है, I think मैंने वो वापस है, handle edit, इस तरह से E, तो अब दोनों में proper आ रहे है, handle edit और handle show, अब इस से पहले कि हम आगे बढ़ें, हम इस discount वाले चीज़ को fix करेंगे, काफी टाइम से हमारे पास ये prices हैं, और discount price है जो काई जगे हम use ले रहे हैं और एक non-discount price है, और इसमें काफी confusion है, हमेशा हम price use ले रहे हैं, तो मैं discount price का एक method बना रहा हूं, जो हमने constant file बनाई थी उसमें, और इस discounted price को ही हम हर बार use लेंगे, तो basically वही जो formula है, बार-बार हम use करते हैं, कि 1- जितनी discount percentage है upon 100, उस तरह का formula है, वो हम यहाँ पे put कर देंगे, ताकि हर बार discounted price ही आपको show हो, चाए admin panel में हो, क्योंकि उसी price पे actually में user ने उसको buy किया है, तो यह पूरा formula मैं वहाँपस से repeat कर देता हूं, ताकि हर बार हमको यह formula जगे जगे पे नहीं लिखना पड़े, क्योंकि उससे error भी create हो सकते हैं, कहीं पे भी formula थोड़ा सा गलत हो गया, तो आपको एक गलत idea लगेगा price का, बाद में हम इस चीज़ को back end पे भी shift कर देंगे, तो मैं एक बार search कर रहा हूं, कहां कहां पे हमने prices put की हैं, जहां पे भी हमने item का dot price यूज किया है, वहां पे मैं इस discounted price function को pass कर दूँगा, और अपने आप यह उस price को convert कर देगा, तो discounted price और उसमें केवल आपको product pass करना है, बाकी वो उससे खुद उठा लेगा relevant fields, और भी जिगे हम सर्च करते हैं, तो यहां पे तो जैसे price है, वो हमने calculate किया है, टोटल amount है, तो total amount में भी discounted price पे आप total amount देख सकते हो, कि उसके हिसाब से उतना percentage होगा, ऐसे discounted price यहां पे भी, तो जहां पे भी आपको information दिखाई दे रही है, जहां दोनो price और discounted है, वहां तो ठीक है, आप एक price भी छोड़ सकते हो, लेकिन जहां पे भी आपने पुराना formula लगाया, discounted उसको भी हटा के, इम add.round भी नहीं चाहिए, यहां पे discounted price पूरा अपट कर सकते हो, तो जितनी भी जगे अभी तक आपने use किया है, या फिर जहां पे आपने गलती से अभी भी item.price लिख रखा है, जैसे यह user orders वाला page है, तो यह चीज हम common सब में add करते जा रहे हैं, ऐसे यहां पे checkout page पे भी, वही total आना चाहिए, payment के लिए भी, I think सारी जगे हमने replace कर दिया है, यह product details का page है, इस पे भी आप चाहिए तो discount price दिखा सकते हो, यहां पे यह गलती थी कि multiply नहीं लगाया था, अब यह formula काम करना चाहिए हर जगे, आप check कर लो, कि जैसे 912 price है, तो यहां पे भी 912 है, add करते हैं, cart में तो यहां पे भी 912 price है, और फिर नीचे आप इस ते से जाते हैं, यहां पे भी 912 price है, orders में आप जाके check करो, तो I think इस से नीचे कहीं है, यह तो पुराना है order, latest order को check करते हैं, तो यहां पे भी 912 price है, last 6th order में, अब handle edit पे वापस आते हैं, handle edit में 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 को एक particular item को edit करना है, admin panel में, तो हम edit करना चाहते हैं, उसका status, तो पहले तो यह चेक करना होगा कि किस पे हमने click किया, editable का लिए, तो editable item नाम से मैं एक state variable बना देता हूँ, या फिर उसकी id आप लिखतो, editable item id, और use state, और शुरू में id में minus 1 रख सकते हैं, बाद में हम कोई particular index भी pass कर सकते हैं, तो यहां handle edit में में मेरे पास item तो है ही, अब मैं उस item को set editable item कर दूँगा, और item.id पास कर दूँगा, तो यहां पे उसकी id होगी, आपके पास किसी भी item की, या फिर इसको clear लिखें कि कौन से id, तो यह मैं order id की बात कर रहा हूँ, तो यह यहां पे proper आ जाएगा आपके पास में, और वो id आ जाएगी, तो यहां पे केवल उसके लिए आपको इसको editable करना, editable करना मतलब यहां पे एक select box आ जाएगा, अभी order का status आता है, इसे pending अगयर है, उसकी जगे वहां पे आपके पास एक changeable option आ जाएगा, कि आप pending से dispatch कर दो या किसी तर से उसको change कर दो, तो option में values अलग-अलग होंगी, pending एक value हम ले सकते हैं, assigned ले सकते हैं, कि आपने basically dispatch कह सकते हो कि order dispatch हो गया, deliver हो गया है customer को, यह cancel हो गया है किसी भी reason से, आपका order cancel हो गया, आपको refund आ जाएगा उस तरह की चीज़ें, और उसी के corresponding में lower case में यहाँ पे उन्ही को values को लिख रहा हूँ, तो यह values के हिसाब से order की अलग-अलग states हो सकती हैं, आपके e-commerce के हिसाब से कुछ और भी state हो सकती हैं, तो यह सब आप control कर सकते हो, और अभी के लिए मैं इनको statically यहाँ पे लिख रहा हूँ, लेकिन real world में आप चाहें तो इनको कहीं database में या फिर कहीं constant की तरह लिख सकते हैं, पूरी array और maps से इसको generate करवा सकते हो, ताकि future में आपको select को edit ना करना पड़े, अगर कोई नई stage आ जाती है, तो यहाँ select on change में लगाता हूँ, और इसको handle करेंगे एक function में, तो handle update ऐसा कुछ बना लेते हैं, तो इसमें मैं order pass करना चाहूँगा, तो handle update वाले में हम order pass करेंगे और order की state update कर देंगे, तो order का status नाम से भी एक variable था, तो handle updated, अपडेट है शायद है हम पे, और इसमें हमारे पास event और order दोनों parameters आ रहे हैं, और dispatch, और dispatch में हमको order update का क्या हमने पहले बनाया था, तो उसे साब से शायद हमने अभी तक कोई भी update order बनाया नहीं है, तो मैं update order नाम से बनाता हूँ, patch type का ही होगा, यह order की जो update है यहाँ पास हो जाएगी, order की id यहाँ चाहिए होगी, तो order id तो order के अंदर से मिल जाएगी, I think यह पूरा सही है, तो यहाँ update order होगा, updated लिख दिया था हमने, और अब इसको call करना है, तो slices बनाएंगे इसके लिए, तो एक thunk बना लेते हैं, और update order async, जैसे हम हमेशा बनाते हैं, यहाँ पे इसको call करना होगा, इसको import कर लेता हूँ, यहाँ update order, और इसके कुछ cases बिल्ड कर लेते हैं, तो यहाँ पे मैं इसका भी case बना लेता हूँ, update order async, pending, और fulfilled, तो इसमें क्या होगा, कि order को आपको एक तरह से update करना है, update करना ही cases में हम पुराना order हटा के वो replace कर देते थे, उस तरह से कर सकते हो, या इंडेक्स directly पता है, तो उसको replace कर सकते हो, तो हमने कहीं update का पहले भी बनाया होगा, उससे हम same code उठा सकते हैं, जैसे card में हमने यहाँ पे update card का बनाया था, इसको मैं copy करता हूँ, और यहाँ पे put कर देता हूँ, और यहाँ पे initial state भी एक बना लेते हैं, तो orders नाम से state तो already है, तो state.orders में मैं find करूँगा, कि कौन सा particular order है, जिसकी id मेरे action.payload के id से, जो नया आया है, वो भी same id का आएगा, और फिर state.orders index पे मैं उसको replace कर लूँगा, तो इस तरह से, वो particular update हो जाएगा order, और हमको अपने आप react में वो दिखाई देगा, तो यहाँ पे dispatch करनी पड़ेगी अब आपको यह चीज, तो आपको क्या ध्यान देना है, कि पहले तो order में वो चीज update करो, तो updated order नाम से एक object बना लेते हैं, जिसमें पुराना सारा order होगा, और अब जो state आपने update की है, वो होनी चाहिए, तो status e.target.value, जो भी आपके select से आई है, value, वो इसमें आ जाएगी, वो status हो जाएगा, और अब इस updated order को आप dispatch कर दोगे, तो update order async के अंदर आप updated order पास्ट कर दोगे, तो इस तरह से इसका पुरा चलना चाहिए, तो यहाँ पे on change है, मैंने कुछ typing mistake की थी, यह on change होगा, और यहाँ पे आपको यह editable order id, इसके हिसाब से conditional भी पुट करना था, अगर order id is editable order id के बराबर है, तो जब बराबर है, तो आपको editable part दिखना चाहिए, तो इस तरह से मैं यह पूरा section लिख देता हूँ, तो जब order id, I think यह उल्टा लिखा है, क्योंकि चेक कर लेते हैं, एक बार admin में जाते हैं, तो अभी जैसे शुरू में ही आपको सारे editable दिख रहे हैं, तो यह हमने उल्टा लिख दिया, क्योंकि जब equal हो जाएगी id, यानि किसी editable id को आपने set कर रखा है, तो आपको editable part दिखना चाहिए, और otherwise आपको यह span का part दिखाता है, वो दिखना चाहिए, अभी जैसे सारे हैं, अब editable किया, तो यह particular edit हो गया, अब यह dispatch हो गया, तो क्या यह database में save हुआ है, तो वो तो हम अपने JSON data में जाके देख सकते हैं, पहले यहाँ पे देख लेते हैं कि Redux में, यह status dispatch तो हुआ है, pending से dispatch चेंज हुआ है, status भी, दो जगे है, और यहाँ पे actual data में जाके देखे हैं, तो status dispatch हो चुका है, इस order का, बाकी by default तो हरका pending होता था, अब दूसरी चीज यह करना है कि edit होते ही, editable वाली चीज हट जाए, वापस से, क्योंकि अब order update हो चुका है, तो अब वापस से वो normal mode में आ जाए, यानि आप set editable order id को वापस minus 1 या ऐसा कुछ value कर दो, जो exist नहीं करती है, तो अब जैसे आप pending से delivered करते हो, तो delivered हो रहा है, लेकिन उसके बाद ही अपने आप close हो रहा है, तो इस तरह से यह चीज हैं काम करती हैं, अब अलग-अलग जो यह status हैं, यह तो change हो रहे हैं और save हो रहे हैं, पर इनको थोड़ा सा color coded भी आप कर सकते हो, ताकि पता लगे कि pending वाला इक अलग color में, admin को ऐसा थोड़ा सा ठीक view मिलेगा, तो आप text color, background color दोनों का एक combination चेंज करके रख सकते हो, यहाँ पे class name में, तो इनको change करने के लिए अच्छा होगा कि मैं इसको एक string literal बना लूँ, और फिर कुछ variable की तरह class को पास करूँ, और variable में background और color दोनों font का color चाहिएगा, तो यहाँ इसको एक external function बना लेते हैं, तो external function हम कुछ उपर declare करेंगे, और उस function का कुछ नाम रख लेते हैं, जैसे choose color, और choose color में क्या चीज variable होगी, order का status, क्योंकि उसी की values हैं pending dispatch, और उसके साब से हमें switch case बना के यह भीजेंगे कि कौन सी class इस पे अभी लगानी है, तो एक better तरीका है, वरना वहाँ पे class में बहुत सारे conditional चीज़ें आपको लिखनी पड़ेंगी, तो choose color based on the switch, और switch में यहाँ पे आपके पास है status, तो switch में आप status pass कर दो, और उसके हिसाब से अलग-अलग case create कर दो, तो case है pending, जो status की value हो सकती है, वो सब एक case है, तो उस case में आप यहाँ पे यह return कर दोगे, यह values, तो वो वहाँ पे आपको बाद में class की तरह मिल जाएंगी, इनको आप simple string में भी लिख सकते हो, यह static values ही है क्योंकि, तो अलग-अलग case मैं बना लेता हूँ, तो यहाँ पे मैं dispatched कर देता हूँ, और yellow कर देता हूँ, फिर यहाँ पे delivered कर देता हूँ, और इसको green कर देता हूँ, और एक cancelled के लिए हम red color यूज़ कर रहे हैं, अब ध्यान यह देना कि यह जो cases हैं, exactly match होने चीए हैं उन values के, इसलिए ऐसे cases में generally एक constant declare करना ज़्यादा helpful रहता है, जो हम app constant js में डाल सकते हैं, पर यहाँ पर अभी जो चीज़े match हो रही हैं, जैसे pending और एक cancel का और देख लेते हैं, तो यह color सारे proper चल रहे हैं, लेकिन यहाँ directly string लिखना थोड़ी सी अच्छी practice नहीं है, बट अभी यह सारी चीज़ें काम कर रही हैं, तो admin panel में अब आप order का status भी update कर पा रहे हो, अब next चीज़ जो हम देखेंगे वो है pagination, क्योंकि अभी तक हमने जो order की list है, उसमें orders देखे हैं, लेकिन paginate नहीं की हैं, और मैंने कुछ dummy orders add कर दिये हैं, जिसे की 10 से ज़ादा orders create हो जाएं हमारे पैस, पर अब उनको हम multiple pages में दिखाने की कोशिश करेंगे, तो pagination का एक old logic हमने product की list page में लिखा हुआ था, तो उसको as it is use किया जा सकता है, और आप चाहें तो इस component को cut करके एक नया component बना सकते हैं, और इसको एक common component की तरह आप share कर सकते हैं, तो जिसे अभी तक मैंने जादतर features के अंदर component बनाए है, अभी मैं एक feature बना रहा हूँ जिसका नाम है common, तो common feature ऐसा है कि जो multiple चीज़ें अपस में, इसको shared feature भी आप बूल सकते हो, तो इस तरह से pagination नाम का एक component है, जो multiple जगे पे use होने वाला है, तो थोड़ा सा हो सकता है, इसको हमको modify करना पड़े, तो मैं पहले तो इसको export default कर लेता हूँ, और items page यहाँ पे imported नहीं है, यह इसकी dependency है, बाकि सब dependencies function की as a component है, यह icon यहाँ पे नहीं है, तो यह भी import कर लेते हैं, एक और icon होगा right का, तो अब यह एकदम separate component है, एक अलग file में, इसको पहले product list में वापस से put करके देखते हैं, कि सही से यह काम कर रहा है या नहीं, product list में वापस जाते हैं, कहाँ पे इसको use किया था, यहाँ पे use किया था, तो अब इसको import करना पड़ेगा वहाँ से, तो अब common से आपने import किया, बाखी सब values सेम ही है, तो अब आप एक बढ़ जाके check कर लो, कि product list सही से काम कर रही है या नहीं, बिल्कुल यहाँ पे ऐसा ही, इसको copy में कर लेता हूँ, और यहाँ पे हम paste कर देते हैं, तो यह pagination मैंने अब paste किया है, orders में, admin के orders page में, और इसको भी यह सब values चाहिए हूँगी, वर्क करने के लिए, तो यहाँ पे मैं इसको total order कर देता हूँ, actually यह सेम ही रखना होगा, क्योंकि same signature है, बट हाँ, value आप different दे सकते होगी, total items is total orders, तो इसलिए जब भी common component बनाए, तो नाम कुछ एकदम generic रख सकते हो, items हो गए रहे कि जगे आप कह सकते हो, total count यह इस तरह से, बट अब भी हम इसको ही reuse करेंगे, तो मैं constant इसके लिए भी handle page बना लेता हूँ, क्योंकि handle page में ही, आपका page change और उस से related चीज़ें रखी हुई होँगी, आप चाहो तो वो ही वाला code भी copy कर सकते हो, जो handle page वहाँ पर बना हुआ होगा पहले से, तो pagination का यह logic, यहाँ पर जो use effect में लिखा था, वो यहाँ से अटा के सीधे वहाँ पर पुट कर सकते हैं, और यहाँ पर आपको क्यों handle page को call करना होगा, तो जब भी page change हो, तो आप handle page को call कर सकते हो, तो यहाँ पर handle page में आपने एक page parameter पास किया हुआ था, तो वो page parameter यहाँ पर भी पास कर दें, और फिर set page में वो page आप कर दोगे, तो set हो जाएगा page, फिर pagination आजाएगा, उस हिसाब से आपकी query बदल निचे पर, अभी भी यहाँ 11th element है, तो वो आपको आप चलता हुआ, एकदम दिखाई दे रहा है, तो first page और second page, इस तरह से इसका pagination भी काम कर गया, क्योंकि बाकी सब चीज़ें तो इसमें थी, अब next is sorting, अगर मैं इन चीज़ों को sort कर पाऊँ, कई बार बहुत सारे orders होते हैं, तो आपको date से, date अभी हमने put नहीं की, backend में जाएंगे तो put करेंगे, लेकिन आपको जैसे एक amount से sort करना हो, या किसी value से sort करना होगी, orders को sort किया जाए, तो मैं एक on click handle sort बना रहा हूँ, अभी जैसे एक order id से हम कर लेंगे, जो अभी कोई खास sense नहीं है, लेकिन हो सकता है, अगर आपके order बहुत सारे हो, तो आप latest order number से उसको sort करना चाहते हो, तो handle sort और हम इसमें field पास करेंगे, कि किस field से sort करना है, तो id एक field है, तो इस तरह का हम handle sort नाम से एक function बनाएंगे, जो data को sort कर दे, तो handle sort, तो sorting में हम again हमारे JSON server के चीज़ों की help लेने वाले हैं, और बाद में backend में हम अपने database query से उस चीज़ को करेंगे, बट एक उसका structure हम create कर देते हैं, तो जैसे यहाँ पे sort का पूरा था, तो यह मैं copy कर रहा हूँ, जो हमने product API के लिए बनाया था, वो ही same हम order API में मैं वो part put कर रहा हूँ, ताकि query में वो sorting वाला भी वैसा का वैसा हम use कर सकें, तो यहाँ पे मैं sort भी pass कर देता हूँ, एक parameter यह भी चाहिए होगा, पूरे sequence में इसको add कर देना है, तो यहाँ पे fetch all orders में sorting और pagination एक object में आएगा, और यहाँ पे उसको spread करके रख सकते हो, अब यहाँ पे sort होगा, तो यहाँ पे हमेशा एक object ही आप pass कर सकते हो action में, तो इसलिए मैं उनको एक object के अंदर pack करता हूँ, तो अब यह sort चाहिए, तो sort अभी तक declared नहीं है, तो sort variable जैसे हमने वहाँ पे declare किया था, एक state variable की तरह आप ले सकते हो उसको, तो product API, product वाले से पूरा हम as it is copy कर सकते हैं, कि वहाँ पे कैसे call हुआ था, तो यहाँ पे जैसे हमने handle sort नाम से बनाया है, set sort और use state, पूरा बिल्कुल same structure आप use कर सकते हो consistently, तो यहाँ पे sort का इस तरह का structure था, underscore sort वो लेता था, और underscore order वो लेता था, एकदम यह handle sort ही आप copy कर सकते हो, कोई इसमें problem नहीं है, बस उपर field का आप ध्यान रखें, कि इसमें एक ही field हमने pass किया है, तो यहाँ पे जैसे हमने ID pass किया है, तो वो parameter उसमें एक बार चेक कर लें, कि उसमें किस नाम से है चीज़े, तो यहाँ पे मैं इसको sorting का एक order भी देना चाहूंगा, कि किस particular order में दो, तो sort pass कर रहा हूँ, और उसके बाद में किस order में मैं pass कर रहा हूँ, वो चीज़ भी important है, कि descending sort कर रहे हो, कि किस तरह से sort कर रहे हो, तो यहाँ पे जैसे एक option object दिया गया था, उससे वो सारा किया गया था, उपर में sort वाला ये भी बना लेता हूँ, set sort, क्योंकि state variable से ये काम थोड़ा easy हो जाएगा, क्योंकि state save होगी, तो हम अपने आप use effect में इस चीज़ को हर बार वापस से update कर वा सकते हैं, तो यहाँ पे sort id से, और order मैंने लिखा नहीं था, तो order में आप पास कर सकते हो, कि ascending या descending किस तरह से sort करना है, तो अभी मैं इसको sort.order मान लेता हूँ, equal to ascending, ठीक है, तो अगर पहले से value set हुई, तो उसे साब से, otherwise उससे just opposite हो जाएगी, तो अगर sort का order already ascending, क्योंकि इसमें ऐसा होगा कि हम click करेंगे, और click करके हम change करते रहेंगे, toggle करते रहेंगे, तो पहले से ascending है, तो descending, वरना उससे opposite इस तरह से, हमेशा चलता रहेगा, तो अब, ये pagination वाला logic मैंने यहां से हटा दिया, क्योंकि page अपने आपी, इस चीज़ को use effect में नीचे invoke कर देगा, जैसे हमने product में भी किया था, हर sort और हर के अंदर लिखने की ज़रूत नहीं है, ऐसे यहां पर मैं sort pass कर देता हूँ, तो अपने आप यहां पर जब भी sort में कोई change होगा, तो sort की जो नई value है वो pass हो जाएगी, sort की नई value कैसे create होगी, वो आप चाहे तो यहां पर भी बना सकते हैं, तो अब मैं इसको एक बार test करता हूँ, और click करते हैं, तो reading sort, तो अभी हमारा कुछ sort object प्रॉपरली बना नहीं है, तो पहली चीज़ तो यहां पर एक ही variable था, तो शायद वो e object गलत है, तो वापस से try करते हैं, अभी भी मैं click कर रहा हूँ, तो कुछ sorting हो नहीं रही है, तो कुछ problem है, sort object के अंदर आप देखो, तो underscore sort id और underscore order इस तरह से आ रहा है, तो क्या वो value सही हैं, पर यहां पर तो हमने इसको sort.order को check किया, sending या descending के लिए, तो थोड़ा सा हमारा syntax mismatch हो रहा है, एक तरफ हम sort underscore दे रहे हैं, और उसमें read हम करने कोशिश कर रहे हैं, के वल.sort को, तो यहां पर मैं इसको clear कर देता हूँ, कि यह sort options हैं, उसमें से sort और order पास करने, तो यह value इसको change करेगी, यही set sort में हो जाएगी, तो वो उपर sort option की जगे, इस value को पास करना था, अब sort में underscore order से आपको ascending descending मिल जाना चाहिए, तो अब यह properly ascending descending काम कर रहे हैं, तो यहां पर यह चीज भी चल गई, अब यही same sorting, अगर आपको किसी और चीज पर भी लगानी है, तो same logic को copy कर सकते हैं, यहां पर मैं cursor pointer कर देता हूँ, ताकि हो hand icon जैसा दिखे, एक और चीज है कि, किस order में sort है, उसके लिए आप एक arrow का sign भी दिखा सकते हैं, जनली ऐसा वो दिखाता है कुछ tables में, तो उस arrow के sign के लिए मैं up और down arrow यूज कर लूँगा, icons में, तो इसमें देखते हैं कुछ up arrow जैसा arrow up icon है, और arrow down icon है, यह useful होंगे, तो एक sorting, descending में हम down दिखा सकते हैं, ascending में हम up दिखा सकते हैं, इस तरह से, या उसका opposite जिस तरह से भी आपको user experience लगता है, तो order number के आगे मैं यह arrow up icon लिख रहा हूँ, और class name में मैं वो width जो हम देते हैं, width and height उस तरह से दे रहा हूँ, तो यह conditionally आएंगे दोनों icons, up और down के, depending on कि अभी sort, जो state variable है, उसका order आपने क्या set कर रखा है, तो order.sort.field, actually order.sort underscore sort, क्योंकि sort नाम की चीज़ के अंदर ही, underscore sort और underscore order है, is equal to id है, तो यह दिखना चाहिए, दूसरी बात यह है कि id है, लेकिन descending है या ascending है, वो भी आपको देना होगा, तो यह पूरा मैं copy कर लेता हूँ, और order के लिए भी लिखते हैं, underscore order, equal to ascending, तो यह first part दिखे, otherwise यह second part दिखे, तो यह bracket का थोड़ा सा ध्यान रखना, id तो दोनों में होना ही चीए, तभी यह part पूरा दिखेगा, और उसके अंदर थोड़ा सा change है, तो order.sort की ज़रुत नहीं है, sort सीधा state variable है, direct हम use कर सकते थे, अब यह थोड़ा सा arrow नीचे आ रहा है, तो इसको आप inline रख दीजे, ताकि एक नया line में नहीं create हो, उसी line में आज़े, तो अब इसके आगे आ रहा है, तो अब आप देख रहे हो, किस तरह से इसकी value है, और थोड़ा से spacing मैं देदेता हूँ, तो अब यह down arrow है, यह up arrow है, तो अपने हिसाब से आप user को पता रहेगा, कि यह किसी particular order में यह field sorted है, और यह arrow उसी field पे दिखाई देगा, जहां sorting apply की गई है, तो यह चीज यहाँ पे काम कर गई है, ऐसे ही मैं total amount से भी, इस चीज को sort कर सकता हूँ, या कोई और criteria से भी उसको sort कर सकता हूँ, तो अब आपको अगर कहीं और sorting लगानी है, तो बस इस part को copy करना होगा, इतना part, और कहीं पे भी आप paste कर दो, मतलब on click function, और order का जो यह arrow वाला part है, तो जिसे मैं total amount पे लगाना चाहरा हूँ, तो यहाँ पे मैं इसको बस total amount लिख दूँगा, और field को आप total amount exactly उससे match कर दोगे, जहाँ पे आपको sorting करनी है, बाकी सब I think generic code है, यहाँ पे भी total amount लिखना होगा, तो अब यहाँ पे total amount को check करते हैं, तो अब इससे भी proper sorting हो रही है, और arrow के उल इस पे आ रहा है, तो order ID पे नहीं आ रहा है, तो किसी भी field पे इस तरह से आप sorting सेट कर सकते हो, अब next चीज एक छोटा सा change मैं कर रहा हूँ, यह चीज थी जहाँ product deleted वगर है, हमने लिखा था, तो मैं एकदम से जम कर गया हूँ, product list पे, और product list में मैं user को यह भी दिखाना चाहता हूँ, कि product out of stock हो गया है या नहीं, तो यह चीज वैसे तो backend जब बनेगा तब stock कम होगा, लेकिन उसके लिए condition हम पहले से put कर देते हैं, कि अगर product is less than zero, या less than equal to zero होना चाहिए, तो वो out of stock दिखाए, तो less than equal to zero मैं कर देता हूँ, तो यहाँ पे out of stock आपको दिखाना चाहिए, तो वैसे out of stock कुछ अभी तक हुआगा ही नहीं, क्योंकि जितना भी dummy data है, उस पे कोई भी order करने से impact पड़ ही नहीं रहा, front end में तो at least, तो यहाँ data JSON में मैं manually जाके, किसी का zero कर देता हूँ stock, और अब आप देखोगे, तो out of stock वहाँ पे दिख रहा है, तो यहाँ पे यह product out of stock भी दिख रहा है, तो यह चीज हम बाद में करेंगे, back end में हम order के साथ ही चीज़ों का number reduce करेंगे, यहाँ पे मैं menu के name change कर रहा हूँ, dashboard नाम की कोई चीज़ थी नहीं, तो इसको मैं products लिख देता हूँ, तो user को तो बस एक products दिखेगा, यह दूसरा admin का products है, यह क्यों admin को दिखाई देगा, तो अब यहाँ पे उपर menus में आप देखोगे, तो user वाले mode में, जब एक normal customer है, तो क्यों products दिखाई दे रहा है, बाकी सब उसकी profile वगएर है, cart वगएर है, सब कुछ है यहाँ पे, सब कुछ working दिख रहा है, order का status वगएर है, admin में जाके चेक करो, तो उसके दो menus हैं, वो उसका orders है और products है, प्रोड़क्स जिसमें वो add table products, उसको दिखाई देते हैं, next product में कुछ एक change था, एक बार हमने एक bug देखा था, कि हम दो बार एक product को cart में add कर पा रहे हैं, तो वो final bug को यहाँ पे fix करनी कोशिश करते हैं, handle cart में जाते हैं, और यहाँ पे हमको कुछ condition लगानी होगी, जो यह new item हमने add to cart किया है, यहीं पे रोक ले, कि अगर already cart में ओ item है या नहीं, तो पहले cart लिखते हैं, यह use selector हमने पहले बनाए हुए थे, select items है, जिससे cart के सारे item हमारे पास आ जाते हैं, इसको items लिख लो, आप स्यादा याद रहेगा, अब items में पहले से देख लो कि, जो यह new item आप add करने वाले हो, इसकी id किसी previous item से match तो नहीं होती है, तो items.find index में आप चेक करो, कि item की जो id है, is that equal to new item की जो id है, या फिर आप कह सकते हो product की जो id है, क्योंकि वो product ही अब आप add करने जा रहे हो, तो greater than zero होगी, मतलब उसको कुछ मिल गई है value, greater than equal to zero, तो वो ये वाला काम करेगा, else वो आपको show कर देगा, console log में की already ये item added है, मतलब उसको अगर index, I think उल्टा हो गया, यहाँ पे less than zero होगा, मतलब minus one आएगी तो उसको नहीं मिली, तो वो add कर देगा, और otherwise वो आपको कह देगा, कि मिल गई, यह अभी import नहीं हुआ था, I think select items, तो एक बार मैं देख लेता हूँ, किस file में ये है, तो card slice में, I think ये था selector, तो यहाँ पे है, तो उसमें उपर, हम इसको import कर सकते हैं, तो यहाँ पे आभी, सम्हाँ intelligence नहीं चल रहा, तो आप यहाँ पे, manually card slice में, इसको add कर सकते हो, तो यहाँ पे ये, import statement आ जाएगा, अब चेक कर लेते हैं, मैंने add किया, card में, तो item add हो गया है, वापस से click किया, तो वापस से add हो गया, तो दोनों बार add हो गया, तो कोई तो problem है, तो क्या ID mismatch हो रहे हैं, तो items में आप देखते हो, तो इसका ID 1 है, और products में आप देखते हो, तो इसका ID 2 है, तो यह जो चीज़ है, यह जो condition है, वो match ही नहीं हो रही, क्योंकि items में, यह जो Apple वाला phone दिखाई दे रहा है, इसकी ID 1 दिख रही है, यह card में, और यहाँ पर actually में product की ID 2 थी, तो product की ID, card में रखे होए items की ID के बराबर नहीं है, इस वज़े से हमारी condition भी नहीं, और वो क्यों नहीं है, क्योंकि, I think यह पुराने हमारे logic से related है, जब हमने अपना logic बनाया था, तो उसमें से हमने, यह देखा था कि same product बार-बार भी तो दो user add कर सकते हैं, card में, तो इस वज़े से product की ID को कभी भी item की, जो card में add item है, उसकी ID ना बनाए, वरना वो हमारी database में, एकते से item ID की तरह act करेगा, तो उस चीज़ को हम देखते हैं, तो iPhone X की हाँ पे, actually में 2 ही है ID, वो उसकी product ID है, और card में आप देखो, तो हर बार एक auto generate होती है ID, ID 1, 2, यह हम नहीं बेज रहे हैं, हम तो ID को delete कर देते हैं, नीचे आप देखो, delete new item ID है, तो आप product ID नाम से, इसमें हमेशा product की एक ID, save करके रखो, जब item को add कर रहे हो, क्योंकि आप ID keyword यूज लोगे, तो conflict आ जाएगा, क्योंकि वो तो auto generate होनी चाहिए, वो primary key की तरह act करती है, basically database में, तो अब मैंने product ID पास कर दिया, तो उससे ही हमको match करना है, तो उपर भी हमारी condition में भी हम वो चेक कर लेते हैं, तो पहले तो मैं हटा देता हूँ data, क्योंकि दो same items add हो चुक्ये थे, और cart भी बिल्कुल empty यहाँ पर दिखाई दे रहा है, condition को एक बार चेक कर लो, कि product ID है, तो यहाँ पर भी item.product ID से, अब वो product की ID मैच करेगा, तो अब यह remove हुए, नहीं, अब add to cart करता हूँ मैं, वापस add to cart तो already added आ गया, same item अब आप नहीं add कर पाओगे, उसकी quantity आप जाके cart में ज़रूर change कर सकते हो, तो यहाँ पर हमारा front end का काफी कुछ काम खतम हो गया है, आप जैसे एक react alert library है, यह आप use कर सकते हो, यह section मैंने दूसरे वीडियो में put किया है, ताकि हम पूरा 12R का वीडियो हमारा complete कर सकें, और कैसे आप alerts generate करोगे, alerts ज़ादा अच्छे से दिखाई देते हैं, लिंक आपको नीचे एक वीडियो का मिल जाएगा, यहाँ पर मैंने कुछ loaders भी दिये हैं, ताकि API का वेट करने पर loaders दिखाई दें, ऐसे pop-ups दिये हैं मैंने, जिससे कि delete थोड़ा सा safely आपको पता लगे, जहाँ पर भी ऐसा action है, तो अभी आपके पास दोनों option है, चाहें तो आप वो additional वीडियो देख सकते हो, उसमें कुछ भी ऐसा नहीं है, जो कि हमारे logic को change कर रहा हो, तो आप directly अब backend वाला जो next section आ रहा है, उस पर भी jump कर सकते हो, बट आप चाहें तो नीचे description comments में जो एक link दिया हुआ, एक्स्ट्रा वीडियो को उसको भी जाके चेक कर सकते हो, front end का जो last part है, वो केवल और केवल UI को थोड़ा ठीक करने के लिए बनाया गया है, बट completion के लिए मैंने उसको add कर दिया है, और अगर आप एक continuity में चल रहे हो, और इस वीडियो को साथ साथ में project बनाना चाहरे हो, तो आप जाके वो extra वीडियो देख सकते हो इस moment पे, और वापस continue कर सकते हो, क्योंकि अब हम node का backend वाला part बनाने चाहरे हैं, अब backend का start मैं कर रहा हूँ, और यहां पे एक empty folder है, जिसमें मैं एक node project इंसराइज करूँगा, तो npm init पुट करते हैं, पैकेज जिसन बनाने के लिए, फिर default option सारे चूज करते हैं, तो यह पूरा initial part हमारी node की master class जैसा ही जाएगा, उसमें हमने जो setup किया था, वो ही सेम चीज हम करना चाहेंगे, तो जादा explanation की requirement नहीं है, अगर आपने वो class देखी है तो, तो मैं सबसे पहले script यहां put कर रहा हूँ, script में node index.js, क्योंकि वो मेरी main file होने वाली है, तो वहाँ पे node index.js, तो npm start से वो चलेगी, इसके अलावा, console.log में मैं hello डालके देख लेता हूँ, just to check कि node index.js आप सही directory में है या नहीं, तो hello run हो रहा है, node.mon भी मैं चेक कर लेता हूँ, node.mon एक package है, जिससे की continuously server चलता है, यह हमने पहले देखा हूँ है, इसको मैं एक dev script में लिख लेता हूँ, क्योंकि मैं generally node.mon पर ही चलाना पसंद करूँगा, ताकि हर changes save के साथ server खुदी reload हो जाए, तो npm run dev इस तरह से script चलेगी, तो यह भी perfectly work कर रही है, इसमें hello आ रहा है, और जो भी change हम करेंगे, उसके साथ server restart हो जेगा, मैं एक package n यूज़ करता हूँ, जिससे कि मैं latest node का package स्विच करना चाह रहा हूँ, तो मैं यहाँ पर sudo n ऐसे करके 18.6.0, यह n package के बारे में हमने पहले ही बताया हूँ है, आप कोई भी package manager यूज़ कर सकते हो, बस आपको ध्यान रखना है, मैं यहाँ latest 18th node version यूज़ कर रहा हूँ, इसके बाद मैं npm install express और mongoose कर रहा हूँ, तो यह install करने के बाद एक standard server जिस तरह से हम initialize करते थे, constant express equal to require express, फिर उसमें server variable बना लेंगे, जो कि express का initialized instance होगा, server पे .listen function यूज़ करेंगे, port number प्रोवाइड करेंगे, एक callback जो दिखाएगा कि server किस state में है, इस तरह से put करता हूँ, तो अब server started हो गया है successfully, अभी कोई API path नहीं है इस पे, तो एक get server पे path बना लेते हैं, और path का यहां पे callback होगा, जिसमें request response होते हैं, response में हम एक dummy response, कोई भी JSON हम pass कर देंगे, जिसमे status equal to success, इस तरह से मैं pass करता हूँ, तो चेक कर लेते हैं, 8080 पे, तो status success इस तरह का JSON हमारे पास आ रहा है, तो server हमारा जो है, वो properly functional हो गया है, तो अब मैं mongoose पे जा रहा हूँ, mongoose.js हमने काफी अच्छे से explain किया है, अपने backend वाले वीडियो में, और यहां पे उसका, उसी तरह का code हम connect करने के लिए यूज़ करेंगे, जिसमें await वाला code है, तो database से ही है, आपको connect करके दे देगा, तो mongoose में require mongoose लिखना है, फिर यह इस तरह से यह run करता है, अभी यहां syntax error आए कि await, जो है वो top level पे आपने directly use किया है, उसको async में यूज़ करना चाहिए था, तो मैं दूसरा एक function यूज़ करता हूँ, जो exactly हमने पिछली node class में यूज़ किया था, तो async function main, और अब यह await इसके अंदर proper है, और इस main को हम call कर लेंगे, और main पे हम catch भी लगा लेंगे, तो अगर किसी वज़े से ये fail हो जाता है function, तो इसका error यहां पे catch हजाएगा, और console log में हम print कर देंगे, तो अभी server started properly हो गया है, और यहां पे last में कुछ response भी आया है हमारे पास, तो कुछ तो error है, connection refused आया है, connect नहीं हुआ था, तो इसका reason है कि हमने mongodb start ही नहीं किया हुआ, तो mongod इसका demon होता है, अगर आपके proper installation है, तो mongod लिखके आप इसको run कर सकते हो, तो पहले मैं एक data directory बना रहा हूँ desktop पे, क्योंकि वहां पे हम data store करेंगे, फिर mongod-db path data, mongod लिखना है आपको, तो mongod-data path इस तरह से, यह अब successfully start हो गया है, यहाँ compass भी मैंने install किया हुआ है, जो इसको हम UI में देखने के काम आएगा, और server हमारा proper अब connected आया है, इसके अलावे यह console log लिख सकते हो, तो पता लग जाएगा कि await वाला statement पूरा हो गया है या नहीं, तो अब database connected आ रहा है, मतलब यह statement successfully execute हो गया, कोई error के लिए हम wait नहीं कर रहे हैं, तो अब हमारा database भी connected है, हमारा server भी operational है, तो हम एके करके वो APIs बना सकते हैं, जो हमको अभी dummy JSON server से हमने बनाई थी, तो मैं model बनाऊंगा, MVC का पूरा structure हमने अपने background में discuss किया है, तो वो ही structure मैं use कर रहा हूँ, models मैं बना रहा हूँ, models basically represent करेंगे, product को, order को, जो भी जो structures थे API के, जिन से हम REST API बनाते हैं, तो product.js नाम से मैंने इसको बनाया है, और product में मैं constant mongoose, require mongoose उस तरह से करेंगे, और जिस तरह से हमने पहले के classes में अच्छी तरह explain किया है, कि schema हम बनाते हैं हर चीज का, तो schema basically mongoose package से आता है, और इसको use करके हम नए-नए schemas बनाएंगे, तो product schemas हमसे important है, new schema इस तरह से लिखेंगे, और इसके अंदर एक object होता है, जो product का structure आपको देगा, finally हम export करेंगे product का model, तो model कैसे बनता था, mongoose.model के अंदर, आप model का नाम, जो कि मैं है string में product दे रहा हूँ, और वो schema पास करोगे, तो product schema, जो उपर हमने बनाया है, तो अभी हमने schema initialize नहीं किया, इसमें वो सारी चीज़े होंगी, जैसे की title of the product होगा, इसका type आप दे सकते हूँ, इस पर validations आप दे सकते हूँ, सभी चीज़ें जो mongoose में हमने पहले भी सीखी हैं, वो सब आप यहाँ पर use कर सकते हूँ, तो required true इस तरह से इसका structure मैंने दे दिया, ऐसे description था, बहुत सारी चीज़ें, मैं data JSON ही copy करके ले आया हूँ, front end से, तो यह एक particular object दिखाई देता था product का, तो वैसा ही हम उसको copy करते हैं, उसका ही structure, description इसमें है, price इसमें है, price का type, एक number type का होगा, इसमें minimum, maximum validations आप दे सकते हो, तो minimum में zero, और क्या message आएगा, अगर validation नहीं हुआ, तो जैसे wrong minimum price, maximum और wrong maximum price, तो यह errors आपको console में दिख जाएंगे, अगर कुछ error create होता है, तो price हमने लिया, फिर हमने discount percentage लिया, एक एक करके मैं सारे fields यहाँ पर, validation में put कर देता हूँ, तो इनके messaging भी मैं set कर देता हूँ, तो rating के लिए भी मैं same कर रहा हूँ, rating 1 to 5 हो सकती है, तो वो ही minimum maximum range कर सकते हो, वैसे rating में हमने वहाँ पर zero set की है, initially, तो default में यह zero set कर देता हूँ, तो अब देखेंगे, बाद में कि यह validation इस पर भी, default value पे भी apply होता है या नहीं, इसके अलावा stock है, stock में minimum zero stock हो सकता है, किसी भी चीज़ का, maximum limit मान लीज़े, आप नहीं देना चाहते है, validation भी नहीं था यहाँ पे, तो वो put कर सकते हो, default value I don't think जरूरी है, बट अगर कोई product by default add होता है, तो उसमें zero as a default रख सकते हो, फिर brand, brands में आपको पता है कि कुछ limited ही है, बट जो भी है वो type of string है, वैसे brand में हमारे पास और भी चीज़ें थी साथ में, category है, category भी string है, thumbnail एक URL था पर वो string यह है, images एक array of strings है, deleted एक boolean था, जो बताता था कि product deleted है, इसका status क्या है, by default इसको हम false initialize करेंगे, इस तरह से और भी field हो सकते हैं, feature में हम और field भी इसमें add कर सकते हैं, बट अभी के लिए front end से जैसा हमने बनाया था, उसे साब से यह schema में को proper लग रहा है, अब इसका एक controller बना लेते हैं, controller basically in models पे कुछ actions होते हैं, CRUD operation हम बना के लेखते हैं, तो सबसे पहले जैसे आप create का बना सकते हो, या fetch का बना सकते हो, तो create product, exports.create product, फिर request response, और request response क्यों आप दे रहे हो, क्योंकि यह जो exact controller function है, यह आप route में पुट करोगे, तो आपको पता होगा, नोड में कैसे route हम express में लिखते हैं, उसमें उसी format में काम आएगा, अब मैं constant product equal to new product, यह structure है, मौंगूज में जैसे आप object oriented way में बनाते हो, यहाँ जो मैं प्रोड़क्ट वेरियेवल अंदर दिया है, इसको actually body लिख देते हैं, request.body, यह कहां से आएगी request body, यह आएगी आपके API call से front end से, तो यह चीज आपको ध्यान होनी चीज़, ऐसे connect होगा हमारा backend front end, और product.save में आप error और doc, इस तरह के format में receive करते थे चीज़ों को, और अगर error है, तो आप status 400 वाला कुछ भेज देते हैं, जिसमें आप बताते हैं कि कुछ error है, आपके data में इस वज़े से save नहीं हो पाया, यह कुछ server में error है, तो response.status 400 bad request और json में error भेज दोगे, otherwise response.status 201 जो बताता है resource create हो गया है, वो आप भेज दोगे, तो यह एक typical structure है, जो हम बार-बार use लेंगे, पहले भी हमने projects में use लिया है, अब server पर मैं post request करता हूँ, और उसमें products API पर post request, तो generally post ही create के लिए use की जाती है, अब इसमें यह API भी create हो गई, अब हम कुछ middleware set करते हैं, middleware में जैसे express.json, ताकि हम json type की body expect करें frontend से, तो वो parse हो जाए request.body में, इस तरह का body parser होता है इसमें, यह सब हमने पहले के course में देखा है, तो मैं इसको ज़्यादा explain नहीं करता जा रहा हूँ, और अब यह create product वाला जो function हमने controller में लिखा था, इसको use करने का time आ गया, और इसको attach करना है हमको इस route से, तो अंदर इसको लिखने की ज़रत नहीं, आप सीधे यहीं पर उसको put कर सकते हो, बस इसको import ज़रूर कर लेना, तो आपको देखना होगा है, यहाँ पर auto import भी हो सकता है, अब मैं open कर रहा हूँ, एक API test करने के लिए, और हम postman use करते हैं, इसमें आप देखोगे, यह get API तो चल रही है, और products में, प्रोड़क्स को as a JSON body के अंदर भेजूँगा, तो raw में यहाँ पर JSON select कर लो, अब यह data कहां से आप लाओगे, तो sample data हमारे पास पहले से ही ready है, data JSON में तो इसमें से एक product हम उठा लेते हैं, ID अप मत copy कीजेगा, ID खुद database generate करता है, यह proper JSON इसको नहीं लग रहा है, क्योंकि I think कुछ comma या quotes का भी फरक हो सकता है, तो यहाँ पर मैंने actually JSON अब select किया है, अब यह इसको proper JSON की तरह पास कर रहा है, तो यह चीज परफेक्ट है, अभी आप देख लो, अब एक test database है, उसमें products है, और products में अभी कुछ भी नहीं है, तो हमने test ही नाम रखाता है, चाहिए database का इसको बदल भी सकते हैं, e-commerce वगरे हैं, इस तरह का हम इसको नाम proper देना चाहेंगे, अभी के लिए मैं इस collection को हटा देता हूँ, देखेंगे first action, और नया database ही बना देता हूँ, e-commerce नाम से, तो सब कुछ शुरू से initialize कर रहा हूँ, मैं अपने local database environment में, तो अब server वापस से restart हो गया, तो test करते हैं, इसको product सही है, post सही है, data सही है, send करते हैं, तो send में अभी कुछ error आ गई है, कुछ कमी होगी हमारे server में, तो अब यहाँ पर देखो, save is no longer accepting callback, यह काफी लोगों को यह error आएगा, और हमारी पिछली classes में भी error आए था, इसका reason है कि, Mongo 7 version के बाद में, अब केवल async await और promise based चीजों को ही ले रहा है, उसने callback वाला पूरा structure ही गाइब कर दिया है, तो यह बहुत बड़ा change है, तो यहाँ पर आपको await यूज करना होगा, तो आप इसको practice बना सकते हैं, कि अब callback वाला structure नहीं use करना है, तो मैं यहाँ पर async कर देता हूँ, इस चीज को await कर देता हूँ, तो वही बात रहेगी response आजाएगा, बस try catch आपको लगाने पड़ेंगे, error catch करने के लिए, तो response यहाँ पर console में विपास आजाएगा, तो अब e-commerce में product आगए, product तो पहले भी शायद सेव हुआ था, बट callback नहीं चला था, अभी भी error आजा रहा है, और यहाँ पर check कर सकते हैं, वापस से run करो, और अभी भी वो wrong ratings आ रही है, तो मैंने rating actually भेजी नहीं है, लेकिन वो default rating की वज़े से, वो issue हो रहा है, default rating भी 0 करती है, और आपने का था कि minimum 1 होनी चाहिए, तो यह दोनों आपस में clash कर रहे हैं, तो यहाँ 0 कर दो इसको minimum को, I think अब यह चलेगा, send करते हैं, यहाँ पर यह चल गया, आपका database में connect हो गया, शायद आपने response प्रॉपरली वापस भेजा या नहीं, तो postman में नहीं आया होगा, लेकिन यहाँ पर console में response आ गया है, तो console में ना करने की जगे, इसको हम इस तरह से error, if error वैसे भेज देंगे, तो पुराने वाला मैंने copy किया है, तो try के अंदर check करेंगे, कि product save होता है या नी, और अगर product save हो जाता है, तो status में वोई 201 और dock, और अगर error आता है, तो catch में error और 400 एंद error को हम भेज देंगे, तो अभी तो इसमें एक product हमारे पास already saved है, आप चाहो तो इसको वापस से एक और product भेज के, पूरा code एक बार recheck कर सकते हो, यह delete कर देता हूँ मैं इस product को, क्योंकि यह पुराने code से generated है, अब restart हम कर रहे हैं, server, और send करके देखते हैं, तो अब यह आपका iPhone 9 से वो गया है, ID भी underscore ID आ गया है, वो सब Mongoose create करता है, अब मैं यहापे एक चीज कर रहा हूँ, जिसको हम कहते हैं, virtuals इसलिए help करते हैं, कि एक virtual data field बना देते हैं, जैसे मैं यहापे product schema में, virtual ID बना रहा हूँ, इसमें आप getter setter function होते हैं, तो जैसे मैं dot get में callback function लिख रहा हूँ, तो यह आपको बताएगा, कि आपको underscore ID को ही as a ID return करना है, क्यूंकि front end में हम हर जगे ID यूज कर रहे हैं, नहीं कि underscore ID, और आपको यह product schema dot set json, इस तरह का लिखना पड़ेगा, तभी virtuals enable होंगे, और जब भी आप response dot json भेज होगे, तो अपने आप यह virtual ID create होके add हो जाएगी, आपके data के response में, और finally में underscore ID को transform function यह है, यह आप सीधे copy कर सकते हैं यह format, इससे वो underscore ID हट जाएगी, तो यहाँ पर ID नाम से वो आई, तो आप यह compatible होगे, एकदम होगे front end पे तो, तो database में तो underscore ID है, लेकिन virtual जो schema होती है, उससे कुछ ऐसे field बन जाते है, virtual field, जो आप use कर सकते हो, front end पे भीजने के लिए, वो at the run time ही calculate किये जाते हैं, database में store नहीं होते हैं, तो मैंने title में unique validation भी add कर दिया है, ताकि same नाम के दो product ना आ जाएं, तो यह आप optional है, यह आप कर सकते हैं, next मैं routing देख रहा हूँ, तो routing क्या होती है, कि कि किसी एक particular path में, या end point बोल सकते हो, उस पे आप किसी controller को attach कर रहे हो, तो routes एक folder बनाता हूँ, उसके अंदर मैं product.js बनाऊंगा, तो यह products.js क्या है, यह है routes की file, तो मैंने इसको products नाम दिया है, क्योंकि generally उसी नाम का मैं path देने वाला हूँ, तो इसमें मैंने sleep ruler यूज़ किया है, now express, require express इसमें भी लिखना होगा, क्योंकि यहाँ पे हम एक router यूज़ करेंगे, जो express package के अंदर आता है, तो express.router जिसमें our capital है, तो वो initialize करेंगे, अब इस router पे हम अलग-अलग path लगाएंगे, इसी तरह के path जैसे हम जो server पे लगाते थे, तो server पे जैसे post होगरे करते थे, अब उसको हम थोड़ा से divide कर देंगे, हम path को directly server instance पे ना खरके, अलग-अलग router instance पे करते हैं, तो जैसे post बनाया था, तो मैंने यहाँ पे products slash post और create product उसमें put कर दिया, तो यहाँ पे अब इस router पे मैं multiple path भी बाद में put कर सकता हूँ, lastly मैं export.router equal to router इस तरह से router को export कर दूँगा, तो एक तरह से यह जो particular file है वो router export करेगी, तो इसको import कर सकते हो आप constant product router, क्योंकि default export किसी तरह से भी नाम लिख सकते हो, products router dot slash routes और products इस तरह से आप लिख सकते हो, तो यहाँ पे जब आप server में इसको as a middleware attach कर सकते हो, और उसके आगे आप लिखोगे products router, तो यहाँ नोड वाली class में सारा देखा था, तो products में dot router क्योंकि वो object की तरह export होता है, तो यहाँ पे इसको क्योवल slash आप पुट कर सकते हो, क्योंकि base path में ही products आ गया था, तो slash products तो base path में ही है router के, यानि उस router object पे जितने भी path आप बनाओगे, उसमें पहले slash products तो add होई जाएगा, तो उसके आगे मैंने just slash दिया है, मतलब कुछ भी एक तरह से add नहीं होगा, तो यहाँ पे अब run करके देखो, तो अभी भी यह proper API चल रही है, मतलब अभी भी path गढ़ बढ़ नहीं है, यह पर organize करने के लिए काफी अच्छा तरीका है, कि routes आप model के हिसाब से, या controller के हिसाब से, जो भी एक हमारा है, products और वो अलग-अलग रख पाओगे, तो अब हम front end का यह part देख रहे हैं, क्या-क्या APIs थी, तो जैसे उन सबको ही, हमको one by one replicate करना है, क्योंकि वहाँ पर तो हमने JSON server से dummy API करी थी, अब उनको असली API से replace करेंगे, तो एक API तो हमने बना दी, create वाली जो API है, वो almost, I think हमारी perfectly work कर रही है, ऐसी fetch all products था, तो उसमें सारे products को fetch करने की API थी, तो यहाँ पर मैं fetch all products लिख सकता हूँ, तो काफी simple होती है, यह API mongoose में basically आपको एक find query लगानी होगी, तो constant products is, सीधे product model पे dot find, और कोई भी आप criteria, सारी, यहाँ पर आपको query string देना होगा, जो आप को याद होगा न, कि क्या-क्या conditions होती थी, उसे साब से आप fetch करते थे, तो वैसे भी fetch all products हमने कमी use नहीं किया, तो यह filter वाली यह सारी चीज़ें, filter, sort, pagination, अब यह back end पे जाके काम करेंगी, तो front end पे तो हमने किवल json server को use लिया था, उसके कुछ style पर यहाँ पे ध्यान देना होगा, कैसे इनको बनाए, तो request.query में .sort, या underscore sort था शायद उसका न, वो आप search करोगे, और फिर देखोगे कि, अगर underscore sort है, और order भी होना चाहिए उसके साथ में, generally sort और order साथ में चलते हैं, तो यह दोनों चीज़ें हैं, तो basically sorting की request आई हुई है, तो हम await लगाएंगे, इस query पे, चूपर product.find query है, वो एक तरह से execute नहीं हुई है अभी, तो उस पे sort लगा सकते हो, sort में आपको generally वो field देना होता है, तो object format में देते हो, title और सामने देना होता है, descending की ascending, तो by default, तो title को कैसे लिखोगे, एक square bracket में, एक level पर ही sort हमने अभी तक इसमें दिखाया है, तो एक ही काफी है, मदब multiple चीजों पर sorting अभी possible नहीं है, एक साथ, तो इसके बाद में, जैसे filter का criteria है, तो filter का मतलब की category में, smartphone, laptop, इस तरह से होगा, वैसे हमको multiple category भी support करनी है, अभी इसमें, previous example में, ही काम करती थी, पर यहाँ उसको थोड़ा change करेंगे, तो अभी पहले category में put कर देता हूँ, कि अगर category भी query में आई, तो मतलब कोई ना कोई चीज से हम filter करना चाहते हैं, और यहाँ पर उसी query में find लगा देंगे, और category इस तरह से pass कर देंगे, ठीक है, तो यहाँ पर find आपको query पता होगी, किस तरह से act करती है mongos की, उसको आप सीधे उसमें, सीधे category दे सकते हो, request.category में उसकी value होगी, कि कौन सी category आपने भीजी है, ऐसे ही brand के लिए, brand में आपने कौन सा query में brand भीजा है, उसे साब से आप find query sort करते जाओगे, तो query को एक तरह से टुकडों में आप divide कर सकते हो, mongos में इस तरह से वो चलता रहेगा, और इसके अलावा pagination है, pagination तो सब में ही act करता है, तो उसके लिए भी हम लिख सकते हैं, एक चीज़ ध्यान रखें, इसमे request.query में अगर page parameter हुआ, अगर backend पे page parameter भीजा गया, या underscore page था शायद उसका नाम, और underscore limit यही json server पे काम करते थे, तो उसी तरह के दो parameter यह expect कर रहा होगा, इसमें यह skip query करेगा, skip query होती है, कि इतने documents में को skip करने हैं, तो skip को कैसे बनाएंगे, इसके लिए वही logic लगाते हैं, कि पहले हमारे पर page size पता होना चाहिए, page size basically limit, जैसे अगर आपने 10 की limit है, तो page size वही होगी, तो फिर page क्या होगा, page यही होगा, request.query page, और skip कितना करना है, skip करना है, page side into page minus 1, यह formula हमने पहले भी कई बार देखा है, उतनी भेजनी है, इनको मैं थोड़ा reorder कर रहा हूँ, सबसे पहले category और brand से filter होना चाहिए, फिर limit होना चाहिए, और last में जो data है, वो आपका sort होके आना चाहिए, या फिर पहले sort होना चाहिए, क्योंकि आप देखोगे e-commerce में, जैसे आप top से sort करते हो, बेज देंगे, तो यही पूरा यहाँ पे मैं, इसको get path पे लगा दूँगा, तो get में भी आप सीधे slash दे सकते हो, क्योंकि products तो already based path पे लगा हुई है, और यहाँ पे मैंने जो यह अभी मनाया, fetch all products, backend में, वो आप put कर सकते हो, इन में dot से सीधे chainable भी है यह, इस तरह से आप कर सकते हो, आप मैं सीधे यहाँ पे एक नई query लिखता हूँ, postman में, और इसी तरह की होगी, बस get होगी, तो इसमें आपको इस response में product मिल गया है, तो यहाँ पे जैसे यह second product भी मैं put करता हूँ, और उसके बाद आप चेक कर सकते हो, यहाँ थोड़ा सा response गलत था, तो यहाँ पे वापस से मैंने try किया, तो मैं इसमें data put करता जा रहा हूँ, ताकि थोड़ा सा हमारे find query अच्छे से दिखाई दे, तो मैं क्यों कुछ नहीं कर रहा, मैं one by one यह data post में put करता जा रहा हूँ, और refresh करेंगे, तो यहाँ चार document आपको database में दिख रहे हैं, अब जाके हमारा get query वाला लगा के देखते हैं, ताकि हम उसको एक दो और add कर लेते हैं, शायद कुछ इसमें 5 elements हो गए, तो अब यहाँ पे कुछ error भी आ रहा है, assignment to a constant, तो यहाँ पे actually मैंने let लिखना था, मैंने const लिख दिया था, तो अब हमारी query को हम test कर सकते हैं, तो यहाँ पे मैंने test किया, उपर आप देखो मैंने category में smartphone दिया हुआ है, तो smartphone जितने हैं केवल वही आएंगे, तो यहाँ पे 4 results आए, यहाँ laptops में देता हूँ और फिर send करता हूँ, तो laptops जितने हैं, जिसमें एक ही laptop मैंने last में put किया था, और यहाँ पे वापस smartphones मैं करता हूँ, and इसमें अभी मैं sorting भी कर देता हूँ, तो underscore sort में मैं price field से sort करूँगा, और order क्या रखूँगा मैं descending, तो अभी यह चला के देखता हूँ, तो देखो सबसे ज़ादा top पे price टॉप वाले आए हैं, और उससे नीचे कम आए हैं, ascending कर देता हूँ, तो lowest price सबसे उपर, और सबसे last में highest price, तो यह सारी queries हमारी perfectly काम कर रही हैं, और हमने structure भी change नहीं किया, बिल्कुल front end में जैसी query expected थी, वैसी ही यहां back end में भी हमने बना ली, और इसके आगे अगर मैं page भी test कर लेता हूँ, और पेज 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 इकल टुवन, and limit थोड़ी छोटी रखते हैं, यह कम queries हैं, तो limit is 2, यानि page size केवल 2 है मेरे पास में, तो आप में को 2-2 result वो दिखाएगा, तो यहां पे जैसे 2 result मेरे पास में आए हैं, तो जिसमें category smartphones हैं, तो 2 result यह आ गए, और आप देख सकते हो, इसमें OPPO वाला एक phone है, एक iPhone 9 है, फिर next page पे, page 2 पे जाता हूँ, तो iPhone X है, और Samsung Universe है, इस तरह से मैं आगे बढ़ रहा हूँ, तो हर page में 2 distinct result भी आ रहे हैं, तो PGNation का logic भी हमारा perfectly work कर रहा है, सब कुछ इसमें हमने test किया, तो यहाँ पे थोड़ा सा आप ध्यान रख सकते हैं, कि बिल्कुल वैसी ही, जैसे front end पे आपने imagine की थी, वो API आप यूज़ करें, इनके header सा लग है, यहाँ पे आपको X count वाला header नहीं मिल रहा, जो PGNation के लिए ज़रूरी था front end पे, तो मैं यहाँ पे एक नई query लिख रहा हूँ, total docs, और total docs का है query.count, यह जो query हमने बनाई थी, बस उसमें count लगाना है, कि कितने docs हैं, count अल्रेडी मॉंगूज में होता है एक function, तो वो हम total docs नाम से यहाँ पे print करा के देखते हैं, तो यहाँ run किया, तो total docs 4 आ रहे हैं, लेकिन क्या total docs 4 हैं नहीं, 6 थे total docs थो, बट इस case में हाँ, अगर इस filter के हिसाब से सोचें, तो हाँ total docs 4 ही थे, तो अब मैं यहाँ x total count नाम का एक header, backend में भी बनाता हूँ और उसमें यह total docs भेज देता हूँ, तो response में कैसे headers हम लगाते हैं, तो इसको express की documentation से भी आप एक बार recheck कर सकते हो, तो express में जाओ, header का reference देखो, वहाँ पे responses में आप देखोगे, कि header किस तरह से भेजा जाता है, तो इसमें एक set करके होता है, तो यहाँ पे यह set दिया हुआ है, तो कोई भी set में आप header का नाम और header की value दे सकते हो, तो यहाँ पे set लिखेंगे और header का नाम था x total count, जो json server पे यह पहले से बनाता था, तो मैं उसी को use कर रहा हूँ, और total count, यह जो मेरी total count उपर से आई है, उसको pass कर रहा हूँ, तो अब मैंने send किया, अब यहाँ error आई है, तो problem यह है कि, I think total count नाम शायद गलत है, यहाँ total docs था हमारे पैस में, एक बार फिर से check करते हैं, हाँ यह मैंने, इसको uncomment कर दिया, आई वापस run करके देखते हैं, तो कुछ error और आ रही है, मतलब, जब भी मैं इस query को हटाता हूँ, तो एक query में problem हो रही है, तो I think हमको query भी अलग-अलग बनानी पड़ेंगी, total product query केवल उसकी count के लिए, तो same query को हम count के लिए, और products के list के लिए नहीं use कर सकते, तो एक copy बना रहा हूँ मैं basically इसकी, इसका नाम है total product query, और उस पे भी यही सब criteria मैं copy करता जाँगा, तो problem क्या है कि count हम सीधे नहीं लगा सकते, अगर count किया तो execute हो जाएगी, और फिर हमको उससे list नहीं मिलेगी उसकी, तो मैं exactly एक copy बनाता जा रहा हूँ, यहां total products query वही है, जो query है, बस last में मैं इससे count निकाल लूँगा, तो main query को मिरे को एक तरह से execute नहीं करना पड़ेगा, तो अब यहां total docs में query.count की जगे, total query.count, तो यह आप समझे, एक बारी execute हो सकती है query, तो अब मैं इसमें निकाल के देखता हूँ, तो अब भी भी error आ रहा है, अब blank आ रहा है actually, error नहीं है, तो क्या issue हो सकता है इसमें, तो यहां पे जो total docs है, शायद इसका नाम सही नहीं लिखाता, तो यहां total count की जगे, total docs आप pass कर दीजे, तो वो proper variable है, अब limit में send करता हूँ, अभी दोनों चीजें आ गई हैं, और headers में भी देखो, तो x total count में 4 आ गया है, तो अब हमारे पास exactly वैसी चीज़ है, जो की front end को expected थी, तो front end में हमको कुछ भी change नहीं करना पड़ेगा, वही server वाली चीज़ यहाँ पर काम करेगी, we have to try with multiple categories, यह हमने पहले भी decide किया था, कि अभी तो एक ही category के इसाब से चलता था, तो हमको वो criteria, क्योंकि अभी मैंने बिस category में केवल simple find लगाया, तो यह भी केवल एक category support करेगा, तो वो हम आगे करेंगे, बट अभी के लिए next queries पर चलते हैं, fetch category और fetch brand, इनका भी हम बनाते हैं, तो उसके लिए model मैं set कर देता हूँ, जैसे अभी simply set किया था, category.js, और इनके model तो काफी simple है, तो मैं product schema को copy कर रहा हूँ, just for reference, और उससे हम अभी category schema बनाना चालू करते हैं, तो यहाँ पर मैं category schema लिख लेता हूँ इसको, category में तो बहुत कम चीज़ें थी, जो meaningful थी, I think label and value, यहाँ मैं हर जगे category replace करता जा रहा हूँ, इसका model का नाम भी category होगा, export करोगे इसको category के नाम से, तो हर जगे आप बस change कर रहे हो, product schema की जगे category, और इसमें value, label, checked, यह सब चीज़ें थी, हमने front end पे देखा था, यही सब चीज़ें थी, तो value, label, और value, दोनों किस टाइप की चीज़ें, दोनों एक string हैं, और दोनों required तो हैं, unique भी put कर सकते हो, क्योंकि unique भी हैं, वरना फिर दो category सेम नाम की हो जाएंगी, checked वगरे शायद required ही नहीं था, तो मैं उसको भी नहीं put कर रहा, तो बिल्कुल सेम ऐसा ही brand का होगा, तो brand.js यही होगा, जो category जैसा है, तो brand schema आप बनाते हो, और यहाँ पे brand schema, और इस तरह से वो कर देते हो, और model का नाम भी आप चेंज कर लो, तो brand और यहाँ पे brand, तो इस तरह से हमने यह भी model set कर लिया, इसके लिए भी हम controllers बना लेते, तो मैं एक brand.js controller बना रहा हूँ, और इसमें हम, हमको वो API चाहिए होगी, जिससे हम fetch कर सकें, यहाँ पे actually fetch all products इसका नाम होना नीच यह था, बट अभी यहाँ पे fetch all brands में तो fetch, सारे brands ही हम करने वाले हैं, तो इसको मैंने query को, का header copy कर लिया है बस, और fetch brands लिखेंगा, और query तो बहुत simple होगी इस case में, सारे brands हमको लेके आने हैं, तो try करता हूँ मैं, उसके अंदर catch लिखता हूँ, और फिर error, इस तरह का block हमेशा await के साथ यूज करना easy है, फिर constant में, brands में equal to, हम करेंगे await, और यहाँ पे हम brand का जो model है, उस पे dot find लगाएंगे, और कोई भी condition देने की ज़रुत नहीं है, सारे हमको fetch करने हैं, तो finally, brands में हमारे पास सारे docs हम expect करते हैं, इसमें exec भी आप लिख सकते हो, but I think, वो वैसे भी execute हो जाएगा उसके बिना, अब response.status में 200, यह अगर successfully हुआ तो, और जेसन में brands हम भेज देंगे, और catch में अगर error आया, तो response में हम हमेशा की तरह एक error status भेजते हैं, जिसमें status हम 400 भेज देते हैं, generally bad request का, वैसे इसके अलावा भी कुछ हो सकता है, और json.json में हम error भेज देंगे, तो यह एक particular format में use कर रहा हूँ, similar thing आप category में भी put करोगे, तो एक और इसकी copy में बना लेता हूँ, brand की, और उसका नाम में category रख देता हूँ, तो अब जैसे मैंने fetch brands बनाया था, इस brand model से वैसी category, और यहाँ पर fetch category कर देता हूँ, तो यहाँ पर category आप पास करो, उपर वो import हो जाएगा, यहाँ पर इसको categories कर दो, अब मैं routes में भी brands का route बनाता हूँ, तो जैसे इसका पूरा route बनाया था, वैसा ही इसका होगा, बस इसमें कोई जादा चीज़े नहीं, चीए slash brand इसका base path हम बाद में बनाएंगे, इसमें post वगयर की request आप brand में रख सकते हो, अगर आप brand खुद से बाद में बनाना चाहते हो तो, otherwise अभी तो हमारी requirement के वल get करने की है, कि हम सारे brands को fetch करने की एक API front end में हमने बनाई थी, जिससे कि आपको याद होगा, कि हमारे सारे brands की list हमारे पास आती है, और जैसे brands का route हमने बनाया है, वैसे ही हम category का भी route बनाएंगे, तो category route में category.js लिख देते हैं, तो यहाँ पर यह चेंज होगा कि यहाँ पर fetch categories नाम से, हमने जो बनाया था, उसको put करेंगे, इसका base path categories होगा, बाकि कोई भी इसमें change नहीं है, तो अब इनको main file में server में middleware की तरह add कर देते हैं, route middleware, तो यहाँ पर categories लिखेंगे, और categories में जो category का router बनाया था, तो हम उसको कहते हैं categories router, और उसमें हम यह routers लिखे हुए हैं, तो मैं इनमें से खटा देता हूँ, I think you will router लिखना था, तो routes में category, और यहाँ पर brands में भी brands router, और इसमें सीधे brands, ठीक है, तो categories में plural आप करना चाओ, बाकी सब में हमने किया है, तो categories लिख देते हैं, यहाँ पर भी categories हो गया है, और यहाँ पर proper router लिख देते हैं, यह categories router हो जाएगा, और brands का brands router हो जाएगा, उसका path slash brands हो जाएगा, तो आप तीनों path उसमें attached है, तो अब हमने fetch brands तो बना लिया, fetch brands के अलावा, create brand की भी हम API बना सकते हैं, क्योंकि, कही न कहीं आपको इस थरह का भी API required हो सकता है, क्योंकि अभी तक आपने एक भी brand नहीं बनाया, तो उसको आप कैसे create करोगे admin panel में, तो API में बना देता हूँ, हो सकता है, हम इसको अभी application में directly use ना लें, तो create product वाला ही मैंने यहाँ पर copy किया है, simple structure, और काफी कुछ वैसा ही रहेगा, केवल आपको request body से कुछ R.I.D.A. उसको save कर सकते हो, वैसे create category का बना सकते हो, और कुछ categories आप इससे edit कर सकते हो, तो एक real admin panel जब हम बनाएंगे, तो उसमें हम edit brand और category भी add कर सकते हैं, तो यह एक feature हो सकता है, जो आप add कर सकते हो, तो इसलिए मैं यह put कर रहा हूँ, वैसे अभी तक चितना front end हम बनाया, उसमें वो चाहिए नहीं होगा, तो मैंने get और post इसमें भी add कर दिया है, और post इसमें भी add कर दिया है, तो brands में भी मैं यह add करता जा रहा हूँ, तो सारी APIs काफी कुछ same structure की होती है, तो एक बार आप backend जब बनाते हैं, तो structure अगर सही से बन गया है, तो काफी कुछ copy-paste work और इसी तरह कर रहता है, तो अभी categories में get करके आप देखो, तो empty आएगा array कोई category है यह नहीं, और brands में भी empty array आएगा, तो यह तो properly work कर रही है, post करते हैं, post में कोई category बना के दिखते हैं, तो आपके पास already data json में sample data होगा, तो इसी को मैं copy कर लेता हूँ, as it is पूरा object copy कर सकते हो, वैसे भी यह checked false को reject ही कर देगा, क्योंकि schema में included नहीं है, तो यह एक data बन गया, label value और एक ID आगई है, database में जाके हम देख सकते हैं, यहाँ पे collection बन गया होगा, brands का, और उसमें आपको smartphone इस तरह से दिख गया होगा, वैसे categories वाला part था, तो मैंने गलट data पुट कर दिया, इसको actually categories में पुट करना चाहिए था, तो अब आप देखोगे, brands तो यहाँ पे मैं brands में इसको delete कर देता हूँ, और categories में इसको pass करता हूँ, तो अभी कुछ error आया है, maybe application, यहाँ पे हमने name गलत लिख दिया था, और label और value यह create हो गए, ऐसे brands में भी आप create कर सकते हो, तो उसमें आपको यहाँ पे brands पुट करना होगा, post request के साथ, और brands का एक sample ले लेते हैं, जैसे apple ले लेते हैं, और यहाँ पे भी JSON data set करना है, और इस तरह से आप send कर सकते हो, तो यहाँ पे यह भी create हो गया, check कर सकते हो database में, collections में कुछ add हो गया होगा, brands में भी, तो यहाँ पे यह ID एड हो गई, version number जिस तरह से भी data add करता है, mangos, तो यह चीज है एक-एक data, लेकिन अगर आपको बल्क में data डालना है, तो इसको हटा सकते हो, और पूरा यह जो JSON है, इसको हम copy-paste कर सकते हैं, तो यहाँ पे आपको, मैं delete कर रहा हूँ data, और import का option दिया जाता है, insert document, तो यहाँ से सीधे add data से, आप सारा data add कर सकते हो, तो टेस्टिंग के लिए मैं यह कर रहा हूँ, categories का भी मैं copy कर सकता हूँ, यहाँ उपर add data है, import कर सकते हो, insert और यहाँ पे सीधे उसको paste कर सकते हो, तो compass में यह already एक feature, ऐसे products में भी कर के देखते हैं, अभी तक मैंने products में एक-दो manually बनाये थे, बट उसकी ज़रूरत नहीं है, अगर आप compass यूज कर रहे हो तो, directly यहाँ पे, तो पुराने सारे मैं delete कर रहा हूँ, products, जो मैंने manually create किये थे, यहाँ पे हम put कर सकते हैं, यह सारा data, तो testing के लिए सारा data हम पहले से put कर रहे हैं, तो हमारा data JSON में था, तो insert किया, तो यह भी सारा data इसमें आ गया, तो आप देख सकते हो 101 documents है, तो यह 101 हमारे sample में भी पहले से थे, तो सारी चीज़ें चल रहे हैं, यहाँ ब्रैंड्स अगर है, सब कुछ है, यहाँ पे checked false कैसे आ गया, क्योंकि आपने schema को एक तरसे बाइपास कर दिया, तो यह चीज़ आप ध्यान रखें, अगर आप सीधे import कर रहे हो data, तो वो मौंगू से पास नहीं हो रहा है, वो तो आप सीधे database में ही data लोड कर रहे हो, तो वो एक खतरा हो सकता है, बट अभी के लिए test data हमारा काफी कुछ उसी से schema से match था, तो वो चल सकता है, तो हमको sample दिखाना है, इसलिए वो चलेंगे, बाकी तो real world application में admin panel आपने जो बनाया, उससे ही product brand सब कुछ आप add करते जाओगे, तो अभी मैं वापस से fetch all products जैसे मैंने API बनाई थी, तो fetch products by id एक API और बना लेता हूँ, एक करके सारी APIs हमको चाहिएंगी, जो भी हमने front end में एक तरह से JSON server से बनाई थी, तो product by id भी काफी आपसान है, इसमें आपको find by id अल्रेडी mongoose में एक function होता है, तो model पे सीधे इसको method को use करोगे, और इसमें केवल id पास करने होते हैं, तो यह id आपकी कहां से आएगी, basically request.params से आप यह लिके आ सकते हो, तो params में id आती है, इस तरह के structures में, यहाँ पे यह products के आगे जो दिख रहा है, तो उस तरह का route आप set कर सकते हो, पूट कर रहा हूँ, हर चीज का ताकी error हम quickly catch कर सकें, तो यह भी एक API create हो गई, इसमें एक ही product return होगा, क्योंकि fetch product by id है, इसको भी test कर लेते हैं, get है, और products में one product की id है, या फिर id इस तरह की होगी, आप mongoose है तो, and send करके देखो, तो अभी कुछ error आया है, देखते हैं क्या error है, यह products में हमने इसका route यह अभी add नहीं किया है, तो route add कर दो, यहां पे colon id अपट कर दो, colon id से वो params में pass हो जाएगा, तो request.params में, यह सब express के fundamentals हैं, जो हम सीख चुके हैं पुराने वीडियो में, तो यहां पे एक product भी आ रहा है, तो यह भी API properly test हो गई, और APIs देखते हैं, जो हमको front end में चाहिए थी, यहां fetch all products की तो यह need नहीं है, create हम बना चुके, update product की बारी आती है, तो update product में fetch, actually patch method है, और patch type का method बनाना पड़ेगा, और उसमें किस तरह से update का structure होता है, तो update का भी mongoose में काफी simple है, कुछ methods provided है, तो इसको भी मैं update product रखता हूँ backend में, और find by id and update यूज़ कर सकते हो, दूसरे methods भी है, तो यहां पे दिया जाता है पहले id, जिससे आप find करोगे, कौन सा document अपडेट करना, इसका पुरा syntax documentation से भी आप देख सकते हो, और बाद में जो update का part है, जो हम mostly request.body में भीज़ेंगे, तो update का crud operation आपको ध्यान होगा, कि एक id चाहिए होती है, fetching के लिए, कुछ options भी आप pass कर सकते हो, इस option को pass करना इसलिए जरूरी है, ताकि आपको return में latest document मिले, और जो latest document है, वो ही हम frontend में कई बार replace कर रहे थे, तो इसलिए मैं new, true इस तरह से लिख रहा हूँ, तो ये frontend में हमारे code पे dependent है, इसलिए option मैंने दिया यहाँ पे, तो I think इसके अलावा यहाँ पे और कुछ खास नहीं चाहिएगा, find by update किया मैंने, सारी चीज़ें एक बार आप verify कर सकते हो, अब इसको एक route से attach करना पड़ेगा, तो आपस routes में जाते हैं product के, और यहाँ पे आपको patch method यूज करना होगा, तो .patch और इसमें भी आपको एक id से relation है, तो colon id आप दो, और फिर update product, तो update product call करोगे, request.body में, actually updated आएगा, तो यहाँ patch select कर लेता हूँ, यह पूरा URL वैसा ही पुट कर देता हूँ, products और id वाला, यहाँ पे body में, वापस है, पूरी body, और कोई update हम करते हैं, जैसे इस product का हम price change कर रहे हैं, मानलो 101 कर रहे हैं, और rating में भी इसकी 5 कर रहे हैं, तो यह दो update हैं, send करते हैं, तो अब आप देखो, इसमें दिख रहा है, price भी updated, rating भी updated, और यहाँ पे, यह चीज आपको दिखाई दे रही है, तो यह भी properly काम कर रहा है, तो मैंने find से भी उसको re-verify किया था, next, और कुछ APIs हैं, I think इस page की product API की तो सारी हो गई, categories हो गई, filters हो गया, सब कुछ हो गया, इसके अलावा, मेरे हिसाब से कोई भी ऐसी API इसमें नहीं रही है, तो एक बार मैं login करता हूँ, बट login होगा नहीं, क्योंकि login के लिए तो auth APIs चाहिए थी, और auth APIs अभी तक हमने backend में बनाई नहीं, तो मैं एक बार एक छोटा सा workaround कर रहा हूँ, मैं JSON server चला रहा हूँ, temporarily, तो एक बार मैं login हो गया, अब login होने के बाद मैं बंद कर देता हूँ, उस JSON server को, और अब मैं अपना original node server स्टार्ट कर लेता हूँ, तो ये एक तरह का एक जुगाड किया है, मैंने इसके अंदर हम गए हैं, और यहाँ पर आप देख सकते हो, कि सारे product वगएरे फैच हो रहे हैं, properly, किस तरह से काम हो रहा है, तो अभी यहाँ पर कुछ error आई कार्ट में, तो course policy का issue आ रहा है, cross origin का जो issue होता है, आप एक port से दूसरे पर call नहीं कर सकते, एक server से दूसरे पर, तो यहाँ पर मैं course को allow कर दूँगा, तो server.use course, और इसके लिए आपको course middleware install करना पड़ेगा, तो npm install course, तो यह हमने node में भी हमारे lessons में देखा था, कि आप cross react to node, एक port से दूसरे port पर call नहीं कर सकते, तो अब वापस से मैं जाता हूँ इस पर, यहाँ पर अब properly fetch हो रहे हैं products, और अगर आप इनकी sorting वगरे भी करके देखोगे, तो उस हिसाब से भी चीज़े sort हो रही है, तो हमारी products से related तो सारी APIs चलती हुई दिखाई दे रहे हैं, और even आप यहाँ Redux का जो dev tool था, उसमें भी देखोगे, तो सारी चीज़ें properly आ रही हैं, और सब कुछ यह कहाँ से आया है, अब प्रॉपर बैकेंड से, तो यहाँ product की list आप देख लो, इसमें सारे state वगरे कैसे set हुए हैं, order वगरे सेट हुआ है, state की value 1 है, तो यह basically paging है, तो pagination में कुछ गड़बड चल रही है, यहाँ पर अब भी zero आया है, तो pagination में क्या गड़बड है, वो हम check करते हैं, उसके अलावा तो I think, जैसे smart phones select किये, तो वो filter भी काम कर रहा है, top select किये, तो सारी चीज़ें एक तरसे काम कर रही हैं, except for the pagination part, तो pagination वैसे भी हमको पता है, कि वो X total count करके, एक header पर dependent था, तो कुछ उसी से related issue हो सकता है, तो spagination को देखते हैं, network request में मैं देखता हूँ कि, क्या यह X total count 101 यहाँ आया तो था, पर आपको कुछ expose करने होते हैं, headers cross origin में, तो मैं expose headers put करता हूँ, course के अंदर, और X total count को expose कर देता हूँ, यह colon नहीं put करने ही ज़र, अब शायद यह चीज़ exposed हो जाएगी, और यहाँ पर हमको मिलेगा, तो यहाँ पर आप proper paging आ रही है, और 11 pages आपको दिखाई दे रहे हैं, और आप आगे move करते हैं, तो उस तरह से भी चल रहा है, तो यह अगेन एक course का issue था, तो expose किये मैंने कुछ headers, तो उससे appagination भी work कर रहा है, तो जो products API थी, आपने देखा कितनी easily, हमने वैसी की वैसी API बना लिये, अगर आप node अच्छे समझते हो, तो हमने कुछ खास effort नहीं किया, और अभी हमारा front end, क्योंकि हमने इतनी अच्छे से design किया था, कि हम पहले से thought process था, कि किस तरह की API हम use करेंगे, तो हमको वैसी की वैसी API replace करते ही, यहाँ पे सारा data दिख रहा है, problem यहाँ पे sorting में, मैं कोई दिखाई दी है, कि आप देखो, यहाँ sorting में exactly price से sorted नहीं है, वो discounted price का issue है, वो original price से sorted है, तो उसको भी हम बाद में ठीक करेंगे, वो issue कैसे ठीक किया जाएगा, तो मैं to do में यहाँ sorting में, यह note भी बना के रख देता हूँ, कि how to get sorting from discounted price, तो अभी discounted price से नहीं होरी, original price से sorting हो रही है, तो वो actually user नहीं चाहेगा, उसको तो original buy price से ही करना होगा, और यह थोड़ा सा issue है, क्योंकि actually आप sort कैसे करोगे, जब तक वो field है ही नहीं, तो अब मैं यहाँ पे एक git init करके, एक git ignore file बना रहा हूँ, और उसमें मैं node modules और यह support कर रहा हूँ, तो यहाँ पे एक अलग repository होगी, आपको backend के code के लिए, तो इसको मैं यहाँ पे display कर रहा हूँ, और backend का code भी हम थोड़ी थोड़ी देर बाद commit करते रहेंगे, तो आप उन code commit को उठा सकते हो, और वहाँ तक का code देख सकते हो, तो overall backend में भी 10 से ज़़ादा commits आपको मिल जाएंगे, तो हर half nr के बाद at least आपके पास code का example होगा, तो मैंने यह सारी फाइलें add कर दी हैं, और मैं इस तरह से नाम लिख रहा हूँ, जैसे part 1 या फिर आगे के, इसको थोड़ा से differentiate करने के लिए backend part 1, क्योंकि front end वाले हमने अलग से part 1, part 2 ऐसे करके commit किये हैं, तो backend part 1 है और इसमें इस तरह से मैं इसका कुछ की हमने basic mvc start कर दिया है, और integrated with products page, तो इस तरह के relevant comment आपको मिल जाएंगे, और किसी भी stage का code आप check out कर सकते हो from the git, तो git आपको काफी helpful होगा इस backend के code को follow करने के लिए भी, और backend में थोड़ी सी problem या आएगी, कि यहाँ पर frontend में भी थोड़ी दिर बाद change होने लगेंगे, backend के साथ साथ जब integrate करेंगे, तो वो भी हमने proper दोनों का sync दिया है, कि कौन सा commit backend का कौन से frontend के साथ related है, तो वो भी आपको proper मिल जाएंगे, अब मैं नया एक model बना रहा हूँ, user.js का, क्योंकि अब user से related कुछ API थी, जो login वगरे में भी हमको काम आएगी, sign up में काम आएगी, तो उसके लिए user schema बनाना जरूरी है, तो मैं वैसे ही सारा change कर रहा हूँ, quickly आपको दिखा रहा हूँ, user schema में भी बस मैंने नाम change कर लिये हैं, यहाँ पर data JSON में जाके देखते हैं, क्या-क्या fields हैं, वैसे ही fields मैं quickly इसमें put कर दूँगा, ज्यादा कुछ दिमाग नहीं लगाना है, आपको बस जाके उनके data types put करने हैं, तो email एक string होगा, password भी string होगा, email unique होगा, क्योंकि same email वापस register नहीं हो सकता, role होगा एक string, जिसमें दो ही type के role होगे, address यह type होगा, एक mixed type, क्योंकि इसके अंदर actually में आपको एक JSON data रखना है, आपको याद होगा कि address complicated JSON object था, तो इसको मैं addresses लिखता हूँ, और mixed का array लिखता हूँ, क्योंकि एक से जादा addresses हो जाएंगे, तो mixed क्या इस तरह से लिखा जाता है, वो मैं बाद में देखूँँगा, बढ़ अब भी मैं इसको यहाँ छोड़ देता हूँ, फिर name एक string होगा, जिसमें कि आप user का name दे सकते हो, अभी तक हमने front end में इसको use नहीं लिया था, और addresses का हम बाद में एक separate schema भी बना सकते हैं, डिपेंड करता है कि हमारी need रही तो हम बना सकते हैं, बना इसके अंदर mixed data type होगा, और orders भी एक mixed data type होगा, क्योंकि इसके अंदर orders में भी काफी deep nested JSON जैसा कुछ है, तो mixed एक data type है, Mongoose में, जो की आपको any type of JavaScript object के लिए help करता है, तो आप मैंने यहाँ पे controller भी copy कर लिया है, और controller में भी मैं create user बना रहा हूँ, नीचे सबसे पहले, तो इसमें new user, user इस तरह से put कर देता हूँ, user.save, तो similar structure को ही मैं वापस से copy कर रहा हूँ, तो user API में क्या-क्या चीज़ें थी, आप देख लो, जो front end में part था, तो update user था, fetch logged in user था, fetch logged in user orders था, तो तीन API हैं, इनको हमको बनाना पड़ेगा उसमें भी, तो मैं get या fetch user by id, एक API तो यह ले जेता हूँ, तो इसमें अब user model पे, आपको सीधे-सीधे find by id लगानी है, जो पहले भी हम लगा चुके हैं, और यहाँ पे केवल id आपको पास करनी होगी, और id कहां से आएगी, आपके पास जो parameters हैं उससे, आपकी id आएगी, तो constant id, request.params, इस तरह से आप id ला सकते हो, और find by id से, id आजाना चाहिए, अगर उस user का id है, तो यहाँ पे find by id का, मैं documentation चेक कर रहा हूँ, और इसमें projection भी आप use कर सकते हो, projection मतलब सारे fields आप मत भेजो, क्योंकि password वगर है, salt वगर है, इस तरह के कुछ critical fields भी हो सकते हैं, जो चीजें हम देना नहीं चाहेंगे user को, तो यहाँ पे second argument find के अंदर आप दे सकते हो, projection तो इसमें string होगा, और string में space देके, जो जो fields आपको वापस return करने हैं, तो जिससे मैं केवल, मानलो email return करना चाहता हूँ, name return करना चाहता हूँ, तो केवल वो ही चीजें return होँगी, या फिर addresses return करना चाहता हूँ, तो front end में जो जो चीजें चाहिएंगी, बस वो और बाकी सब आपको return नहीं करना है, तो fetch user by id में मानलो name, email और id ही चाहिए, क्योंकि हमने एक वहाँ पे logged in user की info के लिया था, और एक complete user info के लिया था, तो उस हिसाब से दो API's हमने बनाई थी, तो उस हिसाब से हम इसको change कर लेंगे, next मैं एक और copy कर रहा हूँ, update product और इस से मैं update user वाला बनाऊंगा, तो update user, यहाँ पे find id by update, मैं user model नाम change कर लेते हैं, हर जगे user put कर देते हैं, that's it, I think बाकी structure बिल्कुल सेम है, तो यह update user भी API हमारी बन गई, एक check user था, यह actually मैं login का function था, तो login कैसे होंगे, यहाँ पे थोड़ा सामने front end में ही check कर लिया था, बट actually मैं front end में कुछ भी ऐसा check नहीं होगा, तो मैं एक अलग file बना रहा हूँ, auth.js, और auth.js में login और sign up से related चीज़े होंगी, तो यह भी user model पे काम करेगा, लेकिन यह authenticated है, तो इसलिए मैं अलग controller इसको बना रहा हूँ, तो यहाँ पे routes में भी मैं auth.js नाम से एक route बना लेता हूँ, और user.js पहले हमने बनाई थी, उसका भी बनाना पड़ेगा, तो user.js एक sample पुट कर देता हूँ, और यहाँ पे user में हमने क्या क्या चीज़े बनाई थी, I think एक fetch by id वाला बनाया था, तो get में यह id वाला यह सही है, तो इसमें fetch user by id हमने किया था, update user वाला किया था, तो patch वाला भी हमारे पास useful बना हुआ है, इसके अलावा जो create वाला था, वो तो हम अब auth में move कर देंगे, वो sign up की तरह काम करेगा, तो यहाँ पे मैं user outer भी लाता हूँ, और इसको भी attach करता हूँ server से, तो server में जिस तरह से हमने middleware use किया है, तो यहाँ पे वापस हमें auth और users दोनों middleware attach कर रहा हूँ, auth में अभी मैंने कुछ जाधा put नहीं किया है, पर हम feature में उसको अभी बनाएंगे, तो middleware थोड़े से मैंने यहाँ पे put कर दिये, requirement उपर रख दिये, तो इसको auth router कर देते हैं, और routes में auth.js से ले लेगा, तो that's it, इसमें user से लेटेड है, auth में login sign up से लेटेड है, तो यह slash auth path वाले हो गए यह दुनों, actually यह slash auth में यह नहीं होंगे, इसमें होगा create user, वो मैंने move कर दिया है, तो post में slash create user हो जाएगा, और इसके अलावा हमको check user वाला, जो login वाला है, वो भी बनाना पड़ेगा, बाद में auth में, तो अभी user, local host user, इसको test कर लेते हैं, post कर के देखते हैं, इसमें create होता है, क्या user किस तरह से, तो यहां पे हम email और password, इस तरह की दो चीज़ें देते थे, वगरे भी front end से form में pass करो, अभी हम simple रख रहे हैं, तो यहां पे कोई error आई है, mixed is not defined, तो मैंने वो mixed लिख दिया था, but I think it is schema.types.mixed, तो वो mongos में इस तरह से लिखा जाता है, अब आप send करके देखो, तो अभी भी issue आ रहा है, cannot post to users, तो यह शायद route सही से attach नहीं हुआ है, तो एक बार देख लेते हैं, यहां पे हमने auth कर दिया है इसका नाम, ठीक है, तो यह भी आप ध्यान दें, मैंने auth पे इसको call नहीं किया, मैं users पे create करने की कोशिश कर रहा था, तो इसका नाम actually auth हो गया, और auth के अंदर create user वाला function, हमने slash पे add किया हुआ है, तो यहां पे auth पुट करना पड़ेगा, auth में भी थोड़ा सा confusion लगता है, तो auth sign up इसको कर देते तो जादा अच्छा होता, यहां कोई validation error आया है, शायद हमने default में role नहीं लिखा था, तो role की वज़े से required field था, तो वो नहीं आया, अब यहां पे यह काम कर रहा है, और यह चीज़ है, तो अभी मैं यही discuss कर रहा था, कि slash auth थोड़ा सा confusing लगता है, तो हम इस path को थोड़ा सा rename भी बाद में कर सकते हैं, तो यहां slash auth मैं लिख देता हूँ, फ्रंटेंड में भी मैं change कर रहा हूँ, क्योंकि फ्रंटेंड में अभी तक हम users से ही काम कर रहे थे, वहां option भी इन्था, JSON server में हमारा खुद का कुछ बनाने का, तो यहां पे slash auth मैंने कर दिया है, इसको auth sign up कर देते हैं, थोड़ा सा पढ़ने में असान होगा, और developer को भी easily integrate करने के लिए लगेगा, तो यहां front end में भी मैं sign up कर देता हूँ, API का नाम, अब check user की जो API है, वो देखनी होगी, check user basically login user की API थी, तो यह थोड़ा सा confusing लगता है, यहां पे हमने even password हो गएरे, भी match करा के देख लिए थे, क्योंकि तब ज़्यादा कोई option नहीं था, यह पूरा process हमको यहां पे करना पड़ेगा, और हम इसमें post ही रखेंगे, और इसका नाम login रख लेंगे, और यहां पे हम login user नाम का एक method इसमें pass करेंगे, तो अब यह method हमने बनाया नहीं है, मैं assume कर रहा हूँ कि हम उसी auth में अभी बनाएंगे, और उसकी functionality भी वैसी होगी, कि वो email से check करेगा user को, और उसको फिर verify करेगा, कि password वगएरे match हो रहे हैं, तो वो login करेगा, वरना वो वहां पे error भीज़ देगा, तो constant में user, और user में user.findbyid या email, तो find1 यूज़ कर सकते हैं, और email से find करेंगे, क्योंकि वो हमने pass किया हुआ है, तो request.body में email मैंने pass किया, तो उससे एक user तो हमारे पास आना चाहिए, अगर proper email है तो, otherwise error आ जाएगा, या null आएगा उसमें, तो यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ, अगर proper एक user आया, और find1 के आगे मैं यहाँ पे id और name और email इस तरह की चीज़े लिख रहा हूँ, ताकि projection में आपके पास कुछ जादा ना जाए, login में कहीं password return ना कर दो आप, तो json user return में करेंगे, यहाँ पे condition पुट करते हैं, कि if user.password equal to request.body.password, मतलब user का password और यह simply match हो गए, तो यह अभी एक temporary चीज़ है, बाद में हम strong password encrypted दिखाएंगे, तो यहाँ दूसरी technique होगी, बट password यहाँ पे match होगा, तो इस case में तो successfully user को भेज़ दो, अगर password match नहीं होता है, तो उस case में एक तरसे authentication फेल्ड हो गया है, और unauthorized, तो आप 401 तरह का जो error है, वो भेज सकते हो, unauthorized वाला तो, केवल status भेजना भी काफी रहेगा इसके लिए, पर उसके आगे, अगर आप json में कुछ success या status message भेजना चाहो, जैसे message में invalid credential, ऐसा कुछ भेज सकते हो, तो इस तरह से ये API काम करेगी, एक case और हो सकता है, कि user आपको मिले ही नहीं, क्योंकि email ही गलाता है, तो वो भी इसमें हमको capture करना पड़ेगा, तो मैं इसमें slash auth कर देता हूँ, या email से हटा देता हूँ, और slash login कर देता हूँ, और अब इसमें ये post type का ही होगा, और इसमें post type का होने के लिए, ये पूरा option put करना पड़ेगा, और यहां user data के अंदर ही login info जा रही होगी, और login info में आपका basically वो email होगा, तो email और password दोनों ही है, तो email से हम पहले verify कर लेंगे, और password आगे match करेंगे, तो जो नीचे पूरा content लिखा हुआ है, इसकी ज़र्द नहीं है, front end पे कोई password matching या ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, सब कुछ backend पे आएगा, और आपके पास success या error वो return करेगा, तो ये पूरा code तो हमको इतर से नहीं चाहिए, पर इसमें मैं देख रहा हूँ कि ऐसा ही सारा logic हमने वहाँ पे बना दिया क्या, तो ये पूरा हटा देते हैं, अगर वहाँ से data return होता है successfully, तो वही data को हम resolve में भेज देंगे, otherwise reject में हम कुछ भेज देंगे, तो सीधे ही resolve कर देता हूँ मैं इसको, और यहाँ पर actually try catch लगा लेता हूँ, अगर कोई भी error होता है इस पूरी situation के अंदर, वो चाहिए API fail होने का हो, या कुछ bad request वगरे हो, तो else में reject करते हैं, और catch में reject करते हैं, और उस rejected error को भेज देते हैं इस promise के return में, तो ये basically अगर आप successfully login हो गए, तो ये resolve होगा, otherwise ये resolve नहीं होगा, तो यहाँ पर action.error मैंने कुछ लिखा हुआ था, login में, देखते हैं, ये सही से इसमें error आया या नहीं, वो हमको पता लगेगा, जब उधर से किस format में response आता है, तो पहले login वाला check कर लेते हैं, यहाँ पर मैं auth slash login, और अभी जिस sign up किया था, जिस user को, उसी को check कर लेते हैं, तो उसमें मेरे पास email था, और उसमें test at gmail.com था, और यहाँ से ही उठा लेते हैं, फिर password उसका ये था, तो अगर successfully login होगा, तो इसमें कुछ return आना चाहिए, otherwise error का message आना चाहिए, तो send मैंने किया, तो अभी तो actually failure हो गया, और यहाँ पर वापस से मैंने send किया, तो यह invalid credentials आ रहा है, इसमें एक और चीज़ है, कि if not user, अगर user return ही नहीं हुआ तो, तो उस case में भी हमको, यह invalid credential वाला भेजना पड़ेगा, अगर कोई user ही नहीं, यानि email ही गलत है, तो वैसे आप अलग-अलग message भी दे सकते हो, कि no such user email, बट यह चीज़ थोड़ी secure नहीं होती है, इससे पता लग जाता है, कि email गलत है या password, तो दोनों में same message करना जादा बैटर रहता है, वैसे, now console log में एक बार मैं यहाँ पर user और, क्योंकि मेरे अभी भी यह invalid credential दे रहा है, तो console log में मैं user को put करके देखता हूँ, तो यहाँ पर user तो सही से आ रहा है, बट I think projection की वज़े से, उसका password हमारे पास आई नहीं रहा, और क्योंकि password नहीं आ रहा, जो user.password और request.body.password का match है, वो हम नहीं कर पा रहे हूँ, तो यहाँ पर मैं JSON में, अब यह ID user, तो यहाँ पर मैं filter out कर लूँगा, projection को use नहीं लूँगा, projection मैंने हटा दिया है, अब यह run करके देखते हैं, तो अब सही से successfully login ID और वो हमको return हो रहा है, तो यहाँ पर यह login प्रॉपर शायद चल रहा है, बट अगर मैं इस पर गया cart पर, तो यहाँ पर कुछ issue आ रहा है, तो cart से related कुछ ऐसी info होगी, जो अभी भी missing है, actually, मेरे ख्याल से addresses, तो user की profile में एक addresses का भी field है, वो भी required होगा, और addresses को हम बाद में login से independent कर सकते हैं, तो अभी तो login में ही उसके वज़े से issue आ रहा है, बाद में हम उसको independent कर देंगे, तो यहाँ पर मैं वापस से गलत email पुट किया, तो गलत email पुट करने पर 401 आ रहा है, पर फिर भी मैं आगे बढ़ गया हूँ next page पे, तो वो एक issue है कि मुझे वहाँ तक नहीं जाना था और मेरा resolve नहीं होना था, तो resolve में क्यों आ रहा है, यह हमारा question है, even though, तो यहाँ no such user email, यह वाला data actually में resolve वाले पार्ट में आ गया है, तो 25th line का console वहाँ पे print हो रहा था, तो इसको थोड़ा से check करना पड़ेगा कि क्यों वो इसको error नहीं मान रहा, मतलब 401 भी एक तरह से इसके लिए try के अंदर successful scenario ही है, तो यह चीज़ actually हो सकती है, कि जो server का error है, वो actually में कोई code का error तो नहीं है, तो हमको कैसे पता लगे, तो यहाँ पे एक चीज़ होती है, जिसको response.ok बोलते हैं, तो response.ok का मतलब है कि 200 type के message आएं, तभी इसको यहाँ रखा जाए, और अगर else है, तो एक तरह से server की side से error है, तो इसको भी हम catch करके reject वाले सिनारियों में ही मानें, ठीक है, तो यहाँ पे हम इसमें भी reject वाला ही सिनारियों यूज़ करेंगे, तो यह ध्यान रखेंगे, सर्वर से response.ok से आप चेक कर सकते हैं, कि सर्वर का response ओक है या नहीं, तो अब इस particular case में हम देखेंगे, कि action में error आता है या नहीं, या कैसे यह पूरा चलता है, भेज रहे हैं कहीं पे भी, तो उसको भेजने के लिए भी शायद हमको कुछ, यह जो reject में हमने error का code भेजा है, इसको हम कहां से put करें, कि अभी तक हमने उसको directly put नहीं किया, यह पहले तो काम कर रहा था, क्योंकि वो format यह ऐसा था, तो अभी demo at gmail.com गलत URL डाला, तो आगे नहीं बढ़े, तो सही से हमारे पास error आ गया, तो यह पहला point तो सही हुआ, rejected भी हो गया, और इससे आपका user initialize नहीं हुआ, तो हम आगे बढ़े ही नहीं, क्योंकि front end का code अपने आप user आने के बाद ही आगे बढ़ता है, तो यह part तो सही चल रहा है, लेकिन error हमारे पास properly क्या आएगा, तो इसको मैं actually error लिख देता हूँ, तो एक और बार try करते हैं, गलत email पुट करके, और यहाँ पे इस तरह से आया है, रिडक्स में देखना पड़ेगा क्या आया था, तो error में अभी भी खाली object आ रहा है, तो error में हमारे पास कुछ भी constructive नहीं आ रहा है, जो message वहाँ से आये थे, invalid credential वगरे हैं, वो हम catch नहीं कर पा रहे हैं, तो यहाँ पे error अभी खाली object जैसा ही दिखा रहा है, तो इसके लिए एक खास चीज आपको करनी पड़ेगी, कि आपके पास यह option होता है, async thunk में, कि आप rejected चीज को भी set कर सको, तो वो कहाँ पे होगा आपको, यहाँ जो async में हमने जो information login info वाली दी है, तो first argument तो होता है data वाला, और उसके बाद में हमारे पास reject का भी एक option होता है, तो मैं try में यह part लिख देता हूँ, और catch में हम error catch करेंगे, ठीक है, तो console log में error मैं print करके देखता हूँ, अब एक बार और मैं try कर लेता हूँ इसको, कि अगर try कैसे ही के काम चल जाए, तो यहाँ error में आ रहा है, हाँ error में अब की बार हमको catch हो गया है, no such user email, बट इसको वहाँ कैसे भेजें, इसको action के error में कैसे भेजें, तो उसके लिए, तोड़ा सा मैंने इसका format चेंज किया है, जिसके साब से मैं कुछ यह एक object के अंदर नहीं चाहिए, तो यहाँ पर एक reject with value करके, एक already ready made function होता है, तो इसके अंदर आप error को जैसे ही भेजोगे, तो वह आपको action.error के अंदर भेज देगा, action.payload के अंदर उस error को भेज देगा, तो यहाँ पर हम जाते हैं, और इस तरह से, तो अब no message में no such user email आ रहा है, और वो message के अंदर आ रहा है, तो action.payload में जो message है, वो आप catch कर सकते हो, तो pending fulfilled, तो इसने actually, इसको fulfilled ही मान लिया, reject नहीं माना, तो यहाँ पर वापस एक बार मैं चेक करता हूँ, गलत email से, और यह हर बार fulfilled मान रहा है, check user को, जबकि हम जानते हैं कि, fulfilled नहीं होना चाहिए, यहाँ पर शायद में को return put करना पड़ेगा, तो अब देखें, तो no such user इस तरह से अब यह आ रहा है, और और गलत मैं पुट करता हूँ, तो no such user email आ रहा है, और user email से यह password गलत तो invalid credential आ रहा है, तो server से जो different errors थे, वो सही से हमारे पास आ रहे हैं, और सही login में सही भी जा रहा है, तो आपको यह return rejected value error, यह एक चीज लिखनी पड़ेगी, जो अलरेड़ी isink थंक में एक option होता है, तो अब हमारे पास proper चीज है, login और authentication के लिए, तो अब sign up भी हम try करते हैं, dummy at gmail.com नम से मैं email लिखता हूँ, और कुछ password लिखता हूँ, तो यह sign up हो गया है, शायद एक बार देखें, तो यहाँ पर वापस से मैं, जैसे ही profile पर click करता हूँ, user की map का error आता है, तो यह क्यों आ रहा है, कुछ ऐसी information है, जो missing है, profile में I think addresses की information चाहिए थी, जो हमको शायद मिल नहीं पा रही है, और एक बार profile वाले page पर जाना पड़ेगा, तो fetch logged in user, एक query थी, जो initially चलती थी, तो वो शायद फुल्फिल नहीं हो रही है, तो हमको एक बार check करना पड़ेगा, login करता हूँ मैं, तो यहाँ देखिए, उपर दो चीज़ें fail हो रही है, इसमें headers में आप देखोगे, तो user slash, तो इसमें ये fetch logged in वाला ही fail हो रहा है, और इसका reason कुछ है, कि backend में मैंने एक छोटी सी silly mistake किया, यहाँ पे categories ही लिखा रहे गया, जहां से मैंने copy किया था, तो यहाँ पे fetch user by ID में, आपको यहाँ पे user करना पड़ेगा इसको, तो अब ये proper चल रहा है, तो ये एक mistake थी हमारे backend API में, इस वज़े से ही बार-बार, वो जो profile पे हम जाते थे, addresses पे जाते थे, तो वो fail हो रहा था, उसका map नहीं create हो पा रहा था, तो अब वापस से मैं एक बार try करता हूँ, reload करने के बाद, और profile पे जाता हूँ, अभी भी cart की एक API है, जो fail हो रही है, वो शाइद initially जो cart के items को fetch करने की, क्योंकि cart के related अभी हमने बनाया ही नहीं है कुछ, तो finally हम cart की API बनाते हैं, तो starting जो करेंगे cart के model से करेंगे, तो मैं cart.js बना लेता हूँ, models के अंदर, और इसके अंदर हमको cart का schema बनाना पड़ेगा, तो cart का schema आप पहले देख चुके हो, कि cart में generally सारी product related information होती है, जिसमें title, description, price, सब कुछ हमने put करिया था, सब कुछ शायद required तो नहीं था, बट हमने उस वक्त as it is, product की सारी information put की थी, बस इसमें से additional information थी, product का ही schema पहले copy करने कोशिश करता हूँ, तो हमारे पस already product.js में ये schema है, इसको copy करते हैं और cart.js में paste कर देते हैं, तो यहाँ पे मैं इसको cart schema बोलूँगा, और बाकी सारी values तो product जैसी हैं, तो मैं उनको change नहीं करता, और यहाँ पे cart schema पुट कर देता हूँ, यहाँ पे भी cart schema, यहाँ cart schema और model का नाम cart में रख देता हूँ, तो quickly यह सारे changes हमने किये, उसके बाद में title, description यह सब तो same रहेगा, description वैसे required भी नहीं है हमको, rating भी required नहीं है, stock वगरे भी cart में तो at least required नहीं है, category भी required नहीं है, images भी नहीं है, thumbnail ही काफी है उसके लिए, तो कुछ-कुछ चीज़े हम वहाँ पे दिखा रहे थे cart में, और इसके अलावा हमको quantity required है, जो number type की होगी, और user required है, एक product ID required है, I think that's all, तो product ID क्या होगी, यहाँ पे यह एक तरह से object ID जैसी होगी, तो schema. आप देख सकते हो कि object ID का type क्या होता है, चूंकि proper object ID का भी एक type होता है, mongos में, तो यहाँ object ID नाम से यह data type है, तो mongos.object ID इस तरह से शायद इसको लिख सकते हैं, यह schema में लिखना पड़ता है वो, तो यहाँ पे मैं देख सकता हूँ, तो हाँ, यह reference वाला में सर्च कर रहा था, तो अब यहाँ पे आप सीधे reference पास कर सकते हो किसी चीज़ का, यह और भी ज़्यादा बेटर चीज़ है, तो product ID में आपने पूरा reference पास कर दिया, तो अगर आपने product ID में reference पास कर ही दिया है, तो अब आपके पास उस पूरे product की information get आप कर सकते हो, उस schema से, ठीक है, तो यह product ID में आपके पास, तो यह पूरे सारे चीज़ों की जरुत ही नहीं, जो products related है, तो यहाँ पे object ID reference में आप product दे दो, तो अब basically जिस भी product ID होगा, उसके सारी information आप fetch कर पाओगे, और ऐसा ही user के साथ करते हैं, तो user में भी आप user का reference दे दो, और type में schema type subject ID, तो यह important concept अगर यह आपको नहीं समझ में आता है, तो populate का एक मैं link provide करूँगा, वो आप देख सकते हो mongos की property है, आप एक तरह से foreign key जैसा कुछ दे रहे हो यहाँ पे, तो quantity, product ID, तो product ID will actually have all the information of product, तो वैसे product ID save करेगा, बट product कभी भी वो fetch कर सकता है, अब मैं controllers में cart.js बना रहा हूँ, cart में भी वैसी सी चीज़ें होंगी, कि हम fetch कर सकें cart को किसी user के लिए, कि एक user का ही cart एक बर में fetch करना चाहिए, और add to cart का feature हम लगा सकते हैं, यह सब API's ही cart में थी, तो add to cart तो काफ़े simple है, जैसे ही कोई item add करते हैं, बिल्कुल same, मैंने यहां बस cart model का नाम रखती है, तो यह एक crud में create type का operation होगा, अब fetch cart by user, क्योंकि cart किसी user के लिए ही initiate होता है, हमने front end में भी देखा था, तो यहां पे cart में मैं करूंगा, और find में में को pass करना होगा, वो particular user id जिसके लिए यह cart बना हुआ है, तो यहां पे हम जाते हैं, constant user, यह आपको किसी तरह से front end से, या route से pass करना होगा, तो एक बार, यहां पे cart API में जाके देखते हैं, किस तरह का structure था, यहां पे question mark user में user id दिया हुआ था, तो यहां थोड़ा change करना पड़ेगा शायद, क्योंकि हम request.param से वो access करना चाहेंगे, तो request.query से यहां access किया हुआ है, तो वो भी चलता है, अगर same रखना है तो, तो cart.find में user, user इस तरह से, तो user, cart में आपका schema में model है, और user, और populate में ने लगाया है, ताकि उस user की पूरी information हम ला सकें, नहीं कि just id, ऐसे ही populate product में लगाया है, ताकि उस product की id, तो यहां पे product लिख देता हूँ मैं actually, product की एक तरह से पूरे product को represent करेगा, ना कि उसकी id को, तो actually मैं id सेव होगी, लेकिन सारा populate हो जाएगा, तो यह एक important mongos concept है, तो यहां cart items को मैं लिखता हूँ, और यहां पे पेस्ट कर देता हूँ, अब एक बार इसको test करके देख लेते हैं, कि यह API ढंक से चल रही है या नी, तो मैं cart और उसमें slash, पोस्ट करके देखता हूँ, इसमें data put करता हूँ, cart में कुछ, तो हम अपने data json से ही, एक sample put कर सकते हैं, वैसे data json की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमको इसमें तीन ही field चाहिए, एक तो आपको चाहिए product की ID, एक user की ID, और एक quantity of that product, यही चीज़ें चाहिए है, तो यह मैंने copy किया है, एक particular ID, इसको मैं product की ID copy किया है, कहीं sample से, ऐसे user की एक ID put कर लेते हैं, तो हमने अभी एक user बनाया था sign up करके, तो वो यहाँ पर put कर देते हैं, और एक quantity put करनी है, तो कोई भी random quantity आप put कर सकते हों, तो quantity में मैं जैसे 2 put कर देता हूं, या initially आप 1 भी put कर सकते, तो उसको send करो, तो send में अभी error आया है, कुछ तो शायद हमने routing adjusting नहीं किया, तो हमको routes भी बनाने पड़ेंगे, इस cart को attach करने के लिए, तो मैंने product को ही copy कर लिया actually, तो cart.js नाम से, अब यहाँ पर इसका हटाते हैं, और add to cart एक है, और I think हमने, एक fetch का बनाया है, तो fetch by users, तो fetch cart by users, यह दो router set हैं, और यह router किस पाथ पे लगेंगे, cart slash cart पाथ पे यह लगेंगे, तो वो भी आपको attach करना होगा, server में initially, तो router को import कर लेते हैं, cart router equal to require, बिल्कुल same structure आपको copy करना है, और यहाँ पर routes slash cart, तो यह carts router हो जाएगा, तो अब मैंने यहाँ पर cart router set कर लिया है, इसकी API को एक बार चेक कर लेते हैं, तो यह cart की API create वाली तो चल रही है, quantity add हो गई है product और user की ID आगई है, और एक ID खुद की बनी है इस item की, अब इसमें हमको एक और product में add कर देता हूं, तो product की ID बदल देता हूं, तो एक तरह से इस user के लिए अब दो cart item एड हो गए होंगे, तो इसको चेक करने के लिए जो fetch वाली थी, वो हम चेक करते हैं, तो cart में, query में, user के आगे क्या देना है हमको, कोई user का ID जो हमने यह यूज किया है, अब आप इसमें देखो कैसे तरह का structure आ रहा है, तो आप देखोगे कि product और user के अंदर full जो product की information है, वो populate होके आ रहे हैं, तो यह चीज़ populate करता है, इससे फरक यह परड़ेगा, कि front end में थोड़ा सा change होना अब ज़रूरी है, क्योंकि front end में हम पहले सब flat structure में रख रहे थे, तो हमको एक बार search करना पड़ेगा, कि front end में यह जो state में जो items आता था, जो fetch items by user था, जो cart का information लेकि आता था, तो वहाँ वो कैसे use होता था, क्योंकि अब उसमें हमने product के अंदर information कर दिये, वो काफी जगे impact डालेगी, तो मैं एक बार search कर रहा हूँ पूरे area में, कि items को किस तरह से use किया गया है, और item में product कहां-कहां use किया गया है, तो find से हम कर सकते हैं, तो मैं हर file में दिख रहा हूँ, कि यह जो items है, जो हम fetch करते हैं, cart से, उसके अंदर product कहां-कहां use हुआ है, तो एक तो यह product ID यूज हुआ है, तो अब product ID नहीं है, product.id है, ठीक है, क्योंकि उसके अंदर, हमेशा product की ID तो save ही रहेगी, तो हमको अलग से product ID save करने की ज़रूरत नहीं है, पहले वो issue आ रहा था, इस वज़े से हमने product ID बनाई थी नहीं, पर आप वो क्योंकि product के अंदर nested है, तो issue नहीं है, ठीक है, और जब हम एक new item create करते हैं, तो उसका code यहां लिखा हुआ है, तो अब उसमें क्यों product पास करना ज़रूरी है, और product में product की ID रखतो, क्योंकि save हमको क्यों ID ही करनी है, schema में mongos के, और यह उपर extra product की information भी नीच चाहिए, जो spread से हमको चाहिए, तो यह तीन ही चीज़ां चाहिए, product user or quantity, और यह delete भी कर देते हैं, ID वाली, तो बहुत simple सा structure अब हो गया है, तो यह major change है यहां पे, इसके अलावा और देख लेते हैं, कहां कहां पे हमने, इस select items से items को use किया है, तो इस items के हिसाब से, हमने discounted price भी निकाला था, तो total amount, तो यह item नहीं होगा, item के अंदर dot product होगा, क्योंकि item के अंदर dot product में ही, price वगए रहे हैं, तो यहां पे यह major change है, और भी जगे यह change हो सकता है, इस तरह से जो नीचे total items वाला भी है, इसमें भी, I think, item की quantity से related है, तो item की quantity तो एक top level चीज़ है, तो उस पे तो फरक नहीं पड़ेगा, तो नीचे एक और जगे change है, जहां handle quantity का एक handler हमने बनाया हुआ था, तो इसमें हमने dot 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 item और फिर quantity इस तरह से भेजा हुआ था, तो अब वो dot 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 item हमको भेजने की ज़रुत नहीं है, क्योंकि जब आप update कर रहे हो कार्ट को, तो आप केवल क्या update कर रहे हो, केवल quantity update कर रहे हो, तो बाकी सारी चीज़ें वापस मत भेजो, वो dangerous हो सकते हैं, वैसे भी item में काफी सारी चीज़ें होंगी उस वक्त पे, तो यहां पर क्यों, ID भेजना enough रहेगा, तो item dot ID आप भेज सकते हो, तो that's it, यह change काफी important है, handle quantity वाला, इसके अलावा handle remove वगरे में, तो कुछ खास चीज़ नहीं लग रहा है, फिर और जगे में देखता हूँ, कि हाँ, order में items हमने बेजे थे, तो I think इसमें भी कोई खास चीज़ नहीं है, और भी जगे हम search कर लेते, items का यहां पर map है, तो यहां पर change है, यहां पर item का thumbnail दिखायागा, जबकि अब वो item.product के अंदर वो thumbnail है, ऐसी item.product के अंदर वो title है, तो जहां पर भी product की बात अब चलेगी, वहां पर वो item.product हो जाएगा, तो कही जगे यह हमको अब change करना पड़ेगा, क्योंकि अब हम nested way में लेके आ रहे हैं, पॉपुलेट करने की वज़े से, तो मैं हर जगे item की जगे item.product कर देता हूँ, जहां पर भी product से related बात हो रही, जैसे brand में भी वोई चीज़ है, और quantity तो बाहर रहती है, वो आपने देखा हुआ है, तो I think इतने ही changes हैं, और search कर लेते हैं, यहां पर items मैंने देखा था, तो यह reduce में यहां पर भी वोई होगा, item.product, और यहां पर भी यह update कार्ट का था, तो यह duplicate दो जगे लिखे हुए हैं, कार्ट में भी और इस तरह से, तो यह भी यहां पर इस तरह से होगा, items की length से कुछ फरक नहीं है, item के map यहां पर भी दिये हुए हैं, और इसमें भी thumbnail, title, इस तरह से चीजें दी गई हैं, तो यह पर, यह cart वाला ही part है, तो यहां पर भी हमेशा, product की ही चीजें हम put कर देंगे, तो item.product, product हर जगे आप put कर सकते हो, तो जहां पर भी product की बात हो रही हो, आप ने वो extra video देखा है section, तो उसमें यह हमने modify किया था, उसके अलावा, I don't think कोई ऐसा major जगे है, आएगा तो हम उसको edit कर लेंगे, as we will test, तो now hopefully, हमारी API दोनों सही से काम करेंगी, जिसमें कि हम add to cart भी कर रहे हैं, तो मैं add to cart करता हूँ, यहाँ पर एक add होता, दिख रहा है, अभी भी देखो, यह thumbnail नहीं आया, तो कहीं अभी भी missing होगी, वो साइद information, तो एक बार के लिए, देखो, लेकिन cart में यहाँ पर चीज़ें तो add हो रही है, तो add to cart अभी मैंने किया, उससे यह तीसरा item भी add तो हुआ, लेकिन उसका सही information representation नहीं हो रहा है, तो यह आप इस तरह की चीज़ देखो, तो I think यह last वाले object में आ रही है, बट यहाँ पर उसकी thumbnail क्यों नहीं दिखाई दे रही, और price भी नहीं दिखाई दे रहा, तो यहाँ पर fulfilled तो यह हो गया है, और response, add to cart में response में, properly शायद response आया नहीं, यहाँ पर हम देख लेते हैं, कि cart में किस तरह का information आया है, तो cart में आप देखो तो items आया है, और items के अंदर id, product, quantity, user आया है, तो यहाँ पर वो populate होके नहीं आया, क्यों नहीं आया, क्योंकि add to cart के response में, आपने populate नहीं लगाया, यह ध्यान रखो, add to cart का response directly है, क्योंकि आपने fetch तो केवल login के time पे आप करते हो, तो add to cart में भी जब doc fetch करो, तो उसमें populate करके ही response लेके आओ, तो यहाँ पे मैं doc पे भी populate लगाता हूँ, तो यह populate का concept काफी important आपको समझना, इसको separate वीडियो में भी आप समझ सकते हो, तो basically वो id को replace करके, उसकी जगे पूरा जो reference object है, वो ही put कर देता, तो यहाँ पे हमको product की जर्थ पड़ेगी, तो मैंने doc.populate कर दिया, और await कर दिया, और उस result को अब हम जेसन में actually में भीजेंगे, तो I hope इस से हमारा target पूरा होगा, और add to cart करते उसका response भी सही से आएगा, तो अब जैसे मैं इसको OPPO को करता हूँ, add to cart, और यहाँ पे response में देखते हूँ, इस बार picture भी आ गई, और सारी चीज़ें आ गई, तो पुराना वाला object तो गलत add हो गया, तो उसको आप delete कर सकते हो, अब यह delete वाला भी नहीं चला, क्योंकि शायद update cart का जो API हमने अभी बनाया ही नहीं है, क्योंकि हमने add to cart और fetch cart बनाया था, तो हमको update cart का भी बनाना पड़ेगा, तो delete from cart मैंने एक लिख दिया है, method, जो कि basically update based ही होगा शायद, और एक update का भी हमको बनाना पड़ेगा, तो सारे functions हम बना रहे हैं, यह update product से मैंने copy किया है, तो update cart कर देता हूँ, मैं इसको इसमें भी एक ID होगी, find by ID update, बिल्कुल same structure, बस cart model पर आप इसको कर दो, तो सब कुछ बस cart पर मैंने change किया है, बाकी same structure है, आप delete का उनाते हैं, तो delete में भी ID चाहिए होती है केवल, और फिर वो particular element को हम delete कर सकते हैं, तो उसके लिए mongoose में होता है, find by ID and delete, इस तरह का भी शायद होता है, तो ये option देदेगा आपको, find by ID and delete, इसमें ID पास करो, तो अपने आप वो dock डिलीट हो जाएगा, response में शायद वो आपको वापस वो dock नहीं देता है, तो अगर आपको वापस वो deleted dock भेजना है, तो सीधे ही आप जो उपर आया है, I think ये dock में empty आएगा, तो मैं इसको 200 में JSON में भेज दो रहा हूँ हूँ dock, but I think उसमें proper dock नहीं आता है, तो जाते हैं routes में, delete वाला भी add कर देते हैं, तो delete from cart कर देते हैं, और .patch वाला भी update कर देते हैं, और फिर यहां भी id पास करनी होगी, parameters में और यहां पे भी update card में id पास करनी होगी, तो यह हमने proper structure बना दिया, तो hopefully अभी इसमें से remove भी हो जाएगा, तो अभी तो यह नहीं चल रहा, reload करके देखते हैं, वापस से जाते हैं, यह मैंने test किया था तो और दूसरे user में कई सारी चीज़ें added है, यह delete किया, तो अब यह properly delete हो रहा है, यहां पे मैं एक और add to card करने कोशिश करता हूँ, तो इसमें यह add भी हो रहा है नया card में, और remove करता हूँ, तो remove भी हो रहा है, तो basically delete वाली functionality तो सही से चल रही है, अब इसमें जाते हैं, और यहां पे यह checkout वाले में मैं चला गया, अब मेरे को address add करके देखना है, तो address add करने के लिए तो update user की API प्रॉपरली चलनी चाहिए, तो वो एक बार check कर लेते हैं कि चल रही है या नी, तो ऐसा कुछ address डाला, तो यहां पे तो दिखाई दे रहा है कि address add हो गया है, तो क्या backend में भी add हुआ है, तो users में जाके देखते हैं, तो यहां पे addresses में यह भी प्रॉपरली चल रहा है, तो by default हमारा जो user create होता है, उसमें addresses भी प्रॉपरली add हो रहे हैं, तो update user की हमने API बनाई थी, वो भी सही से चल रही है, अब मैं order का model बना रहा हूँ, final order ही बचता है हमारे पास में, तो order के भी crud operations बनेंगे, order का structure भी आप देख लीजिए, इसमें items हैं, जो कि exactly वोई cart items की ही copy है, तो यह भी एक तरगा कह सकते हो, mixed data type होगा, क्योंकि orders में हमको काफी सारी चीज़ें देखनी होंगी, और उसके अलावा total amount है, total items है, user की information भी है, user की information में यहां तो सब कुछ put किया हुआ है, लेकिन इतना नहीं चाहिए, फिर selected address है, जो shipping का address है, payment method है, cash या card है, status है कि dispatch हुआ या नहीं, यह सारी चीज़ें, हम यहां पर put करेंगे, order schema में, तो constant हम किसी schema reference को again copy कर लेते हैं, card का schema ही मैं ले लेता हूँ, इसको paste करते हैं, तो order में भी order schema लिख सकते हैं, जहां जहां यह virtual होगा, ताकि हम हम आर जगे ID भेजें, तो order इस तरह से मैं कर देता हूँ, इसका नाम, यहां पर भी इसका नाम order लिख देते हैं, I think यह तो set है, अब इसके fields set करते हैं, तो यहां पर items हो जाएगा, तो items एक तरह से एक array होगी, जिसमें काफी सारे items हो सकते हैं, तो इसमें हम mixed type, I think prefer करना चाहिए हमको, तो schema.types.mixed आप use कर सकते हो, और इसमें कोई validation वगरे की अभी requirement नहीं है, इसके अलावा इसमें जिसे total amount है, यह सारी चीजे हैं, मैं कहीं और से schema को copy कर सकता हूँ, जिसे यह यहाँ number वाला एक पहले से हमने लिखा हुआ है, price वाला, तो यह put कर देते हैं, तो यहाँ पे total amount नाम है, तो total amount, इसमें min, max, validation अभी ज़रूरी नहीं है, total amount, total items, यह भी type number है, उसके अलावा user है, तो user का अगेन हम वो reference दे सकते हैं, जो reference type हम देते हैं, तो populate करना होगा, तो हम populate कर लेंगे, जहाँ जहाँ चाहिए, payment method है, payment method में cash और card allowed है, तो एक तरह से तो वो string ही है, पर आप चाहें तो इसमें बाद में enum types भी use कर सकते हैं, तो मैं बाद के लिए यह लिख देता हूँ, कि हम बाद में enum types, enum types मतलब जिसमें limited ही आप types यूज़ कर सकते हो, कि cash और card इस तरह के दो enumerated types बना लो गया, फिर selected address है, बेसिकली वो shipping address को ही हमने selected address लिखा है, तो वो भी, यहाँ पर इसको नाम status लिख देता है, तो एक status में add कर रहा हूँ पहले, तो status में pending है, default pending ही होता है, जैसे ही आपका address बनता है, जैसे ही पहला order आता है, तो उस तरह से, तो I think यह सारी चीज़ें हो गई है, और एक selected address भी बचा है, shipping address जो है, और वो भी एक mixed ही होगा, क्योंकि उसमें भी एक address है, और address अभी तक हम mixed ही type ले रहे हैं, तो उसे साब से इसको type mixed इस तरह से ले लेते हैं, और यह required होगा, क्योंकि यहर में एक address चाहिए, payment method भी required होगा, items भी एक तरह से required ही हैं, कोई ना कोई item तो होना चाहिए, तब ही order होगा, अब मैं एक controller बना लेता हूँ, इस order के लिए, order के भी crud operations जो होंगे, create order और इस तरह के वो सब हम use कर लेंगे, तो add to cart वाला code मैं copy कर लेता हूँ, और fetch cart by user, वैसी fetch order by user होने वाला है, तो मेरे ख्याल से cart वाले काफी कुछ उससी से related हैं, तो वैसे ही order के बना लेते हैं, तो fetch order by user कर लेते हैं, यूजर आ जाएगा query में और यहाँ पर order कर लेते हैं, find user से कर लेंगे, populate कर देंगे product को, I think populate product भी उसमें option नहीं है वैसे, तो यहाँ पर मैं एक search कर लेता हूँ, front end में की order वाली API कहाँ पर use हुई थी, तो यहाँ पर order API देखते हैं, और उसमें क्या-क्या था, तो एक तो fetch all orders था, create orders था, update orders था, और यहाँ पर fetch logged in user information थी, और इसमें user.id में हमने id बेजी थी, तो इस तरह का कुछ है, यहाँ थोड़ा सा syntax चेंज करता हूँ, और मैं इसमें user में बेज देता हूँ, .id घटा देता हूँ, वो तो हमने json server की compatibility के लिए किया था, तो यहाँ पर query string में user आएगा, तो वो search हो जाएगा, और उस user के items आजाएंगे, और populate हमको करना है यहाँ पर user को, तो यह user नाम की जो चीज है, वो एक reference है user के लिए, उसको बस populate करना होगा, बाकी I think यह required true है, थोड़ा syntax ही कर लेते हैं, अभी भी इसमें कुछ error है, शायद मेरे brackets में, तो items इस तरह का होगा, तो यहाँ populate करने की अभी ज़रुत नहीं है, केवल ओर्डर्स दिखा दिते हैं हम, create order वैसा ही रहेगा, बस order model आप लिख दो हर जगे, order.save कर दो, create order में क्या हमको populate भी ज़रुत नहीं है, तो फिर dock कर देते हैं, और delete order करेंगे, तो इसमें भी ID से आप order delete कर सकते हो, यह I think front end में ऐसा कोई API नहीं है, तो अभी तक तो नहीं है, update order अगर use हुआ, तो update order भी उसी तरह का syntax रहेगा, तो basically same ही रहते हैं, crud functions, बस आप model वगरे का नाम सही use कीजेगा, उसमें कई बार copy-paste के बाद गड़ पड़ हो सकती है, वो काफी common है, अब order.js पे जाते हैं, इसका भी route भी मैंने copy कर लिया है वहां से, तो slash orders, add to cart की जगे यहां पे होगा, create order, ठीक है, तो यह इनका create method है, read method में get fetch orders by user, तो slash हो जाएगा, और फिर delete order, और update order, तो काफी कुछ similar है, cart जैसी functionality के, तो उसका router ही मैंने copy किया था, तो यहां पे copy कर लिते हैं, और orders router, router order, और इसको भी server में middleware add कर देते हैं, slash orders path पे, तो सब कुछ वही repeated चीज़ की है, routing वगरे में, बट अब यहां पे order now करने पे, order add होना चाहिए, पर गडबढ हो गई है, कुछ undefined आया इसका ID, और क्या वहां order बना है, वो भी check करना पड़ेगा, refresh कर लेता हूं, orders में कुछ भी नहीं आया है, तो save नहीं हुआ है, हमारा order तो कुछ अभी गडबढ है, इतना सब कुछ हमने change किया, वो नहीं है, तो यहां पे तो data सही सा payload जाता हुआ, दिख रहा है, items भी है, payment method भी है, selected address भी है, लेकिन errors में क्या आया है, यहां पे, एक बहुत बड़ा सा response है, response में, order validation fail हुआ है, और इसमें user cast to object ID fail हुआ है, यानि user में जो ID हमने बेजी थी, वो उसको proper नहीं लग रही है, तो क्या fail हुआ है, शायद user ID सही से नहीं गई है, यहां पे create order का जो API था, इसमें हम देखते हैं क्या क्या data हम भेज रहे हैं, तो create order कहां पे हमने use किया है, front end में, तो यहां पे user हमने भेज दिया था, तो user क्या है, actually यह पूरा user है, तो यहां पे user नहीं भेजना है, तो यह एक error था, जो हमारे नए model से नहीं सही जा रहा था, तो अब वापस से करना पड़ेगा हमको यह, add to cart में करता हूँ, यहां पे add कर दिया method, cash वगरे select करते हैं, अब order ID क्रियेट हुए, successfully वो बना होगा, तो यहां order बन भी गया है, सारी information भी आ गई है, go back to home, तो अब my orders चेक करते हैं, तो अभी भी orders.map यहां पे कोई issue आ रहा है, तो किसी वज़े से, order होते ही, user में उसके order सही से नहीं दिखाए दे रहे हैं, तो Redux में जाके देखते हैं, तो यह orders orders वाले में तो कुछ है, और यह वैसे भी, यह वाला model शायद यूज नहीं हो रहा है, orders दिखाने के लिए, कोई particular user के लिए, कौन सा model यूज हो रहा है, orders दिखाने के लिए, वो हमको एक बार जाके react में, री चेक करना पड़ेगा, क्योंकि हमने front end में, काफी देर पहले वो सब बनाया था, तो orders.map मैं सर्च करता हूँ, user orders में जाता हूँ, यहाँ पर आप देखो, तो यह select user orders नाम से selector है, तो यह user के अंदर user orders नाम की, जो redux में stored है, वहाँ पर देखते हैं, तो user के अंदर user orders में तो, अब देखो तो user की info ही आ रही है, और उसमें orders तो खाली है, तो यह user की info क्यों user के orders में आ रही है, जरूर कुछ गड़बड है, तो इसको आगे हम fix करेंगे, कहीं ना कहीं किसी fulfilled action में, या कहीं पर हमने user info ही, वापस update कर दी है, इसमें, तो हमको orders and addresses का ये पार्ट वापस एक बड़ चेक करना पड़ेगा, और दिए देखेंगे कि ये independent of user हो, मतलब हम user के अंदर user orders रखने वाला ये शायद ना करें, या API के साब से कुछ change हुआ होगा, तो वो हम आगे देखेंगे, अभी कुछ पहले errors fix करते हैं, जो हमारे पास existing इसमें है, तो मैं वापस से test कर रहा हूँ, यहाँ पे जैसे product deleted, अभी भी customer facing इसको दिख रहे हैं, यह admin नहीं है, इसको भी दिख रहे हैं, तो उसके लिए मैं query change करता हूँ backend में, तो यहाँ पे backend में आप गए, तो यहाँ पे product find में, आप यहाँ पे mongodb की एक query डाल सकते हो, deleted not equal to true, तो जितने भी not equal to true होंगे, मतलब deleted जिन में true नहीं होगा, यानि वो सब valid products हैं, अभी भी user को दिखाई देना चाहिए, तो यहाँ 101 की जगे 98 results हो गए, बाकी सारी functionality यहाँ पे सही चल रही है, तो यह एक functionality work कर रहा है, अब मैं add to cart करता हूँ, यहाँ पे आप देखो तो update करते ही, thumbnail गायब हो रहा है, तो यह भी एक problem generate हुई है, जो मैंने testing में देखी, इसका reason है कि जब भी हम add to cart करते हैं, तो उसके बाद में हम सीधा वो dock भेज रहे थे, जबकि हमको populate करके भेजना चाहिए था, तो यहाँ पे यह populate update के case में भी करना चाहिए हमको, तो add to cart में तो हमने कही रखा था, यहाँ populate हम करेंगे, तो अब update के case में, इसकी में उसके वज़े से यह कुछ errors आ रहे हैं, माई orders पे जाता हूँ, तो same यही दिखाई देता है, अभी माई orders में देखिए कि orders आ रहे हैं, अभी थोड़े देर पहले error था, यानि वो किसी एक particular case में ही, वो error आ रहा है, orders वाला, यहाँ पे तो केवल thumbnail नहीं दिखाई दे रहा, यह सब नहीं दिखाई दे रहा, वो हमको पता ही है, क्यों क्योंकि populate वाले structure के बाद, हर चीज में item.product हो गया है, product से लेटेड जो भी info है, तो वो इस template में भी हमको update करना पड़ेगा, यह काफी में हमने update कर दी थी, लेकिन आगे से आगे हमको मिलती जा रही है, तो अब यहाँ पे आपको order में यह सारी दिखेंगे, अभी भी shipping address यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा है, shipping address क्यों नहीं दिखाई दे रहा है, देखते हैं, order में selected address होना चाहिए, तो selected address तो है, पर वो एक array की format में है, तो I don't know, selected address तो के वोल एक था, वो array की format में कैसे आगया, एक बार जाके database में देखते हैं, तो यहाँ पे भी array की format में है, तो कुछ तो हमने database में save करते वक्ती गरबढ़ कर दिया है, यानि schema एक बार देख लेते हैं, स्कीमा में ही हमने mix type को एक array में डाल रखा है, तो यह हटाई है, यह array, तो इससे एक फिक्स होना चाहिए, तो अभी तक का जो हमने order add किया था, उसमें shipping address गलती से एक array format में save हो गया, तो इसलिए schema काफी केरफुली बनाईएगा, तो मैं delete करता हूँ, यह सारे orders valid नहीं है, फिर से एक बार login करेंगे demo user से, और add to cart में करता हूँ, एक item उसको quantity change करता हूँ, सही से चल रहा है सब कुछ, address select कर लेते हैं, order नहीं कर पाएंगे, क्योंकि cash भी select करना पड़ेगा, order अब हो गया है, home पे वापर जाते हैं, अब my orders पे जाते हैं, अभी यह properly इस बार सही चल गया है, अब my orders पे जाते हैं, यहाँ पे सारी चीज़ें सही से दिखाई दे रही हैं, sign out कर लेते हैं, यहाँ पे बाकी सारी information तो में को properly दिखाई दे रही है, तो एक बार वापस से जाके, हम देखते हैं कि user orders वाला क्या issue था, जो थोड़ी दिर पहले orders में वो एक issue आ रहा था, तो उसको मैंने सर्च किया, तो यहाँ पता लग रहा है कि, जहाँ पे आप user को update करते हैं, update user, यह actually में यह function दो जगे पे हमने copy किया, अगर front end में आप को याद हो, तो हमने इसको auth में भी और user API दो जगे copy कर लिया, तो मैं इसको सर्च करता हूँ, तो इसको हमने user और auth slice दोनों में use किया हुआ है, और user की profile update करने के, में कई जगे अपडेट किया जाता है, तो यहाँ पे यह वाला point जो गरबड है, यह 62 line में काफी गरबड की हुई है, यहाँ पे आप देखिए क्या हुए है, कि user orders को action.payload के बराबर कर दिया है, और action.payload में तो updated user आएगा, इस वज़े से user orders में यह गरबड हो रही थी, यहाँ पे actually हमको user info लिखना था, और कहीं न कहीं यहाँ पे दो बार हमने update user async नाम का slice बना रखा है, दोनों अलग auth slice और user slice इसमें, तो यहाँ पे एक और गरबड है, यहाँ पे मैंने id लिखा हुआ है, यह actually मैं updated user होगा, तो यह मैं update नाम से यहाँ लिख देता हूँ, update user इस पे जाते हैं, तो यह API तो user API के अंदर ही है, तो खास बात है कि auth slice में हो, या user slice में हो, यह दोनों जो async operation है, वो सेम ही API को point कर रहे हैं, तो API तो सेम है, लेकिन सम्हाँ हमने slice को सेम नहीं किया था, front end जब हम बना रहे थे, तो उस वज़े से confusion है, दोनों जगे दो update user async slices रहे गए हैं, और एक में कुछ गलत code है, जिससे user address गलत हो रहे थे, तो मैं एक को हटा देता हूँ, I think auth slice में इसकी कोई ज़रुत नहीं है, या पूरा line या पूरा इसके cases हटा देते हैं, update user async के auth से, तो ये मैंने case पूरा ही हटा दिया, और case हटा दिया तो इसका ये जो async थंक है, इसको भी हटा देता हूँ, तो अब बस ये ध्यान रखना होगा कि कहीं auth वाला update user async पूरे code में ना use लिया गया हो किसी भी जगया पे, तो उसको हम actually search से देख सकते हैं, तो यहाँ पे error में आ भी गया है, वो कहाँ पे है, यहाँ पे कहीं पे हमने update user async use किया है, और ये user का address अपडेट करने के लिए हम कुछ कर रहे हैं, add करने के लिए, तो इसको auth slice की जगे अब आप user slice पे redirect कर तो, क्योंकि दोनों का काम almost same है, तो ये चीज बस मैंने उसकी location चेंज कर दिया है, एक बार जाके उसको आप देख भी सकते हो, कि उस slice के अंदर क्या लिखा हुआ है, उसके fulfilled और actions में क्या लिखा हुआ है, तो यहाँ पे जैसे यहाँ पे, यह user order equal to action.payload है, यह line गलत थी, तो यहाँ पे earlier logged in user variable लिखा हुआ था, in other slices, तो वो ही इसका सही से use है, एक बार मैं इनको search कर लेता हूँ, कि यह जो logged in user है, वो कितनी जगे use किया गया है, क्योंकि वो भी एक बहुत बड़ा issue है, क्योंकि हमने अभी तक उस part को थोड़ा सा skip कर दिया था, इसमें हम user की और info नहीं देना चाहते है, जैसे address वगएरे अभी तक हम use लेता है, तो जैसे यहाँ पे सही है, इसमें क्यों user की ID यूज की गई है, तो आप यहाँ पे select logged in user कर सकते हैं, next, यहाँ logged in user है, इसको null है, इसमें मैं यही बताना चाहरा हूँ, कि हम logged in user में केवल identity related information रखें, जिसमें की ID, email, इतना सब कुछ हो सकता है, ultimately तो केवल ID से भी पता लग जाएगा, कि कोई logged in user है, पर इसमें हम कुछ भी addresses वगएरे ना रखें, तो हम auth में थोड़ा सा इसको अलग रख रहे हैं, तो यहाँ पे हमने देखें, इससे क्या-क्या यूज किया है, इस पर्टिक्लर पेज में, तो यह admin product details page है, यहाँ पे भी वोई यूज किया गया है, कि हम आईडी यूज की गई है, इसके अलावा, यहाँ पे देखते हैं, यूजर में हमने क्या क्या है, कि हम यूजर को चेक किया है, यहाँ भी कुछ ऐसा खास नहीं है, लॉग आउट में देखें, तो not of user बस चेक किया गया है, यहाँ भी not of user चेक किया गया है, यहाँ भी not of user, और यहाँ पे user.role, तो एक user.role भी हम add कर सकते हैं, क्योंकि वो भी एक identity related small thing है, जिससे कुछ खास reveal नहीं होता है, तो वो चीज़ भी हम उसमें add कर सकते हैं, तो select logged in user, यहाँ भी हमने किया है, इसमें भी क्यों user की role की information है, या user की ID अगर है, यहाँ पे user.image URL है, वैसे भी user में कोई image URL हमने put किया नहीं है, user.name, user.email, ऐसा कुछ लिखा गया है, तो वो भी हमारे पास information नहीं है, तो यहाँ पे लग रहा है कि यह user info से आना चाहे, rather than select logged in user से, तो हमने user info नाम से पहले भी एक front end में KPI बनाई थी, चोकि detailed user info के लिए हम use लेना चाहते हैं, तो यहाँ पे मैं इसको change कर दूँगा, बाकी जगे, I think, जो select logged in user है, simple user वो काफी है इसके लिए, तो अब वापस है, user orders में user info, यहाँ पे user info का use लिया गया है, तो मैं इसको change कर देता हूँ, यह user को user info लिख देते हैं, तो जहाँ-जहाँ user info यूज की गई है, मैं वहाँ पे user variable उसको नहीं लिखता, और उसको template में भी user info के नाम से लिखते हैं, ताकि confusion ना हो, बाकी जगे में यहाँ पे भी एक user info का use है, तो user info से हर जगे replace कर देता हूँ, तो user info मतलब user की detailed info, जिसमें की address वगएरे सब कुछ है, और केवल user का मतलब केवल ID और role जिसमें है, तो इस तरह से यह काम करना चाहिए, अभी भी कहीं पे error आ रहा है, reload करने पे, orders में I think, तो वापस से login करके check करते हैं, और my profile में जा रहे हैं, तो सब कुछ सहीं आ रहा है, तो logged in user हम देखते हैं, search करके, कि कहां कहां पे उसका data set हुआ है, तो logged in user, create user में एक जगे set हुआ है, तो sign up के तुरंत बाद payload आता है, तो आप sign up और login के API एक बार check कर लीजे, तो यहां create user है, इसमें user.save और यह doc आया है, तो इसमें हमको केवल क्या बेजना है, एक तो id बेजनी है, एक हम role बेजना चाहेंगे, I think यही दो information important है, और similar चीज आप यह जो check user है, यानि जो login से लेटेट था, इसमें put करोगे, तो यहां पे भी id और role यही दोनों चीज बेजने की है, बाकी addresses वगेर हम इसमें नहीं बेजने, वो user info वाली API में हमको बेजना चाहें, जो हम बना लेंगे, अभी अगर बनी हुई नहीं है तो, तो यह proper चल रहा है, orders भी proper चल रहा है, तो यहां पे सही है, और user orders में भी value सही आ रही है, user के अंदर एक dot orders property है, जो खाली पड़ी हुई है, रिडक्स में, उसका भी कोई खास use नहीं है, शायद front end में हमने ऐसे initialize कर दिया था, तो user orders सर्च करते हैं, अच्छली इसको यहां नहीं सर्च करना, front end पे सर्च करते हैं, user orders, यह कहां कहां पे use हुई है, एक जगे हमने गलत कर दिया था, इसको मैं अच्छली हटाई देता हूँ, काफी से problem create हो रही है, तो उपर, यह user info हमारे पास है, इस user info में ही, हम orders नाम की चीज़ को add कर देंगे, तो fetch logged in user orders एक API है, उसमें user info, जो है, वो set होगी, पहले user info को set करना जरूरी है, और फिर उसमें orders को set कर देंगे, तो user info.user orders is action.payload, .orders भी हम लिख सकते हैं, और यहां पे भी, यह update user racing है, तो यहां पे यह नहीं होना चाहिए, यहां पे user info हमने अभी पकड़ा था, इस error को, इससे काफी bugs आ रहे थे, और यहां पे अब मैं इसको change करके, user.user info.orders कर दूँगा, तो अब हर चीज, उसमें आएगी, user info के अंदर आएगी, तो user info के अंदर, detailed data है, orders और उसका है, तो इससे अब error नहीं आएगा, तो ध्यान रखिए, यहां पे अंदर नाम के रिड़क्स वैरियेबल में आपको मिलेगी, तो अब सारे features में, रीटेस्ट करके देख रहा हूं, सब कुछ एकदम सही दिखाई दे रहा है, तो यहां पे कुछ errors दिखाई दे रहे हैं, mostly यह वार्निंग्स है, यह कह रहा है कि, pagination में कहीं पे आपको key missing है, तो key related काफी errors हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं map में, हम जल्दी में index देना भूल गयोंगे, तो वो आप easily fix कर सकते हैं, तो वो सारी चीज़े मैंने fix करके, आपको code commit करके दिया है, तो उसको दिखाना जदा important नहीं है, तो आपको ये code commit में, आप सीधे उसको उठा सकते हो, तो ये part 21, मैं यहाँ पे front end में commit कर रहा हूं, तो front end में इस point पे, part 21 एक पहला commit है, तो ये part 3 of back end के बाद में किया गया है, तो वहाँ तक के सारे changes आपको मिल जाएंगे, तो अब मैंने front end और back end दोनों में commit कर दिया, इस point पे आप code वापस से recheck कर सकते हो, तो मैं admin login कर रहा हूं, और इसमें password not matching आ रहा है, मैं admin actually create कर रहा हूं, और यहाँ पे इसमें admin बनाने के लिए, आपको पता ही है कि role admin होना चाहिए, जो कि possible ही नहीं है, हमने ऐसा कुछ दिया ही नहीं प्रोविजन, तो यहाँ पे मैंने को manually जाके, इसका role admin set करना पड़ेगा, तो मैं इसका role admin set कर देता हूं, उसके बाद यह काम आएगा, आप sign out करते हैं, वापस admin पे जाते हैं, login करते हैं, अब आपको सही menu दिखाई दे रहा है, आपको role admin दिखाई दे रहा है, orders में आपको यहां सारे orders दिखाई देने चाहिए, पर यह API हमने अभी I think create नहीं किये, तो आपको जितने भी users के हैं, सारे orders उसमें दिखाई देने चाहिए, तो edit product तो यहां पे काम कर रहा है, और इसमें देखते हैं, यह proper चलता भी क्या, मैंने इसे 400 किया था, तो यह 400 भी इसमें काम कर रहा है, क्योंकि update product की API तो हम पहले ही बना चुके हैं, अब admin में वापस से मैं login करता हूँ, यह सही है data, इसमें update अभी भी properly काम कर रहा है, पर orders काम नहीं कर रहा है, तो orders की एक API बनाते हैं, तो यहां पे admin orders में देखते हैं कि कौन सी API कॉल हो रही थी, admin orders पे जाते हो आप, तो यह actually में use selector में select orders को कॉल कर रहा है, तो select orders में आप देखोगे, तो order.orders, तो select order में order.orders की बात हुई है, तो order.orders यहां पे fetch all order async से set हो रहे हैं, तो इसमें आप देखिए कौन सा API कॉल है, तो काफी सर्च करना पड़ा हमको इसको sequence को, तो fetch all orders में सीधे सीधे localhost पे slash orders आ रहा है, और आगे जो भी query string है, उसके हिसाब से हम query लिख रहे हैं, तो यह API हमको बनानी पड़ेगी, कि आपको orders fetch करने हैं सारे, बट उसके साथ साथ में आपको query string, जैसे products में हमने किया था, उसको भी satisfy करना है, तो वो वाली API ही हमारा base है, काफी कुछ product की, जैसे API ही हमने backend बनाई है, वैसी orders की भी बनाई पड़ेगी, जिसमें sorting हो, pagination हो, इस तरह से चीज़ें काम करें, तो मैं order में जाता हूँ, अभी तक fetch order है, create order है, delete है, update है, और अब हमको बनानी पड़ेगी, fetch all products जैसे है, वैसे fetch all orders, क्योंकि अभी तक हमने user-based products order किये थे, अब ये fetch all orders एक तरह से, admin के लिए है, ये API, ये दूसरों के orders भी देख सकता है, एक तरह से, सब के orders देख सकता है, तो इसमें भी product है, ध्यान से इसको edit कीजिए, यहाँ पर order.find कर देता हूँ, deleted order भी हो सकते हैं, अभी हमने ऐसा कुछ provision नहीं लिया, लेकिन मानता हूँ कि future में delete flag उसमें भी आ सकता है, फिर बाकी query यहां category और brand कुछ नहीं है, यहाँ पर भी sorting वर्क करेगी, तो sorting का almost same structure रहेगा, यहाँ मैं total orders query नाम रख देता हूँ इसका, यह भी हर जगे change कर दूँगा, तो इसमें भी क्योंकि हमको pagination required है, तो total की भी एक query बनाई है, जिससे total docs query कर सके, page size का बिल्कुल same logic है, total count बिल्कुल same है, तो यह fetch all orders हो गया, इसको भी आप एक route पे add कर दीजे, तो यहाँ पर हम जाते हैं, और इसको dot get में add कर देते हैं, अब dot get में already slash पे कुछ है, तो उससे issue आ सकता है, तो यहाँ slash orders है, और यहाँ slash orders के आगे user है, तो अभी क्योंकि हो दो जगे clash कर रहे हैं, तो इसको मैं slash user कर देता हूँ, और इसको user id को एक query string ना देके, एक parameterized routing हम दे देते हैं, तो इतना सा फरक करता हूँ मैं, यह पुराने वाली पे है, ताकि यहाँ पे मेरे को clash ना होगा, यहाँ slash user और slash user id, और इसके अंदर change करना होगा, क्योंकि यहाँ पे हम query string यूज कर रहे थे, बट अब इसको यहाँ params की तरह देऊगे, और user id दोगे, तो इतना सा change हुआ है, तो fetch order of user हालग होगा, और get वाला अब हम सीधे use कर सकते हैं, तो अब यह proper काम कर रहा है, इसको जरूर test कर लेना, अब admin के लिए check करते हैं, तो यहाँ पे admin को login करो, फिर इसमें अब आपके orders आ रहे हैं, कुछ गड़बड हुई है, वो ही गड़बड होगी पका, कि जो items हैं, वो आपने populate नहीं किये, या उनका जो structure अब change हुआ है, वो orders में भी आएगा, क्योंकि अब देखते हैं, orders के अंदर items में क्या है, तो उसमें भी आप देखोगे, तो product के अंदर वो save हुए है, तो हर जगे उसका impact दिखाई दे रहा है, जो हमने एक major change किया, कि cart के items को हमने reference की तरह से किया, तो यहाँ पे भी इसके map में कहीं, या item.thumbnail है, या item.product.thumbnail हो जाएगा, इसका item quantity में वो change नहीं करने की जूरत है, फिर order.product.title हो जाएगा, तो हर जगे मैं उसको change करता हूँ, alt text भी आप put कर सकते हो, उसकी वज़े से warning दिखाता है वर ना, तो item.product.titles, तो इस तरह से सारी चीज़ें यहाँ पे, प्रॉपर चलनी चाहिए, अब देखो तो इसमें आपका आ रहा है, बस product का number गलता है, क्योंकि quantity पे गलती से मैंने paste कर दिया था, तो quantity तो simply काम करेगी, तो यहाँ पे अब यह चीज़ प्रॉपर चल रही है, और आपको सारे orders दिखाई दे रहे हैं, और यहाँ sorting भी काम कर रही है, edit में भी dispatch वगर है, इस तरह से काम कर रहा है, यहाँ पे हम इसको refresh करके देखते हैं, तो यहाँ पे dispatch इसका status हो गया, तो update order भी आपका काम कर रहा है, और यह इस पे तो मैंने अभी कोई functionality बनाई नहीं है, और details of order के लिए, तो अब अगर मैं smart phones और इन पे जाके देखता हूँ, सारी functionality सही चल रही है, पर आप एक चीज देख रहे होगे कि यह admin है, और admin में भी हमको deleted और वो सब चीजें अब नहीं दिखाई देरी, out of stock और उस तरह की चीजें, क्योंकि कहीं ना कहीं हमने वो deleted flag वाला जो है, वो back end में common लगा दिया है, तो हमको front end से role हम एक तरह से API को भेज सकते हैं, कि हम particular हम admin हैं कि कौन है, उसे साब से हमारी query चेंज हो जाए, तो जो select all products की query है, basically वो product.products लेके आती है, रिडक्स में और उसके लिए fetch all products तो हम नहीं यूज लेते, fetch all products तो actually कहीं पे भी use नहीं लिया जा रहा है, तो उस चीज़ को तो आप clean up में हटाई सकते हो, तो ये जो दो cases है, fetch all products आप search भी कर लो, ये कहीं पे भी use नहीं हुए, product slice में मैं इनको हटा रहा हूँ, और इनका जो async थंक है, वो भी आप हटा सकते हो, तो ये गहीं पे भी use नहीं हुए, सारे filter query वाले use हुए, तो यहाँ इसकी API को भी मैं हटा रहा हूँ, तो अब fetch products filter से जो हमने किया है, filter async वाला part वो ही बचता है, इस case में आपको ये भेजना होगा, कि आप admin हो या नहीं, उस हिसाब से backend पे query change हो, तो अभी backend पे query string सीधे सीधे, इस तरह से काम करता है, यहाँ पे ये deleted चीजों को हटा देता है, तो fetch product by filter, यहाँ pagination, ये सारी parameters तो आप भेजी रहे हो, backend को, जितना भी query string है, यहाँ पे बन जाता है, और finally slash products पे query string append करके भेज देते हो, अब इसमें एक additional चीज और भेज देते हैं, कि हम admin हैं या नहीं, उस हिसाब से backend दिखाएगा, कि कौन से product भेजने हैं या नहीं भेजने हैं, तो plus, ऐसा query string के आगे कुछ ऐसा भेज सकते हो, कि is admin equal to true, या फिर admin equal to true, ऐसा कुछ अगर आप भेज रहे हो, query string के end में, तो वो काम करना चाहिए, तो इसको कहां से शुरू किया जाए, तो मेरे ख्याल से, जहां से भी आप इसको call कर रहे हो, जितनी बार भी fetch product by filter async, तो आप इसके calls देख सकते हो, कहां पे हुए, admin product list में, especially इसका call जहां पे हुआ है, वो देखो, क्योंकि वहीं पर यह आपको admin set करना ज़रूरी भी है, तो यहां पर एक call हुआ है, इसमें आप एक और parameter भेज दो, जैसे की maybe true भेज दो, या फिर यहां पर सीधे आप भेज दो, admin is true, इस तरह से एक property, तो यह चौथा जो property है, या admin जो property है कह सकते हो, वो यहां पर आजाएगी, और यहां पर भी उसको आप इस तरह से forward कर सकते हो, तो इसको actually parameter में भी लाना पड़ेगा, वो चाहे तो आप यहां last में लिखिए कि if admin, अगर admin नाम का parameter exist करता है, तो basically query string में आपको थोड़ा सा modification करना है, आपको लिखना है admin is true, उसके आगे query string में बस यह append करके भेज देना है, तो अब जब आप backend में जाओगे, तो अभी यहां query में देखते हैं कि query में वो जा रहा तो है क्या string, तो मैं admin at gmail.com पे जाता हूँ, products पे जाता हूँ, तो यहां पे में को admin true और इस तरह का कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, तो हो सकता है हमने साईसे save नहीं किया हो, उसको save भी कर लेता हूँ, उसके बाद में वापस से हम admin से login करते हैं, और यहां पे भी products में अभी में को नहीं दिखा रहा, क्योंकि वैसे भी products के सीधे call में वो नहीं है, जब हम admin के products देखते हैं, तो उसी call में वो हमको दिखाई देता है, तो हमने sub में उसको add नहीं किया था admin को, तो admin products को कैसे open करते हो यहां orders और फिर यहां products पर जाओ तो अब जो call हुआ होगा last में इसमें admin equal to true यह आया है तो अब यह चीज आप access कर पाओगे backend पे भी तो backend का code हम change कर सकते हैं और उसमें जो हमने condition put की हुई है कि deleted not equal to true अब यहां पे हम यह condition put कर सकते हैं कि ऐसा तभी हो जबकि admin user ना हो ठीक है तो अगर request.query.admin exist करता है तो हमको admin exist करता है तो हमको वो नहीं चाहिए चो condition है तो हम let condition equal to blank रखते हैं और फिर हम कहते हैं कि condition यह deleted not equal to true हो जाएगी अगर हम admin नहीं होंगे तो तो condition.deleted equal to इस तरह से आप इसको ऐसे put कर सकते हो तो यहां पे हम directly यहां condition यह put करेंगे और यहां पे भी condition put करेंगे तो यह condition कब put करने है जब admin ना हो तो अभी तो उल्टा हो गया है admin की case में यह दिखाई दे रहा है तो यहां पे आपको not लिखना पड़ेगा तो अब इस case में first page पे यहां पे नहीं दिखाई दे रहे हैं और यहां पे इसके products में ही दिखाई दे रहा है यहां पे deleted इस पे click करते ही जैसे मैंने edit का button दबाया तो error आ रही है तो edit के button से तो हमारा product form खुलता था तो यहां पे जरूर कुछ ऐसी चीज़े होंगी जो missing है जैसे selected product.deleted यह property है लेकिन इससे पहले तो हमने एक short circuit लगाया हुआ था तो यहां पे इस point पे हो सकता है कि selected product and end जब वो exist करें तभी आप उसकी deleted property देखो तो इस तरह का short circuiting काफी आपको help कर सकता है इस तरह के errors avoid करने के लिए वापस में जाता हूँ, वापस से admin पे जाते हैं, login करते हैं, products पे जाते हैं, edit करते हैं, अभी भी title में वो error आ रहा है तो title में भी ऐसा कोई case होगा कि selected product का title हम access कर रहे होंगे उसके आने से पहली तो जो शायद नीचे के वो model pop up पे आ रहा है तो यहां पे आप इसको इसको भी एक तरसे short circuit कर लो क्योंकि model का use ही तब है जब आप कोई product को select कर चुके हो तो यहां पे वापस से test करते हैं, यह तो मैंने normal user ले लिया, फिर admin लेते हैं, admin के products पे जाते हैं, edit करते हैं, अब proper आ रहा है, सारा form भी भरा हुआ रहा है इसमें product deleted है, तो deleted का उपर वो भी दिख रहा है, stock खाली कर देते हैं, zero कर देते हैं stock, यह minus में आ गया, यह zero, actually scroll से आ रहा है, zero कर देते हैं, save कर देते हैं, अब देखते हैं, यह out of stock भी आ रहा है, out of stock, कुछ और एक नया product को out of stock करते हैं, जैसे 32 stock है, इसको zero करते हैं, save कर द change कर सकता हूँ, क्यों out of stock होगा या नहीं, वापस से मैं इसकी कुछ valid value डाल देता हूँ, तो इसको मेरे को out of stock नहीं दिखाना था, तो अब हमारे जादतर चीजें चल रही हैं, next हम authentication से related कुछ चीजें करेंगे, एक बार मैं एक alert चेक कर लेता हूँ, कही जगे हमने alert यूज किये थे, react alerts, तो यहाँ पर alert में success करता हूँ, जब वो थोड़ा अलग green color में आएगा, item added to card, एक दू जगे और alert में put कर देता हूँ, जैसे कि जब यह admin panel से हम नया product edit वगरे या add करते हैं, तो उस point पे भी हम थोड़े से alerts user को दिखाना चाहेंगे, तो यह वो area था, और इसमें update product tracing और create इन दोनों में हम messaging कर सकते हैं, तो update में यहाँ कह सकते हैं कि product updated successfully, और create product में हम कह सकते हैं कि product created, तो इस तरह के alert success दे सकते है इनको success message को अभी हमने depend नहीं किया, हमने check नहीं किया कि API successful हुई या नहीं, API fail भी तो हो सकती है, तो वो हम future में check करेंगे, मैंने उसको एक to do item की तरह लिख लिया है, और यहाँ पे आपको alert की dependency भी download करने पड़ी, तो use alert हम hook use करते हैं, तो वो काम आप ले सकते हैं, तो अब इसको खुद test करके देख सकते हैं, इस point पे, अब यहाँ से हम passport.js authentication देखेंगे, तो अभी तक हमने कोई खास authentication strategy नहीं लगाई थी, तो यहाँ passport.js एक inbuilt library, जिसे काफी easily आप authentication add कर सकते हो, किसी भी type का एक node.js project में, तो इसका setup वगएरे हम यहाँ पे करेंगे, इसमें आपको कुछ चीजें चाहिए, जैसे express session आपको चाहिएगा, ताकि session के द्वारा यह manage होती है, और इसमें passport library आपको चाहिएगी, इसकी strategy की files आपको चाहिएगी, तो काफी चीजें हैं, तो npm install हम करते हैं, passport और express session, तो सबसे पहले यह दो dependencies तो हमको चाहिए, इसको आप टॉप पे require कर लीजिए, तो यहां पे आप constant constant यूज कर सकते हो, उनका documentation थोड़ा पुराना है, I think, फिर आपको app में session यूज करना होगा, app मतलब हमारे case में वो server है, तो आप session middleware को यहां पे put कर दो, इसके default option रख सकते हो, यहां पे इन्होंने SQL light store यूज किया है, I don't think we need that, हम अभी इसक चोड़ देते हैं, शायद बाद में हम देखेंगे, यह useful है या नी, और इसके अलावा आपको इसमें session भी add करना कोई, तो passport.authenticate session यह line भी आप add करते हो, तो यह इसका initially session middleware और passport को add करने का part है, इसके अलावा हमको इसमें एक local strategy add करनी होती है, जिसमें कि आप यह decide करते हो कि कैसे आपका login चलेगा, तो हम उसमें npm install passport local यह कर देते हैं, इससे local strategy install हो जाती है, और फिर उस local strategy को हम यहाँ पे भी add कर देंगे as a middleware, तो वो passport के उपर एक middleware की तरह add होगा, तो यह सारा अगर आपको detail में समझना है, तो अलग से एक वीडियो हमने passport को समझाने के लिए बन दिया है, passport strategies कमेंट करके, तो local strategy है यह, इसको थोड़ा सा change करेंगे हमारे models के इसाब से, generally इसमें आपको यह decide करना होता है कि कैसे login को check किया जाए, जो हमने अभी एक अलग function में लिखा हुआ है, अब इसके documentation में आप नीचे authentication पे जाओगे, तो आपको कुछ codes मिलेंगे जो आ आप जा सकते हो, यहाँ पे आपको serialize और deserialize user का part मिलेगा, तो यह भी काफी important part है, यह session variable create करता है, serialize user, जब first time आप login या sign up करते हो, और जब deserialize user है, यह session variable से request.user को बनाता है, जब आप कोई भी authenticated request करते हो, तो उसमें यह वापस से, जो session variable है, उससे request.user को populate करने के काम आता है, तो यह बहुत simple से चीजे हैं, इसको आप अलग video में समझ सकते हो, अभी मैं के लिन को set up कर रहा हूँ, तो यहाँ पे by default username ही आता है local strategy में, इसलिए वहाँ पे username लिखा हुआ है, तो मैं यह email को username मांगगा, क्योंकि हमारे case में user model में, तो email नाम से वो stored है, तो उस पे हम find करेंगे किसी चीज़ को, यहाँ पे जैसे यह done callbacks दियो है, तो यह done callbacks में अगर error आता है, तो इसका मतलब आप एक तरह से unauthorized हो जाते हो, तो इस तरह से passport काम करता है, तो अगर error आया है, find नहीं हुआ है, email या कुछ भी error आया है, या फिर user नहीं मिला है, तो भी एक तर वैसे आप unauthenticator रह गए, तो यह पूरा पार्ट हम अपने हिसाब से लिखेंगे, तो मैं इसको एकदम हटा रहा हूँ, और वैसे भी अब await वाला syntax चलता है, तो उस हिसाब से हमको लिखना होगा, तो यह चीज़ हम actually login में कर ही चुके है, तो पूरा login का जो आपका previous code है, उ email होगा, username के बराबर, बाकी query वैसी रख सकते हैं, जब भी आपका कुछ failure या success हो रहा है, आपको एक done, जो next middleware को call करता है, वो यहाँ पे रखना होगा, तो यहाँ पे मैं जैसे कर देता हूँ, यहाँ async लिखना जरूरी है, क्योंकि await हैं जातर calls, तो done में null और false, क्योंकि यहाँ पे user नहीं मिला, तो आप null और false, और तीसरे argument में आप message भी भेज सकते हो, तो इस तरह से यह काम करता है, तो यहाँ आपको response नहीं भेजना है, यहाँ आपको done को call back करना है, जो कि next middleware को बाद में अपने आप call कर लेगा, तो यहाँ पे भी आप user भेज सकते हो, तो null, यहाँ पे null नहीं आएगा, यहाँ पे first जो parameter होता है, वो होता है, आपका successful document जो कि है user, जो आपको user session में काम आएगा, तो इस तरह से इसको setup कर लिया, नीचे वाला almost, I think, ऐसा ही रहेगा, तो यहाँ पे मैं invalid credential लिख देता हूँ, तो यहाँ पे आप देख रहे हो, यह वही conditions जो login में हमने भी बनाई थी, तो आप इसको वापस से समझने की ज़रत नहीं है, एक में user नहीं है, एक में password मैच हो गया, एक में password मैच नहीं हुआ, और एक में any error, तो यहाँ serialized user में मैं थोड़ा सा change कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं user पास कर रहा हूँ, तो मैं जो as it is उपर argument serialized user के callback में आ रहा है, उसी को ही मैं session में put करने को तियार हूँ, now एक उपर मैंने कुछ गडबड कर दिये, अगर आप देखो तो उपर top पे मैंने लिखा है user.password equal to request body.password, जो वो else if वाली condition जहाँ पे match है, वहाँ पे मैंने यह लिखा है, जबकि first argument में actually error था, उपर हमने द pass करना, second में में को user pass करना है, या फिर जो भी modified user pass करना है, और उसमें से अगर कुछ चीजे में को निकालनी है, जिसे केवल हमने discuss किया था, केवल ID और role ही हमको चाहिए, user की information, authentication के साब से, तो वो मैं इसमें put कर देता हूँ, तो यह पूरा part अब redundant है, इसको हटा सकते हो, यह यहां पर आप कह सकते हो कि जब authenticate हो जाएगा, तो login user तक आप पहुचो, तो response.json में आप request.user return करो, यह request.user एक special object है, यह passport बनाता है, जब आपका user authenticate हो जाता है, तो यहां login user के बीच में मैं एक passport authentication वाला part डाल दूँगा, तो passport की library को आप यहां require कर लो, और login से पहले लिख authenticate और इसमें strategy का नाम, तो उसका नाम है local, तो अब क्या होगा, login पर जब जाओगे, तो पहले वो उस local strategy में पास होगा, और फिर login user पे जाएगा, तो यहां पर एक बार के लिख्वेस्ट user मान लो, नहीं भी आया, तो status में हम लिख देते हैं, status success, तो मतलब यहां तक वो पह पहुच जाएगा, यह हम check करना चाहते हैं, और वो पहुचेगा तभी जब आप authenticate होगे, तो यह पूरी condition को check करने के लिए, मैं कोई valid हमारा user लेके आता हूँ, जिसे tested Gmail, और इसको login करता हूँ, तो यहां पे कुछ error आ गया है, तो कुछ setup नहीं हुआ होगा, middleware हमारा ढंग से, तो यह करा है, local strategy defined ही नहीं है, तो शयद मैंने ऊपर declare ही नहीं की, तो यहां पे एक declaration करना होगा, constant local strategy equal to require, passport local जो हमने library install की थी, उसमें एक strategy होती है, local strategy, तो strategy नाम से ही आएगा है, तो यह local strategy हमने नीचे actually में copy paste किया, तो code में require की थी, अभी इसके अंदर एक और SQLite से related error आ अब शयद कोई error नहीं आ रहा है, अब send करके देखते है, response में अभी भी error आया है, error कह रहा है, यहां पे serialization तक तो सही है, फिर उसके बाद में REQ is not defined, ऐसा कुछ आया है, और serialized में भी पूरा user आ गया है, तो यहां पे, यह actually यह console log से आया है, ना कि serialize से, तो यहां पे actually password था request.body password नहीं था, password था, यह passport के थ्रूँ आ रहा है, अब successfully status success आया है, तो यहां पे यह code मैंने ठीक किया, तो इससे आया है, तो अब serialized user कब चला और उसे क्या session बना वो हम देखेंगे, उसके लिए सबसे पहले यहां चेक करते है, request.user में क्या आया, इसी का result बताएगा, serialize कैस यह भी हमको response में request.user देगी, इसको हम independently call कर सकते हैं, मतलब हर बार login के साथ नहीं call करना पड़ेगा, तो इसका भी मैं एक getter method बना लेता हूँ, और इस पे authentication वापस नहीं चाहिए, check user, और इसका नाम मैं check ही लिख देता हूँ, और इसको post रखने की ज़रुत नहीं है, इसको आप get भी रख सकते हूँ, तो मैं get call करता हूँ, और auth check करते हैं, तो यह कह रहा है cannot get, क्योंकि मैंने वहाँ post को get नहीं किया, तो वो ठीक कर लिजे, यहाँ पर get कर देते हैं, फिर send करो, तो अभी भी कुछ response आया नहीं है, because मेरा शायद session fail हो चुका है, server restart हो गया होगा, तो मैं आप send करता हूँ, वो अपसे login किया, अब check user वाला call करता हूँ, तो अब आप देखो, इसमें ID और role आ रहा है, तो शुरू में वो चीज serialize होके request.user में गई होगी, और उसके बाद हर request में आपके पास request.user होगा, अगर आप authenticated हो, तो यही passport करता है, वो server पे एक session बना दे होता है, और request.user में आपका session होता है, तो यहां मैं इसको थोड़ा सा clear define करने के लिए serialize पुट कर देता हूँ, और यहां दिखाता हूँ, कि user की क्या value serialize में आई थी, और serialize कब चलता है, और ऐसे ही मैं dserialize का भी लिख देता हूँ, और यहां पे user लिख देता हूँ, और य start होता ही, session खतम हो जाते हैं, तो अब वापस से login करते हैं, अब login किया, तो आप देखो, यहां पे serialize चला, और उसमें यह पूरा object गया, क्यों गया यह object, क्योंकि यहां जो top पे यह जो line थी, यही serialize को call कर रही है, और इसमें आपको पता है, हमने user को कुछ भी filter नहीं किया ह पूरा as it is user भेज दिया है, जो हमको mongoose में saved मिल रहा है, तो वो यहां पे serialize में pass हो गया, उसके बाद में next tick और उसके अंदर तो हमने उसको modify किया था, बट यहां पे वो value इस तरह से आ गई है, और वो ही response में हमारे पास आ गई, तो यहां थोड़ी सी problem में, आपको ध्यान देना होगा कि कहीं यह front end पे ना चला जाए, अभी मैं एक helper function मिना रहा हूँ, is auth और उसमें request, response और done मैंने लिखा है, तो यह क्या करेगा, यह check करेगा कि if request.user अगर server पे है, तो next पे जाएं, next या जो भी next middleware को मैं next बोल रहा हूँ यहां पे, तो यह route middleware की तरह काम करेगा, तो middleware का concept हमने node में देखा था, route middleware कैसे होते हैं, वो आगे नहीं जाने देते हैं, अगर उसका next नहीं call होता तो, तो यहां पे unauthorized आ रहा है, तो अब हम आगे नहीं जा पा रहे हैं, मैं products भी fetch नहीं कर पा रहा हूँ, मैंने अभी products API पे test किया था, अब मैं login करता हूँ, त क्योंकि यहां पे done लिखना था, मैंने दोनों middleware के नाम अलग लिख दिये, तो done लिखना है, third argument का नाम है, अब login करने के बाद जाते हैं, और fetch करते हैं, अब सारे products लिख रहे हैं, तो यानि server अब समझ पा रहा है कि हम authenticated हैं, या ऐसे ही request कर रहे हैं, और उस हिसाब से आप क तो यहां पे हम जाते हैं, और यह sign up वाला पाट है, तो login वाला तो हमने check कर लिया, अब sign up वाले के लिए यहां पे username, password, इस documentation में जाओ, तो यहां पे मैं देखना चाहरा हूँ कि इन्होंने किस तरह से password encrypt किया है, तो इन्होंने crypto, जो inbuilt module है, node के अंदर उसको use लिया है, त crypto, इस तरह से कर सकते हो, अब crypto की कुछ line है, जो मैं यहां पे paste करूँगा, तो यह paste किया, यहां पे एक salt बनाया जाता है, जो random कुछ hash password होता है, इस salt की मदद से आप password को encrypt करते हो, तो यह मैं उनका structure यूज़ कर रहा हूँ, और callback में आपको hashed password मिलेगा, तो आप original password को नही password आप save कर रहे हो, तो यह एक लंबा सा unidentifiable password वहां पे save हो जाएगा, तो कभी भी आपका password एक तरह से leak नहीं होगा, जिस words मैं आपने लिखा है उस तरह से, तो brackets आप proper कर लो, और यह सारी चीज मैंने यह async करना होगा, क्योंकि await है, मैंने format कर दिया, इस तरह से इसमें चीज इतने, कितनी उसकी strength होगी, और कौन सी algorithm, जिसे sha256, यह सब उसमें लिखा हुआ है, तो ज्यादा वरी नहीं करना है, एक standard method encryption का, वो हमने use लिया हुआ है, तो अब इससे एक strong password generate होके, आपके user में save हो जाएगा, तो यहां salt को save करने के लिए भी schema में आप change कर दो, तो salt में मै buffer type का बनेगा, तो यहां पे आप लिख सकते हो, इसका type होगा buffer, तो सीधे आप buffer लिखो, password का type भी आप buffer लिखो, यह सब binary में एक तरह से save होंगे, तो अब पुराने users को हम delete कर सकते हैं, कि उसका कोई भी use नहीं है, अब जो नई users बनेंगे, तो sign up की API पे जाते हैं अभी, तो login करते हैं, तो id और role तो आगया हमार पस, लेकिन actually में क्या save होगा users के अंदर, वो देखते हैं, तो यहां पे password देखो, एक binary data है, काफी unidentifiable सा, salt save नहीं हुआ, शायद हमने salt यहां put ही नहीं किया था, new user में, तो salt को भी save करना चाहिए, यह बाद में verify करने के काम आएगा, encrypted format में है, पर अब future में इसको हम यूज करके login चेक कर पाएंगे, तो इसमें भी हम crypto की algorithm लगाएंगे, और उससे hash password लेके आएंगे, और सारा code में इसके अंदर paste कर देता हूं, इसके callback के, बस फरक यह होगा कि यह request body से नहीं आएगा, यह password आपने जो उपर पास किया है, local strategy म जो अपने आप आएगा, वो आजाएगा, salt आपका user में जो already stored salt है, वो आएगा, ताकि आप चेक कर सको कि यह password मैच हो रहा है नहीं, hashed password एक नया तरह का hash होगा, लेकिन उसको फिर भी जो stored password है, उससे verify किया जा सकता है, equal से verify नहीं किया जाएगा, उसके लिए एक special function है, जो आपको verify password यहाँ पे मिलेगा, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, तो इसमें crypto time safe equal, ऐसा एक timing safe equal, ऐसा function है, जिसमें आपको pass करने होगी दोनों चीजें, तो एक है user password, जो user में already stored है sign up के time पे, और एक है hashed password जो अभी बना है, तो वो दोनों equal होगे, तो आप का यह successful हो पाएग तो कहाँ पे यह read नहीं कर पाया, I think user exist नहीं करेगा तो, तो if not user वाले को यहाँ ना रखके, आप उस condition को यहाँ पे top पे रखें, क्योंकि user अगर हो गई नहीं, तो नीचे के सारे गलता हैंगे, तो यह unauthorized आ रहा है, I think क्योंकि यहाँ तो user exist ही नहीं करता है, इस particular email ID का, तो यहाँ पे यह चीज तो सही से काम कर रही है, कि वो unauthorized तो आपको return कर रहा है, लेकिन अब जैसे मैं g.gmail.com इस तरह का कुछ put करता हूं, maybe वो user हमारे पास है, तो वो भी आपको unauthorized दे रहा है, तो यहाँ पे हमको check करना होगा, यह email है, एक और चीज है कि मैं email वहाँ प कर सकूँ, बट उससे शायद issue नहीं आ रहा, तो I think मैंने उल्टे लिख दिये थे यह, क्योंकि done में अगर वो दोनों equal नहीं है, तो error आना चाहिए, तो अब इसको run करके देखते हैं, तो g.gmail मैंने एक बना रखा था, तो उससे यह सही condition आ रही है, और इस तरह से आपका प इस तरह से यह properly काम कर रहा है, अब next मैं कुछ services बना रहा हूँ, services में एक common js है, तो services basically some function जो कोई भी use ले सकता है, तो यह जो is auth वाला part है, मैंने get वाले common पर हटा दी, is auth को मैं वहां पर put करता हूँ और export कर देता हूँ, तो is auth को मैं एक common की तरह ही use ले रहा हूँ, क्योंकि कई जगे इसको हम फिर use ले सकते हैं, तो अब is auth यहां पर put कर देता हूँ, मैं route middleware की तरह है, और इसके अलावा में एक sanitize user नाम से एक और export कर रहा हूँ variable, sanitize user का काम यही है कि user से जो extra password और salt जैसी चीज़ें वो हटा देगा, और केवल जो minimum चीज़ें required हैं, जैसे id required है, role required वो ही वो आपको return करके देखा, तो बार बार आप यह चीज़ को manually लिखने से अच्छा है कि जहां पर भी user दिखाई दे, उस पर आप sanitize user पुट कर दे, especially जहां authentication से related काम चल रहा है, तो sanitize user मैंने यहां पुट कर दिया, इसको import करना पड़ेगा आपको, तो इसके बाद में और बी कई जगे हो सकता इसका use, तो मैं जैसे user में जाता हूँ, तो sanitize user हमने login वाली API में तो लगा लिया है, उसके बाद odds.js में जाते हैं, यहां पे जैसे आपने manually लिखा था, doc ID और doc role, उसकी जगे आप यहां पे भी sanitize user यूज ले लो, और यहां user की जगे doc नाम है, basically उस document का, तो यह भी उसमें काम करेगा properly, तो वापस से एक बार मैं चला के देख रहा हूँ इसको, तो यहां पे हमने जिसे login वाली API को use किया हुआ है, यहां पे हमने email दिया हुआ है, और test at gmail में इसको login करता हूँ, तो यहां पे error आ रहा है, तो यह कहरा है, sanitize user is not defined, तो I think वो ह आया है, यहां पे test at gmail.com बंत हो गया है, तो मैं actually sign up कर रहा हूँ एक नया user, तो sign up किया मैंने user, तो अब वो बन गया होगा properly, और यहां पे वो बन गया है, वापस एक बार मैं run करके देखता हूँ, तो यहां पे उसका, आपके पास में ID और role भी आ गया है, बट उसको check में कर रहा हूँ, तो कुछ भी response में मेरे पास proper नहीं आ रहा है, तो check में request.user हमारे पास क्यों नहीं आ रहा है, क्योंकि जब आप sign up करते हो, तो उससे एक login session नहीं बनता है by default, तो login से तो सीधे passport.authenticate call होता है, तो उससे तो बनता है, serialization और वो सब होता है, यहां पे आपको एक additional चीज लिखने होगी, request.login, और यह इनके documentation में भी properly दिया हुआ है, कि आप अगर sign up या कोई भी activity के बाद में एक session बनना चाहते हो, तो आप request.login यूज कर लो, उसमें पहले argument में आप जो भी user session में पुट करना चाहते हो, वो पुट करोगे, जैसे मैंने sanitize user वाला दे दिय इसको documentation में search करते हैं, exactly कहां पे, शायद sign up में लिखा हुआ है, यहां पे ये part है, और second में आप वो call back दोगे, जो बताएगा कि error के साथ क्या करना है, या बाद में कहां पे response को redirect करना है, तो if अगर error है, तो आप वही 400 status उस तरह से भेज दोगे, और अगर error नहीं है, तो 201 भी भेज सकता हूँ, क्योंकि हमने एक नया user create कर लिया है, तो वही sanitized user doc उस तरह से मैं इसको भेज दूँगा, तो अब run करके देखते हैं, वापस से मैं delete कर रहा हूँ, इसमें भी आप ये ध्यान देना कि ये request.login भी serializer को call करेगा, वो हम check करेंगे जब इसको एक बार हम run करते हैं, तो मैं वापस sign up पे करता हूँ, tested gmail और यहाँ पे response में हमारे पास sanitized user आ गया है, और अब product पे call करता हूँ, तो product की ये पे चल गया है, यहाँ पे अब सब कुछ perfectly चल रहा है, कोई भी information missing नहीं है, एक चीज है कि यहाँ पे एक set cookie हमारे पास आ रहा है, और ये cookie क वज़े से हमारा session manage होता है, between front end and back end, तो ये हमारे को ये cookie यूज आएगी, जब हम react के साथ में इस चीज को यूज करेंगे, और उस cookie से ये session manage होगा, तो हर request में हो आएगा, अब हम यहाँ पे JWT token, client only auth, जिसको बोलते हैं, वो भी यूज ले सकते हैं, उसमें फायदा है कि अ आपको session की store नहीं करनी पड़ेगा, तो JWT हमने अपने node वाले class में पूरा देखा था, किस तरह से इसका structure होता है, जैसे यहाँ पे pattern दिया हुआ है, तो इसमें तीन पार्ट होते हैं, header, payload होता है, और इसका signature होता है, यह सब हमने detail में देखा है, आप वो पार्ट वापस से देख सकते हो, यहाँ पे हम सीधे passport JWT एक strategy बनी बनाई आती है, उसको use ले सकते हैं, तो उसके लिए भी आपको उसी तरह से काम करना होगा, जैसे local के लिए आपने किया था, तो JWT strategy आप यहाँ पे require करो, और एक extract JWT उसमें एक method होता है, जिससे आप कैसे request से वापस JWT निका आपशन में एक तो secret की होती है, जिससे आप JWT token को encrypt कर रहे हो एक तरह से, यह code में नहीं होनी ची है, यह सारी secret keys, जो मैं बाद में environment variable में put कर दूँगा, बट अभी के लिए मैं इसको यहाँ लिख रहा हूँ, और जैसे हमने local strategy लिखी थी, वैसी उसके just नीचे मैं passport.use JWT strategy लिख देता हूँ, इनका नाम भी आप लिख सकते हो strategies का, जिसे मैंने यहाँ पे local लिख दिया first में, और यहाँ पे JWT लिख देता हूँ, तो explicitly name कर सकते हो, अलग-अलग strategies अगर आपके system में तो हैं, तो यहाँ पे JWT strategy भी मैं enable कर रहा हूँ, याद रखे, API के लिए generally JWT use किया नहीं रहती है, तो अब NPM install, passport JWT, यह मैं करना भूल गया था, यह library चाहिए होगी उसके लिए, और user.find1 हमारे model वैसा सा ही है, और सब कुछ वैसा ही लग रहा है, यहाँ पे यह find1 कर रहा है, ID equal to JWT payload, सब ऐसा कुछ, I don't think हमारा ID इस तरह की format में आएगा, JWT payload में हमारा ID लेकिन .sub में हो गया नहीं, वो हमको चेक करना पड़ेगा, तो मैं console log में JWT payload को print करके देख लेता हूँ, कि वो क्या आएगा, अभी हमने JWT बनाया भी नहीं है, तो मैं अब इसको set कर रहा हूँ, बाकी चीज़ें, as it is, जो इनके template में लिखी हुई थी, error, done, null, वो सब हम ब कहां पर JWT बनाये, जहां पर हमारा login या sign up हो रहा है, तो मैंने यहां पर भी passport.authenticate लगा दिया है, चेक पर यहां पर JWT वाली strategy पर लगाया है, तो अब यह चेक करेगा, कि हमारा JWT token valid है या नहीं, और उसके हिसाब से वो भी request.user set कर सकता है, तो वो passport सभी strategies के साथ same behavior करता है तो अभी JWT बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको एक JSON Web Token Library मिलती है, इसको आप install कर सकते हो, npm install JSON Web Token, इसको यूज करके आप किसी तरह का भी token create कर सकते हो, काफी असानी से, तो सबसे easy तरीका है, कि यहां पर इसको require कर लिया जाए, पहले तो token को, और उसके और sign में आपको यह secret key भी चाहिए होगी, तो secret key मानलो मैं अभी यही रखता हूँ, जो यहां पर है, यह दोनों secret key है, तो यहां पर secret key यहां पास होगी, second argument में, first argument में आपका payload है, जैसे foo और bar लिखा हुआ है, उस payload में generally आपका user का data या user की important information जैसे की user की ID होती है, तो इस part को मैं cut करता हूँ, और हम यह कौन सा section है, इसमें हम जहां पर हमने username password से verify किया हुआ है, इसको login में, तो वहां पर एक बार और देख लेते है, sanitize user, कहां कहां हमने use किया हुआ है, तो जैसे यहां पर भी हमने sanitize user use किया था, तो यह sign up वाला section है, तो sign up के time पे भी हम JWT token बना के भेज सकते हैं, और login के time भी भेज सकते हैं, तो maybe मैं किवल token भेज देता हूँ, नहीं कि user information, तो यह एक बड़ा step है, पर मैं कर रहा हूँ, कि अभी हम sanitize user का जो part है, वो तो बस payload में उसके अंदर store करके रखते हैं, और फि token के अंदर actually में, वो sanitized user वाला part होगा ही, पर hidden होगा, वो server के पास आएगा, तो ही वो उसको extract कर सकता है, तो अब json, doc, दोनों जगे मैंने वैसा सा कर दिया, और मैं return में कि यवल token अब भेज रहा हूँ, front end के पास में, तो यहाँ पे भी secret की चाहिए होगी, दूसरे page में व मैंने JWT use ले लिया, उसका sign function पर उसको require नहीं किया, उस होजे से error आईए, पर हम यहाँ कुछ बना तो था, उसको delete कर देते हैं, वापस से sign up करते है, demo at gmail पे, और यहाँ पे successfully हमारे पास कुछ object return हो रहा है, और I think हमारे पास एक token आना चाहिए था, यहाँ token मैंने लिखना तो वो token नहीं आया, पुरा user ही आ गया, वापस से try करते हैं, delete करते हैं इस final user को, एक बार फिर से वही test demo at gmail और यहाँ पे यह token आ गया, तो यह JWT token है, अब इसको मैं copy कर सकता हूँ, और use ले सकता हूँ, अब मैंने server kill कर दिया है, तो sessions तो end हो जाते हैं, वापस से server start करता और अब मैं इस token को, अब देखूंगा कि check user में मेरे पास request.user आता है नहीं, उसके अलावा मैं यहाँ पे थोड़ा सा change कर देता हूँ, कि status में success लिख देता हूँ, by chance अगर user में कुछ नहीं आया, तो status success तो में को दिखाई देगा at least, वनना आपका user तो पूरा ही undefined हो और यहाँ पर bearer token में यह paste करता हूँ और run करता हूँ, अब यहाँ पर कुछ error आ गई है, यह find one is no longer accepting callback, क्यूंकि आपको पता है, mongoose में अब await वाले ही चलते हैं, हम अभी तक use करते हैं, शायद इनका code हमने copy किया, उस चक्कर में error आया, तो मैं await style में इस पूरे को लिख द लिखेंगे, अब नीचे जितना भी पार्ट था, वापस से हम चेक किया जा सकता है, अगर error है, तो अगर user है, तो यहाँ पर और अगर error है, तो यह वाला पार्ट लिखतेंगे, तो एक तैसे बस रही arrangement है, इसमें कुछ खास logic हमने add नहीं किया, तो अब इसको वापस से एक कर देता हूं मैं इस user को, और फिर से sign up करते हैं, demo at gmail से, एक और नया token हमको मिला है, यह token मैं copy करता हूं, इसको मैं bearer token में, और पास कर रहा हूं header में, और मेरे पास response में status और user में वो सारी information आ रही है, जो हमने अभी use ली है, तो this calls serializer, यहाँ पे भी यह वाला function serializer को call कर रह है, और हमारे पास एक token के जरीए वापस से user की information request.user में भी आ रही है, तो sanitize user यहाँ पे भी आप pass कर सकते हो, अगर आपको वो information देनी है तो, तो अब मेरे पास थोड़ी short information आई थी, तो मैं इसको अगर गलत लिखता हूं तो नहीं आएगा, और यहाँ पे आप ID और role आपक तो एक तरह से JWT token आप देख रहे हो action में कि वो काम करता है और उसको भी आप use कर सकते हो, अब इस auth जो मैंने एक helper function मनाया था, जो हम route middleware से पुट कर रहे हैं, उस पे अब मैं passport.authenticate लगा दूँगा, तो हम कहेंगे return passport.authenticate और इसमें JWT strategy, तो अब अगर token सही होगा, तभी आप किसी API को select कर पाओगे, तो यहां पे आप test कर सकते हो, जैसे यह API हमने call की, is auth, इसको actually मैं call करना पड़ेगा, यहां function को, क्योंकि मैंने उसको function की तरह लिखा है, तब call को तो unauthorized आ रही है, तीक है, क्योंकि शायद token change हो गया होगा, तो मैं यह token नया paste करता हूँ, जो latest म मैंने किया था, अब यहां पे आपके पास में products आ रहे है, तो यही आप categories पे लगा सकते हो, brands पे, users पे, auth पे मत लगा ना, क्योंकि auth को तो free रखना चाहिए, तो इस तरह से, यहां पे एक local strategy में minus change मैं कर रहा हूँ, username field में आप लिख दो email, इससे यह दिक्कत नहीं होगी, कि username क्या है, वो confusion हो जाता है, तो by default username लेता है, तो अब यहां पे आप email लिख सकते हो, strategy में यहां पे email, तो अब हमें हर जगे email ही pass होगा, तो यह थोड़ा सा आपके लिए आसान हो जाएगा, तो यहां पे email ही pass करना है अब, यहां पे कुछ गडबड हो गई, यहां भी भी एक username रह गया था, तो इसको भी email आप लिख लो, और कहीं तो I think नहीं रहा है, तो अब वापस send करके देखो, तो आपके पास में एक नया token आ रहा है, तो यह token के अंदर सारी information है, जो user की ID और role से related है, बट इसको decode करने के लिए, server ही उसको decode कर सकता है, अब मैं front end पे आगया और यहां पे हमको थोड़ा सा change करना पड़ेगा, क्योंकि login की information logged in user में save होती थी, और logged in user, select logged in user, selector से आता था, और इसमें हम expect करते थे कि user की ID भी होगी, और user का role भी होगा, यह आपको याद होगा, कि यह दोनों चीज़ें हम use कर रहे थे कई जगे पे, तो logged in user, इसको मैं logged user token कर देता हूं, ताकि थोड़ा सा confusion ना रहे और हर जगे मैंने इसको replace कर दिया है, logged in user token है अभी है, और अब select logged in user देख लेते हैं, कितनी जगे है, क्योंकि अब तो इसमें keyword token है, तो ID ID तो use नहीं हो पाएगी, और अब हमको ID actually में चाहिए ही नहीं, क्योंकि हम backend पे ही ID निक authentication, तो मैं जितनी भी जगे user ID है, हटाता जा रहा हूं API से, जैसे fetch items, जो cart वाला था, उसमें मैं कहता हूं कि ID की ज़रूरती नहीं है, अपने आप ही backend को पता लग जाएगा, कि आपका user कौन सा logged in है, और नहीं logged in है, तो भेजेगा ही नहीं, या unauthorized भेज देगा, तो यहाँ यहाँ पे इसमें जाते हैं, कौन सा है fetch card by user, इसको क्या चाहिए, request.query से यह लेता था user, पर अब यह ले लेगा user को request.user से, तो request.user से ID ले लेगा, उसमें क्योंकि ID और role तो ही न, अब यह हमने response में भी देखा था, तो यहाँ पे user ID, तो एक बहुत मामूली सा change हुआ है, ल लखने की जुरूरत ही नहीं है, और यह काफी safe हो गया, user के ID नहीं है, तो किसी तर से user की information भी leak नहीं हो पाएगे, तो एक एक करके में यही process बाकी हर जगे से भी, जैसे fetch items by user, ID async एक और जगे भी था, fetch logged in user, इसमें भी ID पास की हुई थी, अब backend को पता ही होगा, कि आप और backend में भी उस API में आप चेक कर लो कि ID की कहाँ पर dependency है, इसका थोड़ा सा नाम भी मैं change कर लेता हूँ, slash user से confusion होगा कि already सारे users को represent, तो मैंने own लिख दिया इसके आगे, user slash own, तो अब वापस से आप जाओ backend में, और user के routes देखो, इसमें यह जो ID वाला है, इसको हटा के यहा साम चाहे सेम रख लो, यह request.user से ID आजाएगी, वही सेम है, बाकी कुछ भी change नहीं है, तो यहाँ पर यह change होगा, बाकी जगे भी अब एक एक करके मैं save करता जा रहा हूँ, और सर्च करते हैं कि कहां-कहां user की ID आपको चाहिए, तो यह तो clear हो गया, अब आपको यहाँ पर वह select logged in user की कोई खास जरूरत नहीं है, अब हम next file पर जाते हैं, तो अब यहाँ पर अगर केवल token होगा, तो भी चल जाएगा, क्योंकि आपकेवल not of user चेक कर रहे हो, तो उसमें तो token null और उससे भी पता लग जाएगा, next file में जाते हैं, यहाँ भी user की ID चाहिए, यहाँ user की ID हम नहीं बेजेंगे, कार्ट में, और फिर देखते हैं कि add to cart को क्या फिर वो ID चाहिएगी, वैसे add to cart को ID चाहिए, क्योंकि वो user भेजता है, पर हम यहाँ backend में यह information भेज रहे हैं, कार्ट पे add to cart, अब backend पे add to cart में जाते हैं, वहाँ पे, अब additionally, क्या दो request.body में तो user ID नह काम आ रहा है, और आब request.body लेते हैं as it is, spread करके लेंगे इसको पूरा, और इसमें user की ID अड़ कर देंगे, तो हम लिखेंगे user is और फिर ID इस तरह से, तो आब cart में भी जो required information थी वो आ गई, पर user ID backend की backend पे ही रही, आपको frontend में नहीं जाना पड़ा, तो यह भी API हमने change कर दी, इसी तरह से IK करके search करते जाते हैं, जहां पे भी आपको ID का कोई भी reference दिखे user की, उसको आप हटा दें, और आप backend से ही सीधे उसको access करें, तो यह part हटाता हूं, यह select logged in की observe ही नहीं रही है, इसके अलावा, यहां तो slice में ही यह declared है, फिर login पे जाते हैं, यह यहां पे भी select logged in user, यहां के user end end यूज हुआ है, तो वो तो token में भी काम आजाएगा, यहां पे भी user end end यूज हुआ है, protected में भी ऐसा यूज हुआ है, protected admin में role यूज हुआ है, तो role तो हमारे पस, हम इसको user info कर लेता हैं, क्योंकि user info में ही हम जादर detailed information रखना चाहते हैं, त I think info ऐसा कुछ था, तो select user info था, तो हम इसको user info dot role कर लेते हैं, क्योंकि user में तो अब के बल टोकन रहेगा, इसके अलावा, यहां पे भी जैसे user से काफी सारी name, email, ऐसी information वैसे सब कुछ उसमें होगा नहीं, तो इसको भी मैं user info ही कर लेता हूँ, और यहां पे select logged in user ना करके, यहां पे भी select user info वाला जो function था, वो use कर लेते हैं, तो अब आपको समझ में आ रहा होगा कि केवल token आ रहा है, select logged in user में, तो उसको तो आप केवल यह चेक करने के लिए use कर सकते हो कि token है या नहीं, तो if false true में बस चेक कर सकते हो, यहां पे भी user ID एक और जगे handle card में use की गई ह वो भी अब वहां पे हो जाएगा, API तो सेम ही है, और यहां से भी इसका use में हटा सकता हूँ, और finally इस order success page पे हम देखते हैं, यहां पे भी reset card में आपने user की ID भेजी थी, तो क्या इसकी भी ज़रुद है, यहां reset card async देखते हैं, तो reset card async पे जाता हूँ, तो यह reset card नाम की API को call कर रहा है यहां पे, और user ID पास कर रहा है, और यह जाके back end में, actually में fetch items by user ID call कर रहा है, जो कि हम already independent बना चुके हैं user के, तो कोई ऐसा issue नहीं है, उसको हम पहले ही ठीक कर चुके हैं, तो यह सारी चीज़ें मैं save करता जा रहा हूँ, तो यह भी user ID से independent हो गया, तो मैं demo at gmail से login कर गे check करता हूँ, तो यहां पे error आ रही है, इसमें role का कुछ फंड़ना गढ़बढ है, यहां पे user info dot role इसको नहीं मिल रहा है, तो यह I think nav bar का issue है, nav bar में user के roles थे, और यहां item user info dot role, तो जो हमने menus create किये थे, उसके role के हिसाब से हम कुछ menu item दिखाते थे, तो वहां पे गढ़बढ है, तो यहां यह user info किसी वज़े से load नहीं हुआ है properly, और वो load नहीं हुआ है, तो उसमें role भी load नहीं हुआ है, इसको safeguard करना है, तो आप इसमें short circuiting लगा सकत हो, कि कभी भी ऐसा error आए, तो वो इसको error नहीं थो करें, तो आप user info and end और उस तरह से लिख सकते हो, पर user info क्यों नहीं आया, वो देखना पड़ेगा, तो एक बार वापस से login करता हूँ, तो अब आप तेखो तो वो load ही नहीं हुआ पूरा section और यहां पे APIs का error भी आ रहा है यहां पे network में जो cart और own user का information लाने की APIs थी, login तो successful हो गया और token भी आया, लेकिन यह दोनो APIs नहीं चली, क्यों नहीं चली, क्योंकि आपको पता है कि यह दोनो APIs अब JWT authentication मांग रही है, इस auth हमने इन पे लगाया हुआ है, cart पे, user पे, तो JWT हम वापस कहां भेज रहे हैं, हम postman में तो उसको authorization header में भेज रहे थे, पर अब यह APIs जब call होती है, इनके पास में token वापस नहीं जाता है, तो own से fetch user by ID वाला आता है, तो इसमें एक और चीज है कि यह पूरा का पूरा user return करना है, यहां पे भी आपको पूरा user नहीं return करना चाहिए, कहीं पे भी, क्योंकि उसमे अपना sanitized user वाला method है, वो already exist करता है, उसको use ले सकते हैं, तो यह token चाहिए, और इस token को हमको भीजना है, front end से हर बार request के साथ, तभी authenticate होगा, तो यह token को save करने का तरीका है, cookies, express cookie हम ले लेते हैं, express में already cookies की guidance दी हुई है, यहां पे आपको response में cookie के set करना होता है, तो इस तह JWT token भेजना है, JWT token आप ऐसे तो भेजी रहे थे, पर cookie में भेजने का उसका फायदा है, क्यूंकि वो save हो जाती है, और फिर अगली next request में अपने आप request में आती है, तो ऐसे JSON token आप भेज रहे हो, उससे कोई खास फायदा नहीं है, लेकिन यहां पे आप response.cookie में JWT भेज रह उसको thousand से multiply किया, तो यानि एक घंटे तक हमारी cookie valid रहेगी, और जब तक cookie valid रहेगी, JWT token आता रहेगा request के साथ में, और हमारा काम होता रहेगा, तो एक घंटे तक आपका session maintained रह सकता है, session बोलें, या JWT token cookie में रह सकता है, फिर cookie खतम हो जाएगी, तो यही मैं login user में भी यह cookie put कर रहा हूँ, तो उसमें भी हमारे पास request.user में वो token होना चाहिए, I guess, अगर नहीं है, तो हम put कर देंगे, क्योंकि login user को pass होता है, वो passport.authenticate, local strategy से, तो वो ही same में हाँ पर pass कर रहा हूँ, तो मैंने यह done में यह token pass तो किया है, तो इसको as a token object मैं pass कर देता हूँ, ताकि वो आगे properly जा सके, तो send करते हैं, यहाँ पर इसमें तो token आ गया है, पर क्या cookies में token आया है, वो check करना होगा, cookies कैसे create होते हैं, एक header आता है, set cookie का, तो यहाँ set cookie header आ चुका है, और इसमें JWT की value आ चुकी है, तो back end ने तो अपना काम कर दिया, अब front end में जाके, वो cookie save होती है, नहीं हो देखना पड़ेगा, तो dummy एक और user बनाया है, set cookie यहाँ पर आ गई, इसमें भी JWT जा रहा है, प्र code है, अब देखते हैं, इसके headers भी, headers में देखो, तो यहाँ पर set cookie में JWT आया है, प्रोपरली, पर यहाँ पर cookie save नहीं हुआ है, तो cookie क्यों नहीं save होई, क्योंकि यहाँ पर issue है, cross origin का, जैसे course का issue था, तो cookies भी cross origin में save नहीं होती है, तो मैं अभी एक काम कर रहा हूँ, कि मैं npm run build करता हूँ, इस project को जाके मैं server पे ही put कर देता हूँ, क्योंकि last में हम deploy में भी वो करने वाले हैं, तो एक और चीज़ मैं यहाँ करता हूँ, कि server.use static put कर देता हूँ, ताकि उसमें मैं react का folder रख सकूँ, पहले आपने अगर deployment वाला part देखा होगा, तो आप समझ रहोंग भी आपका backend भी, तो अब यहाँ पे वो issue नहीं आएगा कि यह दोनो cross origin है, दोनो एक ही जगह पे हैं, अभी set cookie भी हुआ, और यहाँ पे cookie अब देखो JWT में save भी हो रही है, पर अभी भी हमारी API call तो fail हो गई, यहाँ cart और यह proper नहीं चल रहे हैं, इवन दो इसने cookie भी भी भ तो अब bearer token से नहीं करना है, आपको तो यह header जो आ रहा है, जो cookie आ रही है, उसी से ही करना है, तो यहाँ पे भी इसके extraction के तरीके दिये हुए, इनके documentation में, यहाँ JWT from request कैसे निकालें, इसमें इनका एक article भी है, बहुत तरीके हैं, और एक custom extractor function बनाने का तरीका है, वो exactly cookie के से access किया गया है चीजों को, तो इसको हम common में ही put कर देते हैं, जहां हमने common services बनाई है, तो cookie extractor आप use ले सकते हो, तो अब cookie extractor को कहाँ put करेंगे, इसकी जगे है, तो JWT from request will be coming from cookie extractor, और यह request.cookies से उसको उठा लेगा, तो request.cookies के लिए आपको npm install cookie parser install करना पड़ेगा, उ उसके बाद request.cookies में आपके पास जो भी cookies हैं, वो आ रही होंगे, और इसको आप कहीं पे require भी कर लीजे, cookie parser और require cookie parser, और यह middleware जब आप apply करोगे, server पे, तो आपके पास request.cookies में, client से आने वाली सारी cookies, वो easily पढ़ सकता है, तो यह cookie parser लगाना जरूरी था, वरना request से आ तो अब यह काम करना चाहिए, अब मैं इसमें वापस से login करता हूँ, और अब आपके पास देखो response आ गया है, तो own भी चल गया, cart भी चल गया, अब आपका authentication JWT से भी properly चल रहा है, और सारे response आपके पास proper आ रहे हैं, सारी APIs मुझे तो चलती दिख रही हैं, जबकि सब पर authentication अब लगा हुआ है, और इसके बाद में login भी proper work किया है, cookies भी form हो रही है, तो सब कुछ अभी एक ही server पे, local host पे हमने react का build बना के भी put कर दिया है, smart phones वगरे सब filters चल रहे हैं, मेरी profile दिखाई दे रही है, orders में गड़बड हुई है, map नहीं चला है orders का, कुछ तो issue है इसमें, तो यहाँ पे हम देखते हैं, क्या है, select user orders, क्या issue आया है इसमें, तो यहाँ पे user के अंदर, इसकी API हम देख लेते हैं, यह issue है, fetch user by ID में यह गड़बड हो गई थी, यह delete वाला जो fund है, वो सही से काम नहीं किया, इसकी जगे है, आप सीधे ही ID, user ID और addresses, यहाँ पे addresses वगरे भी चाहिए होंगे, क्योंकि वो हमको चाहिए है, user info में, तो role addresses और इसमें orders भी आप भेज सकते हो, तो email भी मैं भेज रहा हूँ, role भी मैं भेज रहा हूँ, तो इस तरह से सारी चीज़े हैं, और यहाँ पे fetch user by ID में, यह सारी information है, तो वापस से login करके देख सकते हैं, और यहाँ पे अब last में जाके देखते हैं, तो user में यह सारी चीज़ें आ गई, अभी भी इसमें orders नहीं है, तो user में हमने शायद orders को add किया था कहीं पे, थोड़ी दिर पहले, तो कोई ना कोई network request कुछ fail हो रही है, या call नहीं हो रही है, तो user orders 20, first line में यह बता रहा है, इशू है, तो यहाँ पे में को orders का wait करना होगा, कि जब तक orders लोड नहीं होते हैं, उसका map भी लोड ना हो, तो यहाँ पे user info भी मैं हटा लेता हूँ, और यह user info की ID भी, तो यह भी हमको नहीं चाहिए, user info से ID निकाल के, क्योंकि अभी हमने सब कुछ independent कर लिया, तो यहाँ पे issue रह गया था, कि fetch logged in user info, इसमें अभी भी user ID की dependency थी, और user ID तो हम कहीं भी use नहीं ले रहे हैं, तो यहाँ ही है, शायद user user ID, इसको मैं own कर देता हूँ, और fetch में यह चीज अब यहाँ पे request.user से आएगी, तो यह part भी important था, यह API चेंग नहीं हुई थी, इस वज़े से ही, शायद कुछ errors इसमें आ रहे थे, बाकी सब I think इसमें up to date है, सब कुछ सही है, यहाँ user info.orders आ जाने चाहिए ह इसमें, और यह selector उस पे काम करना चाहिए, और यह end end मैं इसको बस safe रखने के लिए, इस पे orders पे, order map से पहले लगा रहा हूँ, पर यह सारा जो code मैंने change किया है, यह मैंने front end पे change किया है, और front end का code अभी back end पे हमको वापस से build कर के deploy करना पड़ेगा, यह grid भी मैं put कर रहा वाले extra video में अगर आपने देखा हो, तो put की थी, ताकि जब तक order load नहीं होते, वहाँ पे एक loader जैसा दिखाई देगा, तो यह grid loader हमने पहले भी add किया है, तो वही मैं यहाँ पे भी pass कर रहा हूँ, status से, तो select user order में देखते हैं, कि यहाँ पे भी status loading और उस तरह से है, क्या यहाँ पे select user status, या select user info status कह सकते हो, और इसमें state.user.status, इस तरह से वो आ जाएगा, तो अब मैं उसको use करते हूँ, status भी यहाँ पे करता हूँ, और select user info status, और इस status के आदार पे आप ये grid को दिखा सकते हो, या guide कर सकते हो, जब तक loading हो, तो again npm run build करता हूँ, और इसे वापस से react का static build बन जाएगा, उसको जाके मैं paste कर दूँगा backend पे, और यहाँ पे कुछ खास change में को लगता नहीं है, यहाँ पे एक और चीज हम कर सकते हैं, बार बार build ना बनाना पड़े तो, मैं यहाँ पे एक token fix कर देता हूँ, actually मैं हम इसलिए, तो cookie के लिए ही तो हम build बना रहे हैं, क्योंकि cookie set नहीं होती है, cross origin में इतनी आसानी से, उसके कुछ तरीके हैं, bypass करने के, बट अभी मैं उन तरीकों पे नहीं जा रहा, तो मैं क्या करता हूँ, एक token उठाता हूँ, किसी भी user का, जैसे यहाँ पे user बना हुआ था, इसका token उठाता हूँ, औ तो अब जब भी आप cookie extractor को JWT call करेगा, तो आपको एक बना मैं हमेशा same token return कर देगा, तो इसकी वज़े से आपका हमेशा authenticated ही आएगा result, ठीक है, तो इससे हम एक बार testing थोड़ी सी कर लेंगे, वरना बार बार में को react का build बनाना पड़ेगा, तो अब यह चीज प्रापर च अब आप या नहीं, तो मैं एक तरसे orders collection को drop कर देता हूँ, नए orders create करता हूँ, तो यहाँ पे मैं इस पर जाता हूँ, add to cart करता हूँ, छेक आउट कर लेता हूँ, और यहाँ पर address भी नहीं था, तो कुछ address मैं यहाँ पुट कर रहा हूँ, select कर रहा हूँ, cash कर रहा हूँ, अब my orders पर जानों तो यहाँ पर my order properly आ रहा है तो यह orders वाला issue भी नहीं है अब orders भी properly चल रहे हैं और user भी उसका यह दिखाई दे रहा है तो यह यह वाला user है हमेशा जिसका order हो रहा है तो actually अब login से फरक नहीं पड़ेता कि आप किस user से login करो क्योंकि token आपने fix कर दिया है तो यह testing में थोड़ा सा अब ध्यान रखें कि यह g.gmail.com और किसी एक particular user से associate होगा और वही user का यह email ID दिखा रहा है चाहिए आप demo से भी login हो क्योंकि token आपने वहाँ पे एक static fix कर दिया है तो बस हम testing के लिए ऐसा कर रहे है तो जैसे demo.gmail.com का मैं एक बार token ले लेता हूँ और इसको copy कर लेता हूँ क्योंकि demo में मेरा काफी data रखा हूँ और उसका token मैं एक बार server पे fix कर देता हूँ तो अब हमारा user जो है वो हमेशा demo.gmail.com रहेगा चाहिए आप किसी से भी login करो तो अभी तो मैं demo से login कर रहा हूँ और यहाँ पे उसके orders दिखाई दे रहे हैं I think इसका भी एक order है पर यहाँ पे अभी भी email address gmail.com आया है तो तो में भी server properly restart नहीं हुआ या कुछ issue है एक बढ़ वापस से इस चीज़ को करके देखते है तो यहाँ पे issue यह है कि हमने यह ID JWT payload ID ऐसा कुछ लिखा हुआ है और वहाँ पे sub लिखा हुआ था तो जिसका मतलब undefined था तो इस वज़े से हमेशा वो एक particular वो query ही नहीं कर रहा था और वो आपको कोई भी एक random user आपको दिखा रहा था तो अब यहाँ पे properly काम करेगा और JWT token से वही user आएगा जिसका JWT token आपने use लिए आए तो यह हमारा initially code जो गलत था जिसमें JWT sub वाला code दिखा हुआ था उसकी वज़े से यह आ रहा है तो अभी भी यहाँ पे मैंने token तो paste कर दिया बढ़ फिर भी उसमें error आ रहा है एक बढ़ चेक करते हैं JWT का payload क्या है किस format का है उसमें एक ID है तो find by ID हम करते हैं और इसमें केवल JWT by ID इस तरह से मैं कर देता हूँ तो अब मैंने इस query को change किया है hopefully अब यह सही से चले तो अब login किया तो अब यह properly चल रहा और इसमें जाके आप चेक करो तो demo at gmail.com जिसका मैंने token copy किया था वो आ रहा है और इसके orders है नहीं इसी वज़े से नहीं आ रहे हैं अब मैं जब इसमें orders कुछ add करूंगा तो वो आने चाहिए तो अब यहां पे इसके orders आएंगे तो यहां पे यह orders आ गया है तो इस तरह से JWT properly अब काम कर रहा है तो एक mistake की वज़े से हमारे गलत email ID या token mismatch हो रहे थे अब आप यहां पे tokens चेक भी कर सकते हो कि किस से वो match हो रहा है या नहीं अब मैं edit कर रहा हूं किसी address को और check कर रहा हूं कि address भी editable है या नहीं यहां back end पे भी जाके आप फिर देख सकते हो log out करो फिर वापस login करो और यहां पे आप sign out कर सकते हो admin at gmail यहां पे आप unauthorized आ जाएगा क्योंकि admin नाम का या तो account ही नहीं है तो आप यहां पे देख सकते हो तो already admin नाम का account अभी तक हमने बनाया ही नहीं है तो उसकी वज़े से यहां response पर error वैसा क्यों आया unauthorized क्यों आया क्योंकि यहां पे उसको शायद हमने handle नहीं किया और json माना है हमने जबकि response में text भी आ सकता है तो अब इसको run करके देखते हैं तो अब यहां पे properly unauthorized आ रहा है और यह एक keyword text है तो इसको भी message को आपको दिखाना है तो किसी तरह से format करना पड़ेगा और वो reject with value में आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि reject with value में आपके पास में text आया है तो यहां पे एक बार देखते हैं कि यहां पे हमारे पास response में क्या है तो error में unauthorized हमारे पास में आया हुआ है तो error.message शायद मैंने वहां पे लिखा हुआ था login form के नीचे तो एक बार वहां जाके check करते हैं कि error में हम क्या expect कर रहे है तो error में हम error.message expect कर रहे हैं पर इसकी जगे error भी हो सकता है तो आप इस तरह से लिख लो कि error या फिर error.message जो भी होगा वो आपको दिखाई देतेगा तो आप यहां पे यह properly दिख रहा है और इस तरह से यह error दिख रहा है अब वापस से मैं एक admin at gmail.com नाम से एक sign up कर रहा है और इसको हम admin privileges देंगे तो यह सारे validation चल रहे हैं आप देख सकते हो तो यह admin बन गया है अभी इसको admin बनाने के लिए हमको इसका role भी set करना पड़ेगा तो यहाँ पर हर बार demo at gmail क्यों आ रहा है क्योंकि हमने वो token वहाँ पर fix कर रखा है तो यह आपको याद रखना होगा अभी testing में मैंने ऐसा किया है अगर इसको admin privilege आपको देनी है तो manually जाके यहाँ पर role में आपको admin लिखना पड़ेगा क्योंकि अभी और कोई जरिया नहीं है किसी को admin बनाने का अभी यहाँ पर देखते हैं sign up किया और इस सब में तो आपके पास में एक JSON token आ रहा है यह JSON token JWT token आप paste कर सकते हो यह basically admin का token है तो अभी यह testing के लिए हम यह सब कर रहे हैं इससे भी better कुछ way हो सकती है last में हम try करेंगे उस तरीके से भी बट अभी easiest में को यह दिखाई दे रहा है अभी मैंने admin से login किया admin है, role admin है यहाँ जाके मैं products देख सकता हूँ उनको edit वगरे मैं कर सकता हूँ यहाँ पर properly और इसमें edit में देखते हैं जैसे कि price अगर मैं change करके देखता हूँ 600, save करता हूँ तो यहाँ पर यह 600 हो रहा है इसका price, तो यह सब working है सारी API हमारी चल रही है इसके अलावा और भी कुछ चीज़ें हैं जो test करनी हैं हैं को तो यहाँ पर मैं एक नया product add करके देखता हूँ तो XYZ नामसे एक product है description उसमें मैं put करता हूँ smartphones category है कुछ values, price, discount में thumbnail में कोई भी previously chosen auto complete से कर लेता हूँ save करता हूँ product created का alert भी आ गया और smartphone में XYZ और इस पर image गरता है लेकिन हाँ जो हमने put किया था वो यहाँ पर properly आ रहा है rating by default 0 आ रही है उस चीज को 0 वाली चीज को आप चाहे तो hide भी कर सकते हो अभी के लिए अब orders में देखते हैं orders में भी यहाँ पर चीज़े चल रही है dispatch वगरे हो रहा है यहाँ पर order में देखते हो तो dispatch भी working है तो एक तरसे मैंने सारा test करके देखा तो mostly admin panel की और admin की जो सारी functionality है वो चल रही है और authenticated है अब बिना authentication के generally वो आपको error देदी है अब एक normal user को देखते है normal user जैसे demo at gmail.com मैंने इसमें किया उसको हम पहले भी test कर चुके हैं next मैं अब यहाँ पर कुछ और functions बनाऊंगा जैसे check user वाला जो पूरा function था तो इसकी जैसा ही अब हम एक authentication check करने का बनाएंगे मैं इसको इसलिए login user कर रहा हूँ क्योंकि वो check user actually मैं login करने का ही था तो अब check user नाम से एक और function मैं यहाँ पर check user async नाम से इसका पूरा हमने slice वगरा है और यह सब बनाया हुआ है बट actually मैं यह सब login selected है तो इनको मैं rename कर रहा हूँ तो यहाँ मैंने सारों को rename कर दिया है अब हम चाहते हैं check user बनाएं तो problem क्या है जैसे मैं login करता हूँ और reload करता हूँ तो reload के बाद वापस login का मेरे पास option आ रहा है जब कैसा नहीं हो न चाहिए मैं तो already authenticated हूँ तो यहाँ पे एक check auth नाम से हम front end में बना देंगे और यह check auth एक तरह से उस API को call करेगा जो देखेगा कि backend पे request.user है या नहीं है अभी भी valid और उस हिसाब से हमको वो redirect कर देगा homepage वगरे पे और हमको वापस से login screen नहीं देखनी पड़ेगी तो मैं इसका structure वैसा ही copy कर लेता हूँ I think इसमें हम check auth नाम से कुछ API call बाद में बनाएंगे बाकी structure बिलकुल same है अब मैं यहाँ पे जाता हूँ और मैं auth slice में हूँ यहाँ पे check auth अभी API बना ही नहीं है अब auth API में जाके एक check auth API बनाते हैं इसको कोई parameter की ज़रूत नहीं है यह सीधे बस server पे जाके check करेगा कि currently क्या यह user authenticated है यह user उसको पता होगा क्योगी cookie में JWT की information होनी चाहिए तो simple request एक get request से भी पता लग सकता है बाखी structure similar रखते हैं response ओके वगेरे resolve reject जैसा पहले से है यहाँ पे कुछ error आ रही है शायद हमारा structure में कुछ गरबड है already been declared आ रहा है कि check auth हमने पहले भी declare कर दिया है तो okay इसको हमने check auth async करना था क्योंकि वो तो slice का नाम है और यहाँ पे API हमने यूज ली है तो अभी इसके corresponding यहाँ पे भी एक API बना देते हैं तो create user, login user और यह check user नाम से जो API है इसको भी हम use कर सकते हैं वहाँ पे check user यह बस देखेगा कि request.user अवेलेबल है या नी तो इसको मैं check auth ही कर देता हूँ same नाम इसका दिखाई देगा और यहाँ पे request.json में यह return में आपको request.user देगा तो if request.user तो यह आपको ऐसा response दे सकता है और else में यह आपको कुछ error भेजना चाहिए तो जैसे response.json में 401 यह इसमें send status लिखना चाहिए server based function है जो front end से call करोगे तो पता लग जाएगे कि front end की request authenticated है या नहीं तो मैं इसको check हमारा जो पहले से एक route बना हुआ था उसमें check पे इसको attach कर देता हूँ तो JWT authentication यहाँ पे check हो जाएगी पूरी I think सब कुछ fixed है तो कहां पे check करें तो I think सबसे पहले जहां app start होती है app.js उसमें हम इसको call कर लेंगे इसका case भी add कर देते हम कि जब भी इस case को आप check करो तो उसके end में आपके पास वापस है logged in user में वो token set हो जाए तो मैंने actually logged in user token कर दिया था इसका नाम I think तो उसको वापस token ही रखता हूँ और उसमें आपका actually में action.payload जो भी तो एक बार मैं इसको पहले dispatch करके देखता हूँ और app.js में कहां पे में को dispatch करना है use effect में मैं इसको dispatch कर रहा हूँ तो एक नया use effect में ने मनाया dispatch check auth और अब मैं इसको run करता हूँ यहाँ पे जैसे अभी reload किया तो यह नहीं चला तो इसका मतलब proper यह नहीं हुआ होगा वरना विसे इसके अंदर actions में हम देखते कि क्या लिखा हुआ है check auth है यहाँ पे auth check है इसकी request भी हम check कर लेंगे कि क्या request जा रही है अभी कोई request गई ही नहीं तो कुछ तो issue है network request ही नहीं गई इस check auth async के dispatch से इससे at least वो API call होना चाहिए था तो एक बार वापस से पूरा इसको check कर लेते हैं कि कहीं हमने कुछ mistake किये क्या तो यह जो async में मैंने action लिखा है यह शायद इससे problem हो रही है ऐसे खाली action object नहीं देना था और check auth बागी तो यहाँ सब सही दिख रहा है अब वापस से मैं इसको run करके देखता हूँ तो अब जैसे check इसमें request जा रही है और response में आपके ID और role आपके पास में वापस से आ रहे हैं तो उस तरह से वो चीज काम कर रही है मतलब उसको पता है कि आपका check हो गया है auth और आप authenticated हो वरना server वो response आपको नहीं देता तो आब इसको लॉग इन करते हैं तो अंदर तो हम पहले से भी जा रहे थे तो अब उस basis पे हम decision ले सकते हैं कि हर बार reload पे भी हम अंदर चले जाए check out हमें अगर response आया तो तो वापस से यहां आते हैं और मैं यहां पे कोई particular ID देख रहा हूं किस user की हमने login की थी और यहां पे उसका token है तो मैं यहां पे ID में ID और रोल तो हर जगे मैं token की जगे वापस से ID और रोल भेज रहा हूं I think token को भेजना कोई important हमको काम नहीं आया क्योंकि पहले हमने सुछा था token भेजेंगे लेकिन अब वो cookie में ही जा रहा है तो मैं वापस से ID और रोल इसमें पुट कर देता हूं और ताकि तीनों चीज consistent हो सके तो अभी मैंने नहीं तो ID का शायद कुछ खास यूज लिया है उसमें नहीं token का कुछ यूज लिया है तो बस मैं consistent रख रहा हूं आप यह ध्यान रखो अब अगर मैं यहां पे यह करता हूं तो check में आपके पास आ रहा है login में भी यही आ रहा होगा सब में यही आ रहा होगा तो एक बार chart भी देख लेते है Redux Toolkit में क्या Redux Dev Tools में आप देखोगे तो यहां पे logged in user के token में अभी कुछ आया नहीं है क्योंकि शायद हमने fulfilled की request को पूरा किया नहीं था तो वो वाला slice भी एक बार check कर लेते है odd slice और यहां null ही दिया हुआ मैंने fulfilled में वो action.payload हो जाना चाहिए तो अब वापस से आप देखो login किया तो सीधे अंदर चले गए मैंने fulfilled reload किया reload कितनी बारी भी मैं कर रहा हूँ तो अब सीधे अंदर जा रहा हूँ क्योंकि आपके पस अब user object बना हुआ और उस हिसाब से हम पहले भी redirection set कर चुके है तो अब कोई भी जैसे मैंने orders पर भी किया तो वापस से मैं redirect होके ऐसी profile पे किया तो भी मैं redirect होके first page पे आ गया तो ये एक problem में इसको ठीक करते है क्योंकि हम अगर reload कर रहे हैं तो orders और उनसे हम वापस नहीं आने चाहिए तो वो problem है क्योंकि तब तक user बनता नहीं है तो I think हम login या slash पे आ जाते हैं वापस तो ये चीज़ को avoid करना पड़ेगा I think थोड़ा सा हमको कहीं एक तरह से एक wait लगाना पड़ेगा कि जब तक की user की information update नहीं हो जाती तब तक आप उसको redirect ना करें क्योंकि check auth से user की information आती है तो हम यहाँ पे लिख सकते user checked तो यहाँ पे एक status बताएगा कि user already check हो गया है क्या API का response हा गया है क्या तो वही case मैं यहाँ पे add कर देता हूँ और check auth async rejected का भी मैं एक case बना रहाँ और उसमे user checked अगर rejected हो गया तो user checked क्या होगा वह वापस से true हो जाएगा तो true तो दोनों case में ही होगा चाहे fulfilled हो चाहे उस case में तो दोनों case में वह true हो जाएगा तो true अगर एक बार user checked हो गया है यह variable अब आप जाके navigation का कोई भी decision हो ले सकते हो तो यह चीज़ ध्यान देनी होगी वरना otherwise क्या होगा जैसे आप reload करोगे शुरू में तो user मिलेगा नहीं जब तक API call है और आपका react आपको navigate कर देगा तो मैं user checked को जहाँ जहाँ लिखना था जैसे app में में लिख रहा हूँ select user checked यहाँ पे मैं put कर देता हूँ और इस पूरे condition को पूरे provider पे ही put कर देता हूँ route जहां से routing शुरू हो रही है तो routing एक तरह से act ही नहीं करेगी जब तक की user का हमने पता नहीं कर लिया और इसको थोड़ा सा अच्छा दिखाना है तो loader दिखा सकते हो अब तब तक तो अब अब आप देखो जैसे order पे जाते हैं प्रोफाइल पे जाते हैं और reload करते हैं तो wait किया लेकिन आया प्रोफाइल पे ही ऐसी orders को reload किया तो orders पे ही हम आये तो इस तरह से हमने ये चीज़ भी achieve कर लिए कि कोई अगर link पे सीधे आता है तो भी वो सही से काम करें cart पे देखते हैं तो cart पे तो ऐसा नहीं हो रहा है तो cart को reload मैं करता हूँ तो cart से मैं वापस जा रहा हूँ तो cart में ऐसा क्या इस हो रहा है तो यहां पे जाके एक बार चेक करते हैं तो cart page में किस तरह का redirection दिया हुआ है तो यहां top पे जाते हैं तो इसमें items.length के बारे में अगर items.length ना हो तो items की length को आने में भी थोड़ा सा time लगता है क्योंकि items कहां से आरे cart से और API आपकी call होगी backend से और वो चेक करेगा कि cart में कितने item है शुरू में वो length नहीं आएगी तब तक आप navigate कर चुके होगा तो यहां पे भी एक significantly आपको एक weight एड़ करना पड़ेगा कि इतनी दिर weight किया जाए और वो weight भी इसी तरह का एक status ही होगा जैसे user checked वाला है वैसे ही आप कह सकते हो कि cart checked की हमने check किया कि आपके cart में कुछ items थे या नि जब तक वो status नहीं आ जाता तो मैं cart slice इसमें add कर रहा हूँ cart loaded false और बिलकुल उसी तरह से आप जो भी cart का action होता है उसमें आप fetch items by user वाला था उसमें state dot cart loaded true तो जब तक यह हो जाए और ऐसे rejected का भी बना लो in case अगर reject होता है तो उसमें भी cart loaded true तो in any case cart loaded check हो गया है तो उसके बाद आप redirection का decision आप ले सकते हो तो I think यह चीज़ सही है और इसका एक selector बना लेते हैं select cart loaded और cart जो भी आपने cart loaded variable बना है था तो उसका यह selector बन जाएगा अब इस selector को directly use कर लें जहां पे भी आपको check करना है तो जैसे cart का जो यहां पे इस जगे पे आप वो selector ले आओ तो cart loaded नाम का variable उसमें use selector और इसमें select cart loaded तो अब cart loaded अगर हो जाता है items.length and and cart loaded तो फिर उसके बाद में आप navigate जाओ तो दोनों condition satisfy होने चीज़े तो अब यहां पे जाते हैं तो cart reload होने पे cart वापस से load हो रहा है successfully उसी user का तो यह भी चीज़ हमने properly check कर लिए तो ऐसे ही आप और भी जगे जहां पे navigation यूज किया गया redirection यूज किया है वहाँ थोड़ा साब ध्यान दें कि सही से चीज़ें चल रही है क्या on reload of the events reload मतलब page आप reload कर रहे हो तो उसी route से वह शुरू हो रहा है या नहीं अब बाकी सब चीज़ें I think अब proper चल रही है तो अभी next section में हम payments के बारे में देखेंगे तो payment में एक चीज़ ध्यान रखने की payment का flow थोड़ा सा complicated होता है क्यूंकि उसमें security एक main concern है तो यहाँ पर आप देखेंगे इसमें 3 parties involved होती है front end जिसको मैंने react से represent किया है उधर node में मैंने लिखा है secret की और stripe का खुद का एक server होता जहाँ पर payment वगरे process होती है तो यहाँ पर process किस तरह से होगी उसको थोड़ा सा समझें क्यूंकि code से बहुत जादा directly नहीं समझ में आएगा अगर payments को समझना है तो आपको documentation को काफी detail में पढ़ना पड़ेगा कि इस तरह से यह चीज़े काम करती है तो stripe का generally connection होगा आपके node.js या जो भी आपका backend है उससे तो backend एक secret की अपने पास रखता है यह secret की जब आप stripe जैसी service पर अपना account बनाते हो तो वो आपको देती है तो यह secret की आप अपने code में रखते हो लेकिन उसको आप backend के code में रखते हो तो एक तरह से वो safe है क्योंकि backend आपका कहीं deployed होगा तो वो आपके control में होगा कि कोई उसको देख नहीं सकता तो एक तरह से उनके बीच में connection बना रहता है नाव बात आती है कि जब कोई payment होना होता है तो एक payment intent बनता है payment intent is something like आप इसको imagine कर सकते हो जैसे कि मानलो आप किसी shop पे गए और आपको एक receipt किसी ने दे दी कि इतना आपको pay करना है उसके अंदर पूरी details है और उसके बाद में आप pay करते हो लेकिन stripe के concept में वो कुछ अलग होगा लेकिन इससे security भी maintain होगी तो जब भी आपके पास एक चीज आई कि आपको जैसे कुछ payment करना है तो उससे पहले उसका एक payment intent बनेगा जिसमें amount वगरे होगी और भी चीज़े होगी तो यह stripe बना के देगा आपके server को क्योंकि server के पास यह आपकी account की की है secret की है लेकिन problem यहाँ आते है कि अगर यह सब इनके बीच में चल रहा है तो आपका front end कैसे transact करेगा तो जो चीज़ें हैं वो इस तरह से शुरू होती है कि आपका जो front end है वो एक rest API call करेगा और यह rest API आप ही बनाओगे इसमें वो information भेजेगा कि कितने रुपए का payment है या किस तरह से क्या payment details है तो वो API आपके node server पे होगी और वो Stripe से call करके उस तरह का payment intent बनाएगी तो Stripe response में आपको payment intent भेज देगा तो यह payment intent आपके पास एक तरह से अब server पे जाके store हो जाएगा मान सकते हो एक intent is something like a JavaScript object जैसा कुछ होगा अब कुछ secret details होगी अब इस intent को आप भेज दोगे वापस वैसे पूरे intent को वापस नहीं भेजा जाता है पर एक तरह का एक आप मान लिजे client secret या ऐसा कुछ भेजा जाता है वापस front end के पास जिससे अब front end के पास यह detail है कि कौन सी चीज़ की payment करनी है तो maybe उसके पास एक token है front end के पास और पूरा intent का information एक तरह से उस token से attached है अब क्या होगा कि front end क्योंकि यह token रखता है तो वो सीधे उस payment intent को pay कर देगा stripe पे जा कि क्योंकि stripe ने तो payment intent पनाया है तो उसके पास तो एक तरह से वो receipt रखी हुई है कि क्या items है, कितना amount है, वो सब चीज़े तो वो amount को अब आप directly front end से जो stripe की library front end में भी होती है उससे pay कर दोगी क्योंकि front end के पास अब एक secret key भेजी है temporary secret key भेजी है intent से लिटेड बैकेंड ने एक step और है कि कई बर क्या होता है, कि जैसे ही आप payment करते हो तो payment तो हो जाता है लेकिन आपकी site बंद हो जाती है या आपका redirection फेल हो जाता है या कुछ तो गडबड हो जाती है ऐसे case में पैसे तो cut जाते है तो अब इस case में stripe को तो पता है कि आपका transaction successful हो गया तो stripe generally ये information directly आपके server को भीजता है ये थोड़ा सा interesting चीज है कि stripe हमारे server को कैसे call कर सकता है तो इसके लिए webhook काम आते है तो webhook एक तरह से API जैसा ही है पर ये publicly available API कह सकते हो आप expose कर दोगे इस API को या तो केवल specific stripe को expose करोगे या publicly तो वो इस webhook का address जानता होगा तो इस API को stripe अपने आप call करेगा तो ये सब आप अपने intent बनाते वक्त और उस समय जब configuration करोगे तो बता दोगे कि मेरा webhook इस URL पे है तो जैसे ही कोई successful payment होगी तो stripe अपने आप जाके आपके server को बता देगा कि ये payment आ चुकी है और इससे related ये information है तो आपके server पे ये order successful और order की ID और कितना payment वो सब जाके आप उस वक्त webhook के अंदर जाके register कर सकते next में यहाँ पे stripe का मैंने एक account login किया है एकदम खाली नया account मैंने बनाया इसमें developers mode पे आप जा सकते हैं यहाँ से और आपको एक key मिलेगी और एक secret key मिलेगी ठीक है तो यहाँ पे हम test mode में stripe integration करेंगे तो stripe का react में कैसे integration होता है उसका आपको documentation मिल जाएगा तो मैं थोड़ा बहुत documentation भी आपको दिखाता चलता हूँ कहां से मैं code उठा रहा हूँ तो हम एक payment integration आप करने वाले हैं क्योंकि अभी तक हमने checkout में payment नहीं integrate किया था यहाँ पे इसका पूरा document है document थोड़ा confusing सा है क्योंकि बहुत तरह के integrations possible हैं तो यहाँ पे मैं जिसे देख रहा हूँ accept payment है quick start है बहुत तरह की चीज़ें तो quick start पे जाके आप देख सकते हो react और node का यहाँ पे आप ज़रूर select कर लेना और pre-built checkout page का भी एक option है यह काफी काम आता है जब आपको unique ही सब कुछ use करना हो लेकिन इसमें redirection उनकी हिसाब से होती है थोड़ा सा easy है आप किसी application में put करना चाहो लेकिन customizable नहीं है तो आपको checkout का एक अलग page बनाना पड़ेगा उस पे जाओगे custom payment flow जो मैं use करने वाला हूँ वो customizable है थोड़ा सा hard भले है तो इसको हम use करेंगे तो इसमें आप अपनी app के हिसाब से चीज़ें बना सकते हो तो सबसे पहले npm install stripe आप कर रहे हो यह आपको करना है backend पे और उसके बाद में आपको एक end point बनाना पड़ेगा payment intent बनाने के लिए तो payment intent एक तरह का एक intent है एक token सा create करता है वो बताता है कि मैं इस तरह की INR payment इतने रुपए की accept करना चाहता हूँ with these options और यह intent बनाओ और client को भेज दो ताकि अब client किसी को ऐसी payment allow करे तो यह security के लिए ऐसा किया जाता है तो यह जो API है जो intent बनाती है payment intent बनाती है यह आपको back end में बनाने नहीं पड़ेगी तो यहां मैं payments नाम से नीचे एक section बना रहा हूँ और exactly मैंने इनकी API कॉपी कर लिया और यहां पे मैंने stripe require stripe में अपनी server key put कर दिया यह key आपको वहां पे मिलेगी developer panel में तो वो ज़रूर replace कर दीजेगा अपनी key से वनना इनके code में तो कोई भी key हो सकती है यह calculate order amount इन्होंने एक function लिखा हुआ है जिसमें कुछ भी लिखा था पर मैंने उसको 1400 ऐसा कुछ fix कर रखा है और यहां पे last में client secret यह important चीज है यह वो send करता है client को कि हाँ अब आप payment कर सकते हो मैंने एक intent बना दिया यह secure होगा आप जो भी transaction होगा तो मैं इसको server.post कर देता हूँ बाकी कुछ नहीं है इसमें changes as it is आप इसको use कर सकते हो फिर इसके बाद में checkout page आपको client पे बनाना है तो यह client की libraries है तो इनको भी आपको install करना पड़ेगा तो client यानी react तो यहाँ पे npm install stripe slash react और stripes.js दो library आपको install करनी पड़ेगी तो उसके बाद में यहाँ पे jsx का पूरा code दिया गया है थोड़ा सा complex सा code है बात इतनी है कि यह भी सबसे पहले जाके payment intent को call करता है उस API को call करता है और बताता है उसको कि मेरे पास यह यह item है जो में को यहाँ पे इन्होंने items दिया है हो सकता है अब items ना बेज़ो आप सीधे के दो इतना total amount का बस bill बनाना है तो वो अपने हिसाब से आप कर सकते हो यह सारे options इसमें available है तो यह सारी चीजें हम एके करके देखेंगे finally आपको एक elements नाम से component मिलेगा यह element component आपको वो screen दिखाएगा जिसमें आप अपना card enter कर सकते हो और एक checkout form वो आपको बनाने को देगा जिसमें आप checkout की अपनी information पुट कर सकते हो कि मेरा card number क्या है यह सारी चीजें तो यह सब कुछ almost बना बनाया आपको मिलेगा इस code में तो हम इस code को ही use करेंगे बट part by part में इसको थोड़ा सा explain करूंगा बहुत detail में आपको जानना है कि payment intent क्या है तो इनकी documentation से अच्छा resource नहीं है तो अब मैंने जो installation किया था उसमें यह जो installation है वो fail हो गए है यहाँ पे order success वाला जो page है हमको कहाँ पे आपका payment लगाना होगा वो आपको check करना है तो order success वाला जो page था उससे just पहले क्योंकि order success आप अभी तुरंत कर देते थे लेकिन अब क्या होगा कि order जब आप करोगे for example जैसे मैं इस flow में देखता हूँ check out करते हो फिर यहाँ पे आप card payment करोगे अब इस point पे order now पे यहाँ success page पे आप आप जाते हो तो इसकी जगे आपको आना होगा उस payment वाले page पे जो आप stripes से अभी बनाना चाहरे हो तो यह वाला flow थोड़ा सा हमको देखना पड़ेगा तो इस point पे आपको यहाँ पे मैंने जिसे current order नाम से बनाया है तो आपको वहाँ पे navigate करना होगा तो मैंने actually वही navigation वाला copy कर लिया है और हम यह दिखेंगे कि current order अगर बन चुका है तो आप उस पे navigate कर जाओ लेकिन उसमें payment क्या है उस हिसाब से आप success page पे जाओगे अगर cash है तो और नहीं तो आप payment के किसी checkout page पे चले जाओगे तो ऐसी क्या information है इस particular order में मैं देखता हूँ यहाँ पे आप order का पूरा detail देख सकते हो तो जिसे payment method एक information है अगर इसमें card आता है current order के अंदर तो हम payment method में card अगर आता है तो current order हमने एक पहले से बनाया हुए variable जिसमें हमाई पस information है तो इसमें मैं लिख सकता हूँ कि if and payment method equal to cash अगर cash है तो तो यह चीज सही है कि आप order success page पे चले जाओ तो यह navigation के वल उस case में चलना चाहिए लेकिन अगर यह card है तो order success पे नवाच जाओ और payment पे चले जाओ तो यहाँ मैं इसको force कर रहा हूँ नीचे installation fail हो गए थे जैसे तो force करने से वो dependency अगर कुछ mismatch हो रही है तो एक बार के लिए हमारा काम चल जाएगा तो यहाँ पर मैं कुछ एक routing लिख देता हूँ मान लो stripe check out ऐसा कुछ हम routing बनाने वाले होंगे और stripe check out से हम payment करेंगे तो stripe check out मैं मान लेता हूँ ऐसा route अभी मैं setup करूँगा तो एक नया page बना लेता हूँ इसका नाम मैं रखता हूँ stripe check out dot js और इसका code हम लेंगे वही stripe के documentation से तो मैं यहाँ से copy कर रहा हूँ इनका app jsx का code है वो as it is मैंने code कर लिया है अब यहाँ पर इसको एक check out form और चाहिए तो मैं एक checkout form dot js भी बनाता हूँ और इसका code भी आपको वहाँ पर मिल जाएगा इनका checkout form को अपने checkout form से आप confuse ना करें हमने भी एक बनाया था लेकिन इनका checkout form different है अब यहाँ पर क्या क्या code है यहाँ पर use effect में हमने fetch request से create payment intent किया है पर हम यहाँ पर सर्वर का पूरा अपना नाम डालेंगे क्योंकि उससे वो call होगा उसके बाद में method post है header वैसा ही है और इन्होंने items में कुछ भेजाए है इनका demo code है तो कुछ इन्होंने अपने cart में items की तरह excel t-shirt ऐसा कुछ भेजा हुआ है तो इस जरूर नहीं है कि हम ऐसा कुछ भेजा है हम अपने current order की details भेज सकते है current order आपको निकालना है तो इसका मैं नाम भी change कर रहा हूँ component का stripe check out current order निकालना है तो हम use selector यूज़ कर सकते हैं जिसे और जगे पर हमने use किया तो यह अभी import नहीं हो रहा है तो यहाँ पर मैं इसको paste कर देता हूँ और use selector में मैं select कौन सा current order इस तरह से करूँगा तो अब current order की information मेरे पास है तो मैं अपने हिसाब से payment intent में कोई info भेज सकता हूँ तो मैं जैसे भेज सकता हूँ कि current order dot items तो उसी में मेरे items हैं तो उस तरह से वो data हुआ चला जाएगा उस हिसाब से आप कुछ भी वहाँ पर invoice बनाओ या कुछ करो नीचे यहाँ पर class name का option था जिसमें इन्होंने कुछ CSS दी हुई है इन्होंने app dot CSS नाम से दी है पर उसको copy करता हूँ मैं उसको stripe dot CSS नाम से बनाओंगा just to avoid any confusion तो मैं stripe dot CSS नाम से बनारा हूँ तो पहली CSS file एक तरह से इस project में हम बना रहे हैं क्योंकि हमने tailwind यूज लिया था तो जादा कुछ CSS बनानी नहीं पड़ी थी तो stripe dot CSS यहाँ app CSS के parallelly मैंने पुट कर दिया है कुछ इसमें extra चीज़े हैं जैसे root और body से related especially body वाली यह सब आप हटा सकते हो क्योंकि उससे हमारी भी layout थोड़ा सा impact हो जाएगा safe चलने के लिए आप इससे पहले class लगा सकते हो कि stripe dot stripe के अंदर ही यह सब चीज़ें चलें तो dot stripe space button और ऐसे क्योंकि बटन तो काफी generic है वो सब बटन को वनना change कर देगा तो मैं यह dot stripe class जिस भी चीज़ पे हो I think spinner तो हमने कहीं यूज नहीं लिया बाकी सब चीज़ें as it is छोड़ सकते हैं तो एक बार देखते हैं यह stripe css अगर उस पे apply होती है तो कैसा impact आएगा तो dot dot slash stripe css है actually इसकी location एक बार देखते हैं हम हमारा page है और dot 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 यह सही location है तो यहाँ पे element और checkout form को दिखाएगा element कुछ अपने आप बनी हुई component है और checkout form आपको बनाना पड़ेगा तो element क्या है वो stripe elements नाम का component बना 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 आता है और checkout form हम बना रहे हैं component बना रहा हूं तो pages में मैंने checkout form.js इस तरह से इसको बना लिया है और वो ही इस component को represent करेगा जो यहाँ पे stripe के अंदर elements के अंदर use करने को बोला है तो stripe elements एक parent element है जिसके अंदर checkout form होगा अब checkout form का इनका थोड़ा सा code explore करते हैं उसमें क्या-क्या या is not loading वो वाली चीज़े हैं कुछ state variables हैं basically और उसके अलावा आप देखोगे तो stripe के कुछ hooks हैं use stripe, use elements तो उससे कुछ additional option आप create कर सकते हो फिर यहाँ पे एक payment element है यह payment element basically क्या होता है इसमें आपको वो card वाले options दिखाई देते हैं कि यहाँ पे आपना visa card add करो या वो सब चीज़ें तो यह payment element नाम से बना बनाया एक stripe में component है इसको जैसे ही put करोगे वहाँ पे वो पूरा block अपने आप बनके आ जाएगा इसके अलावा कुछ जैसे link authentication element भी होता है तो यह options में मैंने जैसे इसके layout होगे रहे हैं उसको मैं disable कर रहा हूँ link authentication को मैं disable कर रहा हूँ तो वह वाला code इसमें से कम हो जाएगा तो बाकी सब optional है यहाँ पे आप कुछ styling वगरे change कर सकते हो यह appearance के बारे में कुछ लिखा हुआ है यहाँ पे confirm payment नाम से कुछ चीज है जहाँ पे अगर stripe इस payment को receive करता है तो return URL क्या होगा return URL मतलब कि server वापस से आपको कहां भेजेगा जैसे कि अगर आप payment gateway पे जाते हो तो उनके code में आप चले जाते हो लेकिन जब success होगा तो आपको कहां पे वापस redirect किया जाएगा वो return URL कह राता है तो यह काफी important है यहाँ पे आप return URL क्या दोगे वो हमेशा आपके server पे directly accessible होना चीए यहाँ पे कुछ भी random लिखा हुआ है बाकी सब error handling से related है यहाँ पे retrieve payment intent नाम से कुछ लिखा हुआ है यह भी यह check करेगा कि payment intent का status क्या हुआ है तो एक hook हम बनाएंगे payment status के लिए तो वहाँ से succeed होगा proceeding होगा यह सारी चीज़ें आप checkout form में यह सब stripe internally खुद ही कर लेगा तो इस code को आपको ज़्यादा modify करने की कोई खास ज़रूरत नहीं है लेकिन अपने हिसाब से आप इसको समझ सकते हैं तो यह सेट message और message आपने top पे देखा दो एक state variable थे तो यह state variable message में put कर देगा कि payment success हो गई है या payment processing है या payment not successful है या क्या particular error है वो आपको message में मिल जाएगा depending upon की payment intent का क्या status है और यह कैसे किसको पता ल चेक कर रहा है जब आप payment कर दोगे तो इस तरह कि इनकी library यह पूरी लिखी हुई है इसको आप और detail में documentation वगरे में पढ़ सकते हो तो यही part को हम यहाँ पर implement करेंगे तो checkout form भी मैंने यहाँ पर पूरा paste किया है as it is इसको थोड़ा सा modify करना पड़ेगा checkout form में आप देखो तो यहाँ पर कि जो return URL है यह हमारा अलग होगा तो यह server का कोई ऐसा URL होगा जो आप approach करना चाहते हो तो जिसे यह server तो जिसे हम react में कहते हैं कि maybe हम वापस से order success page पे आना चाहते हैं अगर payment successful हो गई तो मैं कह सकता हूँ कि localhost 3000 और उसमें order success page और current order.id मेरे पास इस नाम से यह चीज आ जाए तो अब current order.id तो आपके पास अभी होगा नहीं तो यहाँ पे आप current order को user selector से use selector से आप select कर लो और वो वाली ID पहले से ही आप pass कर दो तो यहाँ पे हमने पहले भी यह लिखा हो था उसी चीज को मैं copy कर लेता हूँ केवल use selector की requirement है तो यहाँ import कर लेते हैं और use selector में आप select current order यह पास कर दोगे तो यह current order इस page में भी आगया हमारे checkout form में भी और उसके हिसाब से हम कहेंगे कि URL जब आप वापस return में success आओ तो वहाँ से order ID वो उठा ले बाकी सब चीज मैं unaffected रखता हूँ कुछ भी change नहीं करता हूँ हम अपने इसाब से change कर सकते हैं बाद में लेकिन एक बार इसको हम trial लेके देखते हैं कि और कुछ requirement है या नहीं तो अब वापस से home पे जाते हैं मैं add to card करता हूँ card पे यहाँ पे जाते हैं फिर cash और इस तरह से करते हैं order now तो यह तो successful चल रहा है यह test हो गया लेकिन अब की बार हम card से करके देखेंगे payment तो यहाँ पे वापस से जाते हैं card payment order now तो page not found आया है क्योंकि Stripe Checkout की routing हमने अभी तक set नहीं किये तो Stripe Checkout का page तो मैंने बना दिया था लेकिन वो routing ही नहीं बनाई अभी तक तो path बनाते हैं उसका भी और Stripe Checkout और इसमें को भी protected रखना चाहिए क्योंकि payment page किसी logged in user के लिए आएगा और इसमें हम वो Stripe Checkout का जो page है वो पास कर सकते है तो अब एक card payment ऐसे करते हैं तो अभी तो एक forgot password वाला ही जो dummy था वो आ रहा है यहां पर तो यहां पर आप Stripe Checkout जो हमने page बनाए था वो पास कर दो तो अब आपस से जाते हैं पूरा process देखेंगे reload करके यह थोड़ा सा CSS का गडबड हो गया है यह I think Stripe.CSS का जो अभी मैंने पहली बारी इसको अच्छे से reload किया है तो Stripe.CSS में कुछ ऐसा है जो इसको रिस्टिक कर रहा है तो मैं उपर यह route भी हटा देता हूं और इसके बाद यह proper दिखाई दे रहा है तो आप जातें card पे check out करते हैं card payment करते हैं तो यहाँ पे यह देखो यह पूरा आ गया है तो यहाँ पे card number दे सकते हो और finally आपके पास में order number successfully placed ऐसा आ गया है बट क्या guarantee कि हमारा payment successful हुआ या नहीं server पे वो information कैसे जाएगी तो एक बार payments देखते हैं तो dashboard में देखो 14 rupees आ गये हैं तो हम INR में payment हमने intent बनाया रखा था यह server पे set होता है payment intent किस currency में आपने ध्यान दिया हो तो INR में लिखा हुआ था तो यह 1400 जो हमने fix किया था यह server पे पहले से fix था कि क्या order amount होनी चाहिए और 1400 का मतलब 14.00 होता है तो decimal तक लेके जाता है number को तो यह आप stripe में थोड़ा सा ध्यान देना पहली बार आप use ले रहे हो तो अब calculate order items हम अपने order के items से करते हैं और वैसे हमको order items भी भेजने की ज़रूत नहीं है हम total amount तो जानते ही है जैसा कि हमने bill बनाया था तो यह items भेजने की जगे हम total amount ही भेज देते हैं तो current order total amount तो यह आपके पास यहाँ पर आ जाएगा तो इतनी ज़रूत नहीं है यह request.body में ही आपको मिल जाएगा हम इसके लिए को special function नहीं मनाते total amount आपको मिल गया वही amount आप यहाँ पर पुट कर दो पर ध्यान रखना कि वहाँ पर जो amount है उसको आप multiply करोगे 100 से क्योंकि वहाँ पर जो amount है वो कुछ ऐसा होगा कि 100 rupees या something और उसको आपको एक और बार 100 में करना पड़ेगा क्योंकि ultimately आपको decimal तक जाना है यानि पैसे या जो भी आपकी currency का last order है वहाँ तक तो अब ये वापस से run करके मैं देखता हूँ इस बार देखते हैं कि हमारा price हो लेगा क्या ये item add हो गया card में 1346 का ये item है दो item हम कर लेते हैं तो 2692 हो गया card payment करते हैं फिर order check out कर लेते हैं ये payment आ गया dummy card enter करते हैं 424242 फिर 1123 111 इस तरह से आप इस पर आ गये अब ये run करके वापस से successful order हो गया है तो आपका order सही से चल गया होगा तो यहाँ पर orders बनते भी जा रहे हैं नीचे आप देखो पर order में बस total amount सही है card payment सही है सब कुछ है पर ये नहीं पता लग रहा कि सही में क्या payment हो गई है क्योंकि server के पास कुछ response भी आना चाहिए तो यहाँ पर आप देखो 2692 वो succeeded वो payment हो गई है ये सब developer mode में test mode में चल रह है तो यहाँ पर customer की information भी आप provide कर सकते थे अगर आप उनसे email और name जो आपने address में पूछे थे वो भी आप Stripe में pass कर सकते हो additional option तो वो मैंने भी नहीं दिखाया आपको और shipping में भी जैसे यहाँ पर null आ रहा है तो यहाँ पर shipping address वगरे भी देखते हो currency में INR है customer में null है ये customer generally Stripe के customer की ID होती है वो अब भी आप register कर सकते हो चाहे customer की लेकिन अभी बहुत simple checkout हम आपको दिखा रहे हैं तो यहाँ पर एक चीज मिसिंग रहती है कि क्या अगर payment हो गया है तो हमको server को बताना चाहे था कि इस चीज की payment successful हो गई है हम तो redirect होके बस order success पर आ जाते हैं और उस order success से हम क्या करें उसे data हम वापस server पर भीजें पर वो एक safe तरीका नहीं है तो यहाँ पर एक webhooks का concept होता है तो आप जाएंगे तो Stripe के documentation में भी आपको मिलेगा last में यह सारे steps जो थे उसमें था user webhook तो webhook ऐसी चीज होती है जो server to server एक तरह से यहाँ पर call करेगी Stripe के server पर जब payment successful होगा तो वो आपके server को call करेगा किसी hook पर तो इसके लिए यह library install है वो हमने की हुई है और एक end point बनाना पड़ेगा जिसका नाम होगा webhook तो यहाँ webhook का भी पूरा यहाँ पर code दिया गया है side में server.js में लिखा हुआ है तो उसको आप copy कर सकते हो as it is तो इसको मैं as it is copy कर लिता हूँ तो इसके भी कुछ parts है कि इसमें क्या-क्या होता है वो event को आपको read करता है उस तरह से now अब जब इस webhook को बनाना है तो आपको developer tools में webhook वाले tab में जाना होगा यहाँ पे add endpoint करना होगा और endpoint में बताना होगा कि क्या URL है जहाँ पे आपको वापस server पे यह message चाहिए कि payment successful हो गई थी तो मैं localhost 8080 stripe webhook मानलो ऐसा मैं बनाऊंगा भी बनाया नहीं है पर यह इसको invalid देगा क्योंकि यह जो webhook है वो कहते हैं कि हम main environment में चलेंगे local में तो उसके लिए stripe ने दिया हुआ है आपको एक stripe CLI तो यहाँ पे इसका code है stripe CLI आप देख सकते हो तो stripe CLI आप install कर लो तो मैंने भी उसको install किया है उसके बाद आप test कर सकते हो तो stripe में login करना होगा तो यहाँ पे आपको एक particular code देगा जिसे इस तरह का कुछ code इसने दिया है और आपको यह URL भी देगा कि आप stripe की site पे जाओ और यहाँ पे code इससे match हो जाता है इससे exactly match होता है तो आप allow करो access तो यहाँ पे अब access अलाओ हो गई तो आपके terminal में भी authentication हो गया होगा वहाँ पे अब यहाँ पे आप एक forward कर देते हो signals को और local host में आपका जो web book है उसका address आप डाल देते हो तो basically आप एक local host environment में यह set करके देख रहे हो कि अगर कोई event होता है तो वो क्या particular आपका web book उसको read कर पा रहा है local host पे test करने के लिए यह सब आप कर रहे हो तो यहाँ पे जिसे मैं एक web book पहले बना देता हूँ क्या भी कोई web book था भी नहीं web book basically API है जिसको आप publicly expose कर देते हो और कोई server उसको call कर सकता है और finally मैं यहाँ पे stripe trigger इनकी CLI से कोई भी event trigger कर सकता हूँ तो वो एक event trigger करेगा और आपके local web book को ही एक तरसे वो event का callback भेज देगा यानि उसका जो भी output आया है वो भेज देगा तो एक तरसे आप testing कर रहे हो कि आपका जो web book है वो local पे चल रहा है या नहीं तो यहाँ पे कुछ issue आया है इसको ये web book शायद मिला ही नहीं है मैंने ये trigger event भी चलाया था तो तो कुछ issue हो सकता है तो पहली जी तो server.post होगा हमारे case में app नहीं था अब इस case में 400 आ रहा है तो उसको मिल तो रहा है लेकिन bad request आ रही है तो कुछ ऐसा issue है जिसमें जो ये trigger कर रहे है हम events वो इस तक जा नहीं रहे है web hook तक as तो यहां देखते हैं कि यहां पे भी आ रहा है bad request तो actually इनके web पे भी उस local event से trigger जो हो रहा है आप कर रहे हो testing का result वहां पे भी update होता रहता है तो चीज यह है कि यहां पे 3D secure का इन्होंने link दिया है generally यह होता है जब bank से आप करते हो जिसमें कि आपका mobile number या OTP ऐसा verification आता है तो यह action आपका pending है तो एक बार उस पे जाते हैं तो यहां पे charge succeeded आगया अगर मैं उसको link को जैसे मैंने click किया तो charge succeed हो गया लेकिन अभी भी यह चला नहीं है तो यहां पे issue यह है कि हमको यहां पे raw data allow करना होगा जैसे हम body parser में JSON data allow किया था तो server.use express raw ऐसा भी हम allow कर सकते हैं तो मैं एक बार के लिए यह उपर put कर देता हूँ raw allow कर देता हूँ JSON से उपर तो I think अब यह events हमको read हो पाएंगे तीक है तो यह अलग-अलग तरह की request को parsing करने के middle words होते हैं तो payment intent created requires action तो अब require action वाला वापस से आ गया payment के आते ही और यह URL वो action है इसको visit करते ही हमारा एक तरह से 3D secure वाला अप्रूव हो जाएगा तो अब आप यहां पर देखो तो यहां पर charge succeeded last में आ गया तो एक तरह से हम locally हमारा webhook हम test कर लिए without going to main server या ऐसा कुछ यह testing के लिए वस important है अब आप चाहो तो इसको main server पर जब हम deploy करेंगे तो भी यह webhook काम कर रहा होगा साइसे आप देखना चाहते हो कि इन events में आता क्या है जैसे payment intent succeeded में तो उसको मैं यहां पर console log कर वा रहा हूँ तो एक तरह से switch है काफी सारे events जो occur कर सकते हैं payment flow में वो आपको उनका पूरा यह इस तरह के objects होंगे basically पर वो आपको पूरा data उसका वहा preceded वाले में तो उसमें आपको दिख रही है ID है कुछ object है amount कितना था यह सब dummy है तो कुछ भी आ सकता है dummy था test के लिए इन ही के CLI से हमने trigger किया था तो उसमें कुछ default values होती होंगी पर आपका value test हो गया आपको पता लग गया किस तरह का object है और इस actual order को भी आप फिर capture कर सकते ह यहां पर मैं to do में एक task लिख रहा हूं कि हम actual order को भी capture करेंगे कि order की ID क्या है और उस order की ID पर हम लिख देंगे कि payment successful हो गया है तो एक तरीका है कि मैं यहां metadata भेज दूँ यह मैं actually आ गया हूं react वाले part पर और यहां पर metadata में आप pass कर सकते हो कि इसकी order underscore ID है current order ID तो metadata भी एक त server के पास वापस info आना चाहिए कि कौन से order की payment आ गए webhook पे तो server to server call होगा तो this info will go from stripe to your webhook तो react की तो कहीं बात ही नहीं आई server अपने आप और यह ज़्यादा helpful होता है क्योंकि कई बार क्या होता है कि आपकी application बंद हो गई payment के बाद या आपने कुछ double click कर दिया तो server to server वो आपको बता देगा कि यह order की payment हो चुकी थी अब आगे बढ़ने से पहले अभी तक जितनी keys हमने secretly नहीं रिखी हैं उनको लिए हम एक environment variable की setting करेंगे तो मैं .env library इंस्टॉल कर रहा हूं इसको use करना है तो इसको ऐसे require करने की खाज़रत नहीं है सीधे require.env config लिख सकते हो और फिर एक .env file अपने root folder में बना लो अब आ पोर्ट आपको मिल जाएगा process.env.port में और ये hidden रहेगी developer से या coder से की value क्या है क्योंकि .files generally hidden होती है system में तो आप share नहीं करोगे इसको github पे भी ऐसे mongodb url को भी मैंने लिख लिया ये endpoint secret है जो शायद webhook के लिए आपको चाहिए तो उसको मैंने endpoint secret लिख रिया तो ये भी मैंने यहाँ पे paste कर दिया इसके अलावा stripe की server की थी तो ये मैंने stripe server की नाम से एक variable बनाया तो ये भी मैंने यहाँ पे paste कर दिया इसके अलावा mongo url वगेर होगा secret key है ये secret key हमारी JWT की secret key है तो वो भी आप यहाँ पे put कर दो तो यहाँ पे वो चीज भी hidden हो गई इसके अलावा process.env.jwt नाम से मैंने इसको रखा है और यहाँ पे session की secret key भी है तो मैं session key नाम से इसको रख लेता हूँ कुछ भी keyboard cat ऐसी value वहाँ पे दी गई थी यहाँ पे कुछ भी आपरा close session की अभी हम जादा उसमें कुछ security नहीं देख रहे हैं तो जितनी भी hidden values हैं उनको आप environment variables में save कर सकते हो अब यहाँ पे हम जाते हैं और add to cart run करके देखते हैं तो कुछ issue आ गया है शायद मैंने कुछ changes अभी की हैं उसके वज़े से तो price करके कुछ आया नहीं है वापस से reload करता हूँ demo at gmail bad request तो कुछ हमारे server पर actually मैं गड़बड हो गया है ऐसा लगता है तो यह जो express raw वाला लिखा था इसकी वज़े से शायद यह issues आने लग गए हैं क्योंकि उसके अलावा तो मैंने कुछ server पर change नहीं किया तो इसको मैं हटाता हूँ तो अभी भी change हो गया है हमारा error बट अभी भी कुछ error आ रहा है तो secret key is not defined I think secret key कहीं पर जो मैंने अभी environment variable डाला था वो अभी हर जगे पर available नहीं है तो यहां पर भी वो process.environment.secret key हो जाएगा जो secret key लिखी थी हमने या फिर process.env.jwt.secret की यह वाली यूज की थी तो I think अब server पर सारी चीजें है तो अब मैं वापसे देखता हूँ तो अब तो मैं directly login हो गया हूँ यारी APIs अब चल रही होंगी मेरी और अभी भी bad request यहां पर आ रहा है तो issue इसी express raw के साथ में है इसको मैं comment करता हूँ लेकिन इसके बाद भी यह issue रहता है तो कुछ तो बड़ी गड़बड हुए इस parser को set करने की वज़े से तो reload करते हैं वापस से login करते हैं तो यह error आ रहा है तो login के response में payload में response ही नहीं आ रहा है हमारे पास प्रॉपर login का और JWT undefined आ रहा है तो यहां कुछ बड़ा issue है तो मैं एक बार console log में पूरा environment variables प्रिंट करके दिखता हूँ process.env में होते हैं इस सारे variables तो यहां पर session की JWT की सारी keys आ रही है तो में को लग रहा था उनमें कुछ गड़बड होगी इस वज़े से पूरा server setup गड़बड हो गया है अब आई थिंक उनमें ऐसा कुछ issue नहीं है कहीं और JWT में अगर key missing है तो हम check कर लेते हैं तो यहां पर मैं token एक बार भेज के देख रहा हूँ कि token generate तो हो रहा है क्या login के time पर तो मैं user की id और user का role ही return कर रहा हूँ यह चीज हमने काफी जगे change की थी बट आई थिंक यहां पर वो चीज missing रह गई थी कि id और rule तो उसको मैं check कर लेता हूँ अब sign out करता हूँ अब login करता हूँ तो अब यह proper चल रहा हूँ आई थिंक वो ही कुछ change था जहां पर हमने token वाला और id वाला change किया था वो हमने कुछ missing था तो उसकी वज़े से error था पर यह raw वाला issue तो पका है क्योंकि जब भी मैं इसको enable करता हूँ तो मेरे पास bad request आना चालू हो जाता है तो इससे क्या issue हुआ है कि parsing गड़बड हो गए और हर तरह की parsing अब raw मानी जा रही है raw data type मानी जा रही है और json वाला उससे conflict कर रहा है तो इसका एक उपाय है मैं इसको वैसे नीचे भी paste करके देख रहा हूँ कि अगर यह work करे तो अभी तो यह work कर गई है लेकिन शायद अब आपका webhook वाला काम ना करे तो webhook के लिए ही हमने इस raw को enable किया था तो इसको cut करता हूँ मैं सबसे easy तरीका है कि इसको एकदम top पे हम paste कर देते हैं यह raw वाला हटाते हैं और किसी भी API से या middleware से पहले मैं यह webhook वाला part पुट कर देता हूँ तो इस webhook में already express.raw middleware enabled है तो वो काम कर जाएगा और उसके नीचे json वाला तो अब I think यह दोनों separately काम करने चाहिए जब बाकी API को json पार सच चाहिए इसको raw पार सच चाहिए तो यहाँ पे मैंने इसको और उसमें कोई action हमारी तरफ से pending होगा तो यह URL है उस pending action का यह आपने इसको click किया तो यहाँ पे वो succeed होगया और आपके पास में event पी आ गया तो अब webhook भी चल रहा है और हमारी APIs भी चल रही है तो थोड़ा सा इस तरह से हमको set करना पड़ा इसको अब logout करते हैं वापस से login करते हैं login भी perfectly चल रहा है तो stripe भी set है हमारे orders भी set है final चीज है कि webhook से हमको order ID लेके आनी थी I think उससे पहले एक और चीज़ करते हैं Mongo Lab set कर देते हैं तो Mongo Atlas में मैं पहले भी यह setup कई बड़ आपको दिखा चुका हूँ तो पिछले वीडियो में आप जाके चेक कर सकते हो तो यहां मर्न e-commerce नाम से एक project बना रहे हैं Mongo Atlas में ताकि cloud पे हमारा database जा सके ताकि इसको मैं आगे deploy करके आपको दिखा सकूँ तो यहां पे हम इस पे एक database बनाते हैं सारे free options हम choose करेंगे और फिर create कर देंगे तो एक virtual cloud database बन जाएगा यहां पे इसका कुछ password हो रहे है आपको दिखाई देगा इसको आप copy कर सकते हो फिर उसके बाद में यहां पे आपको option देगा कि किस environment में आपको चलाना है IP address में 0.0.0 ऐसा कुछ दे देता हूँ जिसका मतलब होता है कि किसी भी IP address से आप इस database को अक्सेस तो यह secure नहीं है पर मैं अभी testing में ऐसा देता हूँ तो यहां पे basically मैं db password में वो password paste कर देता हूँ तो मैंने paste कर दिया है और फिर उस db password को use करके हम इसको connect कर सकते हैं किसी भी चीज से तो हम अपने local से यहां पे url में copy करता हूँ और mongo का चाहिए url ही आप replace कर दो तो basically यहां पे आपको password put करना पड़ेगा ठीक है तो मैंने वो password put कर दिया है यह बुरा process हम पहले भी कई बार कर चुके हैं और यहां पे आपको इसका name देना होगा डेटाबेस का जो भी यहां पे कुछ अलग डेटाबेस भी हो सकता है तो basically एक डेटाबेस set हो जाएगा वहां पे अब हम इसको check करते हैं अब check वाला unauthenticated आ रहा है क्योंकि अब वो आएगा ही unauthorized आ रहा है तो I think यह token वगरे expire भी हो जाते हैं कई बर क्योंकि यह एक घंटे का ही cookie वगरे token था तो मैं उसको test नहीं किया है काफी time से तो आप नया token बनाखे भी इस पूरे process को कर सकते हो तो token तो यहां पे दिखाई दे रहा है लेकिन अभी unauthenticated आ रहा है तो एक situation हो सकते है कि token अब आप बदल दें तो यहां पे मैं latest token लेके जाता हूँ जो login में मैं को मिला है और अब आपका यह check सही से चल रहा है ठीक है तो अब all products और यह सब missing क्यों है क्योंकि अब हमारा mongo url है वो जो यह जो local database है वो नहीं है यहां पे तो local database का मैं आपको preview दिखा रहा हूँ अब हमारा वो database काम कर रहा है जो mongo atlas पे है और वो एकदम खाली ही होगा initially तो आपको कुछ tools मिलते हैं यहां पे binary import export tools तो इसमें mongo restore करके command होती है इसको use करके आप अपने local database को remote database पे transfer कर सकते हो तो मैं terminal को open कर रहा हूँ terminal में आपको यह command लिखनी है पूरी तो mongo dump पहले command लिखो जिससे क्या होगा आपका local database सारा download हो जाएगा dump नाम के folder में तो यहां dump नाम का एक folder बन चुका होगा LS से आप देख भी सकते हो कि dump मना हुआ है अब मैंको mongo restore वाला command लिखना है तो पहले मैं dump को एक बार हटा रहा हूँ वापस से मैं desktop पे जाता हूँ actually क्यूंकि dump folder किसी और जगे बन गया था तो अब मैं mongo dump और select भी कर सकता हूँ कौन सा database e-commerce database तो किवल उसकी files export होगी अब मैं dump folder के अंदर जाता हूँ यहाँ पे e-commerce का पूरा dump बन गया है मतलब सारा data आ गया अब यह command copy करते हैं और इसमें coder दोस्त इस तरह से बस password आप वहाँ वाला paste कर दोगे तो password paste करोगे तो उसके बाद आप run कर सकते हो तो पूरा import process चालो हो जाएगा तो internet से तो यहाँ पे अभी यह fail हो गया इसको dump folder नहीं मिला तो आप बाहर जाएए मैं actually dump के अंदर था dump से बाहर होने चाहिए हो तो dump folder को यह अपने आप recognize करके और आपको पूरा data यहाँ पे upload कर देता है database में तो अब यहाँ पे आपके पास जो local में था exactly वैसा का वैसा database यहाँ पे आ गया होगा तो अब मेरे को बार-बार मेनत नहीं करनी पड़ेगी जो हम वहाँ से data चला रहे थे वो सारा data यहाँ पे भी आपके पास में आ जाएगा इसमें एक error आया है शायद मैंने कुछ data duplicate add कर दिया था test करने के लिए तो उसकी वज़े से एक error मेरे को import करते वक्ता आया है बाकी ऐसा कोई error मेरे पास नहीं आया है तो अब वापस से add करते हैं चीजें अब यह सारी चीजें जो आ रही हैं वो आ रही हैं आपकी remote databases से इसमें actually address नहीं है तो मैं कोई address add कर देता हूँ और card payment करते हैं अब यहां पर एक problem है यहां पर हम देखते हैं कि orders में क्या आया हुआ है तो यहां पर last में आप देखोगे तो यह card payment सबसे final वाली आई है और यहां पर वो order save हो गया है तो इतना part तो आप देख सकते हो यह properly काम कर रहा है अब मैं आगे payment पर आगे बढ़ता हूँ और entry करता हूँ और pay now कर देता हूँ तो यहां पर वो check out आ गया यह approve हो गया आपका order भी बन गया तो यह order number आपके पास आ गया होगा लेकिन अब हमको एक final integration यहां पर करना है कि एक webhook call इसमें हो जाना चाहिए तो यह payment वगए यहां पर successful यह सब तो हो गई होगी और उसने webhook को भी call करने का try किया होगा तो इसके लिए मैं localhost 8080 यह search कर रहा हूँ पूरे अपने react e-commerce में कहां कहां पर लिखा हुआ है और इसको मैं हटा दूँगा क्यों क्योंकि अब मैं build बनाने वाला हूँ और हम सब को deploy करेंगे finally तो मैं localhost 8080 हर जगे से हटा रहा हूँ यहां पर जितनी भी जगे यह लिखा हुआ है उसको replace कर रहा हूँ है blank चीज से तो हर जगे वो replace कर दो तो आपकी जो भी API calls थी वो simply slash से शुरू हूँगी इसमें actually मैंने गलती यह कर दी कि HTTP भी लिखा हुआ था उससे पहले तो HTTP भी आपको उटाना पड़ेगा तो यहां पर मैं इसको replace कर देता हूँ HTTP triple जो है इसको one slash से replace करता हूँ तो सारी चीज़े हम replace कर देंगे तो अब आपकी सारी API slash से शुरू हो रही है इसका मतलब है कि वो उसी particular server पे होंगी क्योंकि अब हम क्या करने वाले हैं कि react का build बनाएंगे और उसको ही node में static folder में डाल देंगे तो एक बार मैं और चेक कर रहा हूँ fetch की जितनी request है ये तो एक dummy request थी counter वाली जो feature अभी तक हमने हर बार copy करते हैं तो इसका तो कोई वरी नहीं है बाकी सारी चीज़ें सही से काम कर रही होंगे तो अब आपको क्या करना है react का build बनाते हैं तो npm run build बनाया मैंने तो build नाम का एक folder बन जाएगा ये process हम थोड़ा पहले भी कर चुके थे तो build folder बन जाएगा यहां ये token वाला part भी मैं हटा देता हूँ ये चीज सही नहीं थी अब हमारा token बने गा खुद से ही और build folder मैंने यहां पे paste कर दिया है latest और यहां पे express.build इस तरह से ये काम लिया है अब मैं path नाम की एक library क्योंकि जब हम कहीं और पे इसको use करेंगे तो path से आपको proper path बनाना चाहिए सीधे build लिखना best practice नहीं है तो मैं यहां express static में proper path इसका दूँगा तो proper path जब हम देते हैं तो हम path library यूज़ करते हैं जो node में inbuilt है तो path.resolve और उसमें आप build दे सकते हैं और build से पहले आप दोगे कि build किस directory में है तो आप dir name नाम का एक underscore underscore dir name का एक server variable है वो put कर सकते हैं तो इस तरह से पूरा उसका path create होगा तो आप इस तरह से लिख सकते हो कि express static underscore dir name comma path resolve build तो इस तरह से वो पूरा काम कर जाएगा maybe ये exact address नहीं है I think इस से कुछ error आ रही है तो इसको कुछ I think path resolve में आपको पहले dir name देना होगा और फिर आपको build वाला part देना होगा तो path resolve पहले dir name फिर comma तो basically path resolve इन दोनो path को जोड़ने का काम करता है तो पहले dir name में वो बता लेगा कि आपके system में इस particular current directory का पूरा path क्या है और उसमें वो build को add कर देगा तो ये चीज काफी जरूरी होती है जब आप किसी और server पर deploy करो क्योंकि वहाँ पर हो सकता है उनके folder का नाम कुछ और है जो underscore dir name में तो ये proper path पनने काम आता है तो इस तरह की चीजें आपको use करनी चाहिए अगर आप उसको deploy कर रहे हो तो तो localhost 8080 इस तरह से हम ये चीज लिखेंगे और इसको login करते है my orders भी आ रहा है सब कुछ proper चल रहा है तो हमारा ये server based सारा proper चल रहा है यहाँ पर आप जाओगे तो मैंने पिछले एक project में जो full stack dev का था उसमें मैंने vercell की एक configuration दी थी आपको उसको मैं use करने वाला हूँ और मैं vercell.json में as it is उसको paste कर रहा हूँ तो पिछली बार हमने deploy किया था एक monstack project vercell पे वही funda में वापस से use लेने वाला हूँ तो उस course को आप जाके वापस deployment वाला देख सकते हो कि मैंने कैसे एक एक यह path वगरे routes वगरे build किये थे और इनका क्या meaning था तो vercell की configuration वरसल के हिसाब से है basically तो यहाँ पे इनके केवल दो path थे उस time पे products का एक path था और एक slash path था इस case में हमारे पास products, categories, brands, users बहुत सारे path आ गए है तो उन सब को भी आपकी configuration में होना चाहिए तो vercell में यह configuration आपको बनानी पड़ेगी क्योंकि जब आप server पे चीजों को deploy करते हो तो उसमें आपको एक एक path के बारे में बताना पड़ता है कि वो path किस file से resolve हो मतलब वो server की index js से resolve हो या client side में react की index html से resolve हो वो सब आपको बताना पड़ता है तो यह part मैंने quickly यहाँ पे configure किया है actually मैं in the end मैंने यह configuration भी थोड़ी सी use ने ली तो मैं आपको quickly दिखा देता हूँ कि किस तरह से मैंने यह सब configure किया basically मैं copy paste कर रहा हूँ और हर API के लिए मैंने यह वापस से paste कर दिया जितनी भी APIs हैं वो सारी मैंने यहाँ पे put की थी और मैंने का था कि sub-resolve होंगी index.js से जो की server का path है एक तरह से तो इस तरह की कुछ configuration हमने लिखी थी फिर वरसल के account पे हम जाएंगे तो वरसल का last time मैंने आपको account दिखाया था उस पे एक project भी हमने create किया हुआ तो यहाँ पे मैं जाता हूँ एक temporary repository मैं अभी बना रहा हूँ क्योंकि बाद में मैं इसको change कर दूँगा तो man e-commerce नाम से मैंने एक repository बनाई और वरसल पे deployment github से ही होते हैं तो मैं एक बार के लिए github पे एक repository बना रहा हूँ private कर देता हूँ इसको मैं अभी के लिए man e-commerce और इस repository को यहाँ put कर देता हूँ अब मैं जो यह code है हमारे पास वाला इसको add कर दूँगा यहाँ पर env को भी मैं ignore में डाल रहा हूँ env file expose नहीं होनी चाहिए आपकी और मैं git log यहाँ मैंने पुराने comments आपको दिख रहे हूँगे जो जो commits मैंने की हैं और final commit मैं कर रहा हूँ और इसका नाम है backend part 9 final deployment ऐसे करके जितनी भी file अभी last में change हुई है वो सब हो जाएंगे और इसको मैं deploy कर देता हूँ तो यह deployment अब मैं push करूँगा उस नई repository पे तो मैं git remote minus v check करता हूँ और इसमें मैं add कर रहा हूँ यह नई repository तो इसे related कुछ commands हैं हम पहले इसको explain कर चुके हैं पिछली बार वाले वीडियो में आप देख सकते हो और आप मैं इसको push कर रहा हूँ सारे changes को तो यहाँ पे मर्न e-commerce में आपके पास latest सारा code आ गया है with front end and back end अब इस repository को लेके आप एक नया project वरसल में बना सकते हो और वरसल में import कर सकते हो सीधे मेरी repository जिसमें मर्न e-commerce है तो मैं कर सकता हूँ क्योंकि यह मेरा ही account है अब यहाँ पे आपको यह सारे जितने भी path थे environment variable यह आपको manually server में add करने पड़ेंगे तो यहाँ पे server में कैसे environment variable add किया जाते हैं यह हमने पिछले tutorial में देखा है तो वैसे के वैसे मैं एक एक करके वरसल के project में इन सब को ही add करते जा रहा हूँ ठीक है तो जो required होंगे वो सारे आप add कर सकते हो तो मैंने यह सारे add कर दिया तो env file server पे नहीं जाएगी क्योंकि वो code में है ही नहीं और finally मैं इसको deploy कर दूँगा अब देखते हैं deployment successful होगी तो आपको वहाँ पे अपनी site किसी एक URL पे दिखाई देगी तो यहाँ पे congratulations कुछ आए और preview जैसा भी दिख रहा है तो हम इस पे click करते हैं तो यहाँ पे एक versal app खुल गई है काफी कुछ लग रहा है कि हमारी application load होगी है पर कोई guarantee नहीं है काफी चीज़ें अभी चलेंगी या नहीं अब इसमें demo or Gmail जो पहले से account बना हुआ था उसमें मैं login करनी कुछ करता हूँ, login करता हूँ, login successfully हो गया और यहाँ पे my orders में my orders भी दिखाई दे रहे हैं, तो सब कुछ चल रहा है और उपर आप URL देखिए, वो एक public URL है जो आप किसी से भी share कर सकते हैं तो अब यह एक deployed site है ना की मेरे local host पे है, तो इस point पे अब मैं वापस web hook पे आता हूँ, क्योंकि web hook को actually तभी test कर सकते हैं, जब stripe आपके server तक आ सके और local host तक वो नहीं आ सकता था तो अब मैं यहाँ पे end point add करता हूँ, और उसका नाम मैं slash web hook ही रख रहा हूँ के वल और यहाँ पे भी slash web hook है तो यह चलेगा, और add an end point, हमको कुछ event select करने पड़ेंगी, कौन से events हम stripe से read करना चाहरें तो payment intent के हम read करना चाहरे थे, तो मैं select all कर लेता हूँ, और add this end point, तो अभी end point stripe को पता है, जब भी stripe पे कोई payment होगी, हमारी application की, तो वो हमारे web hook को यह सारे events भेज देगा, और वो वहाँ पे read कर सकते हैं, कि क्या status पेमेंट का किस order की क्या payment successful हुई, तो मैं पूरा वापस से run कर रहा हूँ, अब इसमें 4-2, 4-2 ऐसा कुछ करता हूँ और कुछ भी future date डाल देते हैं CVC में कुछ भी डालते हैं, pay now करते हैं, pay now किया, तो यहाँ पे तो यहाँ पे payment वगरे तो successful हो गई, payment succeeded भी हो गई, तो वो पूरा flow तो हमारा सही चल रहा है payment का, लेकिन payment से web hook पे अभी भी message नहीं गया, reason की आप देखोगे, वो URL 3000 पे redirect हो गया था, और उसका क्या reason है, अगर आपको थोड़ा सा code पहले का ध्यान हो, तो ये web hook पे हम जाने चाहिए थे एक बार देखते हैं कि इस web hook पे भी कुछ आया होगा, क्या अगर इस पे आया होगा, तो हमको server के logs में दिखाई देगा तो यहाँ पे check, फिर उसके बाद में stripe का call हुआ और payload में इस तरह का कुछ गया preview response में हमारा payment successful हुआ तो कुछ इस तरह की IDs आई लेकिन इन से कुछ नहीं होगा ये तो front end पे आई है, तो हमको backend to backend एक call हुआ होगा stripe to हमारे web hook, वो information चाहिए, और वो information यहाँ पे तो console में दिखाई दे जाती थी, अब server का console आप कहां से एक और चीज, यहाँ पे भी problem है return URL में आप देखो 3000 में आपको बताया था, वो बीच में return इस पे आ गया था, तो यह नहीं होना चाहिए अब आपका, जो server का URL है, वो यहाँ पे आएगा तो मैं slash कर देता हूँ इसको, I think slash से भी अगर काम चल जाता है तो, यहाँ पे यह एक और चीज है, copy करो इस ID को, यह वेब भूक की एक की है, यहाँ पे भी signing secret इसको बोलते हैं, शायद मैंने demo code को ही उठा लिया था तो, यह endpoint secret जो है वो आपका, खुद का endpoint secret होना चाहिए नहीं की, जो dummy इन्होंने दिया हुए sample में, तो उससे पहले क्योंकि मैंने अभी URL वगरे change की है तो मैं वापस से पूरा npm run build वाला process करूँगा और फिर पूरी build को वहाँ put करके, commit करके पूरा process वापस से करने वाला हूँ यहाँ पे आप जाओगे तो environment variables को एक पार आप check कर सकते हो, इसमें endpoint secret बदल देना, क्योंकि मैंने अभी endpoint secret सही किया था तो वो भी हम यहाँ पे change कर देते हैं endpoint secret change करते ही वापस से deployment नहीं हो रही है तो यहाँ पे build को मैं copy करता हूँ और यहाँ पे build हटा के पुराना फॉल्डर वापस से paste कर देते हैं अब इस point पे वापस से आप यहाँ पे commit करोगे और जैसे ही आप commit करके push करोगे तो अपने आप deployment trigger हो जाएगी तो versell इसी तरह से काम करता था तो मैं यहाँ test commit लिख रहा हूँ क्योंकि अभी हम थोड़े से experiment करेंगे तो यह कुछ dummy commits है एक तरह से तो यह यहाँ पे trigger करना चाहिए तो यहाँ पे deployments में आपके पास दिखनी चाहिए तो reload करके भी देख सकते हैं उस page को एक बार मैं check करता हूँ कि यहाँ पे एक और commit आया है actually मैं तो मैंने कुछ अच्छा वो push नहीं हुआ है properly तो यहाँ पे आप उसको push कर सकते हो और यहाँ पे आपका यह building start हो गया तो आपका जो deployment है वो यहाँ पे start हो गया है यह ready हो गया है visit करके आप देखो तो आपकी site यहाँ पे ready है इसमें आप वापस से test कर सकते हो यहाँ console मैं open कर लेता हूँ फिर demo at gmail.com एक url डालते हैं फिर इसमें password पुट करते हैं login successful हो गया वापस से card में एक item रह गया था शायद पिशली बार की fail हो गया था हमारे redirection फिर card payment हम करते हैं फिर order now यहाँ पे इसकी quantity भी double कर देता हूँ और फिर मैं order now पे click करूंगा तो यहाँ पे यह open हो गया है एक dummy card हम enter करते हैं और कुछ भी values enter करते हैं पे करते हैं यह secure 3D का pop-up आ गया और यहाँ पे हम redirect होके वापस login पे आ गए तो कुछ ना कुछ issue है हम success page पे नहीं गए यहाँ पे देख लेते हैं कि वो जो data है वो आया है नहीं तो dashboard मैं reload कर रहा हूँ तो यहाँ पे payment intent succeeded सब कुछ हो गया तो payment intent तो succeed हो गया था और इसके logs भी हम देखते हैं तो यहाँ पे payment intent succeeded में क्या information आई है तो metadata इसमें empty है जिसमें मैं expect कर रहा था कि हमने order id भेजा था तो यहाँ पे payment तो यहाँ पे successful हुई है बट हमारा redirection में कुछ गड़बड थी तो succeeded event के अंदर और detail देखते हैं metadata यहाँ पे empty है तो metadata नाम से यह होना चाहिए था अचली देखते हैं कि हमने metadata लिखा था या कैसे लिखा था तो वापस से जाते हैं इस पे और यहाँ पे अचली हमने metadata लिखा हुआ था metadata तो हमने लिखा ही नहीं था तो यहाँ metadata लिखके देखते हैं इसको और अब मैं वापस से यहाँ server के logs भी देख रहा हूँ server के logs में भी पता लगया कि webhook call हुआ था या नहीं उससे proper आप check कर सकते हो तो अभी तो उनने logs में कुछ errors दिखाई दे रहें ओथ check में especially तो मैं एक पार localhost 3000 चेक कर रहा हूँ कि कहां कहां पे है और किसकी वज़े से यहां पे redirect हुआ तो इसमें localhost 3000 तो कहीं भी नहीं दिखाई दे रहा है एक बार मैं build वापस से create करता हूँ npm run build क्योंकि मैंने अभी metadata वापडेट किया और उसको अभी वापस से हम run करके दिखेंगे एक और चीज आप ध्यान देंगे तो यहां पे एक वरसल की app का url है जो इस तरह का दिखाई देता है और एक हर बार यह एक build में एक नया url हमको दे देता है तो यह दो अलग-अलग तरह के urls वरसल बना रहा है तो उससे भी कुछ issue हो सकता है तो यहां पे webhook पे call तो हुआ है उपर webhook का call भी दिख रहा है और auth check में भी देखें आप तो call तो हो रहा है बट 401 जा रहा है उसमें तो कोई issue इसमें हो रहा है इसी वज़े से शायद इ रिलोड में प्रॉपर चल गया तो यहां पे देखो पहले 401 आया था बट अब शायद auth check प्रॉपर चल रहा है तो यहां पे auth check वाला आप देखोगे तो इसमें response 200 प्रॉपर आ रहा है हमेरे पास login करने पे पर cart में अभी object रहे गया क्योंकि check out करते ही हम वापस से login पे आ गये थे तो वो एक issue आया था तो हमारा जो redirection है वापस से हम जिस URL पे आ जाते हैं वो कहीं से गलत आ रहा है तो वो हमने कहीं पे लिखा हुआ था तो मैं एक बार build वापस से यहां पे पेस्ट कर रहा हूं और एक नया deployment create कर रहा हूं ताकि हम check कर सकें कि हमारा metadata सही से जाता है या नी तो यह build मैंने गलत पेस्ट कर दिया इसको बाहर एकदम आपको पेस्ट करना है फिर वो ही पूरा same process है कि आपको commit करना है code एक बार मैं यहां पे पहले check कर लेता हूं commit करने से पहले कि हमारे code में कोई URL का issue तो नहीं है तो यहां पे भी वो card में एक item दिख रहा है check out तो मैं local पे ही check कर रहा हूं order now, pay now और यहां पे कुछ 4242 एक default card जो आता है उग support करते हैं, run करते हैं pay now में यह issue आ रहा है, कि bad request, I think वो local से हमारी request को ले नहीं रहा है या फिर कुछ ऐसा issue है कि check out वाली चीज सही से काम नहीं कर रही है तो वापस से मैंने एक बार try किया इसको reload करने के बाद, और इस बार भी bad request आ रहा है, तो कुछ अभी जो हमने latest change की है, उसकी वज़े से stripe check out वाला जो पहले work कर रहा था, तो वो अभी work नहीं कर रहा है तो क्या changes हो सकते हैं, और card में भी item अभी तक दिखाई दे रहा है क्योंकि check out हुआ ही नहीं, वापस से एक बार और try करता हूं मैं तो अभी भी ये same issue है, तो ऐसा कुछ नहीं है कि internet या इसकी वज़े से issue आ रहा है, consistently ये issue आ रहा है तो एक बार हमको शायद server पे या कहीं पे check करना पड़ेगा कि bad request क्यों आ रही है तो यहाँ पे आप चाते हो, तो events में देख सकते हो, तो यहाँ पे event बार-बार payment intent create तो हो रहा है पर success नहीं हो रहा है उसके बाद में तो created वाला part है, फिर यहाँ पे आप देखो, succeeded webhook attempt के बारे में आ रहा है तो एक बार मैं इसको पूरा deploy करके check करता हूं कि क्या bad request मेरे local commit की वज़े से आ रही है क्यों और उसको हम जैसे ही deploy करेंगे अपने आप यहाँ deployment शुरू हो जाएगा latest तो आप logs देख पाओगे, deployment, building और सब कुछ latest जो है वो यहाँ पे ready है कुछ ऐसा issue यहाँ error तो नहीं आया है, server के logs में भी कुछ नहीं है, इसा दिख रहा है तो यह अभी 18 seconds पहले यह हुआ है deploy, अब इसको run करके देखते हैं यहाँ पे और console log, तो यहाँ पे मैंने जैसे ही reload किया login पे, तो यहाँ पे यह error आ रहा है वापस से मैं देखता हूँ, अगर मैं reload करता हूँ, URL तो आता है, लेकिन login पे अगर मैं वापस से enter कर देता हूँ यह reload कर देता हूँ, तो यहाँ पे issue आ रहा है, तो कुछ routing में भी पका कुछ issue है जैसे ही मैंने reload किया login पे, तो उसमें भी यह आ रहा है तो क्योंकि login कहां का URL है, यह है react की side का, तो किसी तरह की routing में issue ज़रूर आ रहा है तो ऐसे login करके अगर मैं देखता हूँ, अंदर इस application में तो अभी तो auth check में भी शायद issue आ रहा है, server side नहीं, अभी यह login हो गया है, शायद थोड़ा सा delay था उसके बाद मैं card payment में करता हूँ, order now करता हूँ, फिर यहाँ पे pay now वाला option आ गया इसमें dummy card enter करता हूँ, और 1, 2, 3 इस तरह से और pay now तो unexpected error और यहाँ पे भी 400 bad request आ रही है, तो कुछ ऐसा हमने error किया है, जिस local host से उसका कोई मतलब नहीं है लोकल host और server दोनों पे ही वो error आ रही है, तो कुछ तो problem है, तो वापस से हमको जाके react में देखना होगा, क्या changes हमने ऐसे किये थे, तो एक तो metadata में ने add किया था, और इसके अलावा, इस link पे एक पर जाके देख सकते हैं, अगर यह link open होता है तो यहाँ पर हमारे पर stripe में ही यह सब logs दिखाई देंगे तो यहाँ पर failed के logs आ भी रहे हैं, तो यहाँ पर click करता हूं मैं, तो payment intent fail में या reason भी आ रहा है, तो return URL यह इसको जो हमने slash order success लिखा था, वो उसको accepted ही नहीं है, तो यह हमारी तरफ से गड़बड है, कि जो return URL था, वो एक proper complete URL होना चाहिए, क्योंकि server उसको use करेगा, तो मैं को इस तरह से पूरा https इस तरह से URL को देना चाहिए था, तो वापस से मैं यह URL पुट करता हूं, वापस से हम और build folder और इसके अलावा जो भी changes थे, actually मैं मैंने कुछ changes भी commit नहीं किये थे, react e-commerce के, वो भी मैं बाद में commit कर दूँगा, बड़ अभी build folder को मैंने हट पूरा किया, और वापस से मैं उसको paste कर देता हूं, node वाले में, deployment में, तो यहाँ पे मैंने उसको deployment को paste कर दिया, हमारे backend में, तो वो static की तरह काम करेगा, और localhost 8080 पे एक बार मैं test कर लेता हूं, कि अब की बार payment successful जा रही है या नहीं, तो card payment इस तरह से, और यहाँ पे आप 4242 करते हो, फिर इस तरह से, 123 pay now, अब की बार यह आ गया है pop-up, अभी, लेकिन यहाँ पे URL पे refuse हो गया है, तो URL पे हमारा कोई particular order success page open नहीं हो रहा है, तो यह भी एक issue है, मैंने अभी आपको reload में भी दिखाया था, कि reload slash login में भी वो चीज काम नहीं कर रही थी, और अब redirect होने के बाद भी URL नहीं चल रहे है, तो यहाँ पे versell में मैं बड़ा change कर रहा हूँ, routes पूरा हटा रहा हूँ, और मैं एक rewrite का यह code लिख रहा हूँ, जिसमें source में इस तरह का कुछ लिखा जाएगा, destination में index.js, यह जो पूरा एक line है, इससे यह काम होगा, कि वो node से ही आपकी routing उठाने लगेगा, एक और line में ने जो add की है, वो यह यह, जिसमें server.get star, इसमें आप एक तरह से यह कहा रहे हो कि अगर path match नहीं होता है, तो आप जाके response.send file, इसमें index.html पे आप चले जाओ, तो यह line आप नीचे copy की है, जो 100 से नीचे line आपको दिख रही है, वो आप use कर सकते हो, तो एक और चीज़ है कि यह जो slash orders है, यह भी मैंने देखा कि clash कर रहा है, front end पे भी slash orders है, और front end पे back end पे भी orders API है, तो इसका थोड़ा सा मैं नाम change करूंगा, front end पे जो slash orders है, उसको हम change कर देंगे, और इसको मैं my orders कर देता हूं, तो ऐसा भी clashing नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब आप react पे और उस पे same URL को call करोगे, तो कौन सा call होगा, by default back end वाला ज़्यादा preferred होता है, लेकिन routing के हिसाब से वो चीज़ सेट होगी, तो ये चीज़ का आप ध्यान रखना, कि किस तरह से आप API और इनको call कर रहे हो, तो ये दो defects मैं को दिखाई दिये थे, routing में हमारी, वो दोनों line मैंने add कर दिया, बाकी कोई ऐसा बड़ा change नहीं है, तो अब इन सब changes के बाद, hopefully कोई और problem नहीं होगी, हमारे deployment में, एक और चीज़ है कि मैं बार-बार ये URL यूज़ कर रहा हूँ, आपने देखा होगा, ये long-side URL create होता है, ये URL हर deployment का है, और ये URL जो एक Vercel app करके है, ये completely आपकी application का हर बार same रहता है, तो ये जो same रहने वाला URL ये आपको यूज़ करना चाहिए, मैं ये गलती से यहाँ पे कुछ और paste कर देता हूँ, उसकी जगे आपको ये ध्यान रखना होगा, कि यहाँ पे मर्न, e-commerce, ये वाला app वाला URL ही यूज़ करें, क्योंकि जो URL आपको deployment के end में मिलता है, कई बार वो केवल उस deployment के related URL मिलता है, तो ये एक confusion हो सकता है, जो शुरू-शुरू में मुझे भी हुआ, और metadata में भी मैंने एक problem की थी, मैंने fetch में ही metadata add कर दिया था, तो यहाँ पे आप current order ID यहीं से भेज सकते हो, एक तो उपाई ये भी है, कि आप यहाँ पे order ID भेज दो, और back end में आपके पास में order ID payment में ही चला जाएगा, कि कौन सा order आप करना चाहते हो, लेकिन order ID को आप save कैसे करके रखोगे, वो एक issue आपके पास हो सकता है, तो यहाँ पे मेरे पास metadata में, अब वो order ID में यहाँ पे पास करना था, जहाँ create payment intent है, यहाँ पे आप metadata दोगे, नहीं कि कहीं front end में, तो अब जो order ID भेजी थी, उसको यहाँ पे हम पास कर देते हैं, तो अब जब भी payment intent जैसे ही बनेगा, उसमें already यह metadata होगा, तो अब जब payment होगी, तो वो payment intent में यह information saved होगी, तो यह थोड़ा सा एक change है, मैंने इसमें यह गलती की थी, कि मैंने उसको react में लिख दिया था, जबकि वो server पे metadata tied होना था, तो हमने basically order ID भेजा, तो reacts है, बट उसको बाद में intent में जोड़ दिया है, तो सारा वही process में कर रहा हूँ, NPM build वगएरे और पूरा मैंने सारी चीज़ें commit कर दिया है, और back end routing changes and corrections, यह नाम से आपको एक commit मिलेगा, जिसमें बहुत सारे ऐसे changes होंगे, तो इसको आप देख सकते हो, अब मैंने यहाँ पे वापस से इसको deploy कर दिया है, यही static रहता है, अभी कुछ issue आगया है, शायद अभी तक deploy नहीं हुए, अब आपकी application को test करते हैं, यहाँ पे हम मैं आरे पास card में एक phone है, फिर यहाँ पे कुछ card payment करते हैं, order now करते हैं, अब payment वाला आपका यहाँ properly open हो गया है, 4242 इस तरह से, और 1123 कुछ भी आप put कीजिए, यहाँ पे payment कीजिए, payment successful हो गई है, फिर order success page भी finally आपका आगया है, उसी URL पे आप हो, और यहाँ पे आपको orders में भी दिखना चाहिए, तो हुआ ही last में हुआ वे यह आ रहा है, ठीक है, तो पूरा process आपका चल गया है, अभी issue क्या है, वो web hook चलाया नहीं, तो web hook पे भी आप जाओ, तो यहाँ पे भी सब कुछ succeeded दिखाई दे रहा है, और succeeded इसमें वो metadata आया क्या, क्या वो order की इसको पता है, तो यहाँ order ID भी आपके पास है, तो यह एक बड़ी चीज है, क्योंकि अब इसी order ID को आप logs में देख पाओगे, server में हमने console में आपको याद है, print किया था payment intent success वाला, तो वो यहाँ पे आपको दिखाई देगा, तो यहाँ पे web hook में यह पूरा order ID, यानि server के पास भी गया है, क्योंकि console server का ही है, तो अब server के पास अगर order ID आई ही रहा है, किस location पे एक बड़ आप उसका JSON structure चेक कर सकते हो, कि यह payment intent succeeded के अंदर कैसे था order ID, यहाँ पे मैं schema में एक change कर रहा हूँ, payment status अब हम एक put कर देंगे, और इसका status कुछ ऐसा होगा कि, आप इसको boolean भी दे सकते हो इसे, कि true or false, बट अभी मैं string दे देता हूँ इसको, और default में हम हमेशा pending रखेंगे, especially card payment में शुरू में pending होगा, और जब आप successful कर जाते हो, और webbook उसको वापस से set कर देगा, कि received payment हमारा received हो गया है, तो मैं structure चेक कर रहा हूँ, कि हमको metadata के अंदर order ID चाहिए, तो अब मेरे पास, आप इस तरह से कह सकते हो, कि आपके पास order ID आ जाएगा, order कैसे निकालना है, order आपका ये schema है, order वाला, उपर import हो गया होगा, फिर find by ID, और आपके पास order ID कहां पे है, order ID आपके पास है, payment intent succeeded, के अंदर metadata, के अंदर order ID, इस से आप order find कर लोगे, जो particular order को आपको update करना है, यहाँ पे async request होनी चाहिए, उपर इसी वज़े से error आ रहा है, अब await कर लेते हैं इसको, तो आपके पास finally एक order आ जाएगा, इस order के अंदर payment status को आपको change करना है, और आपके सकते हो कि receive हो गया है, क्योंकि मैंने यह switch में किस event wipe पे लिखा है, payment intent succeeded पे, तो यह event तभी fire होता है, जब आपका payment complete हो जाता है, और stripe की तरफ से everything money is received, और finally मैं इस order को save कर लूँगा, तो अब यह मेरा process पूरा है, फाइनली इस code को भी हम deploy कर देंगे, तो हमारा पूरा process प्रॉपर चलना चाहिए, तो पुराने orders में तो आपके पास payment status नहीं होगा, तो पुराने orders को तो आप नहीं देखें, उसमें अब नए वालों में payment status आपके पास शुरू में होना चाहिए, तो यहाँ पे तो यह सब पुराने orders है, तो फाइनली इस चीज़ को भी मैं commit करता हूँ, front end में तो इस बार कोई change किया नहीं है मैंने, तो मैं इसको commit करके और push कर सकता हूँ, तो यह मैं back end part 9 इस नाम से यह code commit कर रहा हूँ, और इसको मैं push भी कर देता हूँ, तो push करने के साथ में हमारा trigger होगा deployment, जैसा हमेशा वर्सल में होता है, तो यहाँ पे आप जाओगे, तो कहीं पे deployments आप देख सकते हो, तो यहाँ पे यह deployment ready हो चुका है कुछ seconds पहले, visit कर सकते हो आप सीधे, तो यहाँ पे reload कर लो या फिर पहले से खुला हुआ है URL तो, वापस से मैं एक बार open करता हूँ, reload करके, एक बार और reload कर लिया है मैंने, दो तीन बार ताकि सही से latest data है, कोई चीज़ सेलेक कर रहे हैं, card payment कर रहे हैं, और वापस से dummy card data हम enter कर देंगे, और CVC इस तरह से सब payment हमने कर दिया है, तो अब यहाँ पे वापस से dummy 3D secure आया है, order create हो गया है, order आपको नीचे वो laptop फाला order दिखना भी चाहिए, यहाँ पे HP favelion आ गया है, यानी, तो पहले तो मैं database में जाके देख रहा हूँ, कि order में क्या बना, तो order में last order हमको देखना है, तो इसमें payment status आ गया है, और payment status received हो गया है, तो पक्का webhook चला होगा, क्योंकि webhook के अलावा कोई जरिया ही नहीं कि received किसी ने set किया हो, क्योंकि शुरू में तो by default pending value set होता है, तो hopefully सब कुछ चला होगा वहाँ पर, यहाँ पर error का कुछ issue आ रहा है, तो fetch user own ऐसा कुछ, login में में मेरा कुछ issue आया है, तो मैं actually proxy set कर देता हूँ, इस proxy set करने से क्या होगा, कि 8080 ही मानेगा वो मेरे react को, तो react में मैं proxy is localhost 8080 set कर रहा हूँ, I think इसको http localhost हमको करना पड़ेगा, तो इस तरह से मैं proxy set कर रहा हूँ, तो इससे अब यह course वाली problem नहीं आएगी, और token भी सही से चल जाएगा, तो यह एक hack है जो easily आप use कर सकते हो, I think इससे cookies भी हो सकता है, वो चलेंगी properly, जो मैं पहले बार-बार token कॉपी कर रहा था, तो इससे थोड़ा सा हमारा काम test करने का असान हो जाएगा, तो मैं अभी localhost 3000 वाला code चेक कर रहा हूँ, और अब इसमें auth check सही से काम कर रहा है, तो इसमें add to card करता हूँ, एक item, check out करता हूँ, card payment करता हूँ, order now करता हूँ, और यहाँ पे 4242 करता हूँ, और 1123 इस तरह से payment, payment तो लेकिन वहाँ पे ही जाएगी, क्योंकि URL आपने कुछ fix किया हुगा है, तो वो अपने इस point पे जाएगी, और login का आपको वापस से बोलेगा, तो वो नहीं चल रहा है, पर मैंने बस यहाँ पे आपको proxy set करके, बता दिया इस point पे, कि आप front end पे भी चीज़ें check करना चाहो, तो proxy आप add कर सकते हूँ, और proxy में आप अपने server का address डाल लो, तो APIs को दिक्कत नहीं होगी, cross origin वाली, course वाली issue, अब यहाँ admin panel मैं check कर रहा हूँ, तो यहाँ पे status तो था पहले order का, अब मैं payment का status का भी एक column यहाँ पे डालना चाहरा हूँ, तो इसके लिए हम जाते हैं, वापस से अपने admin page पे, तो admin orders का एक page था, उसमें एक तो heading add करनी पड़ेगी, हमको एक नई heading, जिसमें payment status की heading होनी चाहिए, तो I think status जैसे है, उसी को copy करता हूँ और payment status लिख देता हूँ, और actually मैं payment status और, payment और payment status दो बना रहा हूँ, तो payment I think, और इसको order status कर देता हूँ, पुराने वाले को, तक ही सब clear है, तो payment में रहेगा कि cash है या card है, और payment status में पता लगेगा कि receive हो गया, या अभी तक pending ही चल रहा है, क्योंकि cash के case में तो वो, जो deliver कर रहा है, उसको ही pick up करना है, तो यह मैंने इसका copy भी कर लिया है, जो table data है, वो exactly status वाला सा ही copy किया है, state बना रहा हूँ, तो जैसे handle update था, वैसे ही हम इसको change कर देते हैं, handle status update कर देते हैं, या फिर order status update कर देते हैं, क्योंकि अब दो तरह के status हो गए हैं, एक order का और एक payment का, तो उसी की तरह में, एक handle order payment status कर देता हूँ, और इसमें हम payment status वाला variable change करेंगे, तो यहाँ पर इसका नाम payment status था, model का वो ही मैं चेक कर रहा था, तो उसको target value के बराबर मैं कर दूँगा, और फिर update कर देंगे order को, तो I think कि यहाँ पर सब सही है, बस इसका handle order यह वाला मैं change कर देता हूँ, तो थोड़ा सा बस copy paste and some editing is required, तो I hope कि यह code भी अब work करेगा, बाकी सब तो बिल्कुल सेम है, इसकी भी classes आपको देखनी पड़ेंगी, कि pending received के colors, codes किस तरह से काम करते हैं, एक और था payment नाम से था, तो order.payment method नाम था, तो यहाँ पर वो cash या card आपको दिखाएगा, तो वो एक column एक बार दिख लेते हैं किस order में था, पहले payment method था, फिर payment status था, तो उसी हिसाब से मैं इसको cut कर लेता हूँ, TD को और paste करता हूँ, तो पहले payment method दिखाई देगा, तो अब reload करते हैं, थोड़ा सा एक अंजिस्टर दिख रहा है, तो यहाँ पहले हमको थोड़ा सा layout भी इसका change करना पड़ेगा, ताकि सारे columns हमको proper दिखाई दे सके, तो कुछ class में हम change करते हैं, कुछ तो मैं इसकी padding कम कर देता हूँ, हर चीज में हमने काफी padding दी हुई है, तो यहाँ पर एक min width max कुछ दिया हुआ था, इसको हटाता हूँ मैं, हाँ, इससे min width नहीं रही और सारे columns एक सदम से दिखाई दे रहे हैं, तो यह सही है, अब मैं इसको जैसे edit को click किया, तो दोनों एक साथ open हो गए, क्योंकि I think दोनों का edit का वही pattern था, तो इसमें pending and dispatched लिखा हुआ है मैंने, जबकि उसमें pending and received होनी चाहिए values, तो यहाँ पर order payment status मैं लिख देता हूँ, वो variable लिखना था, तो सब में अभी pending ही दिखाई दे रहा है payment status, तो एक बाब मैं check करना चाह रहा हूँ कि Mongo Atlas में किसका status था, जो कि received हो चुका था, क्योंकि यहाँ पर मेरे को सारे ही pending दिखाई दे रहे हैं, तो orders में मैं जाता हूँ और सभी मुझे pending दिखाई दे रहे हैं, पर last वाला शायद received था, तो यह वाला received था, इसके 446 total amount थी, और last में यह object ID था, तो यह चीज़ सर्च करके देखते हैं, तो यहाँ पर यह object ID है, पर इसका अभी भी pending दिखाई है, तो कुछ तो गडबड मैंने ही की हुई है, तो यहाँ पर choose color पास किया हुआ है, और इसमें मैंने order.payment status, तो यहाँ पर एक चीज़ तो इसका color भी मैंको, इस रिसीवट के लिए भी बनाना पड़ेगा, मैं इसी classes को use ले रहा हूँ, जो पुरानी बनी हुई हैं, बस इसमें एक received का नया status बना लेते हैं, तो यह तो classes को issue कर देगा, लेकिन अभी भी, ओके यहाँ payment status में को यहाँ पे लिखना था, तो यह received इस वज़े से आ रहा है, तो अब यह proper आ रहा है, और मैं इसको change भी कर सकता हूँ, तो order का status पूरे order के बारे में बताएगा, payment का status बताएगा कि payment receive हुआ या नहीं, तो यहाँ से वो हम पूरा properly control कर पा रहे हैं, cash के case में admin भी change कर सकता है, कि receive हुआ या नहीं, क्योंकि delivery boy भी उस चीज़ को change कर पाएगा, अभी मैं पूरा orders को एक बार delete कर देता हूँ, क्योंकि यह काफी mix है, पुराने वाले status हो शायद दिखा रहा था, इसी वज़े से सब में pending आ रहा था, फिर हम एक नया order करके देख सकते हैं, तो अब मैं login करता हूँ, इसको check out करता हूँ, और cash वाला यह order मैंने किया है, sign out करते हैं, फिर admin से login करके देखते हैं, और आप मैं continue करता हूँ, अभी भी मेरे cart को इसने empty नहीं किया है, अच्छाए, admin का cart अलग होगा, तो यहाँ पर मैं इसको dispatch कर सकता हूँ, इसको receive कर सकता हूँ, तो cash के भी status मैं यहाँ से change कर सकता हूँ, तो यहाँ पर dispatch आ गया लेकिन payment में, तो कुछ गड़बर हमने यहाँ किये, यहाँ इसकी value हमको received करनी चाहिए थी, तो अब यह सही से काम करेगा, तो यहाँ पर received आ गयी, यहाँ पर dispatched आ गया, तो अब यह चीज प्रॉपर्ली काम कर रही हैं, अब इसके आगी का section, हमने एक separate video में दिया हुआ है, वो video आप जरूर देखें, क्योंकि उसमें हमने email integration की है, तो उससे हम forgot password वाला जो पूरा flow होता है, कि कैसे आपको email आएगा, वो सब उसमें दिया हुआ है, उसके अलावा order, जब आप करते हैं, तो order में आपकी receipt generate हुई है, क्या items हैं, वो भी आपको email किये जाते हैं, इसके अलावा काफी सारे और features, और UI improvements हमने last में की हैं, जिससे की complete e-commerce feel और experience आपको मिले, तो 12 घंटे की एक limit के कारण, हमने इस वीडियो को यहीं पे restrict किया है, पर वो last वाला part आप ज़रूर देखें, अगर आप project को complete करना चाहरे हैं, तो उसका link आपको description और comments में मिल जाएगा,